यह ज़रा Indian Evidence Act की तरफ और इस Indian Evidence Act को जैसा मैंने कहा कि हम सिर्फ पढ़ेंगे सेक्षन नहीं हम थोड़ा समझेंगे भी कि यह चल क्या रहा है और इसके पहले कि मैं Evidence Act का कोई भी प्रोवेशन या कोई भी कॉंसेप्ट आपको बताऊं सबसे पहले तो इलस्ट्रेशन अपन लेते हैं और क्योंकि इसमें जो चीजें हैं वो समझना ये ज़रूरी है कि कॉमन प्रोवलेंस में वो किदर अटक रही है कहा जा रही है वो चीज नॉर्मली क्या होता है आप अपने प्रोडेंस से कितना समझ सकते हैं ये बेसिक चीजें हमें देखना है तो पहले मैं एक एक एक्जाम्पल के थुरू आपको बताऊं कि कैसे देखिए ये बात तो आ आपको कोट के सामने चीजें प्रोफ करनी पड़ेंगी अगर आप CPC आप पढ़ चुके हैं CRPC आप पढ़ चुके हैं अगर आप मेरे against court जा रहे हैं एक civil suit फाइल करने कि मैंने आपके साथ एक contract किया था और उस contract का मैंने breach किया है तो ये बात आपको कोट में प्रोफ करनी पढ़ेगी भाई civil suit में आप जानते हैं burden of proof की अगर आपन बात करें तो वो उस party पे होता है जो fact assert कर रहा है अगर आप ये बात court में जाके कह रहे हैं being the plaintiff कि मैं आपके साथ एक contract mentor हुआ था और मैंने उस contract का breach किया और उसके बदले में आपको कुछ remedies दिलाई जाएं अगर आप ये बात कह रहे हैं court में तो burden of proof आप पर इसको proof करने का अब भाई आप कैसे proof करेंगे आप कैसे proof करेंगे कि मैंने आपके साथ contract किया था और फिर उसका breach किया है कोई भी चीज़ प्रूफ कैसे की जाती है evidences देखे कौन से evidence court लेगा कौन से evidence court नहीं लेगा क्योंकि अग बात तो आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि court का समय सबसे जादा कीमती है हमारे समय की तरह court का समय नहीं है court चाता है कि जो trial है चाहे वो CRPC पड़ा हो आपने चाहे CPC और इसलिए sequence में पहले मैंने CPC और CRPC पड़ाए है क्योंकि उनको समझना थोड़ा जरूरी है evidence act तक आने के लिए उनके basics भी आपको clear होने चाहिए तो जैसा आप जानते हैं कि CPC का भी overall purpose क्या है कि जो trial है वो on track चले भटके ना कहीं जो काम की चीज़े है उसी पर बात हो फालतु बाते ना हो उस trial में समय वेस ना हो court का सेम चीज CRPC में भी आपने देखा issues frame होते हैं CPC में CRPC में charges frame करे जाते हैं इसलिए ताकि on track trial चलती रहे अब अगर मान लीजे हमने वो सब तो कर लिया लेकिन court किसी भी बात के evidence लाने दे रहा है अगर एक proceeding में तो court का समय फिर नश्थोना चाली हो जाएगा इसलिए court ये भी decide करेगा कि क्या चीज़ आपको proof करनी है क्या नहीं करनी है और कैसे करनी है ये सारी बातें यहाँ पर आती है अब जो ये जो terminologies और जो बाते मैं आपसे कर रहा हूं ये जो सारे terms में use कर रहा हूं कि क्या चीज़ प्रूफ करनी है evidence क्या है है ना fact आपने सुना होगा fact an issue relevant fact इस अब क्या है इस पर अपन ज़रा दो मिनट का मु कर पाएंगे जैसे मानली जी और आप जानते हैं civil में तो चलो जैसे contract के breach का आप suit लेके गए हैं तो you have to prove the things अगर कोई criminal proceeding है तो आप जानते है burden of proof हमेशा किस पर होता है prosecution पर होता है criminal proceeding में burden of proof generally किस पर होता है prosecution has to prove beyond reasonable doubt prosecution को ये प्रूफ करना है that the accused is guilty of the offense तो उधर burden of proof किस पर prosecution अब एक example एक दो example से इन बातों को अपन समझते है civil criminal दोनों के तो ये बात समझी है कि अगर मानली जीए prosecution को ये proof करना है कि एक accused को वो पकड़ के लाए हैं और उस पे उन्होंने आरोप लगाया है कि इस accused ने एक दूसरे बक्ति का murder किया है तो ये बात कैसे proof होगी कि उसने murder किया है जरा समझना इस तीज को फिर में technical terminologies पे आऊंगा पहले normal उसमें parlance में आप बात समझी है जैसे मान लेजिए A is the accused A के उपर ये allegation लगा है कि इसने जो है B का murder किया है इसको जान से मारा है और prosecution ने case बनाया है इस B के against इसको लेके वो court गये है इस बंदे को accused बनाया है for the murder of A और prosecution का कहना इसाब इसने जान ली है अब आप अगर IPC पढ़ चुके हैं आप अगर CRPC पढ़ चुके हैं भाई IPC आप जानते हैं मैंने आपको पढ़ाया है बहुत अच्छे से वो distinction हमने डिसकस किया था तो these classes are for the purpose of problems लेकिन concept हमने वो भी समझा है कि culpable homicide not amounting to murder amounting to murder क्या होता सारी बाते हैं अब अगर आप मान लीजिए कि B के उपर ये allegation लगा है कि B ने sorry A ने B का murder किया है चिक और इसको ले गाए है court as an accused A is the accused in this case और इसको आप court ले गाए है allegation किया जा रहा है कि A ने B का murder किया है और इसने जान से मारा है B को कैसे मारा है तो भाई लेट से चाकु मारा A ने बेंतिहां चाकु मारे B को और उस वज़े से B की death हो गई है ये allegation A के उपर लगा है ये बोल के prosecution इसको accused बना के police इसको accused बना के court तक ले गई है अब आपने अगर IPC पढ़ रखा तो ज़रा ये बताइए कि A का guilt अगर आपको proof करना है कि he is guilty of murder तो क्या क्या proof करना पढ़ेगा ये बात हमने IPC में already पढ़ ली है कि murder का offense होने के लिए क्या essentials है क्या जरूरी है तो ज़रा brief में मुझे बता दीजिए जो mens rea और actus reas का concept आपने पढ़ा IPC में जरा उससे मुझे आप comment box में ये बताइए सबसे पहले तो कि अगर आपको अगर prosecution को ये proof करना है कि mother A ने किया क्या important बातें proof करनी है एक तो mens rea proof करना पढ़ेगा एक तो देखो भाई अगर आप 299 की definition या 300 की definition देखें तो वहाँ clearly सबसे पहले ये लिखा है भूल गए कि 300 की knowledge intention बाद में आएगा पहले तो आपको ये proof करना पढ़ेगा कि A के act से B की death हुई है A ने जो चाकू मारे है A ने जो चाकू के घाव दिये B को उस वज़े से उसके consequence में B की death हुई है सबसे पहले ये proof करोगे या नहीं yes or no बताइए सबसे पहले आपको ये proof करना है कि इसने जो चाकू मारा जो इसने बहुत बार चाकू भी को मारा पेट में मारा घुमा दिया उस वज़े से death हुई है B की सबसे पहले तो ये आपको act proof करेंगे yes or no that सबसे पहले आपको आप प्रूफ करेंगे is act caused the death A के act से death हुई है B की सबसे पहले तो ये proof करेंगे न सबसे पहले तो ये proof करेंगे न कि A के act से death हुई है B की yes or no yes इसके साथ आप क्या proof करेंगे उसका mental state mensoria A का कि जब ये चाकू मार रहा था और जिस act से B की death हुई है A के जिस act से B की death हुई है A में वो act कैसे किया with the intention of causing death किया अपने A की mental element उठा लेते हैं उस detail में दुबारा नहीं जाएंगे A की उठा लेते हैं साव intention था कि यह जब चाकू मार रहा था B को इसका intention उसकी death cause करने का था यह प्रूफ करना पड़ेगा आपको अगर आपको अपना case बनाना है आपको अगर case जीतना है prosecution को अगर अपना case जीतना है तो उसे क्या बनाना पड़ेगा यह यह प्रूफ करना पड़ेगा और वहीं अगर मैं बात करूँ एक ही जो इसका वकील होगा defense lawyer जो होगा वो क्या proof करेगा कि साब इसके act से death नहीं हुई है या मान लीजे यह हो रहा है कि चलो इसके act से death नहीं होगा साब इसका कोई intention नहीं था बले इसने चाकू मारा लेकिन इसका intention नहीं था death cause करने का वो कम कराने की कोशिश करेगा liability वो कोशिश करेगा यह proof करने के this is culpable homicide not amounting to murder या वो कोशिश करेगा कि सिरफ grievous hurt था कि ले जाओ मैं A को तो वो mental element absent करने की बात करेगा वो ऐसे evidences देगा quote में जिससे यह proof हो की इसका intention नहीं था जान लेने का या A का जो वकील है वो कौन से evidence देगा quote में वो इस बात के evidence देगा कि A ने death cause करी ही नहीं भी yes or no prosecution को क्या proof करना है कि इसके act से death हुई है और इसका intention था जान लेने का whereas defense क्या proof करेगा कि इसके act से यह तो death नहीं हुई है या इसके पास वो necessary mental element नहीं था यही करेंगे अब अगर आपके पास इसके सीधे देखिए कोई भी चीज कोड में proof कैसे होती है evidence के थूँ करी जाती है कैसे proof करी जाती है कोई भी चीज evidence अब आप इस बात के evidence देंगे कि A के act से बीकी death हुई है इस बात के evidence इस court में prosecution देगा yes or no prosecution इसी बात के evidence देगा कि A ने चाकू मारा था और उसी से death हुई है अब अगर एक prosecution के पास कोई eye witness है मान लिजी एक ऐसा व्यक्ती है जो scene of crime पे मौझूद था और उसने देखा कि A ने चाकू मारा है बीको तो वो तो हो गया direct evidence वो कैसा evidence हो गया direct evidence सीधे उसने देखा लिया सीधे ये चीज़ प्रूफ हो रही है जो आपको liability ये वो चीज़े है जो A की liability fix करेंगी उस trial में अगर मान लिजी एक eye witness है हमारे पास मान लिजी एक eye witness है C जिसने ये पूरा incidence देखा था कि A आया चाकू लेके और B रहमी से B को चाकू मारे है अब prosecution क्या करेगा सीधे C को ले आएगा court में वो लेगा कि बताओ court को कि तुमने देखा क्योंकि उसे क्या proof करना है कि ये के eye accident हुई ये proof करना है तो ये बात तो शायद आप direct evidence से proof कर देंगे अब माल लेज़े आपको ये proof करना है कि इसका intention भी death cause करने का था इसके लिए आप कुछ evidences लाएंगे intention कैसे proof करोगे mind की बात है कि इसके धिमाग में क्या चल रहा था इसका state of mind क्या था उसको आपको proof करना है इसके लिए आप कुछ चीजों के evidence देंगे कुछ evidence produce करेंगे जरा एक बात इस point से पहले समझना कि अगर सीधे आपके पास इसका eye witness है तो आप सीधे उसको ले आईए मान लीजिए मान लीजिए आपके पास इसका कोई eye witness है ही नहीं ुकिसी ने मारते नहीं देखा ये available ही नहीं है किसी ने मारते नहीं देखा एको कि एने ही भी को चाकू मारा है ये कोई मिल नहीं रहा इस बात कोई evidence नहीं मिल रहा हमें directly जो ये बात proof करें अब अगर मान लीजिए prosecution court में ये proof करना चाहता है अगर मान लीजे prosecution चाहता है court के सामने कि साहब हम इस बात के evidence देना चाहते हैं कि जिस चाकू से जिस चाकू से B की death हुई है उस चाकू पे एक तो ये कि उस particular चाकू से B की death हुई है और उस चाकू पे A के fingerprints हैं A के fingerprints उस चाकू पे हैं तब भी सीधे ये बात proof हो जाएगी कि A के act से death हुई है In that case also that may be a direct evidence जो सीधे ये proof कर देगा कि भाई इसने ही death cause करी है अभी technicality में मत जाना अभी आप मेरे words को उस technical language में मत लेना अभी normal general parlance में बात समझी है सबसे पहले ये समझना जरूरी है तो फिर आप वो सारी कहानी आपके दिमाग में अराम से fit बैट जाएगी कि क्या fact in issue है क्या relevant fact है क्या evidence है सब इस कहानी को बस धंसे सुनिया तो अगर मान लीजिए इस बात के भी evidence नहीं है पता चला weapon ही नहीं मिला है चाकू ही नहीं मिला या चाकू चलो मिल गया लेकिन fingerprint नहीं है क्योंकि होचियार था ये इसने भेंकर crime patrol देखा जीवन में तो उसने कपड़ा उपड़ा पकड़के और अपने हाथ से उसने चुआ ही नहीं गलब्स पहने थे भाई ने और उसके बाद इसने जाके murder किया है तो proof ही नहीं हो पारा कुछ ऐसे evidences नहीं है prosecution के अब माल लीचे prosecution ये proof करना चाहता है court में जरा ध्यान से सुनना ये बात अगर prosecution ये proof करना चाहता है कि जिस weapon से जिस चाकू से B की death cause हुई है वो चाकू recover हो गया है और prosecution court में ये proof करना चाहता है इस बात के evidence देना चाहता है prosecution court में that A has purchased that knife a day before the death of B just then B की death cause करी गई है उसके एक दिन पहले A ने वो चाकू खरीदा था एक जगे से fingerprint में तो नहीं मिल पाए लेकर अगर इस बात के evidence court में prosecution देना चाहता है कि साथ जिस चाकू से death हुई है उस चाकू को A ने खरीदा था दुकान पे जाके एक दिन पहले वो करते किसी वक्ती ने उसे देखा था चाकू खरीदे किसी वक्ती ने देखा था तो क्या ये इस बात के evidence court entertain करेगा क्या आपको logical लग रहा है ये क्या court को इस बात को entertain करना चाहिए क्या ये इस case के लिए relevant चीज हो सकती है या सौर नू जरा बताईए मुझे क्या ये बात considerable है court के लिए ये directly ये proof ने देखो एक बात समझना ये fact कि A ने एक दिन पहले चाकू खरीदा है ये कहीं से ये proof ने कर रहा कि इसके act से death हुई है ये कहीं से सीधे ये नी proof कर रहा कि A के act से A ने चाकू मारा है B को ये proof ने कर रहा ये बात directly proof ने कर रहा वो evidence वो eyewitness जो कह रहा है कि इसको मैंने दुकान पे देखा था ये चाकू खरीद रहा था ये इसी तरीके का जिससे इसकी death हुई है इसी तरीके का चाकू या दुकान वाले को ले आया है prosecution court में कि हाँ साव ये इस तरीके का चाकू खरीद के ले गया था हमारे पास अब आब एक बात समझना कि ये जो evidence है ये जो witness आया है जो ये बात कहरा court में खड़े होके कि हाँ इसने एक दिन पहले ये चाकू खरीदा है मुझसे इस evidence से कहीं ये नहीं proof होता कि इसके act से death हुई लेकिन फिर भी क्या court इसको entertain करेगा answer is yes बस यहीं से आपके दो term निकलते हैं fact in issue और relevant fact क्या होते हैं अब जरह आपन definition पे आते हैं फिर उनको इस story में put करते जाएंगे तो you'll understand कि क्या fact in issue क्या relevant fact क्या evidence और fact क्या होता ये सारी बाते हैं तो basic evidence पे अपना आये कि किस दिन implement हुआ ये हो मैं बात में आता हूँ पहले इन basic बातों को समझना जरूरी है तो सबसे पहले आप जो definition clause है उसमें सबसे पहले definition देखिए जरह बेरिट निकाल लीजिए Indian Evidence Act का और section 3 निकाल लीए interpretation clause ठेक है और ये जो section 3 है interpretation clause इसमें एक definition है fact fact की definition जरह देखिए fact means and includes सबसे पहले लिखा है anything, state of thing और relation of things capable of being perceived by the senses anything मतलब कोई भी चीज़ fact हो सकती है state of thing और relation of thing भी fact हो सकता है जिस चीज़ को आप अपने senses से perceive कर पाए senses कौन कौन से आपके पास आप देख सकते हैं आप smell कर सकते हैं आप छू सकते हैं, touch कर सकते हैं ये सारे आपके senses हैं तो ऐसी कोई भी चीज़ जिसे आप senses से perceive कर पाए वो एक fact है ऐसी कोई भी चीज़ जिसे आप अपने senses से perceive कर पाए वो एक fact है अब जैसे हमने इस कहानी में समझा जैसे हमने इस illustration में देखा हमने क्या किस बात को हमने evidence मांगा या क्या हम proof करना चा रहे थे हम court में सबसे पहले यह proof करना चा रहे थे कि आप A ने चाकू मारा है B को is it a fact is it a fact कि A ने चाकू मारा है B को is it a fact the answer is yes because this can be perceived by senses क्योंकि prosecution सबसे पहले evidence में C को ही तो लाया था जिसने यह act होते देखा जिसने यह होते देखा कि A ने B की जान ली है चाकू मार के यह एक fact है कि A ने B को चाकू मारा this is a fact क्योंकि it can be perceived by senses इसको कोई देख सकता था इसको कोई महसूस कर सकता था C ने देखा यह कि A ने चाकू मारा है B को इसलिए यह एक fact माना जाएगा as per this definition the fact can be anything state of thing अब state of thing का क्या मतलब है इदर state of thing का मतलब है जो recurringly होती है बार-बार होती है उसको state of thing कहते है वो भी एक fact है जैसे मान लीजिए यहाँ पर question यह है कि A ने भी की जान ली है कब ली है तो रात को 8 बजे ली है अब यह बात क्या यह भी एक fact है कि B रोज रात को 8 बजे अपने घर से बाहर 500 मीटर टहलने निकलता था रोज चाता था वो उसके अड़ोसी पड़ोसियों ने देखा है रोज ठीक 8 बजे यह बंदा घर से बाहर निकलता था वॉक करने के लिए और लगभग आदा किलोमेंटर वॉक करके वापस आता है रोज रिकरिंगली वो यह काम करता है इसको अपन कहते हैं state of thing जो रिकरिंगली होती है बार बार होती है और एक फिक्स टाइम और करिकुलर में होती है इसको कहते है state of thing this is also a fact यह रोज बॉक करने जाता है 8 बजे this is also a fact एने मारा चाकू बी को this is also a fact यह सब फैक्ट और हम अभी क्या प्रूफ कर रहे थे court में इन facts को proof कर रहे थे कैसे proof कर रहे थे किस चीज़ की मदद से हम fact proof करते है तो fact को हम proof करते है evidences A ने B को चाकू मारा इसके लिए हम क्या करेंगे evidence लाएंगे यह रोज 8 बजे घूमने निकलता है इस fact को हम proof कैसे करेंगे evidence लाएंगे CCTV camera की footage लाएंगे उस महले की जहां यह गूमने निकलता था I hope you're getting this proof किया क्या किया जाता है court में facts proof किये जाते हैं कैसे किस चीज़ की मदद से fact proof होते है evidence की मदद से fact proof होते हैं इसका second part देखी आप जो fact की definition लिखी उसमें लिखा है any mental condition of which any person is conscious कोई भी mental condition जिसका एक व्यक्ति conscious हो सकता है जिसके उसको realize हो रही हो वो भी fact है जैसे हमने यहां कहा कि A ने चाकु मारा उस वज़े से B की death हुई और जब A ने चाकु मारा उसका intention death cause करने का था क्या यह भी एक fact है कि जब इसने चाकु मारा A ने जब B को चाकु मारा उसका intention death cause करने का था yes because fact की definition में यह भी लिखा है any mental condition of which any person is conscious तो इसकी जो mental condition है कि intention death cause करने का this is also a fact तो अभी जो मैंने आपको example दिया कि prosecution क्या क्या proof करेगा तो prosecution यह तो proof कर रहा था मिजरली और यह क्या है as per the definition यह क्या है तो भाई साब यह सब facts हैं यह सब क्या है facts है और इन facts को हम proof कैसे करते हैं evidence की मदद से हम fact proof करते हैं तो भाई सबसे नीचे आएगा आपका evidence evidence और evidence से आप क्या proof कर रहे हैं आप proof कर रहे हैं facts evidence से आप क्या proof कर रहे हैं facts proof कर रहे हैं quote में यही चल रहा कहानी में आप कहानी जमस्ते जाएए तो कहानी में basically यही चल रहा है कि हमें यह प्रूफ करना था कि इसने जान ली है प्लस जान लेते समय वो आप करते समय इसका इंटेंशन जान लेने का था यह बात हमें समझ नहीं थी इसका इंटेंशन था जान लेने का इसने चाकू मारा यह रोज भार जाता था घूमने यह सब फैक्ट चीक तो as per the definition of fact यह सारी चीज़े हैं fact के illustration भी साथ में देख लेजे that there are certain objects arranged in a certain order in a certain place is a fact कुछ objects हैं जो एक particular order में एक जगे पर रखे हुए यह भी fact है that a man heard or saw something is a fact किसी ने कुछ देखा या सुना वो भी एक fact है मैंने देखा सी ने क्या देखा मारते हुए देखा this is also a fact that a man said certain words is a fact किसी ने कुछ बोला ये भी fact है मैं आपको crash course करा रहा हूं मैं आपको evidence पढ़ा रहा हूं that is also a fact कोई भी चीज कोई भी चीज जो senses से perceive करी जा सकती है वो fact अब मैं आपको पढ़ा रहा हूं ये बात आप perceive कर सकते हैं आप इसको देख सकते हैं क्योंकि वीडियो है आप इसको सुन सकते हैं सुन पारा होने lecture तो that is also a fact इसके बाद D देखिए that a man holds a certain opinion, has a certain intention, acts in good faith or fraudulently or uses a particular word in a particular sense or is or was at a specified time conscious of a particular sensation is a fact ये सब भी facts हैं आप similar चीज़ें हैं बिलकुल आराम से समझ पाएंगे अगर ये आप समझ पा रहे हैं तो fact कोई भी चीज़ हो सकती है कोई भी state of thing हो सकती है या कोई mental condition हो सकती है ये सब कुछ fact है इसके बाद आखरी है that a man has a certain reputation is a fact व्यक्ति के इज्जत है this is also a fact इसकी एक reputation है this is also a fact तो ये सारी चीज़ें और इदर से प्री के question आते हैं सीधे-सीधे ये जो illustration देखो भाई Indian evidence act में illustration बहुत जादा important है सीधे सवाल बनते हैं इसलिए अभी जब मैं आउंगा six seven eight nine onwards जैसे जैसे अपन section पढ़ेंगे उसके जो major important illustration है उनको मैं आपको समझाऊंगा भी क्योंकि उनसे सीधे question बनते है application बे सीधे वही या तो illustration आ जाते है कि ए नहीं भी की जान ली है तो क्या क्या प्रूफ करना है इसके act से जान गए प्लस इसका intention था जान लेने का ये भी आपको प्रूफ करना है and I hope that is clear अब जो मैंने आपको बात कही कि यहां जो मैंने लिखा कि आप कोड में प्रूफ कर रहे हैं fact प्रूफ करने के लिए आप क्या लेकि आ रहे हैं तो fact प्रूफ करने के लिए आप evidence लाने evidence लाकि आप fact प्रूफ करते हैं जरा आगे और definitions देख लेजिए अब fact तो आपने समझ लिया अब जरा fact का categorization समझ लीजिए facts को क्योंकि दो parts में categorize किया गया है एक है आपका fact in issue और एक है आपका relevant fact अब यह दोनों क्या हैं दोनों में क्या अंतर हैं तो इस बात को जरा पढ़ते हैं definition फिर अपनी story पर आते हैं you'll connect with it relevant देखिए relevant की जो definition दिये fact के बाद जरा उसको देखिए बेरेक में one fact is said to be relevant to another when the one is connected with the other in any of the ways referred to in the provisions of this act relating to the relevancy of fact इधर पर एक proper chapter दिया है जो इस connection की बात करता है मैं दो मिनिट में आपको ये बात समझाता हूँ इसके पहले जरा आ जाईए fact and issue fact and issue को पहले समझेंगे फिर समझेंगे relevant fact तो जरा fact and issue की definition देखिए the expression facts and issue means and includes any fact from which जरा ध्यान से पढ़ना क्योंकि वो सारी बात है जो fact and issue यहाँ लिखा है वो मैं आपको अल्रेडी समझा चुका हूँ आपको सिर्फ वो correlation draw करना है तो जरा इस definition के terms को ध्यान से देखना any fact from which either by itself or in connection with other facts underline कर लीजिए the existence, non-existence, nature or extent of any right, liability or disability asserted or denied in a suit or proceeding necessarily follows तो भाई fact and issue कौन से facts है जो सीदे सीदे क्या establish करेंगे यहाँ क्या लिखा है जो किसमें deal कर रहे हैं कैसे fact, fact in issue कैसे fact होंगे जो सीदे सीदे किसमें deal कर रहे हैं rights and liabilities में जो deal कर रहे हैं जो facts rights and liabilities में चाहे वो उसका extent बता रहे हूँ चाहे वो right और liability को establish कर रहे हूँ, ये सारे facts आपके क्या कहलाते हैं, facts निशूँ अब जरा इधार आईए, जो मैंने आपको example बताया यहाँ पर ये कौन वो कौन-कौन से fact है जो इसकी liability assert करेंगे, या fix करेंगे या कम जादा करेंगे, वो कौनसे fact ने इधर, जो सीधे इस बंदे की liability fix कर देंगे for murder, उसके लिए ही मैंने ये दो बातें लिखी थी, ये दो चीज़े मैंने क्यों लिखी थी, यही बात बताने के लिए, कि इसकी सीधे, भाई, A की liability as per IPC, IPC के हिसाब से murder के लिए ये बंदा कब liable होगा, वो कौनसे fact हैं, जो सीधे इसकी liability पर affect करेंगे, सीधे इसकी liability proof करेंगे, वो कौनसे fact हैं तो एक fact यह है कि इसके act से B की जान गई है, दूसरा fact यह है कि A ने जब जान ली है B की, जब इसने चाक उमारा है, वो समय सका intention, death cause करने का था, ये वो fact हैं, जो सीधे liability, establish कर देंगे ये, assert कर देंगे, yes or no तो ये जो fact हैं, इनको हम क्या बोलते हैं fact in issue बोलते हैं इनको क्या बोलते हैं, बटा, fact in issue जो सीधे liability, assert करेंगे उसके extent को कम जादा करें they are called fact in issue civil proceeding के अगर मैं बात करूँ, अगर आपने मेरे अगेंस एक suit file किया है for the purpose of claiming damages out of a breach of contract तो अगर आप मेरे अगेंस suit file कर रहे हैं damage के लिए, और आप कह रहे हैं कि आपने मेरे साथ contract किया था और मैंने उस contract का breach किया है, यहां fact in issue यह fact होगा कि हम दुनों के बीच में कोई contract है सबसे पहले तो यह होगा न कि हमारे बीच में contract है और मैंने उसका breach किया है, अगर आपने यह proof कर दिया कि हाँ आपके और मेरे बीच में contract था और मैंने उसमें जो obligation लिया था वो fulfill नहीं किया, इसको बीच अगर आपने यह proof कर दिया, तो आप मेरे उपर liability fix कर देंगे और आप अपना right assert कर लेंगे, आप अपना right assert कर लेंगे in fact को proof करके और मेरी liability assert कर देंगे court में, अगर आपने यह fact proof कर दिया, इसलिए यह fact क्या है in fact को बन कहते है, fact in issue I hope you're getting this yes or no, जो liability assert करें, उसके extent को कम जादा करें, सीधे liability right में जो deal करते हैं, उनको कहते है fact in issue, और मैंने कहा, आप सीधे देखिए, इधर वापस आईए, किस चीज़ के evidence दे सकते हैं, fact, सीधे आप fact in issue के भी evidence दे सकते हैं, जैसे इसके लिए आपके पास, मान लीजे evidence है, जैसे मैंने कहा न, आई witness है हमारे पास, जो ये बता रहा है हमारे case में, जो story चल रही है सीधे एक आई witness है, जो ये कहा रहा भाई है, एने चाकू मारा था भी को, मैंने देखा मेरे सामने मारा था, तो सीधे या तो आप fact and issue के evidence उस person को आप ऐज़ा witness court में विलकोल बुला सकते हो, क्योंकि वो क्या establish कर रहा है, वो fact and issue बता रहा सीधे सीधे, उसको अपन court ले आएंगे इसके अलावा, अगर मान लीजे, fact and issue के नहीं है, तो relevant fact के लिए है, अब relevant fact क्या है वापस कहानी में देखिए relevant fact वो है जो connected है दूसरे fact के साथ, अगर एक fact किसी दूसरे fact के साथ connect होके liability की संभावनाएं बनाता है, उसको कहते है relevant fact, fact and issue तो directly right or liability proof कर देगा लेकिन relevant fact क्या करता है यह एक ऐसा fact है, जो दूसरे fact के साथ connect होता है, और फिर वो काम करता है, जो fact and issue directly कर रहा है, तो relevant facts के थूँआप fact and issue establish कर सकते हैं, जैसे मैंने कहा ना, इस illustration में मान लिजे हमारे पास C नहीं है, मान लिजे हमारे पास कोई ऐसा eyewitness नहीं है जिसने देखा हो कि A ने भी को मारा लेकिन हमारे पास वो शॉपकीपर है, जिससे मरने, ये मडर होने के एक दिन पहले एने चाकू खरीदा था, हमारे पास वो शॉपकीपर है वो आके कोईट में ये टेस्टिमनी दे रहा है कि साथ, वहाँ ये आया था, ये चाकू लेके गया था मुस्से खरीद के अब ये जो चाकू लेके गया था खरीद के इस बात से आप ये इस्टाबलिश नहीं कर पा रहे हैं। प्रूफ नहीं कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं connected लग रहे हैं, ऐसे सारे facts, यह कौन से facts होंगे, जो connected होंगे, उन्हीं क्या आप evidence दे पाएंगे, इसके लिए evidence act ने एक separate chapter create करा है, जो बताता है, कौन से ऐसे facts होंगे, जो एक case में relevant होंगे, यह बताने के लिए Indian evidence act में पूरा chapter है, अब एक तो है logical relevancy की, आप और मैं अपने logic से जो सोच रहा है, इसलिए मैंने पहले logic लगवाया, बेरक्ट अपन बाद में आ रहा है, क्योंकि यह भी point है कि कुछ चीज़ हमारे logic से relevant है, लेकिन Indian evidence act जो relevancy की definition बता रहा है, या relevant की definition बता रहा है, वो logic पे बेस नहीं बता रहा है, वो किस पे बेस बता रहा है, वो कह रहा है कि इस evidence act के provision के हिसाब से relevant होना चाहिए, इस evidence act के provision के हिसाब से relevant होना चाहिए, जो इधर लिखा है as relevant, वो ही fact relevant माना जाएगा, आप भले अपना prudence लगा रहे हैं और आपको लग रहे है कि हाँ एक दिन पहले इसने चाकू खरीदा इस बात से काम नहीं बनेगा आपको कोट में अगर इस बात के evidence देने हैं अगर आपको court में इस बात के evidence देने हैं कि इस ने एक दिन पहले इसको प्रूफ करने के evidence अगर आप court में देना चाहते हैं तो पहले आपको court के सामने ये प्रूफ करना पड़ेगा कि ये fact relevant है relevant के से logical relevancy नहीं इसको कहते हैं legal relevancy, legal relevancy कहां जो इस chapter के हिसाब से होना चाहिए, यहाँ जो evidence act में पूरा chapter दिया है, वहाँ जो connection बताया है facts के बीच में आपको वो establish करना पड़ेगा, कि साब हम जिस fact के evidence देना जा रहा है court में, वो fact as per Indian evidence act relevant है, हमारे common sense से नहीं, क्योंकि जो हम हमें लग रहा, that is logical relevancy, legal relevancy क्या है, जो इस act के हिसाब से relevant है, इस act में multiple provision में यह बात बताईए कि कभ एक fact relevant होगा, relevant होने का मतलब नहीं कि उससे ही सब proof हो जाएगा, यह बात ध्यान रखना, यह सबसे बड़े misconceptions हैं, जो आप provision पढ़ते हैं उस समय आपको होते हैं, आपको ल इसलिए इनको केते हैं, circumstantial evidences, तो relevant fact की जरह definition बेरिट में देखिये, फिर थोड़ा सा मैं आपको वापस इदर लेके आता हूं, जरह relevant की definition देखिये, one fact is said to be relevant to another, when the one is connected with the other, एक fact दूसरे से connected है, in any of the ways referred to in the provisions of this act related to the relevancy of fact, तो as per Indian evidence act, कोई भी fact relevant कब होगा, common sense से नहीं, वो इस act में दिया होना चाहिए as relevant, इसमें पूरा chapter है भी, वहाँ ये बताया गया है, और आप ये बात देखेंगे कि आप logically जितना सोच पा रहे हैं न, जो जो चीजें आपको अपने prudence से लग रही हैं न, कि हाँ ये connected है, वो सारी चीज़ों को यहाँ लगभग establish कर दिया गया, लिख दिया गया है, उन लगभग हर चीज़ को यहाँ लिख दिया गया है, और सिर्फ ये बता रहे हैं कि ये relevant है, ये सिर्फ इतना बताएंगे कि हाँ ये fact relevant है, और अगर वो relevant है तो आप उसके evidence ला सकते हैं, क्योंकि court क समय, भाई साब, court का समय, बहुत important है, जो चीज़ relevant नहीं है, उसके evidence court लाने नहीं देगा, जैसे इस कहानी में आप जरा समझिए, हम इस बात के evidence ला रहे हैं, एक ऐसे वक्ति को court में पेश करना चाता है prosecution, जिसने एक को चाकू मारते देखा, ये तो भाईया fact can issue proof कर रहे हो, बिलकुल इसके evidence ले आओ, उस बंदे को आप लाईये court में, अगर आप ऐसे बंदे को ला रहे हैं, जिसने एक दिन पहले इसको चाकू खरीदते देखा, court कहेगा हाँ, ले आओ, connected है भाईया, ले आईये इसके, अब मालने चे prosecution ये proof करना चाता है court में, that A is a wrestler, court में prosecution ये भी प्रूफ करना चाता है इस trial में, कि ये एक wrestler है, लड़ाई वड़ाई वाले sports खेलता है और उस तरीके का आदमी, क्या court ये proof करने के evidence सुनेगा, कि ये जीवन में क्या कर रहा है, या ये wrestler है, कि ये क्या करता है, क्या इस trial से आपको कहीं connected बात लग रही है, बताइए, क्या य एक wrestler है, इस trial में, तो ये ऐस, ना तो ये fact an issue है, और नहीं ये relevant fact है, generally, generally, ये relevant fact भी नहीं लग रहा है, अगर वो इन दोनों में से किसी category में नहीं आता, अगर वो fact an issue में भी नहीं आता, वो relevant fact में भी नहीं आता, तो उस बात के evidence नहीं दिये जाएंगे, court उस बात के evidence लेगा ही नहीं, क्योंकि court का समय बहुत important है, fall to any court, उसे काम की बात चाहिए, अपने बस, तिदर उदर को माने फिर आने की बात है नहीं चाहिए, इसलिए court उन्हीं facts के evidence लेता है, जो ज़रूरी, ज़रूरी कौन-कौन से, एक तो fact an issue, ज़रे directly right and liability assert करते हैं, fact बहुत नहीं, जो एक दूसरे से connect हो, जो एक दूसरे से connected हो as per this act, और वो connected कब माने गए हैं, या कब बताये गए हैं, या वो पूरे इधर पर लिखा गए हैं, तो relevant fact के भी आप evidences दे सकते हैं, यह जो relevant fact है, आप इसके भी evidence दे सकते हैं, अब fact relevant है, या नहीं, it is to be seen, अब अब देखिए, जब आप fact and issue प्रूफ करेंगे, या relevant fact, यह हम क्या कर रहे हैं, प्रूफ कर रहे हैं, इस fact को हम प्रूफ करना चाहते हैं, कि A नहीं B को चाकू मारा है, इस fact को प्रूफ करने के लिए हम क्या लाए, evidence लाए, अब court को यह decide करना है, evidences को देखके, evidence को analyze करके, court यह decide करेगा, court यह मानेगा, कि this fact is proved or not proved, यही करेगा court, जब आप किसी चीज़ के evidence देंगे, आप जब court में इस बात के evidence देंगे, कि A नहीं B को चाकू मारा है, या तो court convince होगा, या तो नहीं होगा, आप court कब convince होगा, कौन सा evidence उसके लिए, उस पे वो rely कर सकता है, किस पे वो rely नहीं करेगा, इसको कहते हैं reliability, इसको क्या कहते है, relevancy, कि कब fact connected है, उसको कहते हो आप relevancy, reliability एक term है, reliability मतलब कितना trustworthy है, वो evidence, कितना भरोसा करूं मैं उस पे, क्योंकि court को कहा तक पहुँचना है, जरा इस बात को समझिएगा, तो court को पहुँचना है अपनी judgment, judgment, judgment पे कैसे पहुचेगा, facts के through पहुचेगा, कौन से fact, fact and issue are relevant, इनको आप proof कैसे करेंगे, क्योंकि court अपना जो judgment देगा, वो किन facts पे देगा, तो ध्यान रखना उनी facts पे देगा, जो proof हो जाएंगे, proved facts पही देता है, अगर आपने court में proof कर दिया, तभी तो उस पे judgment based होगा, तभी तो court आपके favor में judgment देगा, prosecution के favor में, जब आप इस fact को proof कर देगे, और आप proof कैसे कर रहे हैं, with the help of evidence आप proof कर रहे हैं, अब आपके evidence को तॉला जाएगा, देखा जाएगा कि कितनी दम है उसमें, इसको अपन कहते हैं, reliability of evidence, इसको क्या कहते हैं, reliability, और relevancy क्या है, किसी fact की, relevancy किसी की होती है, fact की होती है, वो connected है या नहीं, conclusion तक पहुचाने के लिए, हमें यहाँ पहुचना है, कि court को यह convince करना है, prosecution को, कि A के act से death हुई है B की, और यह भी proof करना है, कि यह जो act commit किया है, A ने, जिससे B की death हुई है, वो act करते समय, A का intention जान लेने का था, आपको यहाँ तक पहुचना है, आपके पास directly उस बात के कोई evidence नहीं है, अगर तो आप क्या करेंगे, आप दूस कुझरे connected facts जुटाएंगे, yes or no, कि उसने एक दिन पहले चाकू खरीदा, जिस दिन murder हुआ, उसके अगले दिन से एक आयाप था शहर से तीन दिन के लिए, आप ऐसी चीज़ें जुगाडेंगे, इनको कहते हैं, circumstantial evidences, इनको कहते हैं, आप facts कैसे relevant, यह fact and issue नहीं है, कि अग cause करिए, हाँ, बट यह connected लग रहा है हमें, यह connected लग रहा है उससे, तो आप यह भी कह सकते हैं कि multiple relevant facts को मिला के, जब एक proper chain बन जाती है, बहुत सारे relevant facts को मिला के, जब एक chain बनती है, उससे भी fact and issue proof होते हैं, और judgment तक पहुचा जा सकता है, यह importance है in relevant facts का, तो evidence आप किस के दे देंगे, या तो fact and issue के देंगे, या तो relevant fact के देंगे, और जो facts, जो भी facts आप proof कर देंगे, देखिए, fact and issue के तो court लेगा यह evidence, relevant fact के कब लेगा, जब वो fact कैसा हो, किस fact के evidence लेगा court, तो जब वो fact कैसा हो, relevant हो, नहीं तो court evidence थोड़ी लेगा, relevant होना ज़रूरी, relevant है या नहीं वो हमें पता चलेगा और अगर वो fact and issue है जो fact आप proof करना चाह रहे हैं वो अगर fact and issue है तब तो evidence लिए जाएगे और जो भी facts प्रूव हो जाएंगे इन में से उन पर based होगा court का judgment अब जरा evidence को भी देख लेते हैं जिसकी definition हमने बेरेट से नहीं पड़ी है जरा एक बार evidence की definition देख लीजे तो मैं आपको इस पूरी कहानी को फिर दो मिनट में summarize कर देता हूं सो जरा evidence की definition पे आईए document के बाद दी हुई है evidence की definition बेरेट में देखिए evidence means and includes first लिखा है all statements which the court permits or required to be made before it by witnesses underline कर लीजे by witnesses in relation to matters of fact under inquiry तो evidence क्या होते हैं वो statement evidence है जो court permit करता है witness के वो statements जो court permit करता है खड़े होके बोलने के लिए उसको हम evidence कहते हैं उसको कैसा evidence कहते हैं oral evidence कहते हैं oral evidence क्या है जो witness आके testimony देगा जैसे यह जो हमारा case चल रहा है कि A ने B की जान ली है क्या अगर हमारे पास एक evidence है C, C की testimony C का वो statement हमारा evidence है C का as per this definition C का जो statement court में खड़े होके जो हो यह बात कहा रहा है C court में खड़े होके यह कहा रहा है कि sir मैंने देखा यह ने चाकू मारा था अभीको बेरहमें से चाकू मारे थे इसमें तो यह जो testimony है यह जो statement है that's an oral evidence ठीक इस evidence की मदद से इस testimony यह सी के statement की मदद से आप क्या प्रूफ करना चाह रहे हैं आप एक fact and issue प्रूफ करना चाह रहे हैं बिल्कुल court allow करेगा इस evidence को बिल्कुल allow करेगा अगर आपके पास सीधे या नहीं है तो आपको relevant fact proof करतीजे वो भी allow करेगा उसके भी evidences ले ले लेगे आप relevant fact ले आईए लेकिन अगर आप किसी ऐसे fact के evidence देना चाह रहे हैं जो relevant भी नहीं है तो फिर entertain नहीं करेंगे जैसे मैंने कहा कि यह wrestler है या नहीं इस बात के evidence लाना चाहिए relevant होना चाहिए इसका मतलब यह नहीं कि इस सारी बात proof हो जाएगी ऐसे बहुत सारे relevant fact proof करे जाते हैं quote में यह भी proof करा जाएगा कि इसने एक दिन पहले चाकू खरीदा इसके अलावा कुछ और fact हो सकता कोई motive proof कर दिया जाए on part of A कि इस motive के चलते इसने इसकी जान ल रहा था इसलिए जान ले यह भी proof कर सकता है ऐसे करके वो अलग-अलग जब proof कर देते हैं उसके basis पे court conclude करता और आप बहुत अच्छे से यह बात समझते हैं और जानते हैं कि criminal case में prosecution पे जो burden होता है वो होता है proof करने का अपने case को beyond reasonable doubt prosecution को अपना case कैसे proof करना है beyond reasonable doubt beyond reasonable doubt का court के दिल में कोई दिमाग में कोई doubt नहीं रहना चाहिए इतने evidences sufficient होने चाहिए कि कोई भी prudent आदमी यह कह दे कि हाँ यह बात proof होती है इस तरीके के इतने evidences आपको लाना पड़ता है इसलिए strict burden होता है in criminal proceeding इसलिए आप generally जानते हैं कि circumstantial evidences के misses पे circumstantial evidence कौनसे evidence है जो relevant fact proof क इसलिए आप क्या प्रूफ कर रहे हैं आप relevant fact और relevant fact को proof करने के लिए जो evidences लाए जाते हैं उनको कहते हैं circumstantial evidence जैसे एक बड़ा famous case आपने देखा और सुना होगा तलवार murder case आरूशी murder case जो था तलवार couple के ऊपर जो allegations लगे थे अपनी बेटी को मारने के अगर आपने उस case को पढ़ा है या उसके बारे में जानते हैं movie भी आई थी उस पे तो वहां कोई direct evidence नहीं मिल पाए थे direct evidence कौन से हैं जो सीधे fact and issue को proof करते हैं कि यहां इस नहीं जान ली है लेकिन circumstantial evidences थे circumstantial evidence क्या proof कर रहे थे वो relevant fact प्रूफ कर रहे थे कि ऐसा हुआ होगा वैसा हुआ होगा उनके connection से वह बात प्रूफ होनी थे उनके connections है तो relevant fact को जो प्रूफ करते हैं उनको कहते हैं circumstantial evidence ठीक बात समझ रहें आप तो या तो बहुत सारे आपके पास यह हो जो एक logical connection बिठा दें कि हाँ इससे court conclusion पर पहुंच जाए criminal proceeding में burden strict होता है सिविल में उतता नहीं होता अब जैसे माल लीजे सिविल में आप कह रहे हैं कि आपके और मेरे बीच में contract था और मैंने उसका breach किया है contract आप कह रहे हैं साब writing में नहीं था oral भी हो सकता है contract आपने Indian contract पढ़ा है आप जानते हैं इस बात को अब आप इस बात की testimony दे रहे हैं court में एक witness लाके खाड़ा कर रहे हैं जो केरा साब हमने सुना था यह सर ने इस student के साथ contract किया था तो वहां कारेकरम किस पर चलता है civil proceeding में preponderance of probability वहां कैसे प्रूफ करना होता है किस चीज़ पर काम चलता है preponderance of probability मताब probability के basis पर आप probable proof कर दीजे code मान लेगा आपका case proof लेकिन criminal में probability पर नहीं चलता संभावनाओं पर game नहीं चलता क्योंकि भईया इदर आपको punish करना है एक वक्ति को वो संभावनाओं पर नहीं होगा वो beyond reasonable doubt होगा अगर आपको किसी वक्ति को punish करना है criminal proceeding में guilty कराना है तो prosecution के उपर burden होता है beyond reasonable doubt इसलिए आपके उपर burden ज्यादा strict है आपको fact and issue proof करना पड़ेगा तब जाके ही बहुत rarest of the rare case में ऐसा होता है कि circumstantial evidence के basis पर conviction हो जाए किसी accused बहुत rarely ऐसा होता है बहुत strong circumstantial evidence होते हैं कोई कुछ बचा ही ना हो तब ही होता है otherwise generally नहीं होता और circumstantial evidence क्या प्रूफ करते हैं relevant fact प्रूफ करते हैं क्योंकि वो directly essential proof नहीं करना है I hope you got the difference between fact and issue and relevant fact ये बात आपके समझ में आई है fact क्या होता है और evidence क्या होता है और उसको प्रूफ करने के लिए अपने ये सारा कारेकरम कर रहे है अगर आप प्रूफ कर देंगे तो court आपके favor management दे दे रहा है अब आपने एक term सुना होगा admissibility एक तो होगया relevancy मैंने आपको बता दिया relevancy किसके context में होती है evidence के evidence किस चीज के लिए जाएंगे relevant fact के लिए जाएंगे evidence किस चीज के लिए जाएंगे relevant fact के एक term आपने सुना होगा इसके अलावा Indian evidence act में admissibility यह admissibility क्या है तो भईया admissibility दो चीजों की होती है यह मैं आपको बता दूँ ज़रा कि admissibility क्या है तो admissibility जो है यह दो तरीके की होती है एक होती है admissibility of evidence जो कि बहुत simple है और एक होती है admissibility of fact कब कहा जाएगा कि fact admit हुआ है कब कहा जाएगा कि evidence admit हुआ है court में तो देखिए evidence admit तब होता है जब वो किस चीज का evidence हो fact का evidence होता है कौन से fact का evidence court में admit होता है court मानता है तो इसका जवाब तो आप खुद जान ले हैं इसको मुझे आपको समझाने की जरुरत नहीं है अगर आ जा दीजे, कौन से facts के evidence court में admit होते हैं, कौन से वो facts हैं, जिनके evidence court admit करता है, admit मतलब जो लाने दे, evidence produce करने देरा court मतलब admit है, किस चीज़ करता है, या तो fact in issue के, या फिर relevant fact के, या तो fact in issue के evidence, या फिर relevant fact के evidences को ही court admit करता है, I hope that is clear, there is no doubt regarding this, इसको कहते हैं admissibility of evidence, अब आते हैं admissibility of fact पे, एक तो है relevancy of fact, एक क्या है हमारे पास term, relevancy of fact, तो relevant कब होगा fact, जब Indian evidence act के हिसाब से, यहाँ पे लिखा हो, connected होगा, तो यहाँ लिखा जरूर होगा, उसके लिए अपन separate एक part पढ़ेंगे, वो बताएगा कि fact relevant है या नहीं, उसक अभी हम evidence के admission की बात नहीं कर रहे हैं, evidence का admit तो तभी होगा, जब वो fact in issue का होया, relevant fact का अगर evidence है, तो court उसको admit करेगा, allow करेगा, fact को admitted कब मान लिया जाता है, जब fact पे rely करके court अपना judgment दे दे, कौन से fact admissible मान लिये जाते हैं, या admitted मान लिये जाते हैं, जो court अपने judgment में पहुचने तक use करे जिन facts को, अब देखिए, हो सकता है, कुछ fact in issue हो, कुछ relevant fact हो, जिसके evidences court की proceeding में दिये गए, court किन पे rely करेगा, judgment के लिए, सिर्फ उन facts पे rely करेगा, जो proof हो, duly proved होने चाहिए, relevant होने चाहिए, और duly proof होने चाहिए, ये बात आप 167 में देख सकते हैं, sorry, 165 में, Indian Evidence Act के 165 में एक proviso दिया है, जो clearly ये बात कहता है, कि court का जो judgment होगा, वो किस पे based होगा, उन facts पे based होगा, जो relevant है, और duly proved है, ज़रा एक बार बेरिट में section निकाल लीजे, तो वो बात अपन clear करते चले ज़रा 165 निकाल लिए, कुछ और मत पढ़िएगा 165 में, क proviso कहता है, provided that, the judgment must be based upon facts declared by this act to be relevant and duly proved, किन facts का पे judgment based होगा, कोट का judgment जो है, वो किन facts पे based होगा, जो कि relevant होगा, प्लस proved होगा, और proof कैसे करते हो आप, with the help of evidence, with the help of evidence, आप proof करते हो, तो अगर court में fact proof हो गया, तो वो admit होगा, कोई भी fact admitted कब माना जाएगा, जब वो court में proof हो जाएगा, अगर वो judgment के purposes के लिए use हो रहा है, और evidence admitted कब माना जाता है, तो evidence admitted तब माना जाता है, जब court allow करते, evidence, चीक, I hope that is clear, अब कुछ basic terminologies मेरे ख्याल से आपकी clear हो गई है, आपको समझ में आया evidence किसे कहते हैं, आपको समझ में आया fact क्या होते है, fact and issue क्या होता है, relevant fact क्या होता है, इतनी बातें अगर आपके जहन में बैठ गई हैं, तो we can move on, और relevant, relevant fact, उसके लिए दो अभी पूरा chapter है, अब मैं आपको पूरी structuring बता देता हूँ, यह जो हमारा illustration था, इसके through मेरे कहला आप यह सारी बातें समझ गए हैं, कि इसमें fact and issue क्या है, इसमें relevant fact क्या है, किसके court evidences allow करेगा, किसके नहीं करेगा, तो अब जड़ा इस evidence act की structuring को समझ जीए, पूरा purpose क्या है, evidences के through हमें पहुँचना है, कहां तक judgment तक पहुँचना है उसके बीच में पूरी कहानी चल रही है, अब जड़ा content वाला portion जड़ा निकालिए, जैसा हम हमेशा करते हैं, कि इस barret को easy बनाना है सबसे पहले, तो इसमें आप देख पारे होंगे, तीन parts में divided हैं, जितने भी section है, उनको divide करा गया है, तीन part में, एक है आपका part 1, एक है आ को समझ लीचे Indian Evidence Act के, part 1, part 2 और part 3, part 1 देखिये, relevancy of fact, part 1 सिर्फ किसमें deal कर रहा है, relevancy, क्योंकि अगर आपको किसी fact के court में evidence देने हैं, अगर आप court में कोई fact proof करना चाहते हैं, तो पहले आपको ये बताना पड़ेगा court को कि ये fact relevant है as per Indian Evidence Act, तो कब एक fact relevant होगा case में, कब fact relevant नहीं होगा, इसके इर्दगिर्द जो सारे provision है, उनको club किया गया है इस पहले part में, जिसकी heading है, relevancy of facts, कौन से fact relevant है, कब वो relevant होंगे, इस सब के बारे में बताएगा ये आपको पूरा part, अलग-अलग chapter है, उस पर तो अभी अपन जाएंगे, बट अभी आप parts समझे, overall, तो ये सिर्फ relevancy की बात करेगा, इस सिर्फ बताएगा कि क्या-क्या relevant है, क्योंकि जो relevant है, क्योंकि जो relevant है, क्योंकि जो relevant है, क्योंकि उनीक evidence आपको allow किये जाएंगे, इसके बाद second part की heading देखिए, on proof, second part है, on proof, on proof मतलब यहाँ पर method बताई गई है, इस पूरे part में method बताई गई है, कि आप कोई चीज proof कैसे करेंगे, अब हमने ये तो बता दिया, first part में आपने बता दिया, कि relevant कौन से fact है, उन relevant fact को आपको proof करना है with the help of evidence, तो वो proof आफ कैसे करेंगे, इसकी method बताता है, basically यह, यह क्या बताता है, facts, जिनको आप proof कर सकते हैं, वो facts, जिनको आप proof कर सकते हैं, यह बताता है part one, कौन से वो facts होंगे, जिनको आप proof कर सकते हैं court में, और proof कैसे करोंगे, evidence लागे, तो यह part आपको बताएगा, कौन से वो facts हैं, जिनको आप proof कर सकते हैं, कैसे proof करेंगे, कैसे proof करेंगे, यह सब इदर बताया गया है, वो method basically बताई गई, कि कौन से primary evidence, कौन से secondary evidence, किस तरीके से आप किसी चीज़ को proof करेंगे, वो इस part में, इसके बाद part 3 देखिए, so part 3 की heading आप देखेंगे, तो लिखा है production and effect of evidence, part 3 बताता है production and effect, कैसे evidences को produce करना है, कौन करेगा produce, देखिए, एक बात थी कि कौन से evidence court में आएंगे, या किस चीज़ के evidence court में आएंगे, वो तो part 1 डील कर लेगा, क्योंकि वो relevancy बताएगा fact की, और जो fact relevant है, उनको proof करने का मौका दिया जाएगा, evidence कौन लाएगा, कि sequence में लाएगा, evidence का impact, consequence क्या होगा, ये सब बातें part 3 में बताएगा, so part 3 deals with production and effect of evidence, कि ये evidence आप लाएँ है, fact proof करने के लिए तो उसका क्या effect होगा, तो directly reliability की बात evidence act में नहीं है, कोई ऐसा portion नहीं है, majorly, incidentally तो है, but directly कोई ऐसे provisions नहीं है, जो reliability बताएगा, कि court किन पर rely करेगा, वो description of the court है, वो prudence of the judge है, कि whether this evidence is reliable or not, वो prudence है, उसके लिए कोई guideline नहीं है, हाँ, relevant के लिए पूरे rules है, clearly rule दिये गए है, किस fact को आपको relevant मानना है, किसको नहीं, तो कि जो relevant नहीं है, उसके evidence नहीं लिए जाएंगे, और उसके लिए proper instructions हैं, इस Indian Evidence Act में, judge को वहाँ discretion as such नहीं लगाना होता, I hope that is clear to you, चीक, तो यह आपके तीन part हैं, यहाँ बात होगी कि कौन से fact relevant है, उन relevant fact को proof कैसे करना है, यह part 2 में हम देखेंगे, कि किस तरीके से आपको किसी चीज़ को proof करना है, अगर आप यह allegation, आप एक civil suit file कर रहे हैं, और आप मेरे उपर यह allegation लगा रहे हैं, कि आपके और मेरे बीच में एक written contract है, जिसका मैंने breach किया है, तो part 2 आपको यह बताएगा, कि अगर आप एक written contract की बात कर रहे हैं, अगर आप document की बात कर रहे हैं, तो document को आपको कैसे proof करना है, document proof करने के लिए, या किसी documented बात को proof करने के लिए, आप कौन से evidence लाएंगे या आपको बताएगा, part 2, I hope this is clear, और part 3 बताएगा, production, कौन produce करेगा evidence, कि सीक्वेंस में करेगा, यह सारी बात हैं, part 3 यह करेगा, तो I hope the structuring is clear in your mind, about evidence act, शाले ने, it is adjective, पहले चीज़ तो, जो तुम्हारा doubt है कि adjective है, लेक्स फौरी है, तो adjective है, भाई, procedural laws को ही adjective laws भी कहते हैं, because evidence act is a procedural law, procedural law को ही बटा adjective भी कहते हैं, चीक है, अभी इन basic prelims के question पर मैं आता हूँ, पहले तो यह sense समझना जरूरी था, इस act की structuring को समझना थोड़ा सा जरूरी था, अब अपन आते हैं, कि करके अपनी बातों पर, जो हमें बेरेट पढ़ना है, और जो pre के सवाल है, वो मैं आपको एक एक करके बताते चलूँँगा, उसके लिए अपने शिंत रही है, आपने देखा था, जिसे CRPC में आपने देखा था, कि provision का मतलब तो समझ में आपको पहले भी आ गया था, कभी आपने पढ़ा होगा तो, लेकिन वो overall context नहीं बैठ पा रहा था, तो आज मेरी कोशिश evidence को लेके भी वही थी, कि वो overall context समझ आ जाए, कि जब मैं आपसे कहूँ कि अब अपन पढ़ने जा रहे हैं part 2, तो part 2 क्यों पढ़ रहे हैं, उसका क्या purpose है, आपके दिमाद में ट्रॉटरंट क्लिक होना चाहिए, कि part 2 यह बताएगा, कि कोई भी चीज कैसे proof करनी है, क्या चीज court में proof हो सकती है, वहाँ यह नहीं पढ़ रहे हैं, कि decision किस basis पे होगा, court का judgment किस पे based होगा, यह नहीं पढ़ रहे हैं, इसलिए part 1 पढ़ते समय, जहन में यह मतला आईएगा, कि अच्छा, इतनी सी बात से प्रूफ हो जाएगा, कि इसने offense किया है, भईया, उतनी सी बात से proof नहीं होगा, क्योंकि part 1 सिरफ बता रहा है आपको कि किस चीज की evidence आप दे सकते हैं और नहीं दे सकतें, बस. चलिए, तो अब अपन आ जाते हैं अपने evidence art की तरफ, अब अपन provisions पढ़ना चालू करते हैं, क्योंकि यह basic concept जो है आपके जहन में बैठ गया है, तो अब मैं आ रहा हूँ, part 1 स्टार्ट करते हैं, और part 1 जो है जैसा आप जानते हैं, जैसा मैंने कहा, it is about relevancy of fact, इसमें अलग-अलग chapters है, पहला chapter वही preliminary है, basic सवाल, इतर से पूछे जाएंगे, जो definitions है, जो interpretation clause है, उसकी कुछ definitions तो मैंने इस introduction, इस context में ही आपको पढ़ा दी और समझा दी, उसके बाद जो बची कुछी हैं, जिन से परी के सवाल आते हैं, उनको देखेंगे, and likewise we'll move on, तो सबसे पहले बेरिट में निकाल लीजे, chapter 1, chapter 1 is preliminary, part 1 है, relevancy of fact, और chapter 1 बात करता है, short, chapter 1 बात करता है, preliminary की section 1, short title and commencement, तो जैसे किसी भी दूसरे बेरिट का हमने द short title or commencement, ऐसे ही इसमें mark कर लीजे, कि जो इंडिया, दो तीन चीज़ हैं, बहुत important है, section 1 से, जो प्री में पूछी जाती हैं, उसको जरा देखिये, तो this act may be called the Indian Evidence Act, 1872, it extends to the whole of India, पूरे भारत में अपलाए होता है, लेकिन, and applies to all judicial proceedings, in or before any court, including court marshal, other than, ये बहुत important है, other than, court marshals conveyed under, underline कर लीजे, Army Act, Navy Discipline Act, और Navy Discipline का एक और Act, Air Force Act, इन Acts के तहत, अगर court marshal हो रहा है, तो Indian Evidence Act applicable नहीं है, this is important, जो ज़्यादा पूछे जाना वाला सवाल है, prelims का, वो अगली line में लिखा है, इसके बाद लिखा है, but, underline कर लीजे, not to F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E applicable नहीं है, ये, ये mark कर लीजे, not to F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F.E.D.F प्लस आर्मी ने भी एर फोर्स के तहत अगर कोर्ट मार्शल हो रहा है तो उस पे भी इंडियन एविदेंस आक्ट एपलिकेबल नहीं है प्री में ज्यादा पूछे जाने वाली संभावना है आर्बिट्रेटर और एफट एफट की हैं कि इस पे एविदेंस आक जो है वो आया है this is very important अच्छा किसने किया है इंडियन एविदेंस आक्ट यह भी इंपोर्टन सवाल है जो पूछा जाता है आप में से किसी को जानकारी हो तो जारा कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्यों कि बढ़ा ही बहतरीन तरीके से ड्राफ्टेड आक्ट है मतलब इसके इसके बाद आईए नेक्स पे इंटरपेशन क्लॉस पे सेक्शन 3 सेक्शन 3 में कोट की डेफिनिशन देख लीजे जरा इस इंपोर्टन कोट इंक्लूट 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 अंडर्लाइन पहलें आर्डिट्रेटर को छोड़के बाकि सारे जजज़रेंशन इंक्लूट होते हैं आर्बिट्रेटर जो है वह कोट की डेफिनिशन में इंक्लूट इंक्लूट इन होता इसके बाद देखिए नेक्लूट अब तो CPC फेवरेट है एक्चुली मैं मुझे पर्सनली भी बहुत पसंद है CPC मतलब पदह नहीं कि उसको ऐसा इमेज पोट्रे उसकी करी गई है बट इट अक्चुली वेरी इंट्रेस्टिंग अभी तो हमने तो क्राश कोर्स में तो बटा बस उपर-उपर पड़ा है अभी आप उसकी और डेप्ट में जाओगे ना जब आप और कनेक्ट कर पाओगे ना प्रोसीडिंग की जो मल्टेपल चीज़ें तो आपको और मजा आएगा जब और थोड़ा सा आप डेप्ट में जाएंगे रेजुडिकेटा और सब्जूडिस के तो आपको और आपका वो दिमाग जो है खुलेगा तो और मजा आएगा आपको CPC is a very interesting subject. ऐसा नहीं कि सिर्फ CRPC, IPC और evidence civil laws भी उतने interesting law है मतलब interesting है. इसलिए तो लोकर नहीं आए थे क्योंकि science में वो interest नहीं आया था. ये सच्छा ही है. आप दीजी लोग interview में आकर कितना ही बोल है कि we wanted to go for some social cause and we wanted to explore something different that's why I choose law as a career. फिर में उनको हिंदी में समझाता हूं कि दीजी science और गड़े ताप से बन नहीं रहाता हूं कि दीजी साइन्स और गड़े ताप से बन नहीं रहाता हूं कि सब इंटर्वी के लिए रखिये मुझे तो मुझे तो मुझे तो चलाईए आप मैं जानता कि सच्चाई है मुझे तो सारी सच्चाई पता है आपकी मुझे क्यों आप यह वाता रही है कि you wanted to serve the society directly you know sir I want to I want to make my efforts directly to the poor अन्वाद यह सब बात नहीं साब इंटर्वी के लिए रखिये इसा हमें मत बताईए हमें पता है कि घड़े ता आपके बसका नहीं ता इसलिए आ तो court आप समझगा arbitrator छोड़के बाकी सब court में आएगा fact already पढ़ चुके है illustration बहुत important है mental condition भी fact होगी illustration से सीधे सवाल आता है मैं बता रहा हूँ आपको यहाँ जब अभी अपन sections पे आगे बढ़ेंगे 6-7-8 सारे वो illustration जो important है मैं आपको cover कर रहा हूँ क्योंकि उदर से सीध आते हैं थोड़े बहुत modify करके वही questions दे दिये जाते हैं that's why they are very important चीक है तो उनको बराबर आपको ध्यान रखना है इसके सारे illustration important है इसके बाद relevant आप समझ गए fact and issue आप समझ गए वो मैंने आपको समझा दिया तो I hope आप बड़े आराम से समझ गए fact and issue का illustration भी आप देखें fact and issue आप बड़े आराम से समझ चाहेंगे अगर उस story में समझ गए है इसके बाद document की definition important है document की definition से illustrations पूछे जाने की संभावना 90% है आप से definition का कोई part नहीं पूछा जाएगा document की बट सीधे illustration देखे यह पूछा जाएगा which of the following is a document and which of the following is not a document पहले definition देखते है document means any matter express.described upon any substance by means of कोई भी substance जब express किया गया हो कोई भी matter कोई भी matter जब express या describe किया गया हो किसी substance पे किस चीज के थुरू letter, figure, mark or by more than one of those means यह तीनों चीजे तीनों term याद रखियेगा letters, figures और marks, they are very important तो कोई भी matter जब आप express करते हैं या describe करते हैं किसी substance पे वो document हो जाता है कागच पे आपने कुछ लिख दिया, मैंने board पे कुछ लिख दिया, आपने stone पे कुरेद के कुछ लिख दिया, कोई भी matter आपने express या describe कर दिया किसी substance पे that is a document as per Indian Evidence Act और इसके आगे लिखा है figure और mark और by more than one of those means intended to be used this is also important intended to be used और which may be used for the purpose of recording that matter उस matter को record करने के लिए जो use हो सकता है वो document है जैसे मान लीजे आपके और मेरे बीच में contract होई ये एक matter है कि कुछ terms decide हुए आपके और मेरे बीच में जब हम कागच पोस्ट को लिख लेते हैं it becomes a document it becomes a document illustration देखिए बहुत important है यहां से सवाल आता है writing is a document कुछ भी लिखा है आपने words printed lithographed और photograph are documents photoly है words की वो भी document माना जाएगा a map और plan is a document an inscription on a metal plate or stone is a document आपको बताया ना पत्थर पर कुरेद के आपने कुछ कर दिया है लिख दिया है that is also a document a caricature is a document तो ये भाई साप सारे illustration आपको ध्यान रखने है sense आप document का समझ गाए प्री में सीधे सवाल आपसे पूछा जाएगा illustration based इसके लिए आप तयार कहिए हां बिल्कुल शाले नी जो लोग पेड़ पे लिख देते हैं वो भी जैसे आप constitution पढ़ेंगे तो आप fundamental duties में पढ़ेंगे कि जो public places हैं जो monuments हैं you should respect that you should keep them clean और उनको destroy या वो सब नहीं करना है यह सब आपकी fundamental duties हैं लेकिन जन तक किले अखिला देखने जाती है तो वहां लिख किया जाते हैं राज लव सिम्रन उन्हें प्यार की निशानी चोड़ाते हैं इस सब मत कर लिए सम्विधान का fundamental duty का जो पार्ट है वह भी आपको यह समझाता है कि सब हर्कते मत कर लिए इससे कुछ नहीं होगा ठीक है तो वह भी document है exactly कोई भी matter अगर prescribe कोई भी matter अगर describe कर दिया गया है किसी भी substance पे that's a document evidence आपको बता चुका हूँ oral evidence आप समझ गए oral evidence जब court में कोई व्यक्ति अपना statement देता है court जिसका statement सुनता है वो statement जो है वो oral evidence है एक बार दुबारा देख लिजे evidence means and includes all statements which the court permit or requires to be made before it by witness in relation to matters of fact under inquiry such statements are called oral evidence ऐसे statements को क्या केते है oral evidence जो बोल के दिये जा रहे है उसी के बाद second part में लिखा है documentary evidence all documents including electronic record document आपने पढ़ लिया कोई भी matter जब किसी substance पे describe कर दिया जाता है वो document बन जाता है और सारे documents including electronic record produced for the inspection of the court किसी भी document को court के inspection के लिए तो वो evidence हो गया और वो कौनसा evidence है वो documentary evidence जब भी किसी witness का statement court के सामने पेश किया जा रहा है वो oral evidence है और जब किसी document को court के inspection के लिए produce किया जा रहा है that's a documentary evidence such documents are called documentary evidence और evidence देखके आप क्या प्रूफ करना चारे है evidence देखके आप किसी fact को प्रूफ करना चारे है वो fact कौनसा होगा या तो वो fact fact in issue होगा या फिर वो fact होगा relevant fact evidence देखके आप fact proof करते हैं और जो facts द्यूली प्रूफ हो जाते हैं court उन facts के basis पे अपना judgment सोनाता है that's the order of proceeding that's how the court proceeds ठीक हाँ IPC में भी document दिया हुआ है बिलकुल लेकिन ज्यादा chances इदर से आने के हैं document के in evidence के जो illustration है इन से सवाल अनिक chances जादा हैं इसके बाद देखिए तीन definitions और दी हैं proved, disproved और not proved अब क्योंकि हमने prove होने की इतनी बात कर ली है आपको इसको समझने में बिलकुल मुश्किल नहीं होगा किसी भी matter को proved कब माना जाएगा, किसी भी fact को proved कब कहा जाएगा, आपको proof कैसे करना है, evidence देखे, तो किसी भी fact को proved कब माना जाएगा, जब court को ये लगे कि हाँ ये fact exist करता है, या court को लगे कि इसके exist करने की पूरी संभावनाएं है, उसको कहा जाता है that the fact is proved, ठीक, क्योंकि कि आपको facts proof करने हैं, उसी के basis पर judgment होगा, और adverse party क्या करेगी, उस fact को disprove करेगी, एक party court को ये विश्वास दिलाएगी, कि सहाब ये fact exist करता है, अगर party विश्वास दिला दे, कैसे विश्वास दिलाएगी, evidence देखे, तो एक party court को ये विश्वास दिलाएगी, कि ये fact exist करता है, जैसे हमने जो story देखी, उसमें हमने देखा कि A ने B को जान से मारा है, this is a fact कि A ने चाकु मारा B को, ये fact proved कब माना जाएगा, जब court इसकी existence में बिलीव कर लेगा, कि हाँ भाई इसने चाकु मारा, आद से convince ना हो कि A ने B को चाकु मारा है, तो इस fact को क्या कहोगे, आप disproved कहोगे, ये कौन करेगा, defense करेगा, adverse party fact को disprove करेगे, तो जब ज़रा definition देखिए, proved में क्या लिखा है, a fact is to be proved when, after considering the matters before it, underline करिए, the court either believes it to exist, court believe कर लेता है, कि हाँ, ये fact exist करता है, or considers its existence so probable, that a prudent man ought under the circumstances, of the particular case, to act upon the supposition that it exists, court या तो belief कर लेगा, कि हाँ भाई ये है, या फिर court ये देखेगा, कि इत्ता sufficient होना चाहिए, कि कोई भी prudent वेक्ती, अगर उस चीज़ को देखे, तो वो ये belief करे, कि हाँ, ये चीज़ exist करती है, और उस पर हागे proceed करे, या तो court believe कर ले, या फिर court at least, इतना मान ले, कि कोई भी prudent वेक्ती, इन circumstances को देखेगा, तो वो belief कर लेगा, तो मान लिया जाएगा, that the fact is proved, और आप court में fact proof कैसे करते हैं, evidence से करते हैं, क्यों proof करते हैं fact, क्योंकि आपको judgment चाहिए court से, court judgment किसके basis पे देता है, उन facts के basis पे, जो duly proof हो गए हों, चीक, इसके बाद देखिए, disproved की definition दी है, a fact is said to be disproved, when after considering the matters before it, the court either, underline करिए, the court either believes that it does not exist, court ये believe करे कि नहीं साब, ये exist नहीं करता है, ऐसा नहीं हुआ है, जैसे हम कह रहा हैं कि sir, A में B को चाकू मारा है, अगर court ये belief कर लेता है, कि नहीं ऐसा नहीं हुआ है, इसको कहेंगे disproved, that the fact is disproved, court कैसे belief करेगा ये, evidences के basis पे करेगा, simple it is, or consider it's not, non-existence so probable, that a prudent man ought, under the circumstances of the particular case, to act upon the supposition, that it does not exist, same बात, कि या तो court belief कर ले, या फिर ये consider करे, कि इसकी non-existence, इतनी probable है, कि कोई भी prudent person, इसको देखता, तो ये belief करता है, कि नहीं ये चीज़ exist, नहीं करती, इतना convince आपको court को कर लेना है, तो fact disproved मान लिया जाएगा, इसके बाद है not proved, एक तो है proved, दूसरा है disproved, proved जब court belief कर ले, एक fact की existence में, that then the fact is said to be proved, जब court ये belief करे, कि नहीं है fact exist नहीं करता, then it is said to be disproved, not proved है, जहां court ना तो ये belief कर रहा है, कि ये fact exist कर रहा है, और नहीं ये belief कर रहा है, कि ये fact exist नहीं करता, दोनों में से कुछ भी proof नहीं हो पाया, इसको कहते है not proved, proved क्या है, जब court को आप belief दिला दें, that this fact exists, या फिर दूसरी party ये belief दिला दे, कि ये fact exist नहीं करता, तो proved हो जाएगा, disproved हो जाएगा, लेकिन not proved तब, जब ना तो एक party उसकी existence proof कर पाई है, ना दूसरी party उसकी non-existence proof कर पाई है, उसको कहते है not proved, तो not proved की definition देखिए, a fact is said not to be proved, when it is neither proved nor disproved, ना तो वो proof हुआ है, ना disprove हुआ है, तो उस fact को कहते है not proved, alleged किया गया था, लेकिन ना तो जिसने eligible किया था, ना तो वो proof कर पाया, ना दूसरी party उसको disprove कर पाई, उसको कहते है not proved, इसके बाद India की definition दी हुई है, important नहीं है बहुत जादा, बस इतनी important है, जो अभी हमने पढ़ी है, बस इतनी definitions आप ध्यान रखिए, यह proved, disproved और not prove बहुत important है, इसलिए समझ भी लीजिए और याद तो आपको रखना ही है, इसके बाद section 3 के बाद आजाईए, आप ज़रा section 4 की तरफ, so section 4 is also very important, section 4 जो है, यह काफी important है, may presume, shall presume और conclusive proof की यह बात करता है, किन किन चीजों की बात करता है, तो भाई यह may presume की बात करता है, shall presume की बात करता है, और conclusive proof की बात करता है, shall presume और may, अब देखिए, यह क्या है, may presume क्या है, shall presume क्या है, conclusive proof क्या है, अब जब आप provisions पढ़ेंगे, Indian Evidence Act के, तो आप एक बात समझेंगे, और यह जानेंगे, कि कई जगे यह लिखा हुआ है, court के context में, कि अगर एक fact proof हो गया है, तो दूसरा fact court मान लेगा, कि उस दूसरे fact को proof करने के लिए court evidence नहीं मांगेगा, क्योंकि अगर आप यह समझ गया है, क्योंकि court evidence किन चीजों के मांगता है, fact को proof करने के लिए evidence मांगता है, अगर कहीं पे word मेh proof लिखा हुआ है, मेh presume लिखा हुआ है, अगर कहीं पे word लिखा है मेh presume, तो court वहाँ उस fact को प्रिजूम कर भी सकता है, नई भी presume कर सकता है, वो evidences बुला भी सकता है नई भी बुला सकता ज़रा examples से इस बात को समझेगा तो आप बहतर connect कर पाएंगे और example मैं आपके evidence act से ले रहा हूँ may presume और shall presume का पहले ज़रा definition पढ़ते है four में जो लिकी है may presume के लिए लिए लिखा है whenever it is proved by this act that the code may presume a fact whenever it is provided by this act that the code may presume a fact it may either regard such fact as proved जहां यह लिखा है कि code may presume a fact तो code presume कर सकता है कि हाँ यह proofed है अगर code ने presume कर लिया proofed है इसका मतलब क्या किसी party को उसको proof करने के evidence देने की जरूरत नहीं है त्योंकि evidence आप क्यों देते हैं court में उस चीज़को proved करने के लिए प्रूफ करने के लिए तो evidence ला रहे हो और court अगर खुदी मान ले रहा है उस fact को proved तो फिर उसके evidence नहीं लाना है unless and until it is disproved और may call for proof of it तो जहां may presume word यूज हुआ है वहां court के पास option है court या तो उस fact को presume मान भी सकता है प्रूफ या नहीं भी मान सकता है पार्टी को बोल सकता है कि भया तुम evidence ले के आओ लेकिन जहां shall presume लिखा है जरा second परापे भी आईए जहां shall presume लिखा है वहां court के लिए mandatory है अगर लिखा है the court shall presume this fact then the court has to presume कि वह proved है उस बात के आप evidence लाने के लिए party को compel नहीं कर सकते शाल मतलब mandatory तो जरा second part पढ़िए इसका shall presume whenever it is directed by this act that the court shall presume a fact it shall regard such fact as proved unless and until it is disproved court shall regard it as proof उसके evidence नहीं मांगेगा उस party से evidence नहीं मांगेगा जिसको fact prove करना है हाँ दूसरी party को chance जरूर देगा disprove करने के इस बात को अगर आपको बहतर समझना है तो जरा आजाईए section 113 Indian Evidence Act का section 113A और 113B निकालिए तो आप इस बात को बहतर समझ पाएंगे जो मैं आपको may presume और शाह कब एक fact से दूसरा fact quote presume कर लेगा उसका best example 113A और 113B में दिया हुआ है जरा बेरेट में वो निकालिए देखिए यहां लिखा है 113A में presumption as to abitment of suicide by a married woman married woman की suicide के regarding presumption है यहां पे किस चीज़ के regarding presumption marriage की sorry married woman की suicide के abitment से related कि कब ये माना जाए कि कि किसी व्यक्ती ने या husband या उसकी family ने suicide abit करी है एक married woman है जिसने suicide कर ली है ये elige किया जा रहा है कि husband या उसकी family ने abit किया है suicide को तो court क्या presume करेगा किस fact के proof होने पे दूसरा fact court presume करेगा और वो किस तरीके का presumption होगा जरा देखिए when the question is whether the commission of suicide by a woman had been abited by her husband और any relative of her husband and it is shown that she had committed जब ये सवाल है elige ये किया गया है कि एक married woman ने suicide कर ली है और ये question है कि क्या इस suicide का abitment married woman ने जो suicide करी है क्या इस suicide का abitment husband या उसके किसे relative ने किया इसके regarding क्या presumption है आगे देखिए had committed suicide within a period of 7 years, 7 साल में अगर suicide हुई है from the date of her marriage and that her husband or such relative of her husband had subjected her to cruelty, अगर ये दो बातें proof हो जाएं question क्या है proceeding में कि एक married woman ने suicide करी है और question ये है कि क्या इस suicide को husband या उसके किसी relative ने abit किया है तो 113 ये कह रहा है अगर court में ये proof कर दिया जाए कि married woman ने जो suicide करी है वो within 7 years of her marriage करी है और immediately before her suicide she was subjected to cruelty by the husband और the relative of the husband दो बाते proof करनी है या एक तो ये कि 7 साल के अंदर हुई है suicide और दूसरा ये कि husband या relative ने cruelty करी है wife के against अगर ये cruelty proof हो गई और 7 साल में proof हो गया तो क्या court को मानना ही पड़ेगा कि हाँ इस party नहीं suicide abate करी है ऐसा नहीं है क्योंकि यहां presumption कौन सा है may presume कौन सा presumption है इधर पे may presume तो जरा इस बात को समझेगा इधर पे दो parties कौन कौन सी है एक तो है आपका prosecution और दूसरा है आपका husband जिस पे allegation लगाए गए है husband या उसके relatives ठीक तो prosecution को अगर ये proof करना है कि husband या उसके relative ने death cause करी है यही सवाल है तो prosecution ये दो fact अगर already proved कर देता है कि 7 साल के अंदर death हुई है and she was subjected to cruelty by husband और relatives अब court के पास option है अब court ऐसा नहीं कि court prosecution ने ये दो बातें proof कर दी तो court मान लेगा और कहेगा husband से कि चलो अब तुम इस बात के evidence दो कि तुमने ये suicide abit नहीं करी ऐसा नहीं होगा अभी तो कि यहां लिखा है may presume कौन सा presumption है येदर may presume लिखा है the court may presume है in regard to all the other circumstances of the case that such suicide had been abitted may presume मतलब in fact के proof होने पे in दो fact के proof होने पे कि 7 साल के अंदर suicide होई है और cruelty करी गई थी इन दो fact के proof होने पे court ये मान भी सकता है presume कर भी सकता है नहीं भी कर सकता because the word may has been used अगर court ये presume कर रहा है कि हाँ इसने ही suicide करी तो फिर prosecution को further evidence देने की जरूरत नहीं है अब burden किस पर आएगा अब husband को evidence देने है या उसके relative उस party को evidence देने है कि उसने जो है suicide abit नहीं करी ये है आपका may presume यहीं आप देखोगे shall presume का example 113 b में दिया हुआ है presumption as to dowry death dowry death से related presumption अब ये भी से मैं husband या उसके relative ने cause करी है कि dowry death एक woman ने एक woman की death हो गई है और allegations ये है कि husband या उसके relative ने dowry की demand करी थी और उसके consequences में death cause करी गई है ऐसे में क्या fact proof हो गए तो court कौन से दूसरे facts को presume कर लेगा और वो presumption किस तरीके होगा 113 b में ज़रा देखिए when the question is whether a person has committed the dowry death of a woman and it is shown that क्या क्या show करना है soon before her death such woman has been subjected by such person to cruelty or harassment for or in connection with any demand for dowry फिर लिखा है the court shall presume that such person had caused the dowry death अगर मान लेजे ये सवाल है कि जो death cause हुई है woman की वो dowry death है या नहीं ये सवाल है इस case में अगर prosecution proof कर दे क्या proof कर दे कि death के पहले woman को subject किया गया था to the demand of dowry उससे dowry की demand करी गई थी अगर ये proof कर दिया जाए court में then the court shall presume that it is a case of dowry death then the court shall presume shall presume मतला mandatory the court has to presume फिर court ये नहीं बोल सकता prosecution को कि नहीं तुमने ये तो भाले प्रूफ कर दिया कि dowry की demand होई है ये भाले आपने प्रूफ कर दिया fact दे के आप ये भी प्रूफ करिये कि ये dowry death है ये नहीं बोल सकता क्योंकि लिखा है shall presume एक particular fact अगर proof हो गया है उसके साथ word use किया गया है the court shall presume तो court के लिए court boundary उस fact को दूसरे fact को presume करने के लिए दूसरा fact क्या कि ये dowry death है अब burden किस पर आ जाएगा इस husband पर defense पर आ जाएगा हाँ ये disproof कर सकता है अगर ये proper evidences दे दे तो with the help of evidence ये उस fact को disproof कर सकता है ये option दोनों में है may presume में भी अगर court ने evidences बुलवा लिये हैं या presume कर लिया है तो सामने वाली party के पास rebuttal का अधिकार होता है वो rebut कर सकता evidence दे के यहाँ भी लिखा है कि the court shall presume कि dowry death है एक fact proof होने से तब भी दूसरी adverse party के पास opportunity है कि वो evidence दे के उस fact को disproof कर सकते हैं ये होता है may presume और shall presume I hope that is clear आखरी चीज़ जो section 4 में लिखी थी वो है आपकी conclusive proof का मतलब होता है कि अगर एक fact proof हो गया तो उसके साथ जो दूसरा proof लिखा हुआ दूसरा जो fact लिखा हुआ है court cause presume करना ही है mandatory है plus वो तो शैल में भी था फिर अंतर क्या है conclusive में conclusive में at least आप opposite sorry शैल प्रिजूम में at least आप opposite party को opportunity देते हैं disproof करने की जहां लिखा है conclusive proof वहाँ दूसरी party के पास यह opportunity भी नहीं है वहाँ तो एक fact के proof होने पर court को यह मानना ही मानना है कि दूसरा fact भी proved है जैसे इसका example आप देख सकते हैं 112 that's correct शाली नी जो section लिखें दियार करें जरह 112 समझने के लिए देख लेजिए 112 आपको बता रहा है कि conclusive proof क्या होता है देखिए बर्थ during marriage conclusive proof of legitimacy यह conclusive proof की बात करी है तो 112 देखिए जरह the fact that any person was born during the continence of a valid marriage between his mother and any man or within 280 days after its dissolution अगर किसी बच्चे का जन्म हुआ है उसकी mother के शादी के दौरान when the mother was wedded to a man उस शादी के दौरान अगर बच्चे की बर्थ हुई है या शादी dissolve होने के 280 दिन बाद बच्चे का जन्म हुआ है दिन लिखा है the mother remaining unmarried shall be shall be conclusive proof that that he is the legitimate son of that man ये इस बात का उन दोनों couple की शादी ये एक women है जिसने चाइल्ड को बर्थ दी है इस समय इस woman का एक husband था exist कर रहा था इन दोनों की marriage subsist कर रही थी तो अगर इन दोनों की शादी के दौरान जब ये दोनों एक शादी शुदा relation में थे husband wife थे उस दौरान अगर इस बच्चे का जन्म हुआ है तो ये इस बात का अगर ये proof हो गया है कि उस दौरान ये दोनों शादी शुदा थे then it is the conclusive proof of the fact that this husband is the father of this child ये इस बात का conclusive proof है conclusive proof है का मतलब ना तो इस woman से ना तो इस child से जो ये elige कर रहा है that he is the child of this person ना तो उससे evidence मांगे जा सकते हैं क्योंकि में presume तो है नहीं ये तो में presume में आप कर सकते हैं कि आप उस fact को presume कर भी सकते हैं नहीं भी कर सकते हैं दूनों party से evidence मांग सकते हैं यहाँ वो case तो ही नहीं इससे तो आपको evidence मांगना ही नहीं है शैल presume में हमने देखा था कि जिस party को वो proof करना है उससे आपको evidence नहीं मांगना है लेकिन adverse party को आप rebuttal की opportunity दे सकते हैं कि वो fact को disproof कर दे यहाँ ना तो आप इनसे evidence मांग सकते हैं उस बात के और ना ही आप इस opposite party को opportunity देंगे evidence proof करने के इसको कहते हैं conclusive, conclusive मतलब इसके बाद कुछ है ही नहीं अगर यह proof हो गया कि इस बच्चे का जन्म इन दोनों की शादी के दौरान हुआ है या शादी खतम होने के दोसवस्ती दिन के अंदर हुआ है तो यह इस बात का conclusive proof है कि यह person ही इस child का father है, conclusive proof है का मतलब यहाँ कोई evidences लिये नहीं जाएंगे, ना तो इस बात को proof करने के evidence लिये जाएंगे, ना इस fact को disproof करने के लिए जाएंगे, यह evidence लिये जाएंगे, जब पहला वाला fact proof हो गय अगर यह court में duly proof कर दिया गया कि हाँ भाई, शादी के दौरान यह बच्चा पैदा हुआ था, तो यह इस बात का conclusive proof है कि वो बच्चा इस person का ही है, that is a conclusive proof, इसको कहते हैं आप conclusive proof, जहां किसी party's evidence और यह होते हैं irrebetable presumption, irrebetable मतलब इसमें कोई rebetal का chance नहीं है, दूसरी party भी evidence नहीं लाएगी, disproof करने के, उस technicality में मैं अभी जाना नहीं चाहरा था 112 की, उसमें DNA test पे भी पूरा बवाल है, कि आप DNA test आ गया है, तो क्या वो supersede करेगा, वो सा वाला case based की कहानी है, अभी जो मेरा context, जिस context में में 112 को यूज करने जा रहा था, वो यह, कि सिर्फ आप आपको मतलब समझ में आए तीनों term का may presume, shall presume और conclusive proof, अब देखो आप पढ़तों लेते हो section, याद तो आपने कर लिया, कि where the court may presume, where the court shall presume और conclusive, लेकिन अगर आप context से relate नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत अच्छा नहीं पढ़ा है आपने, इसलिए मैं आपको यह सारी चीज़ प्रूफ नहीं है, लेकिन आप अब सर्फ समझना चाह रहे थे कि conclusive proof क्या है, तो अगर यह fact proof हो गया है, तो conclusive proof का मतलब, अब आप दोनों parties से evidence नहीं मांगेंगे, ठीक बाकी जहां जहां section में relevant होगा, conclusive proof तीनी जगे है, पूरे Indian Evidence Act में, 113 में, 112 में और 41 में अभी आउं कि कहां कहां conclusive proof है, वो use होई जाएगा, वो दिखी जाएगा, वहां और एक बार मैं आपको explain कर दूँगा, इस conclusive proof की कहानी, conclusive proof basically यहीं चीज है, कि भाई किसी भी party से आप उसके evidence नहीं मांगेंगे, वो court को मानना ही मानना है proof, एक fact proof हो गया, तो उसके basis पे दूसरा आपको मानना ही मानना है, उसमें आप कोई यह नहीं कर सकते कि evidence लाइए या anything like that, चलिए भाई तो यह हो गया आपका section 4, इसके बाद आ जाते हैं अपने अगले chapter की तरफ, that is chapter 2 of the relevancy of facts, अब हम पढ़ने जा रहे हैं, जरा इसका context समझ लीजिए, of the relevancy of facts मतलब हमने पहले ही पढ़ा कि किन चीजों के evidences, किन facts के evidences लिये जाएंगे, किन facts को आप proof कर सकते हैं court में, तो उनी facts को आप proof कर सकते हैं, जो relevant हों, कौन से fact relevant है, यह यह पूरा chapter बताएगा, हमने कहा न, relevant माना जाएगा, logical relevancy से नहीं, legal relevancy से, इस chapter के तहत वो fact relevant बताया गया हो, क्योंकि जब भी court में evidence produce किया जाता है, किसी fact को proof करने का, court पूछ सकता है, उन वकील साब से, उस party से, जो एक fact proof करना चाहती है, court वहाँ यह पूछ सकता है, कि पहले आप यह बताईए, कि यह fact relevant कैसे है, इंडियन evidence act में, फिर evidence बाद में लाना, उस fact को proof आप बाद में करना, पहले तो यह बताईए, कि यह fact relevant कैसे है, अगर वो fact relevant नहीं है, तो हम आपको opportunity नहीं देंगे, उस fact को proof करने के, जैसे मैंने आपको उस illustration में बताया था आपने, कि अगर prosecution यह proof करना चाहरा है, मडर के case में कि यह wrestler है, इस बात का कोई connection नहीं है, तो फालतू की चीज़ों के evidence लिए तो दोड़ी बठा होंगे, section 5 पढ़ते हैं, बाकी section 6 onwards तो मैं आपको कल से करा हूँगा, पूरा relevancy कल अपन कबर करेंगे, आज का जो holistic idea आपको मेरे कहल मिल गया है, section 5 लेकिन पढ़िए ज़रा कि evidence कौन-कौन से relevant है, तो section 5 is evidence may be given of facts in issue and relevant facts, evidence किस-किस के दिये जा सकते है, fact in issue के और relevant fact के, यह बा का manifestation है, section 5, कि evidence आप किसके देंगे, कौन से fact के, fact in issue के या relevant fact के, तो देखिए, evidence may be given in any suit or proceedings of the existence or non-existence of every fact in issue and of such other facts, every fact in issue and of such other facts as are here and after declared to be relevant, जिनने इस chapter में relevant declare किया गया है, उन fact के evidence दे सकते हैं, या फिर आप evidence दे सकते हैं, fact in issue के, अब आप इस बात को बहुत अच्छे से समझते हैं, कि fact in issue कौन से facts होते हैं और relevant fact कौन से facts हैं, इन दोनों के आप evidence court में दे सकते हैं, और court का जो judgment होगा, वो उनी relevant facts पे based होगा, जो proof हो जाएंगे, proof कैसे करना है, वो chapter 2 में देखेंगे, इस chapter में ये आपको दिमाग नहीं लगाना है कि इस से क्यासे चीज़ प्रूफ हो रही है, आपको इधर पर सिर्फ इस निगाह से पढ़ना है, कि ये fact relevant है या नहीं, that's it, relevant है तो उसके evidence लिये जाएंगे, relevant नहीं है, तो evidence नहीं लिये जाएंगे, simple सी बात इधर पर लिखें और यही मैं आपको बताया, explanation देखिये, this section shall not enable any person to give evidence of a fact which is disentitled to prove by any provisions of the law for the time being enforced relating to civil procedure, CPC में अगर expressly बार कर दिया गया है कि इस particular चीज़ के आप evidence नहीं दे सकते है, तो उसके नहीं दे सकते है, ये section आपको उसके लिए entitled नहीं करता कहने, मतलब अगर उस law में clearly लिखा है, जो मैंने आपको समझाया, पूरा वो case मडर वाला, exactly उससे ही related वैसे ही illustration इदर दिये है, अब हमें start करना है इसके बाद section 6 से, जो actually बात करेगा, section 5 तो सिर्फ इस बात को express कर रहा था, कि evidences किसके लिए जाएंगे, तो हमने देख लिया, fact and issue के evidence लिए जाएंगे, या फिर relevant fact क और दोनों के बीच का अंतर आप समझ गए हैं, circumstantial evidence किसके होते हैं, relevant fact, fact and issue के तो सीधे fact and issue प्रूफ कर दो ना फिर आप, वो अगर आपने प्रूफ कर दिया तो judgment ले जाओगे आप, ठीक है, तो I hope that is clear, evidence act का basic मेरे ख्याल से आपके समझ में आया है, may presume, shall presume, conclusive proof आपके समझ में आया है, आज की class के बाद मैं ये presume करूँगा कल से कि इन basic चीज़ों पर आपको मुझे clarity देने की जरूरत नहीं है, कि relevancy क्या है, admissibility क्या है, relevant fact क्या है, fact क्या है, evidence क्यों दिये जा रहे है, fact and issue क्या है, relevant fact क्या है, judgment कैसे आएगा, किस chapter में evidence के क्या पढ़ रहे हैं, ये ब पढ़ रहे हैं सिरफ relevancy, और उसका जो ये आखरी chapter, chapter 2 जो है, ये बहुत important है, कि कौन से fact relevant है, section 6 से actually पता चलेगा, कौन कौन से fact relevant या connected है, जिनको आप proof कर सकते हैं, इसके बाद अगले part में हम पढ़ेंगे, वो proof आप कैसे करेंगे, उसके बारे में और फिर production of evidence और उनके consequence, so that's how, that's what we are studying and that's how we are doing it. अशीन का क्याना है, सर आप से CPC करने का नहीं आद बताज़ रहा, कुछ लोग CPC पो इतना complicated बना जिते हैं, वो कुछ time, because everything can bear it, all right, thank you so much, Aushin for this compliment, और प्रयास यही है, यही है यहाँ पर, कि मैं इस Crash Course का basic purpose यही था, कि आपको वो सही तरीका समझाया जा सके, कि how you should approach to the barrack, किस तरीके से आपको पढ़ना चाहिए, कितनी depth आपको जरूरी है, किस level पर जाके आपको पढ़ना है, कितना आपको समझना है, वो ही purpose था, इस Crash Course को YouTube पे launch करने का मेरा, जैसे मैंने आपको पहले बताया, this course used to be only for foundation batch students, अलग से भी हमने कभी Crash Course launch नहीं किया, क्योंकि मेरा मानना थोड़ा सा इसमें difference of opinion हो सकता है, मेरा ये मानना है, कि अगर आप किसी competitive exam की तयारी करने है, तो आपको बहुत शिद्दत के साथ, अच्छे से समय दे के करनी चाहिए, ये जो जल्दी बाजी का कार्यकरम है ना, तीन महीने, दो महीने वाला, ये बहुत successful नहीं है, ये general rule नहीं है, इकका दुखका exception हो सकते हैं, कि किसी ने exam crack कर लिया हो, these are exceptions only, इसके अलावा भाई, शिद्दत से महनत लगती है, pre के लिए, means के लिए, पूरी answer, writing आपको समझनी होती है, सिर्फ concept समझने से भी काम नहीं होता, वहाँ आप express कितना करना है, किस particular question की कितनी requirement है, कितना लिखना है, ये सारी चीज़ें बहुत important होती है, to crack a competitive exam, like judiciary, और ये दो-चार महीने का game नहीं होता, इस बात को मैं आपको समझा पाऊं, इसलिए ये crash course में लेके आया हूँ, कि नहीं, मैं कभी guarantee नहीं देता इस बात की, कि आप पढ़के मुझसे, या institute नहीं पढ़के आप judge बन जाएंगे, लेकिन ये पक्का है, कि यहां से अगर आप उस पूरी journey को जीते हैं, उस foundation course को अगर आप करते हैं, तो ये मैं आपको assure कर सकता हूँ, कि आप अपने आप पे proud feel करेंगे, to call yourself a law graduate, इतनी conceptual clarity law की आपको जरूर हो जाएगी पढ़ने के बाद, ये I can assure you, बाकी भाई exam की guarantee कोई नहीं ले सकता इस दुनिया में, चलिए, आज आते हैं अपन section 6, context आप बहुत अच्छे से जानते हैं, कि हम ये जो provision पढ़ने जा रहे ह इनका क्या मतलब है, इनका क्या purpose है, किस context में हम ये चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं, ये भी आप भली भाती जानते हैं, हम पढ़ने जा रहे हैं, उन facts के बारे में, जो relevant होंगे, section 5 ने clear भी बता दिया कि evidences कि in facts के produce करने है, fact in issue के करने है, या फिर relevant fact के करने है, कोई भी fact relevant कब होगा Indian Evidence Act के हिसाब से, जब वो fall करेगा section 6 to 56 के बीच में, ये जो provision है, ये relevancy बताते हैं कि कब एक fact एक case में, एक proceeding में relevant होगा, इसमें fall होना चाहिए, इसमें से किसी एक category में वो fact होना चाहिए, उनी facts को आप court में प्रूफ कर सकते हैं, और सिर्फ उनी facts को प्रूफ करन relevant चीज़ें बिलकुल entertain नहीं करेगा, वो relevant होनी चाहिए, और कब relevant होगी, एक तो logically, आप अपने दिमाग से सोख सकते हैं, उसको कहते है logical relevancy, जो यहां mention है clearly, वो है legal relevancy, तो उस legal relevancy को आज हम पढ़ने जा रहे हैं, section 6 सबसे पहले देखिए, same transaction की बात करता है, बहुत important है, ये proof होगी या नहीं, ये little stage होगी, इकल की कहानी याद रखना है, दिमाग में रखना है, तब ही इन चीज़ों के clarity आएगी, अभी हम जो पढ़ रहे हैं, इसमें हम सिर्फ इतना पढ़ रहे हैं, कि ये particular fact relevant होगा या नहीं case में, क्योंकि अगर वो relevant होगा, तो उसको proof करने के ल होगता है, तब जाके court उस पर rely करेगा, और उसके साथ अगर दूसरे connected facts उसको मिलेंगे, पूरी एक complete chain बनेगी, court के दिमाग में क्या है यार, ये भी हुआ, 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 so we can conclude कि ये particular चीज हुई होगी, उस पे based judgment court दे सकता है, जब वो chain पूरी हो, relevant facts की, तब ही जाके court देगा, किसी एक बात पे conclusion नहीं होता, किसी एक बात पे judgment नहीं होता, इसलिए यहाँ जो पढ़ रहे हैं, उसका purpose ये है, कि वो relevant होगा या नहीं, उससे बात proof नहीं हो जाएगी, वो relevant है या नहीं, बस इतना देखना है, क्योंकि अ उनको जरूर आप देख लिजएगा, खिक, सब जगे तो मैं नहीं कर रहा हूँ है, वैसे तो इस एक-एक section में बहुत-बहुत cases हैं, बट अपने पास उतना time नहीं है, और इस course का purpose भी वो नहीं है, है न, चलिए, so, relevancy of facts warming part of the same transaction, facts which, बहुत ध्यान से सुनना, इसकी language, क्यो provision बड़ा छोटा है, लेकर उसमें बातें बहुत सारी है, interpretations बहुत सारे हैं, इसलिए एक-एक term important है, ध्यान से सुनियेगा, facts which, though not an issue, वो fact, fact an issue नहीं है, क्योंकि अगर fact an issue है, तो सीधे आप उसका evidence लिया है, ये बात आप आप already जानते हैं, अब हम ऐसे fact की बात कर रहे हैं, जो fact an issue नहीं है, so facts which, though not an issue, are so connected with a fact an issue, are so connected with a fact an issue, as to form part of the same transaction, एक fact है, जो कि fact an issue तो नहीं है, लेकिन वो fact, fact an issue के साथ इतना connected है, कि it forms a same transaction, fact an issue is one thing, अगर कोई fact, fact an issue है, कब होता है fact an issue, ये सब मैं आपको पिछली क्लास में बता चुका हूँ, repeat नहीं करूँगा, जो नए student है, please go through the previous class, you will understand everything, so fact an issue, अगर है, कोई fact, इसका तो आप सीधे evidence दे सकते हैं, section 5 के साब से, अब हम बात कर रहे हैं, किसी ऐसे fact की, जो fact an issue नहीं है, same transaction, जिस transaction में, fact an issue हुआ, ये दूसरा fact भी उसी transaction का part है, अब ज़रा ये समझेए कि कोई भी चीज, same transaction का part कब होती है, किसी भी चीज को आप same transaction का part कब कहेंगे, जब वो, ऐसे तो बहुत सारे चीज हैं, previous, subsequent conduct, ये सब आप मान सकते हैं, same transaction का part, but section 6 expressly, जिन चीज़ों को include करना चाहता है, as part of same transaction, there should be spontaneity in that, spontaneity का मतलब, there should not be a chance of fabrication, fabrication का chance नहीं होना चाहिए, manipulation का chance नहीं होना चाहिए, इस तरीके का दूसरा fact, इस तरीके से वो दूसरा fact, या इतने timely वो दूसरा fact होना चाहिए, कि वो connected है with the fact and issue, और इसको निर्धारित आप सिर्फ समय सीमा से नहीं करेंगे, अभी हम कुछ example discuss करेंगे, you will understand that, कि उससे सिर्फ decide नहीं होता, लेकिन आएक बात है, कि there should not be a scope of fabrication, एक example से इस बात को समझी है, जैसे मान लीजिए, एक कमरे में, एक person है, B, ये इस room में बैठा है, A और B दोनु इस room में है, A plus B इस room में है, इधर पर एक guard बैठा हुआ है, that is C, C यहाँ बैठा है as a guard, इस guard ने आके court में testimony दी है, होता ये है कि trial चल रही है किस चीज़ की, trial चल रही है B के murder की, B का murder हुआ है, और A के उपर ये allegations लगाए गए हैं, कि इसने murder किया है B का, A के उपर allegations लगाए गए हैं, कि B का इसने murder किया है, और C जो है, ये room के बाहर बैठा हुआ था, A ने, allegations ये हैं, कि A ने B को गोली मारी, इस कमरे के अंदर, C यहाँ मौजूद था उस समय, गोली मारने के बाद, ये A जो है, यहाँ से बाहर निकला, A यहाँ से बाहर निकला, with a gun, और gun लेके बाहर जाते हुए, C ने उससे देखा, अब देखिए, क्या-क्या फैक्ट इदर पे, C क्या-क्या बातें बता रहा, कोट में जाके, कौन-कौन से फैक्ट, C के evidence से प्रूफ किये जा रहे है, कोट में, कोट में ये बताया जा रहा है, C को as a witness लाके, कि साहब इस वक्ती ने आवाज सुनी थी, गोली चलने की, जिस समय, A का murder हुआ ये alleged है, जिस time पे, sorry, B का, जिस point of time पे murder हुआ है, A ने गोली मारेगा, तो कमरे के बाहर आवाज आईगी, shoot करके गोली मारी है, ये allegations है, C ने पहले एक bullet का sound सुना, इसने देखा नहीं, देखिए, एक बात समझिएगा, कल भी मैंने आपको ये बात बताई थी, कि अगर मान कि ये C ने देखा है, A को कोली मारते हुए, तब तो ये C की जो testimony है, C का जो statement है, जिसको हम evidence कहते हैं, evidence की definition भी कल हमने समझ लिए, C का जो statement है, जिसको हम एक evidence बता रहे हैं, ये किस बात का evidence है, ये fact and issue का evidence हो जाएगा, क्योंकि A के act से B की death होई है, ये तो fact and issue है, बाई, कली समझाया था आपको, ये तो fact and issue है, और अगर वो fact and issue है, तो उसका सीधे आप admissible है, उसके लिए section 6 की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो तो anyway section 5 ने क्या दिया, कि fact and issue को जो evidence proof करते हैं, वो आप बिलकुल ला सकते हैं court में, तो वो तो ऐसे admissible हो जाता, section 6 में क्या admit होगा, कि इस इसने देखा नहीं है, इसने वो चीज अपने senses से perceived खुद नहीं करें, उसने देखा नहीं, देखा नहीं उसने मारते, लेकिन इसने आवास सुनी है, गोली चलने की, इसने गोली चलने की आवास सुनी, और C ने ये देखा, कि A उस कमरे से बंदुक लेके बाहर आते हुए, ये उस room से बाहर आया है जिस समय उसके हाथ में एक बंदूग थी ये चीज़े C ने देखी इस बात का statement या इस बात की testimony जब ये court में दे रहा है तो this can form the part of same transaction की जब उसका गोली मारी गई उसके तुरंट बाद इसने देखा अब मान नीचे ये भी अगर मैं कहूँ कि C ने ये incidence देखा जिकी भाईया गोली चलने की आवाज आई ए पिस्टल लेके बाहर निकला कमरे से इतने में C भागा C दोड़ते हुए गया बाहर एक बंदा और इसका दोस्त खड़ा था वो था D एक बंदा दोड़के जाके किसको बताई D को बताई अब मान लीजिए D को अगर हम कोट में पेश करते हैं as a witness अगर मान लीजिए इस D को इसने ना तो मडर होते देखा ना इसने गोली चलने की अवाज सुनी है ना इसने A को कमरे से बाहर आते देखा इसको तो ये सारी बाते किसने बताई इस C ने बताई लेकिन ये अगर part of same transaction है अगर इसके बीच में fabrication का chance नहीं है same transaction मतलब कब माना जाएगा when there is no chance of manipulation spontaneous है अगर ये तो अगर D को उसी समय ये बात बताई गई है D अगर court में आता है अपना statement लेके as a witness तो D किस किस fact को assert कर रहा है court में कि C ने आके उसको बताया ऐसा ऐसा हुआ है इसने खुद नहीं देखा इसको अपन क्या बोलते है evidence की language में जो इसने खुद नहीं देखा इसको कहते हैं बेटा here say evidence इसको क्या कहते हैं here say evidence सुना है इसने इसने खुद नहीं देखा कुछ ना इसने गोली चलने की आवास तुनी ना इसने एको बंदुक लेके बाहर आते देखा और generally ये जो here say evidence होते हैं they are not admissible in court generally they are not admissible लेकिन section 6 उसका exception है ये सवाल आता है प्रलिम्स में part of same transaction में here say भी admissible हो जाता है ये भी relevant है भले here say hey D ne क्योंकि it is part of same transaction A ने B को गोली मारी एक अमरे से बाहर निकला C ने ये पूरा scene देखा और तुरंट दोड़के गया D को बताने के लिए या मान लिजिए C उससे में phone पे बात कर रहा था मान लिजिए C ने जब ये scene देखा C phone पे बात कर रहा था D से और उसने तुरंट दोड़ा और B ने गोली मार दी sorry A ने B को गोली मार दी और ये बाहर जारा बंदुक लेके अगर phone पे भी इसने सुना है then also he can give that testimony और ये बंदा जो जाके बताएगा वहाँ कोट में it will be admissible under section 6 as a part of same transaction generally ये year से evidence होता ये admit नहीं होता कोट ने क्योंकि उसने खुद नहीं देखा लेकिन इधर admit हो जाएगा क्यों हो जाएगा इधर because it forms the part of same transaction here इसलिए section 6 में ये relevant हो जाएगा ये जितनी चीज़े हैं जो same transaction में होती है वो सब आपकी relevant हो जाती है under section 6 I hope that is clear अब देखिए कुछ illustration यहाँ दिये हैं उनसे समझ लीजे same transaction का मतलब ये नहीं कि there should not be a time gap time gap में भी same transaction हो सकता है time gap में भी same transaction बिलकुल हो सकता है बस वो chain correct होनी चाहिए उसके examples है जड़ा example देख लीजे सीदे सीदे सवाल पूछे जाते है section 6 के example से सबसे पहले A है A is accused of the murder of B by beating him whatever was said or done by A or B or the bystanders at the beating or so shortly before or after it has to form part of the transaction is a relevant fact अब allegations यह है कि A ने B का murder किया है मार मार के पीट पीट के जान से मार दिया A ने B को अब जब A B को पीट रहा था उस समय A जो statement दे रहा था या B जो statement दे रहा था या वहाँ खड़े लोग जो देख रहे थे वो सब relevant है क्योंकि it is part of the same transaction वो same transaction का part है इसलिए वो relevant है जैसे एक और example से इस बात को समझिए माल लिजी आप सडक पे जा रहे हैं और आपने देखा एक बंदा खून से लगपत पड़ा हुआ है वहाँ पे आप उसके पास पहुचे आपने उसको हिलाया डुलाया उससे पूछा रहे भाई क्या हुआ उसने बोला है एक ट्रक चलाके चला गया मेरे उपर से अब यह जो स्टेटमेंट है उस विक्टिम का जो आपने सुना आपको अगर आज़ा विटनस कोट में बुला लिया जाएगा आपने जो स्टेटमेंट विक्टिम का सुना भले आपने खुद नहीं देखा लेकिन विक्टिम ने जो आपको बताया आपको यह स्टेटमेंट दिया कि मुझे एक ट्रक ने कुछला है यहाँ सो दाट केन अल्सो भी कंसीडर आज रेलेवेंट फाक अंडर सेक्शन 6 बी इलस्टिरेशन देखिये अब देखिये एक चीज यह भी इंपोर्टन्ट है सेक्शन 6 जो कहता है कि जो भी फाक्ट्स फाक्ट इन इशो जिस ट्रांजाक्शन में अकर हुआ है फाक्ट इन इशो जिस ट्रांजाक्शन में हुआ है उस transaction के दूसरे जो facts हैं वो relevant होंगे, भले ही वो same place पे हुए हों या फिर किसी दूसरी place पे हुए हों तब भी वो relevant है, किसी दूसरे time पे हुए हों तब भी relevant है, दूसरी प्लेस और दूसरी टाइम पे हुए facts भी relevant होंगे if it parts the, if it is included in the same transaction अगर उस chain में वो आते हैं, in that case it will be relevant उसका example है B, कि भले इक दूसरे शहर में हुआ हो तो भी relevant हो सकता है, उसका illustration है B A is accused of waging war against the government of India by taking part in an armed insurrection in which properties destroyed, troops are attacked and goals are broken upon A को accuse किया गया है कि सरकार के against एक विद्रो छेडा है उसने participate किया है, एक विद्रो हुआ था सरकार के against government के against और एक movement छेडा गया था violent जिसमें A ने भी participate किया है A के उपर ये allegation लगाए गये हैं, अब इस proceeding में कौन-कौन से fact relevant हो सकते हैं अंडर section 6 तो आगे देखिये, the occurrence of these facts is relevant as farming part of the general transaction तो A may not have been presented all of them अब जहां जहां ये सब हुआ properties जलाई गई, सरकारी property तोड़ी गई, जो police या army के troops थे, उनको मारा गया, उनको destroy किया गया, लूटा गया वहां से सामान, अलग अलग शेहरों में भी अगर ये चीज चल रही है, तो भी relevant हो सकती है, अलग अलग जगे भी चल रही है, तो भी ये चीज relevant हो सकती है, क्योंकि it forms the part of same transaction, वो जो total withdraw था, वो जो पूरा, उसका ही part है, भले वो किसी दूसरे शेहर में हो रहा हो, दूसरे समय हुआ हो, उसके बाद भी वो fact relevant होगा, कि भाया, ये तो भुपाल में मौझूद था, ये तो, ये यहाँ property, property तोड रहा था, लेकिन इसी के साथ का एक बंदा इन दौर में letters between the parties relating to the subject out of which the libel arose and forming part of the correspondence in which it is contained are relevant facts, though they do not contain the libel itself, अब मान लेजिये, A के उपर ये allegation लगा है, कि एक letter, इसने एक letter लिखा और उस letter में libelious content लिखा regarding B, libelious content मतला B को defame करने वाला content, उसकी reputation को harm करने वाला content इसने एक particular letter में लिखा है, ये allegations है A के उपर, अब अगर ये letter एक particular transaction का part था, जिसमें A और B के बीच कई सारे letters exchange हुए हैं, और उन में से एक particular letter में defamatory statement था, तो इस same transaction के जो दूसरे letter हैं, वो भी relevant होंगे section 6 में, because it forms the fact an issue क्या होगा, कि इसमें libellious content है या या नहीं, जो LH किया गया है एक particular letter में, लेकिन उस letter की series में दूसरा क्या communication इन दोनों के बीच हुआ, that can also be relevant under section 6, तो वो fact भी relevant है, इसलिए उसके evidences भी दिये जा सकते हैं, ठीक, इसके बाद last illustration देखिए, this is also important, यह आपको यह बताएगा कि सिरफ time से नहीं होता कि spontaneous एक्तम उसी समय होगा, तो ही part of same transaction होगा, time gap है, तो भी same transaction हो सकता है, उसका example है D, the question is whether certain goods ordered from B were delivered to A, the goods were delivered to several intermediate persons successively, each delivery is a relevant fact, आप देखिए, मान लीजिए, आप जड़ा forecast देखिएगा, इस act को बनाने वाले का, कि उन्होंने कितरा imagine करके यह चीज़ कर दिये, जैसे आज आज आप एक goods order करते हैं online, आप जानते हैं बीच में बहुत सारे intermediate होते हैं, पहले भी ऐसा होता था, वो सब कम physical होता था, instead of online, जैसे मैंने कोई particular goods order किये दिल्ली के किसी trader से, और सवाल यह है कि वो जो goods थे, वो मुझ तक पहुचे या नहीं पहुचे, that is the question, that's the fact in issue, कि वो goods जो दिल्ली वाले trader ने मुझे dispatch कर दिये, या मिर को भेज दिये, वो मुझ तक कहुचे हैं या नहीं, इस बात को decide करने के लिए, यह fact भी relevant होगा कि दिल्ली से वो जो goods चले हैं, वो जो बीच के intermediary लोग हैं, उन तक successfully पहुचे हैं, उन तक successfully अगर वो पहुचे हैं, तो वो fact relevant है, यह decide करने में कि मुझ तक वो goods पहुचे या नहीं, इस बात से यह बिल्कुल मत conclude करियेगा, कि अगर आपने यह proof कर दिया कि वो intermediary के पास पहुचे हैं, तो इससे proof हो जाएगा कि मुझ तक भी पहुचे, नहीं, बट यह fact relevant होगा, इसके साथ अगर दूसरे और relevant facts आगे, और proper एक chain बन गए, in that case court will give a judgment, इतनी सी बात से judgment नहीं होता, I hope you are getting this, यह एक major confusion है, जो student अगर पहली दूसरी बार पढ़ते हैं तो उनको, यह confusion generally होता है, उन्हें लगता है कि इससे कैसे सिरफ proof नहीं कर रहे हैं कौन से fact relevant होंगे, कौन से नहीं, तो यह fact relevant है, relevant का मतलब यह नहीं कि इससे proof हो गया, इसके साथ 5 और facts अगर जुड़ेंगे, जो proper chain बनाएंगे, in that case, the fact will be considered, या fact in issue will be considered to be proved, तो बीच के intermediaries के पास यह successfully पहुचा है, यह भी relevant होगा under section 6, भले ही time gap हो, जैसे आज की date में आपन Amazon से order book किया, मानलीजे आपने एक earphone मंगाए, Amazon से, ठीक, अब आप order track करते हैं, वहां लिखा रहता है, कि जो seller था, उसके पास से निकल गया, वो track में आता ना, intermediaries आते हैं, कि उस शहर में, मानलीजे दिली से आना था, तो दिली के hub के पास पहुच गया है, आपका earphone, फिर व दिखाएगा कि अगर भुपाल में deliver होना है, और Amazon का head office पहले indoor में आता है, फिर भुपाल deliver होता है, तो फिर वो दिखाएगा कि indoor successfully पहुच गया, update हो जाएगा आपके order में, indoor successfully पहुच गया है, तो फिर वो दिखाएगा कि भुपाल का जो main hub है, वहां आ गया है, उसके बाद आप किया रहे हैं कि हमारे घर नहीं पहुचा, आप क्या सवाल उठा रहे हैं कि हमारे घर नहीं पहुचा ये goods, तो अगर वो भुपाल हब तक पहुचा है, indoor पहुचा है, दिल्ली से निकला है, ये सारे facts relevant होंगे, इस सवाल को decide करने में कि whether the goods have reached you or not, ये सिर्फ relevancy की बात क connect कर पाएं, अब यहां भले ही समय का gap हो सकता है कि दिल्ली से निकला, indoor पहुचा ये सारी चीज़ें, but it is still relevant because it is part of the same transaction and I hope जो चारों illustration है वो और section 6 का meaning आपके समझ में आया, section 6 किस पे based है, तो section 6 based है, रेजजेस्टे की doctrine पे ये भी एक important question है, लेकिन जो रेजजेस्टे का principle है common law का, ये कहता है, ये बहुत broad है common law में, ये बहुत सारी चीज़ों को include करता है, cost, effect, subsequent conduct, previous conduct, हर चीज़ को include कर लेता है, but Indian evidence act में जब रेजजेस्टे कहां reflect होता है कि बात करी जाया, अगर section 6 सिर्फ अकेला option में है, तो section 6 is the correct answer, तो अगर आप common law का जो रेजेस्टे का principle जो व वो 6, 7, 8, 3ो में reflect होता देखेगा आपको, क्योंकि जितनी चीज़े, by previous conduct, subsequent conduct भी तो connected ही है, लेकिन section 6 को Indian evidence act में जो use किया गया है, वो in exclusion to 7, 8 किया गया है, कि अगर subsequent conduct या previous conduct के अपन बात करने हैं, तो there should be a cut, वो chain cut होनी चाहिए, otherwise वो section 6 में relevant हो जाएगा, अगर वो form कर रहा है, same transaction को, लेकिन if there is a gap, in that case, वो subsequent conduct या previous conduct relevant होगा, आपका section 8 में, instead of section 6, because there is a cut in the chain, ठीक, तो ये थोड़ा सा detailed concept है, उसमें फिलाल आप में चाहिए, आप बस इतना समझे है, कि register section 6 में reflect होता है, Indian contract act में, और जैसा मैंने कहा है, case waste तो इतने जादा हैं इदर, कि मैं उन पे नह आँगा, और उनको mention नहीं करूँगा, क्योंकि फिर वो बहुत ही लंबा हो जाएगा, बहुत सारी चीजे हैं, तो I hope you got the meaning of the provision, क्या reflect हो रहा है, ये आप समझ गए हैं, इसके बाद आईए जारा section 7 पे, तो section 7 किन चीजों की relevancy की बात करता है, उसको देखते हैं, और मैं एक distinction इदर बना देता हूँ, section 7 और section 8 का, क्योंकि कुछ ऐसे terms हैं, जिनका मैं थोड़ा सा comparison करूँगा, और एक comparative study के थरूँ आप थोड़ा बहतर difference समझ पाएंगे, क्योंकि देखिए ये जो पूरा relevancy का, ये वाला जो particular part, जो है relevancy का, इसमें आपको लगेगा कि बड़ी overlapping सी है कि ये चीज तो इदर भी relevant हो सकती हूँ, वो basic कारण उसका ही होता है, कि आपको proper understanding, उस terminology की नहीं है, इसलिए कई बार ये feel होता है आपको, कि वो overlapping as such बहुत जादा है, नहीं overlapping है, थोड़ी बहुत कहीं हो सकती है, बाकि as such है नहीं, अगर आप उन terms के meaning को properly interpret कर लेंगे, then you won't have this problem, तो जरा देखिए section 7 में क्या क्या relevant है, facts, बचारती, occasion, cause or effect of fact and issue, fact and issue के cause, effect, occasion, और या फिर state of thing या opportunity को जो चीज़ें बता रही है, जो facts बता रहे हैं, वो सब यहां section 7 में relevant होंगे, जरा एक बार language पढ़ लेते हैं, फिर मैं specific चीज़ें यहां लिखके आपको with example समझा द which are the occasion, cause or effect, immediate or otherwise of relevant facts or fact and issue or which constitute the state of things under which they happened, जिस सरकम्सांसे में fact and issue or relevant fact हुए हैं, उसको constitute करने के लिए जो state of thing है, अगर वो state of thing को भी प्रूफ आप कर रहे हैं, तो कोई ऐसा fact जो state of thing को प्रूफ कर रहा है, तो वो भी relevant होगा, और विच afforded an opportunity, opportunity भी important है, और which afforded an opportunity for their occurrence or transaction, अब जरा मैं पहले term लिख दूँ, अभी घबराईए गमा तिन term को सुनके, मैं एक एक करके सबका difference आपको समझा दूँगा, सबसे पहले एक term यूज हुआ है, इदर पे occasion, कोई ऐसा fact जो occasion बताए, fact and issue के लिए occasion, होता क्या occasion अभी समझा रह है, इसके बाद है effect बताए, और effect के बाद state of things की भी बात है, ऐसी चीज जो state of things बताए, ऐसे facts, और इसके बाद है opportunity, opportunity, इतनी चीजें relevant होती है, section 7 में, इन सबसे related facts, हर वो fact जो इसमें से किसी एक चीज को prove करेगा, वो relevant होगा section 7 में, अब देखिए, cause, effect, occasion, इनकी बात अपन करते हैं, पहले मैं आपको cause और effect समझा देता हूँ, तो फिर हम occasion और opportunity के difference प्याएंगे, ऐसे facts, जो fact and issue या relevant fact का cause बत है, कि A ने B की जان ली है या नहीं, A ने B का Mr. किया है, क्या A के act से B की जान गई है, that is a fact and issue, ऐसे facts जो इस fact and issue के cause को बताएं, ऐसे facts जो इस fact and issue के cause को बताएं, वो सब section कि जिस दिन B का मडर हुआ है उसके एक दिन पहले A और B की भी सड़क पे लड़ाई हुई है और B ने पूरे पब्लिक के सामने जंदा के सामने दो-चार लपाड़े लगाए हैं A को और A कुछ कर नहीं पाया लड़ाई हुई है A और B के बीच में सड़क पे लड़ाई हुई है और B ने A को थपड़ मारे हैं पुब्लिक लिए अगले दिन B का मडर हो जाता है और एलिगेशन है कि A ने ये मडर कमिट किया अब ये जो लड़ाई है एक दिन पहले की ये बात कि इन दोनों के बीच में एक दिन पहले लड़ाई हुई थी और थपड़ पड़े थे A में यह किस तरीके से relevant है, किस चीज़ को बता रहा है यह fact इन लोनों के बीच में جो लडाई हुई का fact है या थपड पड़े हैं यह किस चीज़ को बता रहा है तो यह बता रहा है cause A, B की जान ली है इसका cause, cause मतलब कारण, कारण होता है cause का मतलब, इसका cause हो सकता है वो थपड़, अब जरा एक चीज इस यहीं पर समझ लीजेगा cause के साथ ही एक particular term समझ लीजेगा, जो 8 में relevant है, जरा section 8 की head note पढ़िए, motive preparation, previous and subsequent conduct, मैं अभी बात करना चाह रहा हूँ, motive की cause और motive के बीच का difference आपके समझ में आना चाहिए, what is cause and what is motive, तो भाया this fight this fight between A and B can be the cause of the death, की जान क्यों ली A ने क्यों B को मारा, इसके B, A ने भी की जान ली है इसका cause हो सकता है क्या ये motive हो सकता है ये लडाई ये जो लडाई है A और B की क्या ये लडाई motive हो सकती है इसको आप motive कहेंगे क्या क्या ये section 8 में relevant होगा, अब यहीं मैंने जो आपको कहता है कि आपको confusion होता है कि overlapping ये तो 7 में भी relevant है, तो 8 में भी वो इसलिए, because you do not have a proper understanding of these terms तो अगर आपको ऐसा लगता है कि ये लडाई motive है, तो let me tell you ये लडाई motive नहीं है ये लडाई cause है सिर्फ, cause मतलब current, cause मतलब वो चीज जो आपको एक push दे fact in issue करने के लिए, cause can be any incidence which pushes a person to do something जो triggering point होता है आपका, तो ये जो बी ने थपड लगा है थे लडाई में एको publicly, that can be the cause that cannot be the motive, motive क्या होगा, motive क्या होगा motive होगा, बिटा, revenge motive क्या होगा, revenge होगा motive, बदला बिजज़ती जो हुई है publicly, उसका बदला motive है, motive is anything which you aim to which you aspire to achieve motive IPC में भी पड़ा है, बहुत अच्छे से clearly मैंने में समझाया था, motive intention, knowledge के बीच का difference, motive मतलब something which you wish to achieve motive is something which you wish to achieve, आप जो गोल बनाते हो, that is the motive तो ये लड़ाई थोड़ी गोल था गोल सा उस बेच चती का बदला, जो थपड पड़े है publicly, उसका बदला लेना can be the motive yes or no yes or no के हो सकता है motive कि जो बदला लेना है this can be the motive, I hope you got the difference cause और motive के बीच का फरक समझे है, ये जो लड़ाई हुई है दोनों के बीच में, ये बेटा cause motive नहीं है, motive अलग है, motive जो वो अचीव करना चारा, वो जो बदला लेना चारा, that can be the motive कि इसको बदला लेना था बात समझ रहे हैं, so that is the basic difference between the two terminologies and I hope that is clear, इसके बाद आई ये effect की बात अगर अपन करें, cause और motive को हमने distinguish कर दिया, effect की अगर अपन बात करें, तो कोई भी ऐसा fact, जो fact and issue के effect, effect मतलब consequences को बताए, जैसे माल लीजिये, अगर ये लीच किया गया है, कि A ने B की एक कमरे में कमरे में बंद करके, B को A ने, कि उसकी जान चली गई है, अब उस room में, अगर struggling marks है, अगर दिवाल पे B के हाथ के निशान है, वहाँ जो furniture लगा था, वो तूटा फूटा है, as if किसी ने खींचा हो पकड़के, जो curtain लगे थे, वो तूटे है, as if किसी ने अपने बचाव के लिए दोड़ा हो, खींचा हो, तो ये जो facts हैं कि परदा तूटा पड़ा है, या फिर वहाँ blood stains है, allegations है, एक ही उसने होंकी मार मार के बेरहमी से जान ले ली भी की, अब वहाँ जो blood stains है, blood stain क्या है, उस fact and issue का effect है, उसका consequence, अगर वहाँ उस व्यक्ती की जान ली गई है, ये effect, ऐसे facts, जो effect बता रहे हो, वो relevant है, और in fact, क्योंकि ये fact relevant होंगे, section 7 में, इसलिए उनको proof करने के लिए आप evidence दे सकते हैं, इसलिए आप evidence ला सकते हैं, so that is about effect and I hope that is clear, तो cause हो गया, effect हो गया, motive पे चर्चा कर लिए, इसके बाद आईए, occasion और opportunity की बात करते हैं, ये दोनो चीज़ें भी different है, different है, तभी अलग-अलग term use करें, नहीं तो एक ही लिखते थे, अगर motive cause भी सेम होता तो एक ही लिखते था ना, दो दो क्यों लिखते, तो भाई साब Britishers ने बना है, वो बिनाबाद के मेहनत नहीं करते हैं, चीक, वो बिनाबाद के मेहनत नहीं करते हैं, क कुछ है essence उस बात का, उसको समझिये जरा, सिरफ रटिये मत की 8 में ये है और 7 में ये है, जरा समझिये, अब समझना occasion और opportunity के बीच का difference, occasion, pretext, एक backdrop, background है, जो occasion, एक ऐसा set of circumstances है, जो एक backdrop तयार करें किसी event के या किसी act के occurrence का, उसको अपन कहते हैं, occasion, occasion, occasion का हिंदी अगर आप देखेंगे, प्रसंग, occasion का हिंदी क्या होता है, प्रसंग वो, occasion, जैसे मान लीजिए, जो illustration यहां section 7 में भी दिया है, भी मैं उन पे भी आऊँगा, मैं similar illustration दे रहा हूं, और शायद वहाँ illustration कम है, इसलिए मैं आपको थोड़े ज्यादा illustration से in terminology के बी अब opportunity क्या है, प्रसंग तो वो circumstances हो गए, opportunity जो accused है, जो आपका offender है, वो उसमें से opportunity का हिंदी क्या होता है, अवसर, और occasion का हिंदी क्या होता है, प्रसंग, दोनों में difference है, थोड़ा से समझने की कोशिश करिए गया, दिमाग पुला रख के, occasion वो circumstances हैं, जो backdrop तयार करें, किसी event के, किसी incidence के occurrence का, और उस प्रसंग का कोई व्यक्ति फाइदा उठा ले, उसमें से opportunity काव आउट करनी पड़ती है, आपको, offender ने उस में से एक अवसर, उस प्रसंग में से offender ने एक अवसर निकाल लिया, इसे लिए opportunity अलग से use किया गया है, यहां section साथ में, एक example से इस बात को भी ज़रा आप समझिएगा, मान लेजिए, there is a person who is preparing for judicial services examination, वो भवाल शहर में रहता है, अपनी family के साथ, और sincere student है, बढ़िया पढ़ाई करता है, बेरेक्ट पढ़ता है, और notes पढ़ता है, और sincere किताबें पढ़के, वो judiciary की तयारी कर रहा है, उसका एक दोस्त है, जिस दोस्त है, उसका दो बहुत जाद similarities दोनों में नहीं है, opposite character है, लेकिन फिर भी थोड़े बहुत दोस्ती उन दोनों के बीच में है, एक और उसका इस बंदे का जो भवाल में रहके तयारी करूँगा, जो डिशरी की, ऐसा एक बंदा और रह रहा है यहाँ, ए जो है, यह पर्मनेंटली यहीं रहता है, और बी इसका वो दोस्त है, जो अलग से एक रूम लेके इसने घर वालों को convince किया है, कि मैं अकेले में रहता हूँ, तो जादा अच्छी तयारी होती है, फैमिली के साथ रहता हूँ, तो मेरी तयारी नहीं होती है, इस बात को आप भली बाती समझ सकते हैं, you can correlate with that, क्योंकि आप ल civil judge की तयारी, वो किताब पढ़ता है, वो CPC पढ़ता है, वो CRPC पढ़ता है, वो evidence के provision के, जो term है, उनके मतलब को समझने की कोशिश करता है, यह ऐसा है, एक यह है, जो दिन भार YouTube पे मोटिव ऐसा नहीं ले रहा है, दिन भार strategy देख रहा हो, how to crack judiciary prelims in 60 days, 40 days strategy, 15 days strategy, दिन भार यही करता है, वो इससे लगरा ही जज़ बन जागा, अब एक दिन इन दोनों के बीच में conversation होती है, और यह पूछता है, बटा कैसी तैयारी चल रही है तेरी, इससे पूछता है, यह किता भाई पढ़ लिया है, बेरेक भी निप्टा दिया है, terminology का meaning भी समझ लिया है, और conceptual classes भी देखी हैं, जिसमें मेरको समझ में आगया कि क्या है, तो यह जो बी है, यह हस्ता है, क्या बात खा रहा है, तुने strategy वाले वीडियो तो देखे ही नहीं, तो परी किता यारी कर रहा है, मैंने तो इंटर्वी देख रहा है, कैसे होता है जज़ का इंटर्वी, इसने पू Saturday को मस्त, शाम को group study करते हैं तेरे घर पे, बी के घर पे, दोनोंने decide कर लिया, कि Saturday को अपन, group study करेंगे तेरे घर और तू मुझे यह सब चीज़ें बताएगा, जो तूने अलग से खर रखी है, यह plan होता है, कि Saturday के पहले crash course में नितिश सर evidence करा देंगे, और Saturday के अगर पहले ह भी हुए, जैसे CPC आकरी Saturday को मैंने काफी लंबी class ली थी, 9-12 पर ने किया, इसे कोई मतलब है, किरा वो सब important नहीं है, strategy देखी ही मैंने, तुआ, अपन Saturday को group study करेंगे, वो छोड़ ले, चाले, और यह बुला लेता है, फिर यह दोनों, अब Saturday को जब यह group study के लिए मिलते है कईना कई B के दिल में यह था, कि यह यह तो निकाल लेगा, सच्चा ही उसे भी पता है, कि इसने सब पड़वर लिया है, इसके concept भी sound है, इसलिए निकाल लेगा, वो complex में तो है B इसलिए, और B को ज़्यादा चिंता इस बात की है, कि अगर A का हो गया और B का नहीं हुआ, उसको इससे, B को इस बात से मतलब नहीं है, कि मेरा नहीं हुआ, उसकी बड़े चिंता का विश dov. अगर A का हो गया, तो घरवाले मुझे ज़्यादा जूते मारेंगे, क्योंकि घरवालों को इससे ज़्यादा कश्ट होगा, कि इ का क्यूं हो गया, तेरा क्यों नहीं हुआ इसलिए बी को ये चंता नहीं कि मेरा नहीं हो रहा है, उसको ज्यादा चंता का विश्य उसके लिए ये है कि एका तो हो सकता है, निकल जाए exam. इसलिए ये दोनों decide करते हैं, group study करेंगे घर पे, घर पे group study के लिए Saturday को दिन में बी पूरी तयारी कर लेता है, बी ने बड़िया दो चिल्ड बॉटल बीयर की ले रखी है एकदम भयाना ठंडी बीयर इसने रखी होई है कि आथ तो ग्रुप स्टडी होगी सैटर्डे को और चुड़ी सिरी अपन निकाल लेंगे ए आ रहा है ये दोनों आते हैं शाम को बैठते हैं बड़िया बॉटलें खुलती हैं एकदम चिल्ड वाली और ये उसको वीडियो दिखाता है कि हाव टू क्रेक चुड़ी सिरी और दोनों के बीच में कॉन्वर्सेशन होता है एं दे गेट ड्रंक हेविली ड्रंक उसके बाद ये होता है कि भाई अब बी के जहन में कहीं न कहीं ये बात चलतो रह रही थी कि यार ये एक्जाम निकाल लेगा तो मेरी हालत खराब कर देंगे घरवाले और यहीं इसलिए ये प्लान करता है मडर किसका एक कि इसको निप्टाई देते हैं तो लफड़ाई खतम हो जाएगा कल को अपने उपर वो नहीं आएगा कि तुम्हारा क्यों नहीं नि लिखने वाला चातर था जिसने बेरेट पड़ा है कितावे फड़ी है जिसने इन भाई साब का तो रोज का हिसाब था ये अब ये क्योंकि अनकॉंशेस स्टेट में आ गया तो ये जो है थोड़ा अनकॉंशेस सा हो गया और इसी बात का उसके अनकॉंशेस होने का फाइदा किसने उठा लिया बी ने जैसे ही वो अनकॉंशेस हुआ ये अपने किचन से चाकू लेके आता है और इसका गला काड़ देता है इसका गला काड़ देता है अब इस पूरे कंटेक्स्ट में जरा आप समझेगा कि ओकेजन क्या है और अपॉर्चनिटी क्या है तो इन दोनों भाईयों का सेटर्डे को ग्रुप स्टडी के लिए बैठना और वो जो वियर का कंजम्शन हुआ है तो अगर प्रोसिक्यूशन कोट में ये प्रूफ करना चाहरा है कि ये दोनों उस दिन मिले थे साब और इसने एकक्तम भायानक ठंडी वियर भायानक ठंडी वियर खरी दी थी ग्रुप स्टडी की तैयारी के लिए ये भी क्लियर है इस बात के evidence prosecution देना चाहता तो वो relevant होगा as occasion ये occasion बता रहे हैं उस fact and issue का और ये जो बंदा unconscious हुआ after drinking जो ए unconscious हुआ है इस बात का फाइदा भी ने उठाया opportunity क्या है कि ये जो ये जो occasion था इसमें से एक अवसर निकाल लिया भी ने एक opportunity निकाल ली to kill A इसलिए दोनों बात में अलग है occurrence अलग है और opportunity अलग है अब कल जब post-mortem report आईगी तो पता चलेगा कि ये तो beer consume करने के बाद unconscious state में चला गया था उसके 15 मिनट बाद इसकी death हुई है तो यहां से वो opportunity पता चलेगी जो बी ने उठाई ये पता चलेगा कि बी ने इस अफसर का अफसर मिला और इस अफसर में से फायदा उठा लिया भी ताट इस the difference between occasion and opportunity and I hope थोड़ा भर difference आपके वो समझ में आया illustration जो section साथ में दिया है ना वो भी पढ़ेंगे वहां से और भी clarity आपको आईगी अभी in terms को थोड़ा समझ ही है कि occasion, opportunity, cause, effect ये सारे चीज़ है एक चीज़ आपकी जो है state of things इसके लिए भी यहीं illustration दिया है state of things वो मैं इस illustration में समझा देता हूँ एक बर जरा साथ के illustration पर आईए, पहला illustration देखिए A, the question is whether A robbed B, सवाल ये है कि A ने क्या robbery commit करी है B के साथ, the fact is that shortly before the robbery, B went to affair with money in his possession and that he showed it or mentioned the fact that he had it to third persons are relevant, सवाल ये है कि क्या A ने B के साथ robbery commit करी है और अगर ये fact, अगर इस fact के evidence दिये जा रहे हैं कि robbery होने के थोड़े समय पहले ही B एक fair में गया था, एक mail में गया था और वहाँ उसके पास पैसा था, उसने third person को दिखाया था कि जेब में पैसा रखा है, तो this forms the occasion और इसमें से B ने अपने लिए एक अवसर निकाल लिए, एक opportunity create कर ली, उस पैसे को चुराने की, इसलिए वो fact relevant होंगे under section 7, ये बात कि वो मेले में घूम रहा था और उसके पास उससमें पैसा था, that is relevant under section 7, इसके बाद B देखिए, the question is whether a muttered B, marks on the ground produced by a struggle at or near the place where the mutter was committed are relevant facts, ये तो clear है बाई, कमरे वाल एक्जाम्पल मैंने आपको दिया, कि जो mutter हुआ है, वहाँ पे कोई struggling marks है, तो वो उसका effect बता रहे है, उसका consequence बता रहे है, इसलिए वो marks relevant होंगे, court में अगर prosecution evidence देना चाहरा है, कि साब ये जो दीवाल पे निशान है, ये उस victim के ही हातों के निशान है, जिसकी मौत इस कमरे में हुई है, तो वो obviously relevant होगा, under section 7, यहाँ कोई complexity नहीं है, आईपो, ठीक, इसके बाद देखिए C, the question is whether A poisoned B, this is important, इससे आप समझना, state of thing, the question is whether A poisoned B, the state of B's health, before the symptoms ascribed to poison and habits of B known to A, which afforded an opportunity for the administration of poison, are relevant facts, अब देखिए, एक example और समझ ये, कि मान लीजे, B को A की जान लेनी है, और B को ये पता है, कि ये जो है, घर से बाहर रहरा है, और ये, मान लीजे चलिए, इसको उल्टा करते हैं, जो अपनने अभी देखा, अब मान लीजे, A को जान लेनी है, B की, और इसको पता है, B अपने घर से बाहर रहता है, एक particular restaurant में जाके ये रोज अपना dinner करता है, 9 बजे, 9 बजे इक particular eatery में ये जाता है, खाना खाने, रोज ये व्यक्ति B जो है, रोज जहां भी ये अपने room पर या hostel में रहता है, वहाँ से निकल के particular eatery पर जाता है, और 9 बजे वहाँ पर अपना खाना खाता है यह state of thing है या नहीं कल अपने पढ़ा था fact में state of thing जो चीज रिकरंगली हो रही है जो चीज रिपीटेडली हो रही है उसको अपन state of thing कहते है यह सोर्नो तो रोज रात को यह 9 बजे वहाँ dinner करने जाता है this is a state of thing इस बात की इस state of thing की जानकारी जो है एक के पास that is also relevant यह state of thing is also relevant under section 7 कि एको पता है कि यह कहां खाना खाता है रोज जाके और अगर एको यह पता है कि यह रोज जाके कहां खाना खाता है it gives an opportunity to A कि यह जाके उसके खाने में poison मिला दे मान लेजे B की death होई है poison consume करने की वज़े से और allegations A पे लगे हैं कि इसने जहर खिलाया है अब यह बात की B रोज एक particular जगे पे खाना खाता था यह fact A को पता थे तो यह जो state of thing की B की की रोज जाके वो 9 बज़े वाँ खाना खाता था इस state of thing में से A ने एक opportunity carved out कर ली अपने लिए एक opportunity एक अबसर ले दिया कि यह वहाँ जाएगा और उसके जो particular tiffin होता है या whatever he eats उसमें यह poison मिला सकता है इसी लिए यह state of thing भी relevant है और उसके साथ opportunity तो है ही so that's all for section 7 and I hope you got the meaning of quality terms used here yes or no भाई समझ में आ रहा है न बहुत ज़्यादा detail में नहीं जाएंगे लेकिन बहुत कम में भी नहीं जाएंगे ठीक है वाले थोड़ा समय लगे मुझे but I'll try to explain you the difference जिससे आपको ना तो illustration based question में आपको समस्या होगी मैं किया रहा हूँ इस barret के बहार के भी आ गए न तो भी आप कर पाएंगे जो application based question आते हैं जो factual metric based आते हैं अगर concept sound है तो otherwise तो फिर याद करिए यही solution this is a better solution in my opinion कि आप समझ लेंगे इसके बाद art में motive आप समझ गए motive क्या होगा which you wish to achieve by doing something इसलिए उसको calls के साथ connect करके हमने देखा इसके बाद section 8 में जो relevant है वो है आपका preparation इसके अलावा कोई भी ऐसा fact जो preparation को बताए या फिर कोई ऐसा fact जो previous या फिर subsequent conduct बताए previous या फिर subsequent conduct को बताए वो fact भी relevant है तो क्या क्या relevant है आप में motive preparation को कोई चीज बता है जैसे preparation माल लीजे A के उपर ये allegation लगे है कि A ने B को जहर दे के मारा है अब अगर prosecution court में ये proof करना चाहता है कि साभ A ने इस particular vendor से poison procure किया था एक दिन पहले वो vendor को ये विटनेस बुलाना चाहते है court में कि हाँ इसने poison खरीदा था मुझसे एक दिन पहले तो क्या ये fact relevant होगा कि ये ने एक दिन पहले poison खरीदा था बिल्कुल relevant है क्यों relevant है क्योंकि ये उसकी preparation को दर्शारा है ये किस बात को बता रहा है ये उसकी preparation को बता रहा है इसे लिए that preparation is important इसके अलावा previous या subsequent conduct यहाँ पर एक सवाल ये भी आता है कि किसका previous और subsequent conduct relevant होगा तो उसके लिए section 8 पढ़िये जरा any fact is relevant which shows or constitutes a motive or preparation for any fact in issue or relevant fact कोई भी ऐसा fact जो construe करे या show करे अब इसमें भी difference है ऐसे facts जो motive constitute करते हैं ऐसे facts जो motive show करते हैं लेकिन उस detail में मैं आज नहीं जाओ but you should learn from that eye as well for your better clarity इसके बाद second paragraph देखिए वो अपने लिए फिलाल important है previous or subsequent conduct का the conduct of any party party का conduct or of any agent to any party to any suit or proceeding किसी भी suit या proceeding में जो party है उनके agent हैं दोनों का conduct relevant है previous or subsequent उसके बाद देखिए in reference to such suit or proceeding और in reference to any fact in issue therein और relevant fact there too and and the conduct of any person an offense against whom is the subject of any proceeding victim की बाद चल रही है जिसके against offense commit हुआ उसका conduct भी relevant है उसका previous conduct और उसका subsequent conduct is relevant if such conduct influences or is influenced by any fact in issue और relevant fact and whether it was previous और subsequent चाहे वो previous conduct हो या subsequent event या fact in issue जो है उसके होने के पहले या बात दोनों में से कोई भी conduct है relevant होगा subsequent conduct भी relevant होगा और previous conduct भी relevant होता है section 8 में अब section 8 के explanation बहुत important है और इसके illustration बहुत important है उनको ज़रा दिखते है previous conduct और subsequent conduct तो नॉर्मल से चीज़ आज उसको समझने में ज़्यादा समस्या नहीं है इधर समस्या है statement को लेके कि अगर किसी वक्ती ने statement दिया है fact and issue की occurrence के पहले कोई particular statement दिया है या उसके बाद तो वो relevant होंगे या ने इसके बारे में explanation दिया हुआ है उसको पहले पढ़ते है फिर मैं एक एक करके illustration पर आता हूँ जो यहां illustration है they are sufficient to understand these concepts इसलिए अपने अलग से देने की मुझे ज़रुरत नहीं है इदर क्योंकि sufficient है और 8 से ध्यान रखिएगा सबसे ज़्यादा अगर illustration-based सवाल आने की संभावनाएं होती है तो वो आपकी होती है 8 से और 14 से किदर अगर admission के पहले कि आप provision देखे 16 तक तो 8 और 14 के illustration बहुत important है जो थोड़े से distinct हैं मैं उनी को discuss करूँगा एक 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 illustration अपन discuss नहीं करेंगे चीच सो देखिए explanation पहले देखिए the word conduct in this section does not include statement general बात यह है कि conduct का मतलब statement नहीं होगा सिर्फ merely बोला है आपने कुछ उसको conduct consider नहीं किया जाएगा unless लेकिन इसका exception भी है unless those statements accompany and explain acts other than statements अगर it is accompanied by some conduct unless those statements accompany and explain acts other than statement statement के अलावा कोई चीज अगर explain कर रहा है क्याने का मतलब ऐसा statement जो act से accompanied है वो ही relevant होगा otherwise mere statement नहीं होगा अभी illustration आएंगे उससे you'll get a better clarity on this explanation sorry इसके आगे भी लिखा है but this explanation is not to affect the relevancy of statements under any other section of this act अब इसका मतलब यह नहीं है कि अगर statement किसी दूसरे section में relevant है तो उसको आप irrelevant बना देंगे इस explanation का यह purpose नहीं है section 8 में statement तभी relevant होगा when it is accompanied by some act otherwise अगर किसी और दूसरे section में statement relevant है तो वो relevant रहेंगे इसके बाद explanation 2 देखिए when the conduct of any person is relevant any statement made to him this is very important when the conduct is relevant any statement made to him or in his presence and hearing which affects such conduct is relevant statement की एक और relevance ही आपका explanation 2 बता रहा है अगर कोई statement ऐसा है जो उस व्यक्ति के अगर जहां conduct relevant है और उस conduct से related statement दिया गया उस व्यक्ति की presence में या उस व्यक्ति के सामने वो statement दिया गया है in that case also the statement will be relevant illustration देखते है तो you will get all the points जो मैं आपको यहां पढ़के बता रहा हूं जो explanation में लेखें illustration सबसे पहले A देखिए वो वाले illustration उठा रहा हूं जो कुछ distinct बात convey कर रहे है by threatening to make his knowledge public are relevant देखिए A के उपर ट्राइल चल रही है वो ही जो हमारी भी चल रही है A के उपर ट्राइल है कि उसने B का murder किया है अब ये fact कि B को इस बात की जानकारी थी कि A ने उसे तो बाद में मारा B को तो B की जान जाने के allegation तो बाद में लगे B तो बाद में मरा B जब जिन्दा था तो B को इस बात की जानकारी थी कि A ने C का murder किया है इस बात को B जानता था और इस बात की धमकी देके कि बटा मेरे को पता है A को इसने धमकी दी थी और इससे पैसे भी लिये थे कि पैसे दे नहीं तो बता दूँगा कि तूने C का मडर किया है अगर prosecution B के मडर में B के मडर की trial में ये fact proof करना चाहता है कि साहब जिसको मारा गया है जिस B की मृत्यू हुई है और allegation ने A के उपर कि इसने मारा है उस B को इस बात की जानकारी थी कि A ने C का भी मडर किया है और B ने उससे पैसे भी लेने की कोशिश करी थी किससे? A से कि पैसे दे नहीं तो बता दूँगा कि तूने मारा है अब बताईए B की ये जानकारी और B की ये कोशिश पैसे लेने की A से क्या ये relevant है उसके मडर के trial में? Yes or no? So the answer is yes क्यों relevant है? क्योंकि ये motive बता रहे हैं ये A का motive बता रहे हैं A का ये motive हो सकता है कि कल को फिर ये मेर से पैसे लेगा या ये जाके किसी को बता ना दे to stop him from doing so. That can be the motive. तो ये जो fact है, motive शो कर रहा है इसलिए ये fact relevant है कि B जिसकी मृत्यू हुई है उसके पास ये जानकारी थी कि ये ने सी को भी मारा that's why illustration A says this is relevant और ये किस term के अंदर relevant है section 8 में? motive term के अंदर ये relevant हो रहा है इसके बाद देखिए illustration B A seems B upon a bond for the payment of money B denies the making of the bond the fact that at the time when the bond was at least to be made we required money for a particular purpose is relevant लेकि सवाल ये है कि आपने मुझसे उधार लिया है एक particular point of time पे और एक bond sign करके दिया था आपने मेरे से 10,000 रुपे उधार लिये है trial किस चीज की चल रही है? इस बात की trial चल रही है कि आपने एक bond पे मुझसे 10,000 रुपे उधार लिये है आपको उस समय पैसे की जरूरत थी पैसे की जरूरत होगी इसलिए आपने पैसे लिये होंगे मुझसे तो that also constitute the motive कि क्योंकि जरूरत है तभी तो आप पैसे लेंगे ना मुझसे so that is also relevant that fact is also relevant कि उस particular point पे आपको पैसों की जरूरत थी इसके बाद C देखिए A is tried for the murder of B by poison the fact that before the death of B A procured poison similar to that which was administered to B is relevant यह exactly वही है जो मैंने आपको illustration दिया A के उपर allegation लगा है कि उसने B को जहर दे के मारा है अगर यह fact proof करना चाहरा है prosecution court में कि A ने जिस तरीके के poison से B की death हुई है उस तरीके का poison खरीदा था A ने एक दिन पहले यह relevant होगा as part of preparation चेक तो वह fact relevant है इसके बाद सीधे आई है illustration G पे illustration G देखिये जरा the question is whether A owns B rupees 10,000 the fact that A asked C to lend him money and that D said to C in A's presence and hearing I advise you not to trust A for he owes B rupees 10,000 and that A went away without making any answer आर relevant fact यह illustration बहुत important है explanation को समझने के लिए जिस explanation के अपन बात कर रहे थे जिसमें यह बताया गया है कि statement कब relevant है उसको समझने के लिए illustration जरूरी है और इससे सवाल भी prelims में आते है देखिये सवाल क्या है the question is whether A owns B rupees 10,000 क्या उधार है A का पैसा B के ओपर 10,000 रुपे this is the question the fact that A asked C to lend him money A ने C से पैसे मांगे थे and that D said to C in A's presence and hearing देखिये A ने किस से पैसे मांगे थे A ने पैसे मांगे थे C से कि भाई तु मुझे 10,000 रुपे दे दे और जब A ने C से यह पैसे मांगे थे वहाँ पर D भी मौझूद था और उसी समय D ने C को warn कर दिया था मत करना तु इस पे विश्वास मत करना ये पैसे लेके भाग जाएगा इस पे भरोसा करने लायक नहीं है जब D ने ये statement दिया था C को in the presence of A कि इसको पैसे मत दे भाग जाएगा A बिना कुछ बोले बिना अपने आपको defend किये बिना कुछ बोले चुपचाप यहां से चला गया ये एक incident है कि A यहां चुपचाप चला गया बिना कुछ बोले जब D ने सी को ये चिताब ने दी कि इसको पैसे मत देना अब सवाल ये है यहां कि ये क्या इस trial में relevant है जहां ये allegation है कि A ने already B से पैसा उधार लिया हुआ है कि A को 10,000 रुपए वापस करने है किसे B को क्या ये relevant हो सकता है तो भाई this is merely a statement D ने जो दिया D ने merely a statement दिया लेकिन अगर आप explanation पढ़ेंगे तो explanation हमें कह रहा है कि अगर statement के साथ कोई ऐसा act है कोई ऐसा act है जो इस statement को justify करे तो वो statement भी relevant हो जाएगा जब D ने ये statement दिया कि इस पर भरोसा मत करना ये पैसे लेके वापस नहीं करता लोगों के और इसका जो चुपचाप गया ये जो act है एका कि वो चुपचाप बहाँ से चला गया ये किस बात को कर रहा है इसके statement को क्योंकि अगर इसने ऐसा नहीं किया होता तो वो चुपचाप भागता नहीं इसलिए ये जो statement है ये भी relevant होगा यहां section 8 में illustration के आगे की चीज़ पढ़िए presence and hearing I advise you not to trust A for he owns B rupees 10,000 D ने पहले ये बात बता दी C को कि भाईया इसको पैसे मत ते क्योंकि इसने already B से 10,000 रुपए उधार लिये हुए और ये वापिस नहीं करेगा बिना कुछ बोले ही ये चुपचाप चला गया भले ही D का it is merely the statement but this statement is relevant under section 8 क्योंकि it is accompanied by an act of A वहाँ से उसका जाना बिना कुछ बोले वो accompany कर रहा इसलिए आगे लिखा है and that A went away without making any answer are relevant facts ये relevant facts होंगे तो ये जो conduct था A का ये relevant हो जाएगा यहाँ या ये जो statement है D का जो statement है कि इसने B से 10,000 रुपए उधार लिये हैं ये relevant हो जाएगा with the help of explanation क्योंकि explanation कहता है कि इस person की presence में अगर कोई statement दिया है और वो statement ऐसा है which is accompanied by certain rank in that case वो relevant हो जाएगा इसलिए section sorry illustration G में ये statement relevant है इसके बाद देखिए J इसके बाद illustration देखिए J the question is whether A was ravaged the facts that shortly after the Elie's rape she made a complaint relating to the crime the circumstances under which and the terms in which the complaint was made are relevant ये बहुत important illustration है pre में सीधे सीधे सवाल इससे पूछा जाता है कि there is question that a girl is raped उसने उस rape की complaint करी है किसी से subsequent conduct बता रहे है victim का कैसे relevant है victim का subsequent conduct और आपने section 8 में पढ़ रखा है victim का previous और subsequent दोनों conduct relevant होता है अब एक woman ये एलीज कर रहे है कि उसके साथ rape commit हुआ है और इस बात के evidences दिये जा रहे है उस trial में कि इस woman ने rape commit होने के बाद किसी वक्ती से इस बात की complaint की थी कि मेरे साथ rape हुआ है इस बात को बताया था उसने किसी वक्ती को कि रेप हुआ है अब ये बताना जो उसका subsequent conduct है उस victim का ये relevant हो गाया नहीं तो कब relevant होगा जरा देखिए इस बात को जरा देखिए नहीं तो किसी वक्ती को बस जाके बताया है सिर्फ उसने बोला है एक statement दिया है कि मेरे साथ rape commit हुआ है तो ये relevant नहीं होगा generally इस section में क्योंकि this is merely a statement इस victim ने किसी वक्ती को statement दिया है और statement को relevant होने के लिए क्या जरूरी है explanation 1 आप फिर से देखिए the word conduct in this section does not include statement unless those statements accompany and explain acts other than statement कुछ ऐसी चीज़ से किसी act से accompanied होना चाहिए तो woman जिसके साथ rape commit हुआ अगर वो सीधे जाके किसी वक्ती को बता रही है कि मेरे साथ rape commit हुआ है ये जो statement उसने दिया rape commit होने के बाद वो as such relevant नहीं है as subsequent conduct because it is merely a statement लेकिन अगर इस woman ने complaint file करी पहले rape की complaint file करी जिसमें पूरी detail बताई कि कैसे rape हुआ किसने commit किया ये सारी बाते है और साथ में इसने किसी वक्ती को statement दिया है कि मेरे साथ rape commit हो complaint लिखवा के complaint लिखवा के उसने statement दिया है कि rape commit हुआ है अब ये जो statement है उसका कि rape commit हुआ है it is accompanied by certain act जो statement को justify कर रहे है उसकी authenticity basically बढ़ा रहे है in such case it will be relevant otherwise it won't be when the statement is accompanied by a complaint proper complaint in that case the statement can be relevant is relevant under subsequent conduct अगर साथ में complaint नहीं हुई है तो वो relevant नहीं है ये बात ध्यान रखियेगा I hope you are getting this तो subsequent conduct में statement कब consider होगा जब उसके statement के अलावा भी साथ में कुछ हो ठीक ये explanation बता रहा था इसलिए illustration बहुत important और कई बार पूछा गया है बाकी जो कह रहे हैं कि बिना complaint के अगर इसने सिरफ statement दिया है तो वो कुछ दूसरे provisions में relevant होता है उसकी बात मैं भी करूँगा जब dying declaration या collaboration पर पहुँचेंगे तो फिर बले उसने complaint ना लिखाई हूँ सिरफ statement दिया हो तो भी वो relevant होता है उसके बारे में बाद में बात करेंगे इसके बाद ये particular illustration इसका सबसे ज़्यादा important था 8 का तो इसको जरूर आप थ्यान रखिए इसके बाद let us move on to section 9 अब आईए जरा section 9 की तरफ section 9 में कौन से facts relevant है तो भाई थोड़ा बहुत context समझ में आ रहा ना आपको with the help of illustrations को कि इदर से illustration based सवाल आएंगे हो सकता है बेरेट के illustration आएं हो सकता है दूसरे आलग illustration भी आ जाएं उसके अलावा भी लेकिन अगर concept sound है आपका कब subsequent conduct और previous conduct relevant होता है उस victim का rape victim का complaint लिखाने जाना relevant हो सकता है as subsequent conduct लेकिन complaint होनी चाहिए सिर्फ जाके उसने किसी को statement दिया है तो mere statement cannot be considered as a conduct for the purpose of section 8 इस बात को थोड़ा समझना जादा जरूरी है तो आप कोई भी factual matrix आप से पूछी जाएगी you will be able to answer such questions 9 पे आईए 9 में बहुत सारी चीज़ें relevant हैं एक एक करके मैं लिख देता हूँ इदर क्या-क्या चीज़ें relevant हैं और थोड़ा brief में इन चीज़ों को समझेंगे क्योंकि 9 से specific questions हैं prelims के जो पूछे जाने की संभावना है बहुत जादा हैं दो 9 में है multiple चीज़ें जो relevant होती हैं multiple तरीके के facts हैं जो कि relevant होते हैं बट सब पूछे नहीं जाते हैं इसलिए थोड़ा से जादा focus अपन उस तरफ करेंगे एक चीज़ section 9 में note down कर लीजिए identification parade identification जो कराया जाता है during investigation investigation के दोरान police क्या करती है जो भी eyewitness है जो victim है उसको बलाती है और उसके सामने accused और उसके जैसे और सेम कद काठी के 4-5 दों को line में खड़ा करती है और फिर identify करवाती है victim से या witness से कि इन में से देख के पेंचानो कौन था वो व्यक्ति जिसको तुमने घर से बाहर निकलते हुए देखा था जहां मडर हुआ था यह होता है identification parade identification कहा relevant है evidence में identification parade तो ध्यान रखिएगा section 9 में relevant है क्यों section 9 में relevant है जरा उसको समझी है terminologies क्या-क्या relevant है facts necessary to explain और introduce a fact 9 में कौन-कौन से facts relevant होंगे ऐसे facts जो explain करें explain और introduce वो relevant होंगे इसके अलाबा explain और introduce a fact in issue और relevant fact और which support और revert an inference suggested by a fact in issue किसे inference को support करें या उसको oppose करें और which establishes the identity of anything or person यह बहुत important है facts which establishes the identity जो identity establish करें ऐसे facts जो आइडेंटिटी establish करें किसकी किसी चीज की या फिर किसी परसन की बस यहीं relevant हो जाता है आपका test identification parade तो कि वो ऐसा fact है जो establish कर रहा है किसी particular व्यक्ति की identity तो यह तो यह ध्यान रखिएगा यह police के द्वारा conduct कराया जाता है during investigation investigation में police इसलिए conduct करा लेती है ताकि बाद में collaboration के लिए use कर पाए बाद में जब victim आके अपना statement जब कड़गरे में खड़े होके victim court के सामने पहचाने गा या witness court के सामने खड़े होके उस accused को पहचाने गा court भी वहां पर prosecution जो वकील होगा पूछेगा यह यह वक्ति जिसको तुमने भागते देखा ता वो बलेगा हाँ तो फिर यहां कोरोबोरेशन के लिए वह यूज होगा identification परेट जो पुलिस के सामने भी किया था क्योंकि भाई यह ट्राइल लंबी चलती है ट्राइल लंबी चलती है तो there can be a fade-off memory हो सकता उसके दिमाग से निकल गया हो यहां पर फाइदा उठा ले defense का lawyer कि साब वो तो एक साल पहले का incidence था आज कैसे इसको याद है तो ऐसे में corroborate उसने जो statement दिया है कट घरे में खड़े होके कि यही था साब उसको corroborate corroborate क्या था support करने के लिए support करने के लिए क्या लाया जाएगा वो जो police ने test identification parade करवाया उस समय भी यह बताया जाएगा कि साब उस समय भी इसने पहचान लिया था उस समय भी इसने पहचान लिया तो और आज भी यह पहचानता है क्योंकि उस समय तो fresh थी ना memory यह evidentiary value test identification parade की दो pre के लिए बहुत जादा important नहीं है लेकिन क्योंकि शालेनी ने question किया था that's why I've just answered your question बाकि तो बेटा इतना proper मुझे एक class लग जाती है test identification को पढ़ाने में पूरा उसकी evidentiary value in everything how it is conducted and all लेकिन pre के purpose के लिए बहुत जादा important नहीं है बस इतना जानी है कि इधर relevant होता है क्यों होता है वो मैंने आपको बता दिया तो यह जो identity वाला इसके साथ साथ यहां जो important है whose identity is relevant or fix the time or place at which any fact initial relevant fact happened or which show the relation of parties ऐसे facts जो relation of party बताएं parties के बीच का relation बताएं वो fact भी relevant है जैसे मान लेजिए सवाल यह है कि W जो है सवाल यह है कि W जो है यह H की lawfully wedded wife है या नहीं this is the question in a proceeding अब ऐसे facts जो इनकी identity इनके ऐसे facts जो इनके relation को establish करें वो relevant होंगे जैसे इनकी शादी का card relevant हो सकता है जिसमें दोनों के नाम लेखे थे फोटो भी छब आई थी तो वो relevant हो सकता है तो ऐसे कोई भी fact जो parties के बीच के relation को बताएं वो भी section 9 कहता है section 9 के हिसाब से relevant होंगे शादी का album हाँ pre wedding photo suit की photo वो भी relevant हो सकता है कि इनने pre wedding photo suit भी करवाया था तो वो भी relevant हो सकता है तो कोई भी ऐसा fact जो relationship establish करें relation बताएं पार्टी का वो relevant होता है section 9 के अंदर अब जड़ा आये illustrations पे illustration important है the question is whether a given document is the will of A the state of A's property and of his family at the date of the alleged will may be relevant fact एक will मिली है साब court में एक will will समझते हैं न वसियत एक will पेश करी गई है और सवाल ये है कि क्या ये will एकी ही है this is the question कि ये जो will produce करी गई है क्या ये एकी है अब माल लिजे will में लिखा है कि मेरे दो बंगले जो भुपाल में है वो में इसको दे रहा हूं मेरा एक piece of land जो की indoor में है वो में इसको दे रहा हूं इसके अलावा मेरा एक flat जो दिल्ली में है में दे रहा हूं ये सब कहा लिखा है उस will में लिखा है अब अगर एक party जो ये प्रूफ करना चाह रहे है उस प्रोसीडिंग में जहां ये सवाल है कि ये will एक ही है या नहीं अगर एक party ये प्रूफ करना चाह रही है कि 2010 में जब ये will बनी है उस समय पे एक के पास दो भंगले थे भुपाल में एक land जिसका जिक्र विल में है वो भी he owns that he owned that land at that point of time इन दॉर इसके अलावा जो यहां पे will में लिखाए कि एक flat दिल्ली में है तो उस समय ये सब उसके पास था अगर आप इस बात का evidence देना चाह रहे है कि 2010 में एक के पास भी similar same property थी तो ये relevant होगा या नहीं इस proceeding में relevant होगा ये आपको logically लग रहा है कि relevant होगा क्योंकि हम ये question उठा रहे है कि ये will a की है या नहीं तो same status of property जो will में लिखाए a के पास भी था तो ये relevant होगा ये कैसे relevant है कि जो fact and issue है ये उसको explain कर रहा है ये उसका विवरन दे रहा है उसको explain ये fact कि at the same point of time इसके पास ये सारी property थी ये इस बात को explain कर रहा है that's why it is relevant है under section 9 I hope that is clear the illustration is clear इसके बाद देखिए b a.s. use b for a libel imputing disgraceful conduct to a b.affirms that the matter alleged to be libelious is true मान लिजिए वही same की एक disgraceful conduct के लिए libel मतलब defamation जो permanent form में किया जाता है तो a ने b के against suit file किया है कि b ने कोई defamatory statement दिया है a के against the position and relations of the parties at the time when the libel was published may be relevant facts as introductory to the fact and issue अब इन दोनों के बीच में उस समय क्या relation था जब ये alleged किया जा रहा है कि इस वक्ती ने दूसरे वक्ती की बेज़जती करी है तो उस समय उन दोनों parties का क्या relevant क्या relation था ये introductory fact हो सकता है for the purpose of defamation क्योंकि अगर दोनों की बनती नहीं थी या मान लिज़े दोनों एक दूसरे के competitors थे तो there is likelihood कि हाँ भाई इसने बेज़जती करी होगी दूसरे की पक्का ऐसा हो सकता है क्योंकि उनका relation क्यों important है वो इस बेज़जती करने को fact and issue यह है कि इसने libellious content दिया है या बोला है या नहीं बोला तो इस libellious content को कि इसने statement ऐसा दिया defamatory statement दिया इस चीज़ को introduce कर रहा है कौनसा fact कि इन दोनों का relation क्या था यह दोनों rivals हे at that point of time जब यह defamatory statement दिया गया था तो उनकी जो अब dispute था दोनों के बीच में उसके detail proof नहीं करनी है court में court में सिर्फ इतना relevant है कि there was a dispute between the two that's it उस dispute का क्या content था subject matter क्या था वो सब important नहीं हां लेकिन दोनों के बीच में विवाद था किसी बात को लेकर यह fact relevant हो सकता है as introductory fact to the fact in issue यह बात आप ध्यान रखिएगा आगे लिखा है the parties of a dispute between sorry the particulars of a dispute between A and B about a matter unconnected with the alleged label are relevant though the fact that there was a dispute may be relevant if it affected the relation between A and B अब दोनों के बीच में dispute था यह fact relevant है लेकिन आप उस dispute के content प्रूफ करने नहीं चले जाएंगे कि किस बात को लेकर dispute था या dispute इस बात को लेकर नहीं इस बात को था इस से मतलब नहीं सिर्फ आपको इतना प्रूफ करना है कि दोनों के बीच में dispute था तो कि अगर dispute है दोनों के बीच में वो introductory fact है उस defamatory statement के लिए चेक इसलिए यह important है इसके बाद C देखिए A is accused of a crime the fact that soon after the commission of the crime A absconded from his house is relevant under section 8 इसको ध्यान से समझना इस इस important as conduct subsequent to and affected by facts and issue the fact that at the time when he left home he had sudden and urgent business at the place to which he went is relevant as tending to explain the fact that he left home suddenly मानदीजिये आपके उपर एक murder का allegation लगा है कि आपने एक murder किया है आपने मानदीजिये एक वक्ति है इसके उपर यह allegation लगा है कि उसने 24 जनवरी 2023 के दिन एक मडर किया और अगले ही दिन जिस दिन मडर हुआ उसके अगले ही दिन ये घर से भाग गया और मान लिजे भुपाल में ये मडर हुआ था इस व्यक्ति का घर भुपाल में है और अगर प्रोसिक्यूशन ये प्रूफ करना चाह रहा है कि साव अगले ही दिन ये भाग गया था 25 तारिक को यह कहां पहुँच गया था इंदौर पहुँच गया था तो section 8 में यह subsequent conduct की तरह relevant हो सकता है इस accused का subsequent conduct की murder होने के बाद यह घर से भाग लिया तुरंत इंदौर अब यह जो व्यक्ति है यह 25 तारिक को इंदौर क्यों पहुचा था क्या करने यह इंदौर गया था यह section 8 में relevant नहीं है section 8 में तो बस यह relevant है कि यह व्यक्ति घर से तुरंत भाग गया था murder जब हुआ है जब LH किया जा रहा है उसके तुरंत बाद इसने घर अपना छोड़ दिया और यह भाग गया घर से गायब था यह अब यह गायब होके जहां पहुचा है वहां यह क्यों पहुचा है यह connected नहीं दिखरा section 8 में लेकिन अगर मानलीजिये यह proof किया जाता है कि तुरंत घर से भागा अब यह जो बंदा है मानलीजिये ए के उपर यह allegations लगे हैं ए अगर यह proof करना चाता है court में उस जो prosecution ने proof किया कि murder होने के बाद यह घर से गायब हो गया था इस बात का अगर ए करना चाता है तो ए क्या प्रूफ करना चाता है कि साहब मेरा जुडिसरी का interview था इंटर्वियू था इंटर्वियू था इंटर्वियू इसलिए मुझे इंटर्वियू जाना था क्योंकि section 8 में तो यह relevant है कि घर से गायब हुआ था लेकिन उस relevant fact को यह fact explain कर रहा है कि इस व्यक्ति का interview है एक fact यह भी है कि 25 तारिक को इसका जुडिसरी का interview था यह जो interview का fact है ना यह उस relevant fact को explain कर रहा है इसलिए section 9 में यह बात relevant है कि यह व्यक्ति घर से क्यों भागा या अगले दिन यह इंद और क्यों पहुंचा या क्यों इसे इंद और पहुंचना था इसलिए यह fact भी relevant हो सकता है इस trial में कि उसका अगले दिन जुडिसरी का interview था इंद और में तो यह section 8 में relevant नहीं है but 9 में relevant है क्योंकि यह उस fact इन उस relevant fact को that he left home this is a relevant fact in the rate as subsequent कंडर उस relevant fact को explain करना है यह that's why it is relevant and important चीक तो this is another example of this particular explain बाला जो point लिखा है section 9 में और यह प्री के लिए important है ठीक और भी सारे इसमें illustrations है एक बार उनको भी पढ़िएगा you will understand बहुत ज़्यादा complexities नहीं है एक बार वो बात अगर आपको convey हो गई है कि यह यह चीज़ें basically section 9 में relevant है then the task is done इसके बाद आईए ज़रा section 10 की तरफ things said or done by conspirator in reference to common design इससे बहुत ज़्यादा question नहीं बनते हैं problems में simply बस यह ध्यान रखिए कि दो या दो से ज़्यादा लोगों पे अगर यह चीज़ एक reasonable ground है यह belief करने का कि इन लोगोंने किसी offense की conspiracy करी मान लिजिए A, B और C के against यह belief करने का reasonable ground है कि इन लोगोंने एक murder की conspiracy करी या भारत सरकार के against war करने की conspiracy करी है तो जब भी एलीज किया जा रहा है कि दोनों के बीच में इन तीनों के बीच में conspiracy हुई है उस conspiracy के होने के बाद उस agreement के होने के बाद जितनी भी चीज़ें इन तीनों ने करी in furtherance of that conspiracy जितनी भी चीज़ें इन तीनों ने in furtherance of that conspiracy करी है वो सारे facts relevant होंगे section 10 में एक बार उनोंने वो conspiracy कर ली है reasonable ground है belief करने की कि इनके बीच में एक agreement हो गया है to commit offense उसके बाद इनोंने individually भी जो भी चीज़ें in furtherance of that conspiracy करी वो सारी चीज़ें वो सारे facts कहां relevant होंगे section 10 में relevant होंगे यह है section 10 illustration इसका important है जो दिया हुआ है कि यह अंदेशा है कि A ने एक conspiracy join करी है भारत सरकार के against war करने की conspiracy A ने join करी है अब उसके बाद B एक दूसरे शहर में arms collect कर रहा था C एक दूसरे शहर में लोगों को भड़का रहा था यह सारे facts relevant है क्योंकि यह belief करने के reasonable ground है कि ABC ने conspiracy करी है भारत सरकार के against war करने की तो फिर individually उस conspiracy के बाद जितने भी conduct in furtherance of that conspiracy है in furtherance of that conspiracy एक व्यक्ति जो है वो पैसे जोगाल रहा था एक व्यक्ति कहीं वेपन जोगाल रहा है एक व्यक्ति किसी शहर में लोगों को जोगाल रहा है यह सब क्यों कर रहा है in furtherance of that conspiracy तो यह सारे facts relevant होंगे section 10 में यह ध्यान रखिएगा इससे ज़्यादा importance 10 की नहीं है इसके बाद आईए 11 11 is important इसको ज़रा थोड़ा सा समझीएगा ध्यान से section 11 is important तो देखिए when facts not otherwise relevant become relevant अब हमने अभी पढ़ लिया 6 से लेके 10 तक बहुत सारे facts हमने पढ़ लिया कि किस तरीके से वो relevant हो सकते हैं किस में बले वो fact in issue नहीं है लेकिन फिर भी वो fact relevant हो सकते हैं छे से लेके 10 तक में कही सारी चीज़ हैं पढ़ लिया section 11 कह रहा है आपका कि ऐसे facts जो otherwise relevant नहीं है जो otherwise relevant नहीं है लेकिन कुछ specific circumstances में relevant हो जाएंगे जैसे देखिए facts not otherwise relevant are relevant first if they are inconsistent with any fact in issue or relevant ऐसे facts section 11 में कौनसे facts relevant है जो inconsistent हों कौनसे fact जो fact in issue या किसी relevant fact के साथ inconsistent हों inconsistent का मतलब आप समझते हैं contradictory हो opposite हो जैसे मान लिजीए A के ऊपर ये allegation लगा है कि 24 जनुवरी को A ने भुपाल में एक murder कमिट किया अब ये fact A मान लिजीए ये proof करना चाहरा है seat की 24 तारिक åolesome मैं इन दौर में मौझूद था और एक सेमिनार में मैंने पार्टिसिपेट किया है CCTV कैमरा चेक कर वा लो evidence है मेरे पास video footage है कि 24 तारिक को इन दौर में जो सेमिनार conduct हुआ था मैं उस समय वहां मौझूद था उस hall में अब आप उस hall में मौझूद थे 24 तारिक को आप एक सेमिनार अटेंड कर रहे थे यह otherwise relevant है क्या अभी तक यह relevant हुआ क्या कहीं जरा बताईए कि जिस दिन murder हुआ है जिस दिन AK against allegation है कि इस दिन आपने एक murder commit किया है इसकी अगर trial चल रही है इस murder की तो उस murder में अभी जित्ते section हमने पढ़े उसमें कहीं यह हमने cause पढ़ा effect पढ़ा subsequent conduct previous conduct motive preparation दुनिया भर की चीज़ें हमने पढ़ ली कहीं पर यह आपका relevant हुआ क्या यह fact कि वो उस दिन seminar attend कर रहा थे इन दौर में नहीं हुआ लेकिन यह section 11 में relevant हो सकता है क्यों क्योंकि यह inconsistent है with the fact and issue fact and issue क्या है कि A ने भोबाल में 24 तारिक को गोली मारी है B को अब अगर हम यह proof कर रहे हैं कि साब 24 तारिक को तो यह इन दौर में था तो उस A का इन दौर में हुना 24 को inconsistent है with the fact कि वो भोबाल में गोली मार रहा था अगर वो व्यक्ति नौर में मौजूद था तो भोबाल में गोली मारी नहीं सकता इसको कहते हैं inconsistent इसलिए section 11 में relevant है और इसको कहते है plea of illeby सुध्यान रखिएगा जो आप याद करते हैं कि section 11 में क्या relevant है section 11 में plea of illeby relevant है तो कैसे relevant होती है क्योंकि वो inconsistency बताती है plea of illeby का मतलब यह होता है जब आप court में यह proof करें कि जिस समय offense या crime के होने की बात चल रहे है उस समय में मौजूद ही नहीं था आप अपनी absent plead करते हैं कि इसको कहा जाता है plea of illeby तो plea of illeby क्यों relevant है क्योंकि यह inconsistent है विद्धी फैक्ट इन इशू अब इसका second part भी important है first part तो inconsistency की बात कर रहे है plea of illeby हो गई उसमें second part देखिए if by themselves or in connection with other facts they make underline करिये they make existence और non-existence of any fact in issue or relevant fact underline करिये highly probable और improbable ऐसे fact जो fact in issue या दूसरे relevant fact की existence या non-existence को highly probable या improbable बनाएं दोनों में difference है जरा समझने की कोशिश करियेगा inconsistent एक different चीज है inconsistent मतलब contradictory की अगर यह हुआ है तो दूसरा हो ही नहीं सकता ए अगर 24 जनवरी को जिस समय मडर हुआ है इन दौर में seminar attend कर रहा था तो वो spot of scene of crime पे भुबाल में मौजूद हो ही नहीं सकता that is inconsistent जो completely contradictory है लेकिन इसका जो second part है contradictory चीज़ किया inconsistent की बात नहीं कर रहा probability की बात कर रहा है highly probable या highly improbable बना दे जो fact वो भी relevant होगा section 11 में जैसे for example अगर एक के उपर allegation है कि ए ने गोली मारी है किसको बी को बी को shoot किया है अब अगर मान लिए जे defense lawyer यह proof करना चाहरा है एक का lawyer यह proof करना चाहरा है कि साब यह जो accused है यह तो paralyzed है इसके हाथ तो पिछले 4 साल से paralyzed है he can't move his hands properly बहुती minimum movement है इसके हाथ का बहुती minimum movement इसे लिए यह बात कि वो partially paralyzed है और उसके हाथ का movement जो है वो बहुत restricted है अब देखिए यह जो paralyzed होने की बात और जो मैं कहारा हूं कि थोड़ा बहुत movement होता है बहुत rarely और बहुत कम movement इसके हाथ का होता है यह inconsistent नहीं है क्योंकि ऐसा नहीं है कि गोली नहीं नहीं चला सकता लेकिन गोली चलाने की संभावना यह बहुत कम है इस बात की probability बहुत कम है कि यह बंदा बंदुक उठा ले बंदुक hold कर ले और trigger pull कर ले ऐसा नहीं completely inconsistent नहीं है क्योंकि थोड़ा बहुत movement है उसके हाथ में लेकिन it makes it highly improbable तो यह fact भी relevant होगा section 11 में ऐसा नहीं कि सिरफ inconsistent एक example से और समझ लीजे इस बात को highly probable या improbable मान लीजिए मेरे उपर allegation है जैसे आज का live मैंने 9 बजे चालू कर दिया YouTube पे 9 बच के 2 मिनट या 3 मिनट हुए होंगे मेरे उपर यह allegation है कि जिस studio में खड़े होके मैं यह live ले रहा हूँ यहां से 6 किलोमेटर दूर यहां से 6 किलोमेटर दूर 8 बच के 45 मिनट पे या 8 बच के 40 मिनट पे एक मडर हुआ है और मेरे उपर allegation है कि वो मडर मैंने किया अब अगर मैं court में यह proof करना चाह रहा हूँ कि साब 15 मिनट बात तो मैं camera के सामने life था और evidence act समझा रहा था students को तो मैं कैसे वहां मौजूद हो सकता हूँ अब यह inconsistent नहीं है inconsistent तब होता जब साड़े नौ बजे मडर हुआ हो क्योंकि साड़े नौ बजे तो मैं on screen था live बच्चों के सामने तो यह तो inconsistent हो गया लेकिन अगर मैं यह fact proof करना चाह रहा हूँ मडर हुआ है पौने नौ बजे और साब में नौ बजे तो studio से मैं live आ गया था बच्चों के सामने यह inconsistent नहीं है but it makes the fact my presence there it makes us highly improbable बहुत कम संभावना है ऐसे होने की तो यह भी relevant होगा probability है 6 km drive कर सकते हो आप 15-20 मिनट के gap में लेकिन भहुत कम probability ऐसा होने है तो highly probable यह highly improbable भी जो facts बनाते हैं fact in issue का relevant fact को वो भी relevant होते है section 11 is not just about inconsistent fact plea of LA by से related illustration है और इसी से related illustrations के question Indian evidence act में majorly आप से पूछे जाएंगे section 11 में section 12 बहुत ही simple है सिर्फ pre में question पूछा जाता है कि किस section में यह बात लिखिए बस इतना section 12 देखिए in suits for damages अगर damages का suit file किया गया है facts tending to enable court to determine amount are relevant कोई भी ऐसा fact जो court को help करे क्यों देखिए civil suit का purpose क्या होता है damages provide करवाना तो कोई भी ऐसा fact जो court को help करे quantum of damage decide करने में कितना damage party को दिलाना है उसको decide करने में कोई भी fact अगर help करता है तो वो relevant हो जाएगा section 12 के अंदर सिर्फ यह पूछा जाता है कि ऐसे facts जो damage decide करने में help करते हैं court की वो किस section में relevant होते हैं तो ध्यान रखिएगा section 12 इसके अलाबा section 13 भी बहुत जादा important नहीं है थोड़ा बहुत importance है इसका तो 13 देखिए facts relevant when right or custom is in question माल लेजे right और custom को लेके question है कि इस व्यक्ति के पास यह particular right है या नहीं है या यह particular custom है या इसको लेके अगर question है तो कौन से facts relevant होंगे इस तरीके के cases में तो यहां लिखा है where the question is as to the existence of any right or custom किसी right के existence या किसी custom के existence का सवाल है कि यह custom exist करता है या नहीं या इस व्यक्ति के पास particular right है या नहीं जैसे यहां जो illustration दिया है fisheries का उसी से example से समझ लीजे जैसे मान लीजे अगर यह सवाल है कि there is a pond और सवाल यह है कि क्या A के पास इस pond में मचली पकड़ने का अधिकार है fisheries का right है क्या A के पास इस pond में that is the question right की बात चल रही है उसके right के existence की तो right को determine करने के लिए जो proceeding चल र in source in which damage sorry where the question is asked to existence of any right or custom the following facts are relevant पहला देखिए any transaction by which the right or custom in question was created कोई भी ऐसा transaction जिस्ते वो right create किया गया हो वो relevant होगा claimed, modified, recognized, asserted or denied or which was inconsistent with its existence उस right की existence से inconsistent कोई fact या फिर कोई ऐसा fact जो create कर रहा हो modify कर रहा हो alter कर रहा हो उस right को वो सब relevant है illustration देखिए उससे आप समझ जाएंगे illustration में लिखा है the question is whether A has a right to fishery इस particular pond में fisheries का right एका है या नी a deed confirming the fishery on A's ancestor अब मालनी जी एक deed मेली है जिसमें लिखा है एक deed है जिसमें ये लिखा है कि A के पापा that was AF A के पापा को अधिकार दिया गया था इस pond में fisheries का मचली पकडने का तो ये deed relevant हो सकती है उस proceeding में जहां ये सवाल है कि A के पास fisheries का right है या नी क्योंकि इसके ancestor को इसके ancestors का A के ancestor का right create करने का fact है ये ये fact क्या बता रहा है creation of that right इसलिए वो यहां relevant हो सकता है वो deed जिससे इसके ancestral को fisheries का right दिया हो इसके बाद आगे लिखा है a mortgage of the fisheries by A के father ने इस fisheries के right को mortgage किया हो गिर्वी रखा हो किसी दूसरे के पास गिर्वी तबी तो रखो हो जब आपके पास वो अधिकार होगा तो वो fact भी relevant है वो mortgage deed भी relevant है a subsequent grant of the fishery by A's father irreconciable with the mortgage particular instances in which A's father exercised the right particular instances जहां A के father ने fisheries के right को exercise किया यह सब relevant है क्योंकि यह सारे fact क्या बता रहे है कि यह right create हुआ है या particular time frame में या particular incidence है यह वो जो यह बता रहे है कि इस right को claim किया गया है या इस right को exercise किया गया है वो सारे fact relevant है इसका second portion जो है 13 का वो कहता है particular instances in which the right or custom was claimed, recognized और exercised आपने उस right को claim किया हो, recognize किया हो या exercise किया हो जब जब भी A के father ने उस right को exercise किया है वो fact भी relevant है इस proceeding में कि A के पास ये fisheries का right है या नहीं क्यों क्योंकि वो इन सारी चीज़ों को बता रहा है उस transaction को create कर रहा है या उसको recognize कर रहा है उस particular right को जो right in question में, in question है proceeding में, so that's section 13 जो बात करता है कि अगर किसी particular fact के right या custom को assert कर रहा है आप उसके existence पे सवाल उठा रहा है तो वो सारे facts, वो सारे incidents जहां उस right को claim किया गया, exercise किया गया, assert किया गया, वो सारे facts इस proceeding में relevant होंगे that is section 13, इसके बाद आईए section 14 और जैसा मैंने कहा, जितने section 8 के illustration important है उतने ही, in fact I would say, उससे भी जादा section 14 के illustration important है तो पहले section 14 देख लिजे कि इसमें relevant क्या-क्या चीज़े हैं, पहले ये देखिए, उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो section 14 बात करता है, fact showing existence of state of mind, or of body और bodily feeling किन-किन की existence की बात कर रहा है, state of mind, कि एक particular point of time पे जब आपने ये particular incidence या act commit किया, उससमें state of mind क्या था? कि आपने ये काम एक goodwill के साथ किया है, illwill के साथ किया है, negligently किया है, rashly किया है, good faith में किया, कोई भी fact जो state of mind बता रहा हो, वो 14 में relevant होगा, या कोई भी fact जो bodily feeling या body की state बता रहा हो, उस particular point of time पे, वो fact relevant होगा section 14 में, I hope एक बात आप समझ रहे हैं throughout these sections, कि ये chapter और ये sections बता क्या रहे हैं, क्यों इसको पन पढ़ रहे हैं, हम यहाँ सिर्फ ये देख रहे हैं, कि कौन-कौन से fact relevant होंगे trial में, किन-किन को proof करने के evidences entertain किये जाएंगे, ऐसे जब आप multiple facts proof करते हैं, trial में, उससे court conclude करेगा final decision, और final decision तक court पहुँचेगा, बहुत सारी चीज़े हैं देखने के बाद, इस तरीके के कई सारे relevant facts connect होके जब वो chain बनाएंगे, तब court conclusion पहुचेगा, तो हम वो facts देख रहे हैं, जो उस chain को बनामने में relevant हो सकते हैं, ऐसा नहीं है कि किसी एक particular relevant facts से चीज़े प्रूफ हो जाएगी, I hope you are getting that at least, all right, इसके बाद देखिये section 14, so facts showing the existence of any state of mind, such as, इधर से भाईया 14 से क्या क्या question बनते हैं, section number का सवाल बनता है, यह जो state of mind लिखिये हैं, इनका भी question पूछा जाता है, कि किस चीज़े related facts section 14 में relevant हैं, तो यह भी ध्यान रखियेगा, intention, knowledge, good faith, negligence, rashness, ill-will और goodwill, towards any particular person or showing the existence of any state of mind or bodily feeling, are relevant when the existence of any such state of mind or body or bodily feeling is an issue or relevant, तो हर वो fact relevant है, जो knowledge बता रहा हो, intention बता रहा हो, या आपने वो negligently किया, इस बात को दर्शाने वाले जितने भी facts हैं, वो सब section 14 में relevant होंगे, इसके explanation भी important है, और उनसे related जो illustration दिये हुए हैं section 14 के बाद, वो बहुत important है, वहाँ से direct question prelims में पूछे जाते हैं, explanation 1 देखिए, a fact relevant as showing the existence of a relevant state of mind, must show that the state of mind exists not generally, but in reference to the particular matter in question, अगर आप court में ये proof करना चाह रहे हैं कि इस बंदे की ये state of mind थी उस particular incidence को करते समय, तो आपको ये proof करना पड़ेगा कि generally ये, अगर आप ये proof कर रहे हैं कि साब ये तो, जिसे मान लिजेए कोई एक particular act हुआ, सवाल ये है कि ए उस act को करते समय, negligent था या नहीं, क्योंकि अगर वो fact उसने good faith में किया है, तो वो libel नहीं होगा, लेकिन अगर उसने negligently good faith का opposite भाई हो, तो good faith मतलब जहाँ आपने due care ली हो, जहाँ आपने due care नहीं ली हो, negligence, मान लिजे एक के उपर सवाल है किसी proceeding में, कि ये काम उसने with due care किया है, negligently किया है, अगर इस बात के evidence दिये जा रहे हैं, कि साब ये तो normally negligent रहता है, दिन बर में ये 10 काम करता है, तो 8 में तो ये negligent रहता है, अगर आप generally उसकी state of mind proof कर रहे हैं, वो relevant नहीं है, जहाँ आप ब लब नहीं है, आपको ये proof करना पड़ेगा, ऐसे facts के evidence देने पड़ेंगे, जो ये proof करें, कि उस particular incidence में ये negligent था, ऐसे ही facts के evidence कोट लेगा, कोट इस बात के evidence नहीं लेगा, कि ये generally negligent रहता है, अभी illustration आएंगे, उससे आप इसको और बहतर समझ पाएंगे, explanation 2 देखिए, but where upon the trial of a person accused of an offense, the previous commission by the accused of an offense is relevant, within the meaning of this section, the previous conviction of such person shall also be relevant fact, अब जहाँ previous conviction relevant होगा इस section में, वहाँ previous conviction भी एक relevant fact हो जाएगा, क्योंकि previous conviction से हम क्या दरशाएंगे, कि साब इसको जानकारी थी जब ये offense कर रहा था, illustration पर आईए, you'll get everything, जो मैं आपको convey करना चाहरा हूँ, you'll get everything, और इसकी जो illustrations है, वो थोड़े confusing से लगते हैं, कई बार aspirant को, जो पहली दूसरी बार evidence act पढ़ रहे हैं, कि उपर वाले illustration में लिखाएंगे, relevant होगा, उसी के नीचे लिख दिया, relevant नहीं होगा, समझ में नहीं आ पास कि आप already समझ लेंगे, illustration भी देखिए, A is accused of fraudulently delivering to another person a counterfeit coin, which at the time when he delivered it, he knew to be counterfeit, A के उपर ये allegation लगा है, कि इसने counterfeit coin deliver किया है, B को, और ये guilty, A guilty तभी होगा, जब ये काम इसने knowingly किया है, कि जानते हुए किया हो, कि ये जो सिक्का, जो ये coin इसको deliver कर रहा है, ये counterfeited coin है, ये जानते हुए अगर deliver किया है, तभी बंदा guilty है, offense के लिए, दरवाइस तो नहीं है, तो अगर हमें ये चेक करना है, कि इसने जानते हुए दिया है, या नहीं, इसमें कौनकुन से fact relevant हो सक हैं, तो आगे देखिए, the fact that, at the time of its delivery, A was possessed of a number of other pieces of counterfeit coin is relevant, कि A के पास उस समें और भी भहुत सारे coin थे, एक पूरा bag of coin था, जिसमें सारे counterfeited ही थे, और उसी bag में से निकाल के इसने B को भी दिया है, तो ये fact relevant होगा, इस सवाल को decide करने में, कि इसको पता था counterfeit coin के बारे में क्योंकि इसके पास already और भी भहुत सारे counterfeit coin मौजूद थे, तो ये fact उसकी state of mind, knowledge बताने के लिए relevant होगा, कि वो और भी counterfeited coin की possession में था, आगे देखिए, the fact that A had been previously convicted of delivering to another person as genuine counterfeit coin, knowing it to be counterfeited is relevant, इसे case में ये भी relevant है, कि इसके पहले A का conviction हो चुका है, साहब, एक बार already, एक बार already ये दोश्री पाया जा चुका है, कि इसने किसी दूसरे person को भी counterfeited coin दिये थे, तो जहाँ ये already convicted भी हो चुका है, इसका मतला बहाँ भी उसने knowingly दिये थे, इसलिए conviction हुआ, तो वो जो previous conviction है, वो भी relevant हो सकता है इदर, state of mind बताने के लिए, वो previous conviction भी relevant होगा, और इ इसलिए के बारे में explanation 2 बात कर रहा था, इसलिए मैंने ये particular illustration उठाया है, ऐसे case में इसका जो previous conviction है, ये भी relevant हो जाएगा, अंडर section 14, क्योंकि वो previous conviction इसका state of mind बता रहा है, कि knowledge पिछले में भी इसको था, जब इसने ये same काम किया था, इसी तरीके का A-B illustration है, कि stolen property है या नि इस बात की जानकारी है या आपको, तो उसके लिए जो facts relevant है, जो ये बताएंगे कि stolen article है, आपने और भी कई सारे stolen article आपके पास थे, दूसरों को बेचे, ये सारे facts relevant है, क्योंकि आपके knowledge को बता रहे हैं, आपके state of mind को ये बता रहे हैं इसके बाद दूसरे जो illustration इसमें important है, जहां आपको उस बात को समझना है, जो explanation 1 को समझा रहे थे, कि generally आपको नहीं state of mind बताना है, आपको ये बताना है कि उस particular statement में ये state of mind था, तो I देखिए, illustration I जड़ा देखिए इस section का, A is charged with shooting at B with intent to kill him, A के उपर ये allegation लगाया है, अब हटा देते हैं, A के उपर ये charge लगा है कि इसने गोली मार के हत्या करी है B की, A ने shoot किया है B को, ये charge लगा है, in order to show A's intent, proof ये करना चारहे है कि ये का intention ही था जान लेने का, the fact of A's having previously shot at B may be proved, अब अगर prosecution ये proof करना है कि साब इसने पहले भी shoot किया है, गोली चलाई है B के उपर, वो तो B बच गया था पहले, और इस बार जिस बार death commit हुई है, अगर आप ये proof करना चारहे हैं, कि A का intention था to cause death, इस intention को कैसे, भाई, state of mind को आप कैसे proof करेंगे, तो आप ऐसे proof कर सकते हैं कि previous occasion पे भी इस बंदे ने B को गोली मारी थी, और अभी फिर मारी है और उससे death होई है, इसका मतलब इसका intention death cause करने का था, तो ये fact relevant हो सकता है, इसके अलावा इसी तरीके का जो confusing illustration है, जो confuse करता है थोड़ा वो है N, तो N है या फिर O, O देख लिजिए, I के साथ, O देख लिजिए तो you will get clarity on that particular illustration, O देखिए, A is tried for the murder of B by intentionally shooting him dead, same चीज़, A के उपर relegation लगा है कि B को इसने intentionally गोली मारी है, अब देखिए, the fact that A on other occasions shorted B is relevant, कि पहले भी इसने B को गोली मारी है, as showing his intention to shoot B, कि पहले भी इसने fire किया है, B के उपर ये fact तो relevant है, लेकिन अगर prosecution ये proof करना चाह रहा है, कि A ने और भी कई लोगों के उपर गोली चलाई है पहले, और भी कई लोगों के उपर गोली चलाई है, ये fact relevant नहीं होगा, relevant कौन सा fact होगा, कि B के उपर पहले भी गोली चलाई है, क्यों, क्योंकि explanation में लिखा था, कि आपको वो state of mind generally proof नहीं करनी है, कि ये लोगों पर गोली चलात अगर आप यह बता रहे हैं कि इसने दूसरे लोगों पर भी गोली चलाई है तो जनरली आप स्टेट अफ माइंड प्रूफ कर रहे हैं वह relevant इस सेक्शन में नहीं होगा इसलिए आगे देखी इलिस्ट्रेशन में लिखा है कि उसकी आदत है लोगों पर गोली चलाई है इस बात को प्रूफ करने के लिए आप इस fact के evidence नहीं देंगे कि इसकी habit है और पहले भी इसने कई लोगों पर गोली चलाई क्योंकि वह generally प्रूफ कर रहे हैं आप उसका state of mind particular incidence में प्रूफ नहीं कर पाएंगे उस fact से इसलिए वह relevant नहीं है और यहाँ as irrelevant उसको लिखा हुआ है similar illustration है n जो की कई बार prelims में पूछा जा चुका है कई state के इसलिए n जरा आप ध्यान से देख और समझ लीजिए similar है question यह है कि एक particular incidence पे वह negligent है या नहीं तो उस particular subject matter के respect में पहले भी negligent रहा है और इस बात की complaint करी गई है वो तो relevant है लेकिन वो generally अपने जीवान में negligent रहता है यह बात relevant नहीं होगी और मेरे ख्याल से यह बात convey आपको हो गई है so that's about section 14 इसके बाद आईए ज़रा section 15 की तरफ तो 15 और 16 जो है simple से हैं बहुत जादा नहीं है और मुझे लगता है आज हमें wind up करना होगा इस class 15 और 16 पढ़के admission confession अपन कल डील करेंगे और relevancy के दूसरे provision 15 देखिए 15 से भी यह जो पूरा portion एक्चुली इसमें समय ज़्यादा लगता है क्योंकि इदर illustration भी important है और illustration आपको समझ में आने चाहिए concept समझ में आना चाहिए तभी question बनेंगे नहीं तो नहीं बनेंगे लेकिन जो later portion है एक तो section है किस section में दिया है examination examination in chief sequence क्या होगे किस section में सीधे सीधे जो main conceptual question है वो इधर ही है मैं सिर्फ आपको वो चीजें मार्क नहीं कराना चाहरा हूं वो already मैं ADPO का जो हमने crash course चलाया तो उसमें already evidence मैंने दो class में खतम किया है और वहां मैंने एक क्लास में बहुत सारी चीजें बता दी थी लेकिन इतनी clarity पे अपन नहीं गए थी detailing पे तो जब आपको सिर्फ brush up करना हो you can use that classes for that purpose सिर्फ brush up के लिए एक quick revision नाम से already playlist है उसमें भी evidence है that is completed in just two classes so for that purpose you can visit that और अगर आपको थोड़ा conceptual clarity चाहिए then be here so 15 देखिए facts bearing on question whether act was accidental or intentional अफ 15 सिर्फ उन facts के relevancy की बात करता है जहां किसी व्यक्ति ने एक हरकत करी है या उसके साथ कुछ act commit हुआ है और सवाल यह है कि यह act accidentally हुआ है या फिर इसने जान बूच के किया है तो हर वो fact जो यह बताए हर वो fact जो यह बताए कि इसने पहले भी ऐसा किया है पहले भी ऐसा हुआ है वो सारे facts relevant होंगे जहां हमें यह जानना है कि यह जो particular incidents हुआ है यह accidental था या intentional था उसके लिए जरा section 15 की language पढ़िये when there is a question whether an act was accidental or intentional or done with a particular knowledge or intention the fact that such act formed part of a series of similar occurrence the fact that such act formed part of a series series of similar occurrence this is different from same transaction same transaction में एक fact in issue है उसके आगे पीछे जो हुआ but यह अलग चीज़ है यह बात कर रहे है similar series of similar occurrence कि यह same जो चीज़ इस बार हुई है यह same चीज़ पहले भी हुई है उसकी relevancy की बात कर रहे है वो section 6 में relevant नहीं हुआ है in each of which the person doing the act was concerned और हर बार जब पहले यह चीज़ हुई थी यह concerned person उसमें involved था illustration पर आईए you will completely get this provision illustration है A is accused of burning down his house in order to obtain money for which it is insured A ने एक घर का insurance करा रखा है इस घर का fire insurance इसने करा रखा है A ने और इस घर में आग लग गई है A ने claim किया है insurance company से claim किया है अब सवाल यह है कि यह जो घर में आग लगी है यह accidental थी या जान बूचके लगाई है A ने That's the question तो आगे देखिए illustration from A from a different insurance office are relevant as tending to show that the fires were not accidental अब इसको claim करना है कि भाई accident हो गया हो घर में आग लग गई और A claim कर रहा है insurance company से अगर हमें यह जानना है कि यह वाकई accident था या intentionally आग लगाई गई है court में अगर वो insurance company इस बात के evidence देना चाहती है कि साहब A ने इसके पहले भी 4 और नए घर खरीदे पहले एक घर खरीदा उसको एक separate insurance company से fire insurance कराया और उस घर में भी आग लगी थी और इसने वहाँ से compensation ले लिया फिर इसने एक घर और खरीदा उसका भी insurance कराया वहाँ भी आग लगी और इस बंदे को compensation मिला है this is the third or fourth time he is doing it same चीज हुई है तो अगर यह question है कि यह accidentally लगी यह intentionally लगाई गई यह fact relevant है कि previous occasions पे भी similar in same incidence हुआ है जिसमें एक concern था obviously common sense से भी आपको लगया कि हर बार यह हुआ है इसलिए यह fact relevant होगा that's section 15 for you और इसी तरीके की चीज section C में भी लिखी हुई है कि इसने पहले भी और भी लोगों को दिये है इस बार भी इसने counterfeited coin किसी को दिया है और previous occasions पे भी इस बंदे ने ऐसा किया है क्योंकि previous occasions similar occurrences हुई है तो वो section 14 में sorry section 15 में relevant होंगी इसके बाद देखिए section 16 simple सा provision है बहुत ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं section 16 में बट यह जो सारे provision है इन में से कुछ भी prelims में पूछा जा सकता है so 16 is existence of course of business when relevant existence of course of business course of business का मतलब होता है जो चीज regularly as a part of procedure करी जाती हो course of business क्या है जो regularly as a part of procedure करी जाती है वो course of business है तो वो कब relevant होता देखिए when there is a question whether a particular act was done the existence of any course of business according to which it naturally would have been done is a relevant fact जहां सवाल यह है कि यह particular act हुआ है या नहीं हुआ यह particular चीज हुई है या नहीं हुई है जहां यह सवाल है वहां course of business में अगर कोई चीज करी जाती है तो वो relevant होती है course of business में अगर कोई चीज हो रही है तो सवाल यह है कि इस particular point of time पे यह act हुआ है या नहीं इस particular incidence में यह चीज हुई है या नहीं इसके लिए यह relevant है कि as a course of business यह particular चीज होती आई है illustration देखिए we'll get a clarity on this the question is whether a particular letter was dispatched सवाल यह है कि एक particular letter dispatched हुआ है या नहीं the facts that it was ordinary course of business for all letters put in certain place to be carried to the post and that particular letter was put in that place अब सवाल यह है कि ए ने एक letter post किया था a ने एक letter post किया था और वो address किसको किया था b को किया था जो एक दूसरी city में है उसको इसने एक letter dispatched किया है सवाल यह है कि यह जो letter है यह जो letter है जो a ने भेजा है यह इस शहर से मान लीजिए भुपाल से इन्दोर भेजा है तो ये letter भुपाल से dispatch हुआ है या नहीं, that is the question, अगर ये हमें decide करना है कि भुपाल से letter dispatch हुआ है या नहीं, ये particular act हुआ है या नहीं, तो देखा जाएगा कि course of business क्या, अगर एक party ये प्रूफ करना चाहती है कि साब ये course of business है, तो वो course of business का जो factor relevant होगा under section 16 कैसे, माल लीजे, A ने एक particular letter box में ये letter डाला था, ताकि ये B तक पहुँच पाई दूसरे शहर में, A ने एक particular letter box में ये डाल दिया था, यहां तक बात proved है कि इसने letter box में letter डाल दिया था, अब सवाल ये है कि वहाँ से postal authority ने निकाला और पहुँचाया की नहीं, तो अगर postal authority इस बात के evidence दे रही है, कि सर इसके पहले, रोज ये curriculum है, ये course of business है रोज का हमारा, कि रोज शाम को postal authority का एक बंदा आता है, शाम के 5 बजे, और हर शाम को 5 बजे ये बंदा इस letter box के सारे letter निकालता है, और उनको successfully dispatch हम लोग करते हैं, ये course of business है हमारा, ये part of business है हमारा, कि उस letter box में से रोज शाम को 5 बजे letter निकलते हैं, और A में ये letter 2 बजे letter box में डाला है, तो अगर ये सवाल है कि जो letter इसने letter box में 2 बजे डाला, वो successfully dispatch हुआ है नहीं, तो ये fact यहाँ relevant होगा, कि साब इस letter box में, कौन सा fact relevant है, कि इस letter box में जितने भी letter डाले जाते हैं, उन सब को हम 5 बजे न इसलिए section 16 कहता है, existence of course of business when relevant, course of business की existence कब relevant होगी, तो ये course of business से poster authority का, कि रोज 5 बजे निकाला जाता है, तो जब रोज निकाला जाता है, तो इस बात को proof करने में ये relevant, ऐसा नहीं कि इस से ही सिर्फ proof हो जाएगा, ये तो ध्यान रखियेगा, भाई अलग-अलग multiple relevant facts proof करे जा करते हैं, तब जाके कोई particular fact proof होता है, so that's about section 6 to 16, and I hope you got a conceptual clarity, a bit of conceptual clarity on these topics, और जैसा मैंने आपको पहले भी कहा है, कि evidence से कैसा act है, जिसको काफी comprehensively आपको पढ़ना होता है, और especially CPC, CRPC पे आपका थोड़ा command हो, बाकि चीज़ों पे तब evidence पढ़ने में थोड़ा जादा आप convenient ह होते हैं, ज्यादा better understanding आपको होती है, और इसी लिए section 6 to 16 में मैंने समय भी ज्यादा लिया, ताकि एक-एक terminology और उन दोनों के बीच के difference को आप थोड़ा समझ पाई, चीक? एक बार मुझे इस चीज़ के लिए भी, जितने लोग live मुझे देख रहे हैं अभी, वो जरा एक बार ये बता दें, कि जिस speed से हम चल रहे हैं, क्योंकि बीच-बीच में आपको illustration भी जो आ रहे हैं, पूरे मुझे समझाने, और concept भी बताते हुए चल रहा हूँ, So, is that fine with you? एक बार ये opinion भी मुझे चाहिए था आपका, तो कि revision वाले अलग से video डले हुए हैं, अगर आपको बहुत तेजी में देखना हैं, महाँ चीज़ें समझाई नहीं हैं, तो is that fine with everyone, जो अभी देख रहे हैं? Yes, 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 okay, ठीक है, वैसे एक बात बता हूँ, आप no लिखते हैं ना तो भी मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ, क्योंकि अगर आप no लिखते हैं ना तो भी मैं ऐसे ही पढ़ाता हूँ, क्योंकि democracy लगनी चाहिए, कि है, है ना, होशीन के रहे ही थोड़ा और detail में, और detail के लिए तो बिटा फिर बहुत समय चाहिए मेरे को, मैंने बता है ना, जिसे section 6 अपन ने पढ़ा, section 7, 8 पढ़ा, मैं दो-दो दिन पढ़ाता हूं इन section को, time लगता है, क्योंकि उसका फूरा exclusion समझना है, कि अधर कोई चीज section 8 में relevant हो रही है, तो वो 7 में क्यों नहीं हो रही है, वो 6 में क्यों नहीं हो रही है, वो 9 में क्यों नहीं, उसके लिए फर time चाहिए, उसके लिए बहुत सारे case laws discuss करने होते हैं, कई सारे, बहुत तो नहीं बढ़ हाँ, judiciary exam से जतना relevant है, उतना फिर detail में आपको पढ़ाया जाता है, तो ये सिरफ क्या है कि सांतोना के लिए मैं पूछ लेता हूँ, क्योंकि LA का ये सिद्धान्द रहा है, कि अगर आप कुछ सीखने किसी के पास गए हैं, तो आपको ये belief करना पड़ेगा, कि जो खाने वाला है, वो आपसे बहतर जानता है, और मैं भी जब पढ़ने किसी teacher के पास गया था, कभी भी, I'm a graduate from VHU, तो वहाँ के teachers में पूरी शिद्धत थी, शायद इसलिए कुछ सीख पाया उन से, क्योंकि मैंने उन पे छोड़ दिया कि आप ज्यादा बहतर जानते हैं, आ Especially, जो अब online वाला जो culture चला है, कि जो बच्चा बोल दे, वो हम खरा दें, बट इधर वो वाला कारेकरम नहीं चल पाता है थोड़ा, ठीक, बाकी जो 36 गड़ के लिए एक आया था, किसी की query की 36 गड़, बटा 12 तरिक के बाद, 36 गड़ की जो specific subject है न, वो होने वाले हैं, नि बारा तरिक तक रुख जाईए, क्योंकि बारा तरिक तक रुखने के पीछे बहुत simple सा reason है कि अभी UP target है, उसके बाद sufficient time है अपने बाद, देखो major subjects सारे आपके हो रहे हैं, जो 36 गड़ specific subject है न, excise और rent control और MP, सॉरी, 36 गड़ का जो land revenue, वो कराएंगे, उसके लिए आप नि इस तरिक के पहले करा देंगे, 26 को आपका paper, 20 के पहले करा देंगे, नि शिंद रहे हैं, चलिए भाई, आप आजाईए जरा section 17, relevancy अपन पढ़ रहे हैं, admissions एक subheading इस पर डली हुई है, पहले समझना है, रंजीत कह रहे हैं, मैं भी बहुत अच्छा रंजीत, बहुत अच् तो भाई देखिए यह जो admissions है, पहले इसका थोड़ा सा brief में concept समझ लीजिए, कि admission है क्या चीज़, क्या क्यूं हम इसको relevancy की बात कर रहे हैं, क्या चल रहा है, थोड़ा सा एक basic idea इसका ले लीजिए, तो फिर अपन provision पे करके आएंगे, देखिए admission की जब अपन बात कर रहे तो admissions are basically statements, admissions क्या है, statement है एक वक्ति के, चीक मैंने कोई statement दिया है, अब आप बहुत simple सी बात एक यह समझिए, कि चाहे वो admission हो या ना हो, कोई भी statement अगर मैंने दिया है, वो एक proceeding में या case में कब relevant होगा, जब उस statement का कुछ लेना देना हो, fact in issue या फिर relevant facts है, yes or no? अगर मेरा कोई statement, जिसकी हम बात कर रहा है, proceeding में, अगर हमें यह देखना है, कि मेरा कोई भी दिया हुआ statement, अगर proceeding में relevant है, या यह अपन चेक करने बैठे हैं, तो बहुत simple सी बात है ना, कि वो statement कैसा होना चाहिए, वो fact in issue या relevant fact से कहीं connected हो, कुछ उसका inference draw हो, ऐसा कोई statement हो यह ना, तब ही तो अपन यह चेक करेंगे, आलतु फालतु, कोई भी बात मैंने दिन भार में 24 घंटे में पता नहीं कितने statement देता हूं, कितनी बाते करता हूं, कुछ भी तो किसी trial या proceeding में relevant नहीं होगा ना, तो सबसे पहले एक बात यह समझेए, कि admission वो statements होंगे, जो fact in issue या relevant fact से कुछ inference रखते हूं, कुछ connection रखते हूं, उन statements को अपन admission की तरह relevant कर सकते हैं, अब क्या सारे statement admission माने जा सकते हैं, जो inference draw कर रहे हूं, fact in issue यह relevant facts हैं, तो the answer is no, उसके लिए Indian Evidence Act expressly बताता है, कि किन लोगों के statements admission हो सकते हैं, किन circumstances में दिये हुए statement admission हो सकते हैं, इसके लिए clearly बताया है, प्लस ये भी बताया है कि कौन से admissions relevant होंगे और कौन से admissions relevant नहीं होंगे, ये भी बताया है, तो ज़रा एक बार इस चीज़ पे अपनाते हैं, उसके लिए majorly हमें इन provisions को तीन पार्ट में divide करना पड़ेगा, कि एक इधर पे मैं distinction आपको बना रहा हूँ, उन provisions के बीच का, तो सबसे पहले आप देखेंगे, जो section 17 है, evidence act का, ये define करेगा admission होता क्या है, फिर 18 से लेके, 18 से लेके, जब आप provision देखेंगे, 20 तक, तो ये आपको बताएंगे, कि किन लोगों के द्वारा दिये हुए, किन लोगों के द्वारा, किन circumstances में दिये हुए statements को, आप admission मानेंगे, ये बताएंगे section 18 से 20, और इसके बाद, कौन से admissions प्रूफ किये जाएंगे, कौन से admission है, जो आप प्रूफ कर सकते हैं, एक party के against, उसके बारे में आपकी बात करी गई है, section 21 में, उसके बारे में कहां बात करी गई है, section 21 में, तो इन तीन provision, या group of provisions को, आपको साथ में देखना है, ये आपको साथ द चलना पढ़ेगा, तो ज़रा 17 पहले पढ़ते हैं, कि admission के बारे में क्या बता रहा है, और फिर उसको मैं categorize करूँगा यहां, कि ये चल क्या रहा है, सबसे पहले section 17 अपने बेरेक्ट में देखिए, admissions defined, an admission is a statement, सबसे पहले क्या बोल दिया है इन्होंने, admission is a statement, जो मैं आपक यह हो सकता है, electronic form में भी हो सकता है, which suggests any inference as to any fact in issue or relevant fact, और यह statement कौन से होने चाहिए, जो कोई inference suggest करें, किसके बारे में inference suggest करें, fact in issue या फिर relevant fact, तभी तो उस proceeding में उसकी अपन बात करेंगे, नहीं तो ऐसे तो बहुत सारे लोग हैं इस दुनिया में और वो बहुत सारी बातें करते हैं, क्या सब कुछ relevant है, क्या सब के बारे में अपन सोचेंगे, नहीं, बिलकुल नहीं सोचना है उसके बारे में, सिर्फ वो statements admission हो सकते हैं, जिनसे कोई inference suggest हो रहा हो, fact in issue या relevant fact के बारे में, and which is made by any of the persons, and under the circumstances here and after mentioned, और कौन से statements admission माने जाएंगे, सबसे पहले तो they must be, they must suggest some inference about the fact in issue or relevant fact, और जो यहां बताए गए हैं, किन लोगों के से statements admission हो सकते हैं, या किन circumstances में हो सकते हैं, जो यहां evidence act में बताए गए हैं, कौन से provision में बताए गए हैं, 18 से 20 में, 17 ने तो simply बस definition दी, और 17 की definition में यह refer किया गया है, एक दो essential बता दिये admission के, कि admission जो हैं, वो statements होते हैं, और दूसरा यह कि वो fact in issue या relevant fact से कुछ suggestion बता रहे हैं, दूसरा यह और तीसरा जिनको यहां expressly बताया गया, किन लोगों के statement, किन circumstances में दिये statement, जो यहां बताए हैं और वो बताया 18 से 20, इसके बाद court में कौन से admissions proof किये जा सकते हैं, कौन से admissions proof नहीं किये जाएंगे, proof क किये जाएंगे का मतलब उनके लिए evidence आप दे सकते हैं, वही relevancy की बात है, तो वो बताया गया है आपको section 21 में, तीनों को मिला के जब आप पढ़ेंगे, तो आप एक comprehensive idea drop कर पाएंगे, कि यह admission चीज होती क्या है, ठीक, तो इसके बाद आईए जरा section 18 पे, admission by party to proceeding or his agent, statements made by a party, अब देखें हम बता रहे हैं, 18 से 21 में क्या बता रहे हैं, यहां तो simply आपने definition देखी 17 में, और definition में क्या-क्या बता दिया, कि statement होना चाहिए, admission, फिर आपको बता दिया, कि statement ऐसे होने चाहिए, जो inference draw करें किस चीज से, किस चीज को suggest करें, fact an issue या फिर relevant fact, इस से connected चीज होनी चाहिए, यह बहुत जरूरी है, और उसके अलावा, तीसरा point यहां बता दिया, किन लोगों के statement, तो persons and circumstances, किन circumstances में दिये हुए statement, जो evidence act में mentioned है, section 18 से 20 के बीच में, वो उन लोगों द्वारा, उन circumstances में दिये हुए statement, admission माने जाएंगे, यह section 17 की definition ने बता दिया, अब 18 से 20 को अगर आप conclude करेंगे, तो आप यह पाएंगे, कि साथ तरीके के statement admissions माने जाएंगे, जो 18 से 20 में यह चीज दी हुई है, कि किन लोगों द्वारा, किन circumstances में दिये हुए statement होंगे, तो वो किस से related, fact in issue, और relevant fact से related होंगे, इसमें तो कहीं कोई doubt है ही नहीं, लेकिन हर और वो statement, जो fact in issue या relevant fact का कोई inference suggest कर रहा है, क्या वो admission होगा, नहीं, सिर्फ उन लोगों द्वारा दिये हुए, उन circumstances में दियो है statement admission होंगे, जो 18 से 20 के बीच में दिये हुए हैं, तो देखिए, 18 में सबसे पहले क्या दिया है, एक-एक करके provision पे मैं बाद में आऊँए, जै सबसे पहले है, पार्टी हों द्वारा दियेगा statement, by the party, किसके द्वारा दिये हुए statement, by the parties to the proceeding, अगर parties ने कोई statement दिया है, जिससे कोई inference suggest हो रहा है, fact in issue या relevant facts related, वो admission माना जाएगा, जैसे मान लीजिए, आपने मेरे साथ एक contract किया, एक mobile phone खरीदने का, मैंने आपको सब उसके बारे में सही बता के दिया है, जबकि आपका कहना है खरीदने के बाद, कि उसमें कोई material defect था और मैंने उसका active concealment किया, मैंने उस defect को छुपाए और आपको बेचाए, अब अगर मान लीजिए, उस mobile phone के बारे में, मैंने कोई statement किसी भी वेक्ति को दिय हो, किसी भी third person को मैंने उस mobile phone के बारे में already बता रखा है, अगर मैंने ये statement दे रखा है, आप क्या elige कर रहे हैं मुझसे वो mobile खरीदने के बाद, आप कहरे हैं सहाब इसमें बहुत material defect था, जिसको मैंने छुपाया था बेचते समय, अब अगर उस phone से related, मैंने किसी वेक्ति को ये बोला है, कि यार वो mobile तो एक्तम बढ़िया है, ये मैंने independently, अलग एक transaction में किसी वक्ति को ये statement दिया था, कि यार मेरा mobile तो बहुत अच्छा है, कोई defect नहीं है, so that can also be considered as an admission, क्योंकि वो, जो fact in issue है, इस case का, जो आपने मेरे again suit file किया है, कि इसमें एक material defect है, उसके fact in issue से related बात मैंने कही है, और मैं party हूँ in suit में, तो मेरा ये दिवा हुआ statement, जाहे वो किसी भी XYZ transaction में, किसी भी XYZ वक्ति को मैंने दिया हो, ये statement admission होगा, अब ये मेरे favor का भी हो सकता है, मेरे against भी हो सकता है, दोनों में से कुछ भी, अगर मैंने किसी को ये बोला था, कि यार मेरा phone बहुत अच्छा है, जो मैं बेचने वाला हूँ, या मैं बेचने वाला नहीं था, तब भी मैंने ये statement दिया था, कि यार मेरा phone तो बहुत अच्छा है, इसमें कोई defect नहीं है, या फिर अगर मालने जे किसी third party को मैंने ये बोला था, कभी उस phone के बारे में, जिस material fact की सामने बाली party बात कर रही है, मैंने उसका जिक्र किया था किसी वक्ती किसे, कि यार इसमें ये दिक्कत है, इस mobile phone में बढ़ी, तो ये जो statement है मेरा, चाहे वो मेरे favor में हो, चाहे वो मेरे against हो, लेकन ये statement कैसा है, party ध्वारा दिया गया है, जो अभी proceeding में party हूं में, मेरे ध्वारा दिया गया statement है, प्लस ये statement कैसा है, जो inference suggest कर रहा है about the fact and issue, जो चल रहा है case में या proceeding में, so that statement can be considered as an admission, अब इसमें से proof क्या होगा, क्या नहीं होगा, वेटा किस में देखेंगे, उसको फिलाल छोड़ दीजे, अभी तो ये समझे है कि admission कौन से statements होंगे, so इस तरीके के statement जो है वो क्या होते हैं, आपके admission होते हैं, तो by the party, अगर दिया गया है, और ये सारे essential भी fulfill होने चाहिए, तब आप conclude करेंगे whether the statement is admission or not, इसके अलावा second है, by the agents of party, by the agents of parties, parties के agent ने दिया, मान लीजिए, मेरे agent ने, जो जिसको मैंने बेचने के लिए दिया था, कि भाई तिर को बेचना हो, उस agent ने अगर कोई statement दिया है इसके regarding, तो वो भी admission माना जा सकता है, इसके अलावाद तीसरा जो वेक्ती है, जिसका statement admission माना जा सकता है, वो है, by party who is in representative character, person who is in representative character, जो कि representative character में हूँ, किसी proceeding में, और while holding that character, उसने वो कभी और admission दिया हो, इसको भी माना जाता है, ऐसे statement को भी admission माना जाता है, representative character क्या है, तो बेटा, CPC अगर आपने पढ़ा है, अभी इसके पहले, evidence के पहले, हमने CPC already पढ़ रखा है, उसमें हमने representative suit, या कोई व्यक्ति कैसे representative capacity में एक suit file करता है, जिसमें multiple लोगों का interest affect हो रहा है, उसमें से कोई एक व्यक्ति उन सबको represent करता है, और एक suit या proceeding file करता है, या आपने पढ़ा है, या उसी के बारे में है, कि अगर उस व्यक्ति ने, उस representative capacity में कोई और इसके पहले statement दे रखा है, जो कैसा हो, इस fact an issue या relevant fact से related हो, तो that can also be considered as an admission है, इसके बाद देखी, अगला क्या हो सकता है, यह हो गए तीन, और मैंने क्या कहा आपको, कितने तरीके के statement भाई साब, साथ लोगों दो आ रहा, साथ तरीके के statement admission बताए गए हैं इसके बाद जो अगला है, वो है आपका by person interested in subject matter, कोई ऐ ऐसा व्यक्ति, person interested in subject matter, कोई ऐसा व्यक्ति जिसका उस subject matter में interest हो, भले ही वो party ना हो, देखिए अगर proceeding में party है, तो उसका तो होई गया relevant, लेकिन अगर कोई, उसका statement तो admission होई गया, कोई ऐसा व्यक्ति है, party के अलावा भी किसी व्यक्ति का interest है, उस subject matter में, माल लीजिए, जिस mobile phone की मैं बात कर रहा हूँ, इसका कोई joint owner है मेरे साथ, या यह मैंने किसी को mortgage कर रहा था, किसी भी तरीके का कोई interest उस व्यक्ति का subject matter में था, अगर उसने भी इस से related कोई statement दिया है तो that can also be considered as an admission here, इसके बाद देखिए, इसके बाद है, by the person having previous title, इसको क्या लिख लीजिए, इसके बाद, by the person, यह मैं बताता हूँ क्या है, person having previous title, मैं इसको थोड़ा सा आपको easy बस कर रहा हूँ, क्योंकि bear it की जो language है, वो थोड़ी सी शायद समस्या create करती है, समझने में इन particular provisions को, इसलिए मैं पहले आपको simplistic तरीके से summarize कर रहा हूँ, लेकिन bear it में provision जरूर अपन देखेंगे, कि यह सब मैंने draw कहां से किया, मन से नहीं लिख रहा हूँ इदर, चीके, तो कोई ऐसा वेक् subject matter का title पहले जिसके पास था, अब नहीं है, जैसे मान लिजे कोई ऐसा वेक्ति जिससे मैंने वो mobile phone खरीदा था, मैंने आपको वो phone बेचा, आपने मेरे against suit file किया है, कि इसमें तो material defect है, अगर मान लिजे इससे related statement, किसी ऐसे वेक्ति ने दिया है, जिससे मैंने title derive किया, मान ल authority, तो उस वेक्ति ने भी अगर कोई statement दिया है, जो fact in issue या relevant fact, जो हमारे और मेरे और आपके बीच की proceeding में, जो fact in issue या relevant fact है, उस related statement अगर किसी ऐसे वेक्ति ने भी दिया है, जिसके पास पहले title था, बट उससे मैंने title derive किया है, that statement can also be considered as an admission, तो यह है आपका अगली category, और इस इसके बाद जो छटवी category है, जो इदर section 19 में आपको मिलेगी, उसको हम एक illustration के through समझेंगे, अगर आप लिखना चाहें तो इसके आगे आप लिख सकते हैं, मैं रपास जगे नहीं बची है, मैं आपको बोल दे रहा हूँ, I hope सब notebook और pen लेके बैठे हैं, इन classes के essentials मैंने पहल हैं, यह न सिर्फ आप बढ़िया blanket में earphone लगा के और सिर्फ mobile लेके इस हिसाब से बैठ गाए हैं कि जो डिसरी तैयारी कैसे घर हैं सुनने, तो बेटा उससे नहीं हो पाएगा, इदर थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि अपन provision समझ रहे हैं, इसी लिए, तो अग इसको मैं समझाओंगा, इसका क्या मतलब है, मैं आपको समझाओंगा, इसके बाद आखरी लिए, इसमें, लास्ट जो है, वो लिख लिए, जिए, by the person expressly referred to, by the party to suit, आखरी क्या लिख लिजिए, by the person expressly referred to, by the party to suit, that is given under section 20, तो मैं इदर 19 और 20 लिख दे रहा हूं expressly, 19 और 20, उनहीं के, जो head note हैं, आपको बता हैं, तो इस तरीके से ये 7 लोग हो गए, जिनके द्वारा दिये हुए statement admission माने जा सकते हैं, बशरते, वो किस के साथ match होने चाहिए, section 17 के essential भी उसके साथ fulfill होने चाहिए, वो statements होने चाहिए, वो essay statements होने चाहिए, जो fact in issue या relevant fact का कोई inference suggest करने वाले हों, और इन circumstances या इन virtue ने दिये हों, इन circumstances में दिये हों, कि इन में से किसका statement admission माना जाएगा, या इन में से किसका statement admission नहीं माना जाता, ये सीदे सीदे सवाल आते हैं, तो इस बात को, इस कहानी को अगर आप समझ लेंगे, तो वो आपके लिए हमेशा के लिए sorted हो जाएगा, इसके बाद अब जरा बेरेक्ट निकाल लीजिए, इसके बाद जरा बेरेक्ट निकाल लीजिए, बटा ये live end होने के बाद जोती आपको telegram का link भी description में मिल जाएगा, previous जो वीडियों है, किसी के भी description पे चले जाओ, telegram का link आपको मिल जाएगा, चलिए, अब देखिए जरा 18, 19, 20, मैंने summarize आपको कर दिया, ब्रीफ में कहां से किया, वो source देख लीजिए, तो जरा section 18 देखिए, admission by party to proceeding or his agent, party और agent की बाद 18 ने करी है, statements made by a party to the proceeding or by an agent to any such party whom the court regards under the circumstances of the case as expressly or impliedly authorized by him to make them our admissions, ऐसे agent जिनको expressly authorized किया गया है, statements देने के लिए on behalf of the principle, वो agents प्लस जो party है, इन दोनों को आपने, इन दोनों के द्वारा दिये हुए statements को आपने admission बता दिया, यह कहां से derive हो रहा है, यह जो दोनों है, agent और party यह हो रहा है, section 18, section 18 का जो first part है, उससे हो रहा है derive, इसके बाद इसका second paragraph देखिए, by suitor in representative character, यह उसकी बात है, जो मैंने कहा था, who is in representative character, देखिए जरा, statements made by parties to suits, suing or sued in a representative character, कोई ऐसा विक्ती, जो representative character में suit file कर रहा है, यह जिसके against, representative character में suit file किया गया है, and who make the statement in their character of persons so interested, उसी character में उसने वो statement दिया हो, being the representative of all, उसने वो statement दिया हो, तब वो statement आपका मान लिया जाएगा, as admission, यह भी किस से derive हुआ, तो यह भी भाई साब section 18 से हो गया, अब later portion देखिए 18 का, statements made by, first, party interested in subject matter, कोई ऐसा विक्ती जिसका interest हो subject matter में, यह वाला, यह भी 18 से ही derive हुआ है भाई, कोई ऐसा विक्ती जिसका उस subject matter में interest हो, जैसे मैंने आपको mobile वाला example बताया, second है, person from whom interest derived, ऐसा विक्ती जिससे party ने interest derived किया, यहां लेका है, persons from whom the parties to the suit have derived their interest in the subject matter of the suit, वो विक्ती जिससे party ने ही अपना interest draw किया हो, जिसको interest मिला हो, ऐसा विक्ती का statement भी admission माना जा सकता है, तो यह हो गया आपका, जिसके पास पहले title था, उसी को मैंने easy करके यहां लिख दिया, कि जिसके पास पहले title था, वो विक्ती, उसके द्वारा दिया हुआ statement भी, इसके बाद आब 19 देखिए, जो यह मैंने यहां लिखा है, वेरेट में 19 देखिए, admissions by persons whose position must be proved as against party to suit, इसके लिए एक illustration भी दिया है, उस illustration को पहले पढ़ेंगे, फिर इसकी language पढ़ेंगे, तो आप थोड़ा सा जादा connect कर पाएंगे, चीक है, इशु जी का doubt है कि evidence act की Hindi medium book कौनसी अच्छी आती है, इशु जहां तक मेरा knowledge है, बटुकलाल की एक किताब है, जो अंग्रेजी में भी आती है, और वो same, if I am not wrong, बहुत share नहीं हूँ मैं, बट जहां तक मुझे ध्यान है, Hindi version भी उसका आता है, तो वो आप refer कर सकते हैं, मेरी समझ में वो किताब काफी सही है, for studying evidence, बाकी तो रतनलाल वगेर आती है, बट वो English में आती है, मैं बहुत sure नहीं हूँ कि Hindi में वो आती है या नहीं, बट बटुकलाल मेरे ख्याल से Hindi में भी available है, आप उसको एक बार देख सकते हैं, इसका illustration देखिए 2019 का, A undertakes to collect rent for B, यह जो व्यक्ति है, कि A जो है, यह क्या है, agent बना है, किसका agent बना है, यह B का, B के बिहाफ पे, A जो है, as an agent, आप इसको मान सकते हैं, little sense में मतले न, मैं सिर्फ convenience के लिए बता रहा हूँ, कि A ने यह undertake किया है, A undertakes to collect rents for B, कि B को जिंजन लोगों से किराया वसूलना होता है, वो B के बिहाफ पे कौन वसूलेगा, A वसूलेगा वो किराया, यह A ने undertake किया है, B is used A for not collecting rent due from C to B, अब भाई सहाब, B ने क्या किया है, एक suit file कर दिया है, against A, A के against, यह भाई सहाब court चले गए हैं, court जाके इनने suit file कर दिया है, कि जिसको इन्होंने रखा था rent collect करने के लिए, A को, इसने C से एक व्यक्ति है, इनका हो सकता है, वो tenant हो C, इससे इन्होंने rent नहीं लिया, इनका इल्जाम है, B का ये कहना है, कि A ने C से rent नहीं लिया है, A denies that rent was due from C to B, और ये जो suit file हुआ है B के द्वारा, B ने जो ये suit file किया है, A के against और बोला है, कि A ने C से rent नहीं लिया है, receive नहीं किया, यहाँ पे A का contention ये है, A अपने defense में ये कह रहा है, कि साहब कोई rent due है ही नहीं, C already सारा rent pay कर चुका है, C का कोई rent due ही नहीं, तो मैं वसूलूं क्या उससे, ये किसका contention है A का, अब ज़रा आप बताईए, अगर C ये statement दे खुद, अगर C ये खुद statement दे दे, कि मेरा rent अभी due है, C अगर खुद ये बात कह दे, कि मेरा rent due है अभी, देना है मुझे rent B को, तो इन भाई साब के साथ तो खेल हो जाएगा न, जो ये defense ले रहे थे, कि C का rent तो है ये नहीं कुछ due, तो मैं वसूल ता क्या, क्योंकि B ने इल्जाम लगाया ये पर कि तुमको rent collect करने के लिए रखा, और तुमने इससे rent collect नहीं किया है, अब अगर वो वेक्ति जिससे rent लिया जाना है, वो खुद आके ये बोल दे, वो खुद ये statement कहीं दे दे अगर, कि वाई साब मेरा तो rent अभी due है, अभी तो मुझे देना है, तो इनके साथ तो होगे हैं ना खेल, तो ये statement जो C ने दिया, ये relevant होगा की नहीं, as an admission, ये admission होगा, So the answer is yes, section 19 बस इसी कहानी को बताता है, कि अगर कोई ऐसा वेक्ति statement दे दे, तो वो admission माना जाएगा, इस proceeding में, जो B ने फाइल करी है against A, for not collecting rent from C, अब ज़रा इसकी language पढ़िये, तो आप थोड़ा इसको बहतर समझ पाएंगे, statements made by persons, whose position or liability, it is to prove as against any party to the suit, कोई ऐसा वेक्ति, जिसकी liability प्रूफ होनी against the party, कोई ऐसा वेक्ति, जिसकी liability है, आप इसको थोड़ा हिंदी में समझ लीजिए, कोई ऐसा वेक्ति, जिसकी liability है against a party, इसकी liability किसके against है, किसके लिए ये liable है, तो भाई अबी के लिए वो liable है, उसे rent पे करना है, तो इदर लिखा है, statements made by persons whose position or liability, it is necessary to prove as against any party to the suit, are admissions, if such statements would be relevant as against such persons, in relation to such position or liability, in a suit brought by or against them, 19 कह रहा है, किसी ऐसे वेक्ति का statement, जो liable है party के against, जो किसी party के लिए ही liable है, और अगर वो proceeding इस वेक्ति के against file हुई होती, अगर मान लिजे, B ने C के against, एक proceeding file करी होती, rent के लिए, और C ने अगर कभी ये बात खुद कही है, अपने statement की मेरा rent अभी due है, तो इन दोनों के बीच अगर proceeding हुई होती, तो बताईए, कि ये जो statement C ने दिया, कि मेरा rent अभी बकाया है, मुझे अभी किराया देना है, ये उस proceeding में क्या admission माना जाता, yes or no, बताईए, अगर B और C के बीच में ये proceeding हुई होती, rent के collection को लेके, B ने file किया होता है, कि C ने rent नहीं दिया, तो C द्वारा दिया गया, ये statement होता बिलकुल, क्योंकि अपनने 18 के first part में पढ़ लिया, कि अगर party ने दिया है, और वो fact in issue, relevant fact का inference suggest कर रहा है, तो बिलकुल वो admission होगा, C द्वारा दिया हुआ statement, admission माना जाता, अगर इन नोनों के बीच में proceeding होती, तो ऐसे वेक्ती का statement, यहां भी admission माना जाएगा, यह आगे लिखा है, इसमें, would be relevant as against such person, in relation to such position or liability in a suit, brought by or against them, and if they are made with the person, making them occupies such position, or a subject to such liability, जब already वो subject है उस liability का, इसके उपर अभी liability है rent पे करने की, और तब अगर उसने वो statement दिया है, तो वो भी admission माना जाएगा, भले, C इस वाले में party नहीं है, इस proceeding में party नहीं है, लेकिन फिर भी इसका statement, admission मान लिया जाएगा, क्योंकि अगर एक तो इसकी liability है, towards भी, एक essential 19 का fulfill होगया, दूसरा ये, कि अगर इन दोनों के बीच proceeding हुई होती, तो C द्वारा दिया हुआ statement, admission माना जाता, इसलिए यहाँ पे भी वो admission माना जाएगा, ये बात बिलकुल सही है, कि इसका statement, अठारा में उस proceeding में admissible होता, अगर इन दोनों के बीच proceeding चल रही होती, तो इसके द्वारा दिया हुआ statement, admission माना जाता, इसलिए इस proceeding में भी वो माना जाएगा, as per section 19, तो ये है आपका section 19, जो मैंने आपको बताया, इसके बाद आईए जरा section 20, 20 बहुत ही simple है, admissions by persons expressly referred to by party to suit, बहुत simple देखिए, party का तो statement, जो fact in issue या relevant fact का inference suggest कर रहा है, अगर party ने statement दिया है, या उसके agent ने, तब तो वो admission होता ही है, 20 कहता है कि party ने अगर expressly, किसी वक्ति को refer किया है, कि भया तुम उससे पूछ लो यार, तो ऐसा वक्ति जिसको party ने ही refer किया है, उस वक्ति का statement भी admission माना जाएगा, ये section 20 कहता है, यहाँ लिखा है, statements made by persons to whom a party to the suit, has expressly referred for information in reference to a matter in dispute our admissions, जिस भी matter का dispute है, अगर party ने खुद expressly ये कहा है कि तुम इस वक्ति से पूछ लो जाके, तो उस वक्ति का statement भी admission माना जाएगा, illustration similar दिया हुआ है, एक बार read करूगे, you'll understand, आभी तक हमने जो पड़ा, उसमें हमने ये देखा, जरा admission नंगजे समझना, कि section 17 तो clearly बस ये बता रहा है, कि admission का मतलब statement होना चाहिए, statement को ही admission कहा जाएगा, अगर कोई statement नहीं है, तो फिर वो admission हो ही नहीं सकता, और admission क्या सारे statement होंगे, नहीं, कौन से statement, ऐसा statement जिससे कोई inference suggest हो रहा हो, about fact and issue and relevant fact, और उन व्यक्तियों द्वारा, उन circumstances में दिया हुआ होना चाहिए, statement जो 18 से 20 में बताए गए हैं, तो उसको भी हमने समझ लिया, कि कब और किस व्यक्ति द्वारा दिया हुआ statement admission कहलाएगा, अब हपन बात करेंगे section 21 में, कि कौन से admissions court में proof किये जा सकते हैं, और कौन से admission proof नहीं किये जा सकते, अभी हमने 18 से 20 में बस इतना देखा, कि कौन से admission proof किये जा सकते हैं, sorry, कौन से statement admission होते हैं, और कौन से statement admission नहीं होते, अब हम देखने जा रहे हैं section 21 में, कि ये जो admissions हैं, इन में से कौन से admission proof होंगे, और कौन से admission proof नहीं किये जाएंगे, तो बहुत ही simple और logical सी बात है, जितने भी statement, जिनको हम admission कह रहे हैं या जितने भी statement अगर मान लिजे मेरा ही कोई statement है और अगर वो मेरे ही फाइदेका है तो क्या मैं उसे proof कर सकता हूँ court में जैसे मान लिजे वही example आप लिजे जिसमें मैंने आपको एक mobile phone बेज दिया है और आपने मेरे against एक proceeding file करी है जिसमें आपने ये मे उपर allegation लगाया है कि मैंने आपको एक खराब phone दिया है जिसमें material defect है जिसको मैंने conceal किया है अब अगर मान लिजे मैंने किसी वक्ति को ये statement पहले दिया था कि यार मेरा phone बहुत अच्छा है इस proceeding में क्या मुझे ये मौका दिया जाना चाहिए ये proof करने का कि साब आप उसको बुला के पूछ लो मैंने एक वक्ति को already बताया था कि मेरा phone बहुत अच्छा है क्या मुझे ये proof करने का मौका दिया जाना चाहिए so the answer is no क्यों क्यों कि भाई मैं तो अपने फाइदे की बात करी लूँगा ना मेरे को पता है कि ये mobile phone मुझे चार दिन बात किसी को बेचना है और मैं उस बारे में जानता हूँ कि ये phone defective है मैं उस defect को छुपा के बेचना चाहता हूँ तो चार दिन पहले मैं किसी किसी तीसरे वक्ति को बोला कि ये statement दे सकता हूँ ना अपने फाइदे के लिए और फिर जब proceeding चलेगी मैं उस वक्ति को as a witness बुला लूँगा कि साव harming कैसे statement self serving statement self harming statement तो admission जिनको proof किया जाएगा सिर्फ उनको proof किया जाएगा जो self harming हो जनरल रूल क्या होगा दो इसके कुछ exceptions भी हैं उस पे अभी अपन जाएंगे general rule ये होगा कि जो self harming है वो ही proof किये जाएंगे opposite party दोरा किये जाएंगे मेरे against proof किया जाएगा उस मेरे admission को मेरे against proof किया जा सकता कोट में मैं अपने admission को proof नहीं करूँगा अपने फायदेगा बहुत logical सी बात है I hope you're getting this तो कि ये तो मैं कर सकता हूँ ना इसका तो मैं फायदा को ये बोला है कि यार ये phone defective है मेरे को तो टिकाना है किसी को ये phone अगर ये statement मैंने दिया था तो जब तुमारे और मेरे बीच में proceeding चलेगी तो तुम मेरे admission को proof कर सकते हो court में मेरे against मैं खुद नहीं कर सकता I hope you got this अब जारा आईए 21 की language पे यहां लिखा है admissions are relevant and may be proved as against the person who makes them क्या लिखा है किसके against proof होंगे admissions who makes them admissions are relevant and may be proved as against the person who makes them जिसने admission दिया है जिसने वो statement दिया है उसके against proof किया जाएगा उसके against वो relevant होगा आगे लिखा है or his representative in interest या फिर मेरे representative के against जिसने मुझसे interest draw कर लिया legal representative अगर suit carry on कर रहे है मेरा उनके against भी use हो सकता है but यह बहुत important है but they cannot be proved underline कर लीजे but they cannot be proved by or on behalf of the person who makes them जिसने किया है वो खुद या उसके बिहाफ पे admission को proof नहीं किया जाएगा वो admission relevant नहीं होगा अगर मैंने खुद दिया कारण मैंने आपको बता दिया क्यूं होगा ऐसा तोकि मैं फाइदे के लिए already कह दूंगा ना किसी से वो बात who makes them or by his representative in interest except in the following cases यह भी important है except in the following cases तीन exception एकिस में तीन exception दिये है जहां जिस व्यक्ति का admission है वो खुद भी proof कर सकता है उसके तीन exceptions है उन पे आते हैं तो 21 में हमने क्या देखा कौन से admission proof किये जाएंगे तो हमेशा self harming जिस व्यक्ति का admission है उसके against चिक तो यहां मैं लिख दे रहा हूँ 21 क्या कहता है 21 कहता है साहब against the person making it जिसने वो admission किया है जिसने वो admission का statement दिया है उसके against यूज किया जा सकता है वो खुद अपने लिए उस statement को use नहीं करेगा और बहुत logical सी बात यह है अब जरा इसके तीन exceptions पे आईए that is also important तो यहां मैं लिख दे रहा हूँ exceptions तीन तीन exceptions दिये हैं एक दो तीन देखिए जरा तीन exception में क्या क्या आता है सबसे पहले है and admission may be proved by or on behalf of the person making it when it is of such a nature that if the person making it were dead जिस व्यक्ती ने admission का statement दिया है वो उन circumstances में खुद प्रूफ कर सकता है अगर मान लिजिये उस admission को करने के बाद उसकी death हो गई होती हुई नहीं है अभी इस case में लेकिन मान लिजिये उसकी death हो गई होती और उसके द्वारा दिया हुआ statement section 32 में relevant होता आगे लिखा it were dead it would be relevant as between third persons under section 32 32 में किसी तीसरे दूसरे वक्ती की proceeding चल रही होती और अगर section 32 में वो statement अगर relevant होता तो वो यहां भी वो admission relevant मान लिया जाएगा otherwise नहीं माना जाएगा अभी इस चीज़ को मैं आपको थोड़ा सा और explain करूँगा 32 वाला क्योंकि अभी section 32 हमने पढ़ा नहीं है अभी अपन इसी में connect करके साथ में इसे लिए 32 पे पहुँच जाएंगे थोड़ा से समय मुझे दीजेगा बस इस particular point के लिए इसके बाद जरा second वाला देखिए second और third देखिए so second point केता है an admission may be proved by or on behalf of the person making it when it consists of a statement of the existence of any state of mind or body relevant in issue made at or about the time when such statement of mind or body existed and is accompanied by conduct इसको underline कर लिजे and is accompanied by conduct rendering its falsehood improbable this is very important अब देखिए point number two यहां पे क्या कह रहा है an admission may be proved by or on behalf of the person making it जिसने admission किया वो खुद भी proof कर सकता है किस circumstances में जब उसने जो statement दिया था जिस statement को हम admission मानना चाह रहे हैं या admission मान रहे हैं जब उस वक्ती ने वो statement दिया था वो mere statement नहीं था वो statement उसके conduct से accompany हो रहा था और उसका conduct ऐसा था जो उस statement के जूट falsehood होने को नकार दे ऐसा conduct था जो यह साबित कर रहा है कि मैंने भले ही अपने favor का statement दिया था लेकिन वो statement के साथ मेरा conduct ऐसा था जिससे यह reflect होता है कि मैं जूट नहीं बोल रहा था इसका जरा एक illustration दिया है वो देख लीजे बहुत बहुत ही important है यह so illustration number D देखिए इस section का illustration number D देखिए A is accused of receiving stolen goods knowing them to be stolen A के उपर accusation लगा है कि उसने stolen goods receive किये हैं यह जानते हुए कि वो stolen है ठीक है चुराई हुई property है He offers to prove that he refused to sell them below their value अब यह जो A के उपर allegation लगा है कि यह जानते हुए कि कोई property stolen property इसने receive करी है आई पीसी में offense हो जाएगा section बता दीजे जरा आई पीसी के कौन से section में offense होगा यह तब तक मैं हरीश सर कर पढ़ लूँ comment क्या कहना चाहरे है सर मैंने चार बार आपके office पर phone लगा है लेकिन आपसे बात नहीं हो पाती है हरीश जी अगर आप call करेंगे और यह वताएंगे कि आप इंटर्व्यू के लिए इंट्रेस्टेड है एडीपी ओके तो बिलकुल उस चीज को आपकी address कर दिया जाएगा मुझसे बात ना हो पाने के थोड़े से अभी reason है शायद 31 तारिक तक यह संभव भी ना हो है इसके अलाबा बहुत सारे टेस्ट चल रहे हैं इसलिए थोड़ा सा समय का अभाव है फोन पर बात मैं नहीं कर पार हूं लेकिन अगर आप फोन करके यह बता देंगे आपको आपको आपका नाम वहां लिख लिया जाएगा और जैसे ही उसका प्रोसेस चालू होगा आपको उस बारे में इन्फर्म कर दिया जाएगा आप निश्यंत रहे हैं चीक तो आप अपने आपको एन्रोल करा लेजे 31 के बाद में मैं definitely आप से connect करूँगा after over call 31 तक का बस मुझे समय दे दीजिए क्योंकि बहुत सारी चीज़ें simultaneously चल रहे हैं MPCJ के interviews ये UP और सबका crash course सबके test इसलिए थोड़ा से संभव नहीं हो पा रहा है 411 that's correct तो भाई 411 में offense है लेकिन offense कब होता है जब आपने जानते हुए receive करी हो student property तब ये offense होता है चीक तो अब अगर उसके उपर ये allegation लगा है कि आपने जानते हुए receive करी है वो किस बात के evidence देना चाहरा है व्यक्ति ये evidence देना चाहरा है court में कि साब उस property को मैंने एक particular value के नीचे बेचने से मना कर दिया था आगे देखिए he may prove these statements though they are admissions because they are explanatory of conduct influenced by fact and issue क्योंकि ये explanatory है उस conduct के जो fact and issue है ये आपका relevant होगा तीसरे point में भी जो बताता है कि किसी दूसरे section में अगर relevant है साथ में अगर आपका conduct ऐसा है आपका खुद का admission है लेकिन आपका conduct ऐसा है जो ये बताता है कि जो आपने statement दिया वो जूट नहीं है अगर मानलीजे मैंने किसी वक्ति को ये बोला कि यार ये phone मैंने खरीदा है और मुझे बेचना है बाद में मेरे उपर ये allegation लगाए गए कि वो phone मैंने ये जानते हुए receive किया था कि चोरी का है अगर मैं ये proof करना चाहूं कि साहब मैंने उसको एक particular value के नीचे बेचने से मना कर दिया था तो ये इस बात का सबूत हो सकता है या इस बात को proof करता है कि मेरा जो conduct है वो ये बता रहा है कि जो मैंने बोला वो जूट नहीं है क्योंकि अगर वो जूट होता तो मैं specific value के नीचे उसको नहीं बोलता दो ये इसके third point में भी आएगा अब ही मैं आपको उसके बारे में भी बताता हूं जो तीसरा point है उसके बारे में similar illustration e में भी दिया है उसके पहले अपन जरा third point को पढ़ लेते हैं तीसरा point पढ़िए an admission may be proved by or on behalf of the person making it if it is relevant otherwise than as admission ऐसा कोई admission जो व्यक्ति ने खुद दिया हो वो भी relevant वो खुद भी proof कर सकता है अगर वो otherwise relevant हो otherwise relevant कब होगा भाई हम relevancy का ही chapter पढ़ रहे हैं इसके अगर किसी दूसरे provision में वो relevant है तो बिल्कुल हो जाएगा जैसे जो illustration d मैंने अभी आपके सामने पढ़ा यह जो d है यह हमने कहां कोई ऐसा statement कोई ऐसी चीज जो explain करे fact in issue को यह हमने already पढ़ा है relevant होता है explain करने वाला कोई अगर fact है introduce करे fact in issue को irrelevant fact को या fact in issue irrelevant fact को explain करे यह already हम पढ़ चुके है section 9 में भी relevant होता है चीज तो यह बात आप बिल्कुल समझिये कि यह दोनों तरीके से आपका relevant हो सकता है इसके बाद e में भी ऐसा ही illustration है a is accused of fraudulently having in his possession counterfeit coin which he knew to be counterfeit he offers to prove that he asked a skillful person to examine the coin as he doubted whether it was counterfeit or not and that the person did examine it and told him it was genuine a में prove these facts for the reason stated in the last preceding illustration वो ही last illustration में जो दिया है उसी कारण से यह भी क्योंकि उसका conduct ऐसा था उसने जाके check करवाया है उस व्यक्तिने counterfeit है कि नहीं इसको check करवाया तो अगर उसने check करवाया तो उसका conduct ऐसा है कि उसके falsehood होने को वो nullify करता है ठीक तो अगर आपका conduct ऐसा था जो उस statement के falsehood होने को nullify करता है in that case आपके द्वारा दिया हुआ admission भी आप court में proof कर सकते हैं क्योंकि देखिए फंडा पूरा समझी 21 का क्या है 21 का कहना यह है कि अगर हम आपको chance दे देंगे अपने ही दिये admission को proof करने के तो आप already फरजी statements देंगे लेकिन यह जो हमने तीन exceptions पड़े चाहे वो 32 हो वाला exception हो first चाहे वो second हो या third वो यह बता रहे हैं कि statement false नहीं है वो यह पुकता यह authenticity confirm कर रहे हैं कि जो admission आपने दिया किसी ना किसी other form में वो इस बात को confirm कर रहे हैं कि आपका दिया हुआ statement true है इसलिए वो as an admission उसको हम proof करने का मौका आपको दे रहे हैं भले आपने वो statement खुद दिया क्योंकि 21 का general rule यह है कि अगर आपने दिया है statement आपका admission है तो आप खुद proof नहीं कर सकते यह इस illustration से और in point से समझ में आता है एक वो जो 32 वाला point है उसके लिए थोड़ा सा मुझे समय दीजिए अगर आप जानते हैं 32 तो आप correlate कर लेंगे उसके illustrations भी दिये हैं A और B में 32 बेसिकली यह बात करता है कि किसी वक्ती ने कोई statement पहले दिया था और अब वो वक्ती मर चुका है अब उसे court में लाना संभव नहीं या तो वो मर चुका है या तो उसका अतापता नहीं है या उसे court में लाना convenient नहीं है तीनों में से कोई भी circumstance है तो उसने पहले कभी भी कोई statement दिया हो उसकी अलग-अलग circumstances दी हैं 32 के clause 1 में dying declaration उसके अलबा दूसरे clauses में दूसरी circumstances हैं तो 32 की किसी भी circumstances में अगर आपका statement relevant होता अगर आप मर गए होते तो in that case आपका admission भेले ही आपने खुद किया है वो यहाँ अभी relevant होगा अभी जब मैं 32 पे जाऊंगा तो इस 21 का जो first clause है उसको connect करके आपको जरूर बताऊंगा इसके बाद आईए ज़रा 22 पे चीक 22 is when oral admissions as to contents of document are relevant यह सिरफ pre के लिए आप देखिए क्या इन में से आता है जैसे यह तो provision बहुत important है आपके admission से related इसके बाद 22 22 ए और 23 यह भी admission से related हैं उसी की तरह बात बता रहे हैं कब कौन से admissions relevant होंगे और इसके बाद confession चालू होगा तो पहले ज़रा 20 seconds देखिए when oral admissions as to content of document are relevant देखिए document का content अगर आपको proof करना है किसी document का content अगर आपको proof करना है तो general rule evidence में अभी आप आगे पढ़ेंगे general rule यह है कि किसी document का content अगर प्रूफ करना है तो वो document इलाईए as an evidence यह general rule है evidence में ठीक लेकिन अगर आप चाहें कि किसी document का content आपको प्रूफ करना है उससे related admission अगर हुआ है तो वो भी आप court में प्रूफ कर सकते हैं और ये दिया है section 22 में जरा देखिये overall admissions as to the contents of a document are not relevant this is very important overall admissions as to the contents of a document are not relevant generally relevant नहीं है unless लेकिन इसका exception है unless and until the party proposing to prove them shows that underline कर लीजे shows that he is entitled to give secondary evidence of the content of such document under the rules here and after contain or unless the underline कर लीजे unless the genuineness of a document produced it is in question तो मैंने आपको क्या बताया किसी document का content अगर court में प्रूफ करना है अगर आप court में जाके ये कह रहे हैं कि आपके और मेरे बीच में written contract है और आप उसकी में जो content है उसको प्रूफ करना चाह रहे है तो general rule क्या है evidence act में कि आप वो contract ही लेक्या हो ना उस original document लेक्या हो oral evidence नहीं लिए जाएंगे अभी आगे भी आप पढ़ेंगे और admission क्या है statement है आपका तो यहां यह बताया गया है 20 second में कि उस content से related admission अगर आप करना चाह रहे हैं तो वो generally relevant नहीं है content से related admission generally relevant नहीं है वो सिर्फ दो case में relevant है कब जो party admission proof करना चाह रही है उसे पहले यह proof करना पड़ेगा कि वो code में secondary evidence लाने के लिए entitled है या फिर उस document की genuineness पे सवाल है कि वो document genuine है या नहीं इस पे अगर question है सिर्फ इन दो condition में आप oral admission regarding the content of document कर सकते है उसको relevant माला जाएगा सिर्फ इन दो condition में otherwise oral admission नहीं relevant माने जाएंगे अगर आप वो admission किस चीज के regarding कर रहा है किसी document के content के regarding क्योंकि यह rule है evidence में कि अगर कोई document हो गई है चीज तो आप उसी को लाईए फिर वो ज्यादा authentic है इसके बाद 22a देखिए जैसे आभी आपने पढ़ा document का content यहाँ electronic record की बात करे गई है that's the only difference और यहाँ जो ground है वो यह कि genuinely question में होनी चाहिए जैसे 22 में आपने देखा या तो genuinely सवाल होना चाहिए या फिर यह प्रूफ कर दे पार्टी के वो secondary evidence देने के लिए entitled है लेकिन 22a में सिर्फ genuineness पे अगर सवाल है electronic record के उनी case में उससे related oral admission relevant होगा या वो admissible होगा यहाँ लिखा है oral admissions as to the content of electronic record are not relevant unless underline कर लीजे the genuineness of the electronic record produced is in question जब तक genuineness पे सवाल ना हो तब तक oral admissions acceptable नहीं होंगे किसी electronic record के content से related इसके बाद section 23 देखिए admissions in civil cases when relevant civil cases में कब relevant होंगे admission पार्टी ने अगर कोई facts admit कर रखे हैं already वो civil proceeding में कब admit होंगे तो basically यह बता रहे हैं कि कब admission नहीं proof किया जा सकता पार्टी के अगेंस एक बार ज़रह language पढ़ लीजे फिर में इसका overall context आपको समझाता हूँ in civil cases underline करिये no admission is relevant if it is made either upon an express condition if it is made either upon an express condition that evidence of it is not to be given अगर party ने already expressly यह बात करी हुई है दो parties है civil suit में A और B और A और B ने expressly यह decide कर रखा है कि भाई साब यह admission हम करतो रहे हैं जैसे मां लीजे A किसी fact को admit कर रहा है admission कर रहा है और वो यह उस ने इस ground पे किया है कि इन दोनों के बीच में यह understanding हुई थी expressly यह बात हुई थी कि इसको court में proof नहीं किया जाएगा मैं इस fact को admit तो कर रहा हूँ बट इसको आप court में proof नहीं करेंगे तो no admission is relevant if it is made either upon an express condition that evidence of it is not to be given और under circumstances from which the court can infer that the parties agree together that evidence of it should not be given या फिर implied हो कि party के बीच में यह understanding थी कि इस admission को proof court में नहीं किया जागा 2023 का context समझती है generally aspirant को यह problem होता है कि इसा क्यों होगा इसा कब होगा कैसे होगा यह क्यों यह दोनों agree करेंगे कि भया क्यों यह भी agree करेगा कि यह कोई admission कर रहा है यह कुछ fact admit कर रहा है और इन दोनों नहीं agreement कर लिया कि इस admission को हम अगर court जाएंगे तो court में proof नहीं करेंगे तो आप जानते हैं ऐसा क्यों होगा समझ यह जरा आप जानते हैं कि जब civil proceedings होती है तो इसमें हमेशा कोशिश होती है कि दोनों के बीच में सुला करा दी जाए court का burden reduce करना है CPC पढ़ चुके हैं अपने इसलिए CPC पहले पढ़ना advisable है evidence से CPC CRPC पहले पढ़ना इसलिए advisable है ताकि इन चीज़ों को आप थोड़ा connect कर पाएं अब CPC में आपने देखा है कि भाई जहां भी दो parties के बीच में dispute है पहली कोशिश होती है कि किसी दूसरी method से सुल्दा दिया जाए court cut समय बरबाद ना हो court में proceeding ना चले mandatory provision आपने पढ़ा है CPC में पढ़ा है कि नहीं कि court bound है जब भी उनके सामने matter आएगा वो advice करें दोनों party को एक option दें कि भाईया आप दूसरी alternate methods पर चले जाएए जहां mediation mediation होता है सुला कराई जाती है दोनों के बीच तो जब आप सुला करने बैठेंगे जब आप सुला करने बैठेंगे तो बहुत सारी बाते हैं आप admit करेंगे तब ही तो किसी conclusion पर पहुँचेंगे अगर आपके और मेरे बीच में dispute है तो वहां बहुत सारी बाते मैं मानूंगा भी कि हाँ हाँ ऐसा तो हुआ था यार अगर हम वह सुला करने बैठेंगे और यह हमने decide किया है कि भईया ठीक है अभी हम क्योंकि सुला करने बैठेंगे अगर हो गई तो ठीक नहीं तो वापिस court चलेंगे तो वहां हम यह expressly agreement कर सकते हैं कि अभी जो facts मैं admit कर रहा हूँ जो admissions में दे रहा हूँ इनको आप मेरे against court में use नहीं करेंगे यह जब दोनों party agree कर लेती है तो 23 उसके लिए कहता है कि अगर दोनों party नहीं agree किया है civil proceeding में कि इन admissions को court में proof नहीं किया जाएगा तो वो admissions relevant नहीं हो नहीं किये जाएंगे party के against तो अगर वो इस express condition पे हुए हैं कि इन्हें आप court में produce नहीं करेंगे उन admissions को court accept नहीं करेगा और ऐसा क्यूं होगा वो मैंने आपको बता दिया क्योंकि जब सुला करने बैठेंगे ये दो party तो बहुत सारी चीज़े वो admit करेंगे I hope that is clear so 23 बहुत important है सीधे सवाल आता है कि किस में दिया हुआ है civil proceedings admission कि admission relevant नहीं होगा चीज़े तो that's 23 अब आईए confession की तरफ before we understand confession थोड़ा से एक basic rule समझिए about statement confession और admission तो देखिए हमने क्या देखा statement statement कैसे statements की अपन बात कर रहे हैं जो fact issue या relevant fact का कोई inference suggest कर रहे हो तो अगर ये circle statement बता रहा है तो admissions इसके अंदर होंगे क्योंकि सारे admissions क्या होते है statement ही होते है चाहे वो oral होया documentary बट वो होते क्या है statement ही तो हर admission statement है लेकिन क्या हर statement admission है the answer is no अब ऐसे ही जो confession 24 से confession स्टार्ट हो जाता है तो ये जो confession अपन पढ़ने जा रहे हैं क्या सारे statement confession है बिल्कुल नहीं क्या सारे admission confession है बिल्कुल नहीं सिर्फ वो admission confession माने जाते हैं जहां कोई party या कोई वक्ति अपना guilt माने जहां वक्ति अपना guilt accept करे उसे कहते हैं confession तो admission में से भी सिर्फ वो वाले admission जहां guilt party माने that is confession तो confession एकदम आखरी में आता है सबसे अंदर चेक सबसे broad क्या statement सारे statement admission होंगे क्या नहीं 17 से 20 पढ़ना पढ़ेगा आपको की कौनसे statement admission माने जाएंगे चिक और confession कहीं define नहीं किया जैसे admission 17 में define किया है evidence act में confession को कहीं भी define नहीं किया गया है लेकिन कुछ jurist cases में इस सीस को किया गया है और भाईया confession अगर अपन पढ़ने जा रहे हैं अपन section 24 से पढ़ना start कर रहे हैं confession के बारे में तो पहले confession से related कुछ basic बाते हैं आप note down कर लीजिए जो pre में पूछी जाती है जो important है क्योंकि जैसा मैंने कहा कि confession कहीं defined तो नहीं है चीक तो important case लिखी है जिसमें confession को define किया गया था वैसे तो एक किताब में James Stephen ने भी define किया था लेकिन Indian courts ने उसको सही नहीं माना और एक case में इसको define करने का प्रयास किया गया था case का नाम लिख लीजिए बहुत important है पाकला नारायन स्वामी वर्सेज एंपररर पाकला नारायन स्वामी वर्सेज एंपररर काफी important case है कहां confession define किया गया है तो इस case में 1939 का ये case है 1939 कई बार ये भी पूछ लिया जाता है किस ने define किया है तो ध्यान रखिएगा Lord Akin ने किया है Lord Akin Lord Akin ने define किया है important है ये और confession आप brief में समझ भी लीजिए जहां आप guilt मानते हैं उसको confession कहते हैं आप already ये बात जानते भी है और admission भी या confession भी किस तरीके के होते हैं एक होता है judicial और एक होता है extra judicial इस chapter में जो आपन admission पढ़ रहे हैं section 17 से जो आपने admission पढ़ा section 20 तक जो बताया गया है conscious statement admission होते हैं ये किस तरीके के admissions हैं ये extra judicial admissions हैं और judicial admission की अगर आप बात करेंगे तो judicial admission कब होगा देगे जब court में दिया जाएगा तब वो judicial admission की category में आएगा और जो judicial admission है वो section 58 में दिया हुआ है judicial admission की कहां बात करी गई है 58 में अभी उस पे आएंगे so ये जो हम पढ़ रहे हैं that is extra judicial extra judicial मतलब जहां court या magistrate के अलावा किसी को आपने दिया ठीक तो ये case का नाम है जिसमें confession को define किया गया है इसके अलावा same observation जो पाकला नारायन का था उसी को reaffirm किया क्या है पलविंदर कौर वर्स स्टेट आफ पंजाब ये भी नाम लिख लिजिए ये कुछ बहुत ही landmark देखो मैंने आपको कल भी बताया था किया evidence में ना इतने cases हैं कि अगर उस पे अपन गए ना तो फिर वो foundation की ही class हो जाएगी है ना लेकिन कुछ ऐसी topic है जहां बिना case के बाद बनेगी ही नहीं जहांसे pre में भी सीदे सीदे cases पूछे जा सकते हैं इसी चीज़ को रियाफर्म करा गया है पलविंदर कॉर वर्स स्टेट आफ पंजाब और भी बहुत सारी बाते इन में करी गई है सिंगाडा सिंग वर्स स्टेट आफ यूपी इंपॉर्टन है confession से related वो जुडिशल confession की बात करता है जो CRPC के 164 में दिये गए है CRPC की class में वो भी मैंने आपको बताया था clearly वो पूरा process है न तो ये कुछ basic बाते हैं about confession अब जरा provision पे आते हैं एक एक करके हम इसके बारे में और बीच में जो जो चीज़ें आती जाएंगी section से related भी कुछ cases है उनके बारे में भी मैं आपको बताते जाऊंगा तो आईए जरा 24 पे अब क्योंकि confession define तो नहीं किया है लेकिन basic idea आपके पास है so section 24 कहता है confession caused by inducement threat or promise when irrelevant in criminal proceeding कोई भी confession अगर extort किया गया है कैसे inducement से, threat से या promise से डरा धमका के लालच देखे अगर कोई confession extort किया गया है तो वो relevant नहीं होगा 24 कहता है confession made by an accused person is irrelevant in a criminal proceeding underline करिये if the making of the confession appears to the court to have been caused by any inducement threat or promise having reference to the charge against the accused person वो inducement threat या promise किस चीज से related होने चाहिए होना चाहिए पैसे वैसे का नहीं वो inducement threat या promise होना चाहिए उसके charge से related एक accused की बात चल रही है criminal proceeding की बात चल रही है accused ही confess करेगा उस accused के charge जो लगा है उससे related inducement promise या threat होना चाहिए ठीक reference to the charge against the accused person proclaimed from a person ये भी बहुत important essential है proclaimed from a person in authority किस वेक्ती ने threat inducement promise दिया हो किसी person in authority ने दिया हो किस चीज से related inducement threat promise दिया हो उस accused पे जो charges लगे हैं उससे related माल लिजे किसी police के senior officer ने उसको ये inducement दिया कि बड़ा तू confess कर ले तेरे charge वाज हम करवा देंगे तेरी सजा वज़ा हम करवा देंगे किसी magistrate ने दिया person in authority होना चाहिए और उसके charge से related inducement threat या promise या उसको threat दिया गया कि भाई तू अगर confess नहीं करेगा तो फिर तू दे और सजा दिलवाएंगे हम ऐसा कुछ होना चाहिए inducement threat promise तो वो 26 कहता है कि वो relevant नहीं माना जाएगा चीक आगे लिखा है and sufficient in the opinion of the court to give the accused person grounds which would appear to him reasonable for supposing that by making it he would gain any advantage or avoid any evil of a temporal nature and reference to the proceeding against him basically person in authority कैसे check करेंगे कि वो इतना सक्षम होना चाहिए करवाने में नहीं actually लेकिन accused की नजर में वो व्यक्ति सक्षम होना चाहिए कि यार ये मेरा punishment कम जादा adverse effect कर सकता है या कोई beneficial effect ये कर सकता है ये accused को विश्वास होना चाहिए उस person की authority देखके ऐसा person in authority यहाँ पर माना जाएगा as per section 24 और अगर ऐसा confession लिया गया है accused का तो वो irrelevant होगा under section 24 सीधे सीधे pre में section का सवाल पूछा जाता है और उसके essentials का भी सवाल पूछा जाता है तो person in authority कोई भी ऐसा विक्ति जिसको जो court को ऐसा लगे कि हाँ यार इससे accused नहीं है draw किया होगा कि ये विक्ति उसको adverse impact भी दे सकता है या benefit करा सकता है accused की नजर से देखा जाएगा उसे that's how the court is going to decide about person in authority इसके बाद देखिए next 25 confession to police officer not to be proved 26 और 26 बहुत important है police से related है और आप जानते हैं कि police को दिये हुए statement की ही evidentiary value बहुत limited है ये CRPC में हम already पढ़ चुके हैं investigation के दौरान police को witness ने भी statement दिया हो अपन accused की बात नहीं कर रहे है अपन confession की बात नहीं कर रहे है किसी witness ने भी अगर statement दिया है तो उसकी भी evidentiary value बहुत ही limited है मैंने आपको 162 बहुत अच्छे से समझाया था CRPC की class में कि ऐसे statement की evidentiary value क्या है तो आप समझिये कि जब witness के statement की ये evidentiary value come है तो confession की तो कुछ भी नहीं होगी क्योंकि हमेशा एक ये रहता है कि वो pressure देके thread देके confession obtain कर सकते हैं which no confession made to a police officer shall be proved as against a person accused of any offense किसे भी police officer को दया हुआ confession court में proof नहीं किया जाएगा कोई मतलब नहीं इस बात से कि police officer accused से कुछ भी confess कर वा ले उसे court में कभी proof नहीं किया जाएगा अगर police officer को confession दिया है तो वो कभी court में proof नहीं किया जाएगा वो relevant नहीं होगा section is very important 26 भी similar बात करता है 26 देखिए confession by accused while in custody of police not to be proved against him 25 तो कह रहा है कि police को अगर आपने confession दिया है तो relevant नहीं है 26 कह रहा है police custody में आपने किसी भी रेक्टी को confession दिया हो वो relevant नहीं है इधर से illustration based question भी पूछे जाते हैं कि मान लिजी accused police की custody में है और जिस lock up में वह है वहीं उसके साथ एक दूसरा मुझरिम भी है और इस व्यक्ती ने उस दूसरे मुझरिम को confess किया है अपना crime तो क्या वो relevant होगा so the answer is no 26 के हिसाब से वो relevant नहीं होगा क्योंकि police custody में दिया गया है 25 ने बोला police officer को दिया है तो relevant नहीं होगा 26 उसका embed और बढ़ा दे रहा है अगर police custody में दिया है तो भी relevant नहीं अब police custody का जो interpretation यहां लिया जाना है वो थोड़ा सा liberal interpretation लिया जाना है police custody का मतलब हमेशा immediate presence of police नहीं होगा जैसे कई बार illustration ऐसे भी पूछे जाते हैं कि एक वेक्ती police custody में है उसको treatment के लिए doctor के पास ले जाया गया एक कमरे में ले जाके doctor उसका check-up कर रहा और वहां उसने doctor को confess कर लिया तो क्या यह confession relevant होगा the answer is no because he is still in police custody का मतलब वो खौफ होना चाहिए police का basically custody का मतलब immediate presence of police officer नहीं है custody का मतलब कि during that custody भले immediate presence नहीं हो वो खौफ basically police का होना चाहिए तो वो confession relevant नहीं होगा इसका एक ही exception है कि अगर magistrate के सामने दिया है तब वो relevant होगा अगर आपने magistrate के सामने दिया क्योंकि magistrate को दिये confession already deal करे गए हैं कहां CRPC के 164 में तो during investigation अगर आपने magistrate को confession दिया है तो उसके लिए हमारे पास already provision है CRPC में special provision 164 इसे लिए उस पे अलग rules applicable है और उस पे कौन से rules applicable है जो 164 में है तो यहां भी आप देखिए आगे लिखा है 26 में no confession made by any person whilst in the custody of a police officer unless it be made in the unless it be made in the immediate presence of a magistrate shall be proved as against such person आगर immediate presence of magistrate में दिया है तो वो proof किया जा सकता है वो valid होगा क्योंकि 164 में यह होता है magistrate के सामने confession record किया जाता है और वो बिलकुल एक valid evidence होता है चेक तो 25 कहता है कि police को दिया confession admissible नहीं है 26 कहता है police custody में दिया नहीं है लेकिन एक exception है कि magistrate को दिया तो है अब section 27 पे आते हैं which is one of the most important sections here under confession section 27 basically control करता है 24, 25, 26 को section 27 basically exception की तरह एक proviso की तरह treat किया जाता है exception की तरह treat किया जाता है किसका 25 और 26 का क्योंकि 25, 26 में हमने पढ़ा 25 में हमने पढ़ा कि police officer को दिया confession irrelevant है 26 में हमने पढ़ा police custody में दिया हुआ confession irrelevant है लेकिन 27 उसका exception create कर रहा है क्या exception create कर रहा है किसी accused ने police custody में अगर कोई statement दिया है और उस statement के basis पे कोई discovery हो जाती है तो that particular part of the statement is relevant under section 27 इसको कहते हैं discovery of fact जड़ा एक बार provision पढ़ते हैं फिर इस से related थोड़ा सा concept है तो यह बहुत लंबा चोड़ा concept और इसको पढ़ने में काफी समय लगता है जिसा मैं ने आपको कहा कि जब foundation classes में इस confession वाले portion को मैं deal करता हूं तो काफी समय लग जाता है उसको deal करने में क्योंकि एक दिन तो सिरफ एक class तो सिरफ section 27 कोई होती है इतने cases इसमें important है वो चीज समझना कि statement का कौन सा part अभी तो मैं generally आपको बता दूँगा एक general inference के लिए कि कौन सा part relevant है बट थोड़ा सा जब आप cases detail में पढ़ेंगे तो you'll get a complete clarity on that concept evidence के साथ यह problem है कि cases इतने ज्यादा important है जब तक आप उसके depth में नहीं जाएंगे तब तक वो 100% clarity आपको नहीं मिल सकती concept पे जैसे CRPC में यह problem नहीं थी कि CRPC के जो provision है जो sections है वो अपने आप में इतने comprehensive है इतने detailed है कि उसके लिए आप अगर उसको धन से meaning समझ गया है तो उसकी बहुत सारी बात आप समझ लेते हैं बट evidence के साथ थोड़ी यह problem है तो ज़रा देखिए 27 how much of information received from accused may be proved this is important provided that starty कैसे हो रहा है provided that इसका मतलब 25-26 के प्रवाइजों की तरह इसे लिखा ले जा है provided that when any fact is deposed as deposed to as discovered in consequence of information received from a person accused of any offense किस से receive करी गई है person accused of any offense in the custody of a police officer this is important essential भी पूछे जातने है section 27 के कि किसके statement पर discovery हुई है तो वो relevant होगी या admissible होगी section 27 में तो ध्यान रखिएगा accused person की और कैसे accused की जो custody में हो police की in the custody of a police officer so much of such information उस पूरे statement में से कितना part relevant होगा so much of such information whether it amounts to a confession or not as relates underline कर लीजे as relates distinctly to the fact thereby discovered may be proved अब यह जो term लिखा है as relates distinctly to the fact इसका मतलब क्या है as relates to distinctly to the fact thereby discovered इसको जरा थोड़ा समझ लेगा मान लेजे एक statement किसी accused ने जब वो police का study में है तब उसने एक statement दिया है कि police को एक statement दिया है कि साब एक accused है जिस पे murder के allegation लगें उसने बताया कि हाँ मैंने murder किया और उसने यह भी बताया कि मैंने murder किया है और जिस चाकू से मैंने मारा था उस व्यक्ति को वो चाकू मैंने एक particular ground में गड़ा खोद के वहीं पे छुपा दिया है अब इस information पे जो police को ये information दी इस information के basis पे police वहाँ पहुंचती है जनरली होता किया accused को ले जाया जाता और दो एक independent witness भी बुला लिये जाते है और accused की उस information पे accused को वहाँ ले जाया जाता उससे identify कराई जाईगी specific place की बता किदर छुपाया है वो जब बताएगा वहाँ पे खुदाई होगी और अगर उसमें से वो चाकू रिकवर हो गया वाकई है अब ये पूरा statement था उसका police को उसने कितना statement दिया कि मैंने murder किया फिर उस चाकू को मैं उस ground में ले के गया वहाँ गड़ा खुद के मैंने छुपा दिया ये उसका complete statement ह और इसके basis पे police ने जाके वहाँ से चाकू रिकवर करा वहाँ पे एक memorandum बनेगा जो witness उनके sign होंगे कि साब इसने बताया था इसने दर्शाया था कि इस जगे पे वो चाकू है तो अब 27 बताता है कि इसमें से कितना वाला portion कौन सा portion इस statement का admissible है क्योंकि हमने 25-26 में पड़ confession admissible नहीं है police को दिया हुआ तो इस में से जो confessional confessional part है जहां वो अपने guilt को मान रहा है वो relevant नहीं होगा उसने क्या बोला कि मैंने चाकू से मारा और फिर ले जाके चाकू वहाँ छुपा दिया इस जगे पे गड़ा खोदा और चाकू छुपाया तो ये जो बात उसने कही कि मैंने murder किया वो तो relevant नहीं है section 25 ने clearly बता दिया police को दिया हुआ confession relevant नहीं है police custody में दिया हुआ confession relevant नहीं 26 ने बता दिया लेकिन ये बात कि वहाँ चाकू है और वहीं से चाकू recover हो गया so ये जो 27 में लिखा हुआ है कि कितना portion यहां relevant होगा यहां लिखा है in the custody of a police officer so much of such information उतनी information whether it amounts to confession or not as relates distinctly to the fact as relates distinctly to the fact का मतलब है कि police को पहले से उस fact की जानकारी नहीं थी कि चाकू उदर है अगर police को पहले से किसी और source से पता था कि चाकू उदर है in that case ये पूरा statement irrelevant हो जाए ये जो distinctly word used किया गया ना इसका मतलब कि वो बात सिर्फ accused को ही पता हो सकती थी किसी दूसरे source को पता ही नहीं थी और किसी दूसरे source से police तक नहीं पहुँच सकती थी ये बात उस accused को ही इसकी जानकारी थी कि इस particular place पे चाकू छुपाया गया ये बहुत important essential है section 27 का जब आप detail म कभी cases versus falling तो we'll understand this अब यहां एक बात समझ ही है कि ये जो इसने बताया अब इसमें से क्या क्या relevant है accused का ये knowledge relevant है कि उसको पता था कि जिस weapon से offense commit हुआ है वो उस जगे पे मौझूद है वो place relevant है section 27 में वो object relevant है चाहे वो चाकू हो चाहे वो dead body हो ये सारी चीज़े relevant है लेकिन वो जो portion है इसके statement का जहां इसने confess किया है अपना guilt किया मैंने चाकू मारा वो relevant नहीं होगा तूकि वो already part है लेकिन उतना statement जिसके basis पे distinct discovery हो गई है जो सिर्फ उस accused को जानकारी थी उससे जो discovery हुई है उतना portion section 27 में relevant होता है चीक इतना relevant है उसका वो knowledge वो जगे और वहाँ पे चाकू का होना ये इस section 27 में relevant होता है generally बाकी तो आपका भी detail में उसको पढ़ेंगे तो you will get multiple things in this उसके बाद 28 पे आई ये confession made after removal of impression caused by inducement threat और promise relevant आप देखिए section 24 में हमने पढ़ा कि किसी वक्ती कोई person in authority नहीं अगर inducement threat और promise देके confession लिया है तो वो irrelevant है section 28 कहता है कि अगर उस threat या promise को remove कर दिया गया है अब वो under that inducement नहीं है अब वो accused उस inducement में नहीं है या उस promise से या उस threat से influence नहीं है अब अगर वो confess करता है तो वो valid हो सकता है ये section 28 बताता है कि जो हमने inducement threat या promise की बाद 24 में करी अगर उस inducement threat promise का effect खतम हो गया है in that case उसके बाद अगर यह confess करेगा तो वो relevant हो सकता है if such a confession as is referred to in section 24 is made after the impression caused by any such inducement threat or promise has in the opinion of the court been fully removed पूरी तरीके से वो खतम हो चुका है वो threat promise या inducement it is relevant तो फिर वो relevant हो सकता है that's 28 pre के लिए important है section number ध्यान रखियेगा 29 confession otherwise relevant not to become irrelevant because of promise of secrecy etc this is very important for prelims अब माल लीजे किसी accused ने confession किया है और वो confession otherwise तो relevant है क्योंकि कब relevant नहीं है वो पन ने पढ़ लिया पुलिस को दिया हुआ relevant नहीं है पुलिस को स्टडी में दिया हुआ relevant नहीं है इसके अलावा confession relevant है लेकिन 29 यह बता रहा है कि just because की secrecy का promise किया गया था किसी ने उस accused को बोला कि भाई तू बता दे हम किसी को नहीं बताएंगे या फिर उसने drunken state में दे दिया है confession या फिर उसको warning नहीं दी गई थी कि भाई या तू confess करेगा तो यह तेरे against use हो सकता है या उसके against को sting operation करके उससे confess करवा लिया गया इन बातों का impact confession पे नहीं होगा अगर वो confession otherwise relevant है तो irrespective of the fact कि accused ने उसे secrecy के promise के बदले में दिया है या drunken state में दिया है या फिर किसी और इस तरीके के sting operation में दिया है तब भी वो valid होगा तो देखिए 29 कहता है if such a confession is otherwise relevant it does not become irrelevant merely because it was made under a promise of secrecy or in consequence of a deception practice कि deception वो string operation कि आपने deception के थूस से निकल वाली बात on the accused person for the purpose of obtaining it or when he was drunk or because it was made in answer to questions which he need not have answered whatever may have been the form of the questions or because he was not warned बले वो bound नी था लेकिन अगर उसने बता दिया है तो अब वो confession उसके against use हो सकता है अगर otherwise relevant नहीं है तो इन सारी बातों का impact उस confession की relevancy पर नहीं होगा जो section 29 में लिखी है and this is very important इसके बाद section 30 है that is also equally important बहुत important है section 30 भी consideration of proved confession affecting person making it and others jointly under trial for same offense को अक्यूस्ड के confession की बात यहां पर करी गई है section 30 किसकी बात बता रहा है किसके confession की बात बता रहा है co accused कब co accused द्वारा दिया हुआ confession भी relevant होगा इसके पहले confession में एक चीज़ और आप लिजिए एक चीज़ और important जो प्री में भी दो वो थोड़ा सा पंसेप्ट जादा है जिसा मैंने कहा कि इसलिए मैं थोड़ा सा अपने आपको limit करके चल रहा हूं क्योंकि अगर अपन बहुत ज़्यादा गिल्ट मान लिया लेकिन उसके बाद वो मना करते किसाब नहीं नहीं वो तो मैंने influence में दे दिया था जहां वो पलट जाए confession से basically इसको कहते है retracted confession और retracted confession की evidentiary value क्या है तो it can never be the sole basis of conviction generally ये sole basis नहीं होता conviction का जब तक corroboration properly ना हो and the court is advised to be extra careful in cases of relying on retracted confession ये भी ध्यान रखना है आपको in fact for the purpose of prelims as well case का नाम भी वैसे तो काफी cases इस पर आपको मिल जाएंगे एक case का नाम आप लिख लिजिए प्यारे लाल versus state of Rajasthan प्यारे लाल versus state of Rajasthan 1963 retracted confession जहां confession देने के बाद व्यक्ती पलड गया that's retracted confession चीक इसको भी थोड़ा सा आप ध्यान रखियेगा को accused द्वारा दिया हुआ confession कब दूसरे accused के against relevant हो जाएगा A और B दोनों accused हैं coffin के और A ये confess करता है कि हाँ साब हम दोनों गए थे और हम दोनों ने ये murder किया है दोनों ने मारा है उस वक्ती को जिसके murder की trial चल रही है तो ये confession दिया तो एक accused ने A और B दोनों accused है statement है A का क्या ये B के against भी relevant हो सकता है क्या ये confession B के against relevant हो सकता है the answer is yes under section 30 देख ये 30 consideration of proved confession affecting person making it and others jointly under trial for same offense यहाँ से सीधे सीधे section पूछा जाता है कि co accused का confession कब दूसरे accused के against relevant होगा तो section 30 में प्लस यहां से पूछी जाएंगी इसकी essential conditions की क्या क्या essentials fulfill होने चाहिए section 30 के लिए तो देखिए जरा when more persons than one are being tried jointly सबसे पहला ये है कि joint trial चल रही हो दोनों की so when more persons than one are tried jointly for the same offense same offense के लिए joint trial होना चाहिए तभी joint trial है तभी को accused का confession दूसरे के against relevant होगा otherwise नहीं होगा and a confession made by one of such persons affecting himself and some other of such person खुद को भी affect कर रहा है क्योंकि वो के रहा हम दोनों ने मारा है is proved underline कर लीजे is proved वो confession proved भी होना चाहिए अब कब कहा जाएगा that a fact is proved इसके लिए हम already पढ़ चुके हैं proved, disproved, not proved proved कब जब court को आप इस हद तक convince कर दें कि court उस fact की existence में believe कर ले तो कहा जाएगा proved तो confession कैसा होना चाहिए co-accused का, same offense का, same trial में होना चाहिए joint trial चल रही हो, same offense की trial चल रही हो फिर प्लस वो जो co-accused का confession है वो proved होना चाहिए, ये भी एक essential है फिर आगे देखिए the court may take into consideration such confession as against such other person तो जो दूसरा accused है उसके against भी court consider कर सकता है इस confession को लेकिन कब करेगा, जब same offense की joint trial चल रही हो प्लस confession प्रूव हुआ हो in that case only section 30 will be applicable और वो co-accused का confession relevant होगा, otherwise नहीं होगा illustration दिये है, सीधे-सीधे सवाल आता illustration से इदर simple से चीज़ है, जो मैंने आपको समझाया वही exactly concept इदर है, इसके अलाबा कुछ नहीं है, इसके बाद आईए जरा 31 पे, 31 talks about admissions not conclusive proof, but may stop, admission जो है ये conclusive proof नहीं होते अब आपके जहन में हो सकता है admission पढ़ते समय ये एक doubt चल रहा हो कि क्या इस admission को अगर proof कर दिया गया है, तो इसके basis पे ही पूरा case decide हो जाएगा तो नहीं, ये कोई conclusive proof नहीं है ये irrebitable है parties के इसको nullify करा सकती है evidence दे के party चाहे तो इसकी truthfulness को challenge कर सकती है या इसके against evidence दे सकती है irrebitable है, लेकिन कोई conclusive proof नहीं है ये, लेकिन ये stopple का का काम जरूर करेंगी, अगर मेरा ही कोई admission है और मेरे against proof हो गया है, तो stopple का principle आप जानते है, stopple is a rule of evidence कि अगर मैंने कोई representation किया है, अगर मैंने खुद कोई बात represent करी है, तो मैं उससे फिर पीछे नहीं हट सकता बाद में, मैं back out नहीं कर सकता, उसके contrary बात फिर मैं नहीं कर सकता, that's the principle of stopple in brief, तो ध्यान रखिएगा section 31 कहता है कि admission कैसे use होगा, admission कोई conclusive proof नहीं है, but admission can act as an stopple against me, मेरे against वो stopple का काम होगा, कि मैं आप उससे पलट नहीं सकता, आपने उस admission से, ठीक? So 31 is important for that, section number से भी सवाल आता है काफी important है. अब आजाईए आप 32 पे, यहाँ पहले 32 और 33 के उपर एक heading लिखिए subheading लिखिए, वो बहुत important है, 32 और 33 को पढ़ने के लिए यह subheading बहुत important है यहाँ लिखा है statements by persons who cannot be called as witnesses अब हम उन लोगों के statement की बात करने जा रहे हैं 32 और 33 में section 32 और 33 में हम उन लोगों की बात करेंगे जिनने as a witness court में बुलाया नहीं जा सकता अब क्योंकि इन्हें court में बुलाया नहीं जा सकता इसलिए इन्होंने पहले जो statement दिये हैं उन्हीं पर rely करना पड़ेगा, उन्हीं को relevant मानना पड़ेगा, correct or not so उससे related provision 32 और 33 में दिये हैं कि अगर कोई रखती अब court में लाया नहीं जा सकता लेकर उसने पहले कोई statement दिया है तो कब वो दिया हुआ statement relevant होगा इसके बारे में जांकारी देंगे section 32 और 33 तो ज़रा section 32 देखिए सबसे पहले cases in which statement of relevant fact by persons who is dead किनकिन लोगों का statement relevant होगा कोई ऐसा वेक्ति जो मर चुका है who is dead or cannot be found etc. is relevant मर चुका है या मिल नहीं रहा है या फिर तीसरा है कि उसे लाया नहीं जा सकता court में आगे देखिए statements written or verbal of relevant facts by a person who is dead कोई ऐसा वेक्ति जो मर चुका है और who cannot be found या जो मिल नहीं रहा है or who has become incapable of giving evidence या जो आप evidence दे नहीं सकता or whose attendance cannot be procured without an amount of delay or expense या फिर किसी वक्ति की attendance प्रक्योर नहीं करा जा सकती unnecessary delay और खर्चे के बिना बुलाना संभव नहीं है basically court में कोई भी ऐसा वेक्ति जिसको आप court में बुलाना संभव नहीं है उसके द्वारा दिया हुआ statement कब relevant हो जाएगा ये section 32 बता रहा है कौन-कौन सी वो circumstances है इसका जो clause 1 है इसको हम कहते है dying declaration जो की बहुत important है इसका जो clause 1 है इसको क्या कहते है dying declaration कहते है and this is also one of the most important topics under evidence act अब mains के लिए तो इसकी relevance आलगी है बहुत सारे इसमे cases वेसे हैं और सारे चीज़े है बट क्योंकि हम यहाँ pre को focus करके थोड़ा चल रहे हैं तो focus हमारा वही होगा और उसी नजर से हम इस चीज़ को बस देखेंगे उससे ज़ादा नहीं देखेंगे और dying declaration में भी पाकला नरायन बहुत important है यह ध्यान रखिएगा अब देखिए ज़रा कि dying declaration कब relevant होता है और dying declaration होता क्या है इन सबसे सवाल पूछा जाता है English law और Indian law में dying declaration का क्या difference है pre में इस से related भी सवाल कई बार पूछे जाते हैं so देखिए ज़रा first when it relates to cause of death कोई ऐसा व्यक्ति जो अब मर चुका है क्योंकि 32 में किन लोगों की बात हो रही है किन लोगों का दौरा दिये हुए statement की बात अपन कर रहे हैं ऐसे व्यक्ति की बात जो आप पूर्ट में नहीं लाया जा सकता और 32 का clause 1 उन लोगों की बात कर रहा है जो अब मर चुके हैं और उन्होंने कोई statement दिया था किस चीज़ के regarding statement होना चाहिए cause of death के regarding होना चाहिए so when it relates to cause of death ज़रा देखिए इसको बहुत important है और as to any of the underline करिये any of the circumstances of the transaction which resulted in his death उस transaction से related कोई statement था जिस transaction में इस वक्ति की death होई है इन cases in which the cause of that person's death comes into question और ये जो statement है जो cause of death से related है किन cases में ये relevant होगा उनी cases में relevant होता है dying declaration जहां cause of death एक question हो जहां cause of death is to be decided cause of death सवाल हो जन cases में उनी cases में ये statement जो उसने cause of death से related दिया मरने के पहले दिया था उस वक्तीने statement वो relevant होका 32 के clause 1 में आगे देखिए इसका second paragraph such statements are relevant whether the person who made them was or was not at the time when they were made under expectation of death and whatever may be the nature of the proceeding in which the cause of his death comes into question और clearly ये बात भी बता दी गई है कि वो statement भले ही उसने किसी भी mental state में दिया हो किसी भी mental state से मेरा मतलब इदर पे है भले उसको ये expectation हो या ना हो कि statement के बाद वो मर जाएगा तब भी उसे dying declaration माना जाता है ये एक major difference है common law में जो dying declaration है कि वेक्ती ने जो statement दिया हो वो death की expectation में दिया हो तब ही English law में उसे dying declaration की तरह relevant माना जाता है लेकिन भारत में ये जरूरी नहीं है कि उस वेक्ती को statement देते हुए ये पता हो कि आने वाले समय में उसकी death होने वाली जरूरी भारत में नहीं है ध्यान रखियेगा ये बहुत important है regarding dying declaration अब जरा समझिये कि dying declaration के क्या essential इदर है और किस तरीके से होता है जैसे मान लीजिये एक victim है जिसको किसी वक्ती ने चाकू मारा है अब उसको अस्पताल ले जाया गया और वहाँ जाके उसने अपने घरवालों को या डॉक्टर को या कोई police officer बुलाया गया उसको उसने statement दिया इसलिए ऐसे cases जब आते हैं आप देखते होंगे picture हो में वेब series में कि police officer को बुला लिया जाता है तुरंत statement record करने के लिए वैसे तो उसने अगर माल लीजे सडक चलते सडक चलते भी अगर माल लीजे किसी वेक्ति का accident हुआ है और कोई वेक्ति बाद में वहाँ से आया उसको बचाने hospital ले जाने उसने ambulance में बैट के उस वेक्ति को बताया transaction की कैसे death है उसने बताया कि अगर एक वेक्ति आया था उसने में कोई चाकू मारा है या फिर एक ट्रक आया था वो मेरे उपर चड़ गया ब्रेकी नहीं लगाया उसने ये सब dying declaration considerable है लेकिन इसकी evidentiary value कितनी होगी तो ऐसे dying declaration की evidentiary value थोड़ी कम होती है लेकिन अगर वो बहुत properly record किया गया है इसलिए जब ऐसा victim अस्पताल पहुँचता है तो आप देखते हैं कि डॉक्टर तुरंद पुलिस को inform करता है और फिर पुलिस वाला person आता है या फिर executive magistrate का सकता है ये काम record करने का और उसने अगर बहुत proper तरीके से statement को record किया और उसके बाद इस victim की मृत्यू हो जाती है तो इस dying declaration की evidentiary value बहुत high होगी ये बहुत जादा reliable बन जाएगा ये dying declaration बहुत जादा reliable हो जाएगा अगर उसे किसी ऐसे proper officer ने record किया है और उसके लिए proper guidelines है बहुत सारे cases में कि ये dying declaration किस तरीके से record होना चाहिए तो it may be given to anyone किसी भी विक्ति को अगर कोई statement दिया था victim ने मरने से पहले अपनी cause of death से related तो वो relevant तो होता है बट इसकी जो evidentiary value है वो जरूर affect होती है एक सवाल ये भी बनता है कि क्या sole basis बन सकता है conviction का तो courts का इस पे कहना है कि हाँ बन भी सकता है ऐसा नहीं कि ये sole basis नहीं हो सकता लेकिन फिर वो बहुत properly record होना चाहिए और उसकी formality देखी जाएगी कि किस तरीके से और किन circumstances में वो statement लिया गया है in that case it may be a form of sole basis of conviction लेकिन बहुत carefully court इस चीज को देखते हैं और करते हैं आप दो-तीन सवाल dying declaration से related जो और आपको आते हैं वो ये कि किस principle पे based है अब maxim बगेरा तो आप देख ले ना मैं आपको उसका meaning और essence बता देता हूँ किस principle पे based है dying declaration ऐसा वेक्ति जिसको अब हम बुला नहीं सकते court में वो already मर चुका है adverse party के पास अधिकार नहीं है उसके cross examination का क्योंकि ऐसा witness आप उसको court में बुला नहीं सकते फिर भी उसके द्वारा दिये हुए statement को हम इतना reliable मान रहे हैं एक proceeding में इसका कारण क्या है इसके पीछे principle क्या है तो एक principle तो यह है जो English law में भी चलता है वो यह कि मरता हुआ वेक्ति जूट नहीं बोलता मरता हुआ वेक्ति जूट नहीं बोलेगा उसको पता है कि अब जाने का समय आ गया है तो वो जूट नहीं बोलेगा लेकिन भाई साहब आज कल इस कदर दुनिया हो गई है इतनी मतलबी और इस टाइप की दुनिया हो गई है कि इस बात को भारत में Indian Evidence Act में जो dying declaration को cover करने की बात है तो solely इस ground पे नहीं हम dying declaration को relevant मानते हैं यहाँ जो ground है वो necessity का ground है क्योंकि अब वो व्यक्ति मर चुका है और उससे बहतर उन circumstances को कोई नहीं बता पाएगा जो व्यक्ति मरा है उससे बहतर cause of death को कोई और बता नहीं सकता और हम मजबूरी है कि अब उसको तो बोला नहीं सकते उपर से नीचे इसलिए उस पे हम rely कर रहे हैं क्योंकि आप जमाना खराब है और English law में इसलिए क्या था English law में essential है किसी भी statement को dying declaration की तरह use करने के पीछे कि भाई उस व्यक्ति को ये expectation होनी चाहिए क्योंकि उनका इस principle पे rely करता है कि मरता व्यक्ति जोट नहीं बोलेगा इंडियन लो में तो आप देख रहे हैं 32 के clause 1 में clearly ये बात लिखने दी है कि ये जरूरी नहीं है कि उसको पता हो वो मर जाएगा जब उसे statement दिया उसको लग रहा हो कि अपन तो ठीक हो रहे हैं फिर उसने cause of death related statement दिया लेकिन लेटर on वो मर जाता है तो फिर आप यहाँ chance है ना कि जोड़ भी बोल सकता है क्योंकि अभी तो भाई आदमी तो आजकल इतना खराब हो गया है कि मरने के पहले भी वो सच नहीं बोलना चाहरा है काता ही मतलब ही दुनिया है अब आप देखिए इतने सारे बच्चे इस क्लास में लाइब बैठे हैं वो कंटिनुसली कमेंट में अपनी रिक्वार्मेंट्स भेजते जा रहा हैं कि सर चत्यस गड़ भी पढ़ा दो यह भी पढ़ा दो डीटेल में लेकिन वीडियो को यह आप भागर लगा हो तो वह भी नहीं हो पार तो इतनी खराब दुनिया हो चोगी यह आज की डेट में कि इंडिया में इस चीजिस का रहेवेंस अपन किदर से ड्रॉ करते हैं भाई साब नेसेसिटी से ड्रॉ करते हैं क्योंकि उससे बहतर बता नहीं सकता और वो वेक् इसमें प्री से रिलेटेट वैसे तो सवाल बहुत सारे हैं, एसेंशल्स की बात होती है, और इंडिया में civil criminal दोनों में ये एज एन एविडेंस यूज होता है, ये भी एक बात ध्यान रखिएगा, बहुत इंडिया में civil criminal दोनों में यूज होता है, अगर कोई civil proceeding भी है, जहा है भारत में ये ध्यान रखिएगा, इसके बाद अब आईए clause 2 पे, तो जो 23 में, 21 जो मैंने बताया कि admission, जब किसी खुद का दिया हुआ admission कब आप प्रूफ कर सकते हैं, उसका एक exception था, कि अगर वो व्रक्ति मान लीजिए मर जाता, और फिर वो admission अगर 32 में relevant, उसके द्वा है तो प्रूफ कर ले, उसके लिए 32 के आगे के clause is important है, anyways 32 के आगे के clause is important है, 32 clause 1 bank declaration की बात करता है, बाकी head note पढ़के मैं brief में मतलब सब के आपको बता देता हूँ, because this is important, clause 2 देखिए, or is made in course of business, कोई ऐसा statement है जो course of business में दिया गया है, ये बात किस की चल रही है, किस के statement की ब बात चल रही है, जिसे आप court नहीं बोला सकते आप, वो मर चुका है, या आप वो मिल नहीं रहा, उस व्यक्ति ने मरने से पहले अपनी cause of death से related statement दिया हो, तो clause 1 में वो relevant हो जाएगा, अगर मान लीचे उस व्यक्ति ने कोई भी x, y, z statement दिया था, जो की fact in issue, relevant fact से connected है, और व किसी व्यक्ति ने अपने course of business में अगर statement दिया था, तो वो relevant हो जाएगा, भले ही अब उस व्यक्ति को आप नहीं ला सकते, जैसे मान लीचे किसी guard ने, एक मान लीचे किसी building का guard है, और वो जो भी व्यक्ति उस building में आता है, as a course of business वो उनके नाम लिखता है, उनसे नाम पूचता है और उसकी entry अपने register में करता है, आज वो guard जीवित नहीं है, और कोई proceeding चल रही है, जिसमें ये important है, देखना है कि उस building में ये particular person उस दिन आया नहीं, तो वो register देखा जाएगा, और उस register में अगर उसने entry करी है उस नाम की, तो ये relevant है, इस case में ये relevant हो सकता है, कि उस वेक्ति का नाम वहाँ है, तो वो आया होगा, क्योंकि अब उस वेक्ति को लाना संभव नहीं है, उसने कोई भी statement अपने course of business में अगर दिया है, तो वो बिलकुल relevant हो सकता है, इसके बाद third देखिए, or against interest of makeup, अगर किसी वेक्ति ने जो अब मर चुका है, और कोई statement दिया था, वो statement अगर उसके interest के against, मतलब self-harming था, जो मैं आपको already admission में बता चुका हूँ, अगर वो statement self-harming था, तो भाईया वो यहाँ भी relevant हो जाएगा, 32 clause 3 में, भले अब उस वेक्ति को court में बुला पाना संभव नहीं है, उसने कोई ऐसा statement दिया था, जो उसके खुद के interest के against थ था, तो वो statement भी relevant है, क्योंकि भाई अपने against statement को ऐसा ही तो देगा नहीं, तो वो reliable है, उसको आप बिलकुल rely कर सकते हैं, इसलिए वो relevant माना गया है, अब आपने जो इसका clause 2 देखा न, 32 का, 21 पे जाईए ज़रा, और 21 का जो clause 1 था, जो exception में जो पहला exception था, कि अगर कोई statement ऐ ऐसे व्यक्ति का है, admission है कोई किसी व्यक्ति का, और वो admission जिस व्यक्ति ने दिया है, अगर हम ये presume कर लें, कि ये व्यक्ति मर जाता, या अब court में लाया नहीं जा सकता होता, और तो क्या इसका statement 32 में relevant होता, जैसे मान लीजे कोई ऐसा व्यक्ति है, वही जो मैंने कहा, जिसन course of business में statement दिया हो अपने, भले ही वो self-serving हो, लेकिन अगर उसने वो statement अपने course of business में दिया है, और अगर वो मर जाता और उस statement को 32 के clause 2 में हम relevant मान लेते, अगर उस व्यक्ति की मरत्यू हो जाती तो, अगर ये इसका answer है yes, कि हाँ अगर ये मर गया होता तो section 32 के clause 2 में, वो statement relevant ह हो जाता, in that case, it will be considered as an exception to section 21 as well, जरा एक बार उसके illustration पर आईए, तो ये बात मैं आपको समझा दूँ, 21 के illustration पर आईए, जो दिया हुआ है यहाँ, C illustration देख लिजिए, चाहे आप B देख लिजिए, B देख लिजिए तो course of business आपके समझ आ जाएगा, B illustration देख ये 21 का, A the captain of a ship is right for casting her away, एक ship का captain है, उसके उपर ये allegation लगा है, कि आप उसको जहाँ ले जाना चाहिए था, ship को जो correct way था, correct track था, उससे बाहर आप ले गए, कहीं और ले गए, ये allegation लगे है, evidence is given to show that the ship was taken out of her proper course, इस बात के evidence भी दिये गए है, कि ship को उसके proper course से बाहर ले जाया गया है, A produces a book, अब A अपने defense में क्या produce कर रहा है, A produces a book kept by him in the ordinary course of his business, showing observations at least to have been taken by him from day to day and indicating that the ship was not taken out of her proper course, he may prove these statements because they would be admissible between third parties if he were dead under section 32 clause 2, आप मान ले जिए, यहाँ admission क्यों है, अपन 21 में उसको admission मान रहे हैं और 32 में अपन सिर्फ उसको statement मान रहे हैं क्योंकि 32 यह कहता है कि किसी भी party के बीच proceeding चल रही हो, किसी तीसरे वक्ती का भी statement है, तो भी वो relevant है क्योंकि आप उसको as a witness आप नहीं बुला सकते है, यह admissions की बात नहीं कर रहा है, सच ठीक, लेकिन 21 किसी बात कर रहा है, admission, और admission कब हम कहते हैं statement को जब party का खुद का हो, उसके against suit चल रहा हो, तो मान लीजिए एक captain है ship का, जिसके against यह allegations लगे हुए हैं, कि वो ship को अपने original way से कहीं बाहर ले गया, course से बाहर ले गया है, और इस बात के evidences quote में दिये गए, अब यह जो captain है, यह defense में अपनी ही एक entry book show करना चाहता है, कि साब मैंने entry करी थी, मैंने अपने observations लिखे थे, और उसमें यह बात clearly लिखी हुई है, कि ship को उसके track से कहीं बाहर नहीं ले जाया गया, अब आप एक बात समझे है, कि इस captain ने खुद वो entry करी है, खुद वो statements लिखे हैं किताब में, तो यह तो भाईया self-serving हो गए, और 21 में तो clearly लिखा है, कि आपने अगर खुद वो admission किया है, तो वो आप खुद तो proof नहीं कर सकते, that is the general rule, but as an exception यहां लिखा है, अब इस case में यह समझे है, कि अगर यह captain मर गया होता, या इसे court नहीं लाया जा सकता, ऐसी circumstances हो गई है, और क उसरी party इसके बीच में proceeding चल रही होती, जहां इसकी यह point relevant होता, कि ship अपने track से बाहर गया है या नहीं, वहां अगर इसके द्वारा लिखी हुई वो किताब, वो book या register जिसमें इसने entry करी है, क्या यह section 32 में relevant होती, so the answer is yes, 31 के clause 2 में relevant होती, क्यों होती, क्योंकि यह course of business में कर करी हुई entry है, भले उस captain को अब as a witness court में नहीं बुलाया जा सकता, लेकिन क्योंकि उसने यह entry course of business में करी है, अगर वो मर गया, तो यहां वो relevant होती, और क्योंकि वो यहां relevant होती, इसलिए 21 में भी उस captain को यह अधिकार मिल जाएगा, कि वो अपने द्वारा दिये हुए उस admission क प्रूफ कोट में कर सकता है, यह था वो exception 21 का पहला, I hope you got this, ठीक, तो इन दोनों चीज़ों को connect करके समझेगा, तो you will get that exception of 21 clause 1, इसके बाद देखिए, interest of maker आप समझ गया, इसके बाद fourth देखिए, और gives opinion as to public right और custom or matters of general interest, कोई जानकार व्यक्ति जिसको किसी public right या किसी general public के interest के matter की बात थी, और उस व्यक्ति ने statement दिया था, किसी भी व्यक्ति ने किसी public interest से related कोई बात कही है, आज एक proceeding चल रही है, जिसमें सवाल है, उससे related कुछ question decide होना है, अब आपके सामने सवाल यह है कि एक व्यक्ति जो आज court में पेश नहीं किया जा सकता, उसने अगर उस general interest की बात या अपना कोई opinion दिया है, किसी public right से related, तो वो opinion आज relevant होगा, भले ही आज आज आप उस बंदे को आप court में पेश नहीं कर सकते, क्योंकि वो जो statement उसने दिया था मरने के पहले, वो किस चीश से related था, वो opinion था public right के बारे में, या फिर किसी matter of general interest के बारे में, इस से related illustration आपको दिये हुए है, आप एक बार पढ़ेंगे समझ जाएंगे, कोई technicality नहीं है, इसलिए मैं अलग-अलग उन पे नहीं जा रहा हूं, सारे illustration पढ़के नहीं बता रहा हूं, बहुत simple सी बात है, you will get it, मैं आपको बस points थोड़े से brief में explain कर दे रहा हूं, fifth वाला देखिए, or relates to existence of relationship, कोई ऐसा व्यक्ति है, जिसने दो लोगों की relationship पे statement दिया है, आज वो मर चुका है, उसने कभी पहले statement दिया है, अब अगर उस relation को लेके कोई proceeding चल रही है, तो उस व्यक्ति का दिया हुआ statement आज relevant हो सकता है, under section 32, clause 5, अगर वो relationship से related है, तो भी relevant होका, भले ही आज उस व्यक्ति को court में पेश नहीं किया जा सकता, sixth देखिए, or is made in will or deed relating to family affairs, अगर मान लीजे, will से related है, या family affairs से related है, तो कोई ऐसा व्यक्ति जिसको उस बारे में, relation वाले में भी आप ये चीज कोई ऐसा व्यक्ति जिसके पास उसको जानने के means हो, ऐसा व्यक्ति, यहाँ पे भी ऐसा ही व्यक्ति है, जिसके पास इस तरीके की किसी family matter की जानकारी हो, उसने कभी कोई statement दिया था मरने के पहले, आज proceeding में वो statement relevant हो सकता है, अगर वो इन चीजों से related है, तो, seven देखिए, or in document relating to transaction mentioned in section 13 clause A, section 13 clause A आपको याद है, section 13 clause A, custom से related, public rights से related, उस से related किसी वक्ति ने statement दिया है, तो वो भी यहाँ relevant होगा, इसके बाद 8 देखिए, or is made by several persons and expresses feelings relevant to matter in question, अगर मान लिजिए, बहुत सारे लोगों ने, एक same या similar statement दिया है, और आज अब सबको तो आप नहीं बुला सकते, तो वो statement भी आप proof कर सकते हैं, बिना उस व्यक्ति को court में बुलाए, जैसे public ने आते जाते देखा था, कि एक घर में आग लगी थी, बहुत सारे लोगों जितने वहाँ से गुजरे, बहुत सारे लोगों उने ये चीज़ देखी, तो अब सबको तो आप court में नहीं बुलाते हो generally, तो वहाँ पे उस तरीके में, जिस भी वक्ति ने statement दिया है, उस statement को आपको proof करने का, या उसकी evidence देने का chance मिलेगा, बले उस वक्ति को आज आप court में नहीं बुला सकते, इसी तरीके के इन चीज़ों के illustration दिये हैं, clauses को बुला पाना संभव नहीं है, the only difference is, कि section 33 उन statements की बात करता है, जो किसी proceeding में दिये गए हैं, पिछली किसी proceeding में दिये गए हैं, या same proceeding की किसी prior stage में दिये गए थे, और आज उस व्यक्ति को बुलाना संभव नहीं है, तो पहले उसने जो statement दिया है, चाहे वो previous proceeding में दिया हो या same proceeding की previous stage में दिया हो, वो statement relevant होगा, लेकिन इसकी कुछ conditions है, उसको देख लिजे ज़रा 33 में, Relevancy of certain evidence for proving in subsequent proceeding the truth of facts therein stated, evidence given by a witness in a judicial proceeding or before any person authorized by law to take it, किसी ऐसे बक्ती के सामने जो evidence लेने के लिए का अधिकार रखता है, या पिर किसी judicial proceeding में ये statement दिया गया था, is relevant for the purpose of proving in a subsequent judicial proceeding, आप subsequent judicial proceeding में उस statement को use कर सकते हैं, जो पिछली proceeding में दिया है, और in a later stage of the same judicial proceeding, या फिर same judicial proceeding में पहले उस वक्ती ने statement दे चुका है, अब उसको दुबारा बुलाया जाना संभव नहीं है, तो भी ये use होगा, the truth of the facts which it states, underline करी है, इसके essential, when the witness is dead, or cannot be found, or is incapable of giving evidence, or is kept out of the way by the adverse party, situation ऐसी है, कि वो मर चुका है, या अब वो evidence देने के लायक नहीं बचा है, या उसे रोका जा रहा है, adverse party द्वारा, और if his presence cannot be obtained without an amount of delay, या बिना खर्चा किया, बिना delay के उसकी presence अब से क्योर नहीं करी जा सकती, under the circumstances of the case, the court considers unreasonable, ये circumstances हैं, तो उसके द्वारा दिये हुए, पहले वाले statement को ही आप use कर सकते हैं, उसको आप relevant मानेंगे, उसको आप बिलकुल प्रूफ कर सकते हैं, भले ही वो पहले दिया हो, क्योंकि अब उस वक्ति को court में बुलाना संभव नहीं है, इसके बाद provided that the proceeding, ये इसके essential है कि कब वो statement use होगा और ये बहुत important है, प्री में भी पूछा जाता है, provided that the proceeding was between the same parties, ये जरूरी है कि जिस proceeding में पहले उसने statement दिया था, वो भी same party के बीच होनी चाहिए, interest, उसके बाद है, that the adverse party in the first proceeding, that is very important, the adverse party in the first proceeding had the right and opportunity to cross-examine, और जो पिछली जो proceeding है, उसमें adverse party को मौका मिला हो, cross-examine करने का, जैसे मान ली जीए भाई, A और B के बीच एक proceeding पहले हुई है already, और इसमें एक witness आया था A की तरफ से, एक witness आया था C, अब इनी दोनों के बीच में, इनी दोनों parties के बीच में, आज एक proceeding चल रही है, चीक है, और C द्वारा दिये हुए उस statement को, C द्वारा दिये हुए इस statement को, A जो है, यहाँ use करना चाहता है, as an evidence, proof करना चाहता है, तो क्या यह relevant माना जाएगा, the answer is yes, कर सकते हैं, क्योंकि जो एक condition जो है, कि जब यहाँ C ने अपना statement दिया था, तब जो adverse party थी, that is B, इसको cross examination की opportunity मिली हो, यहाँ उसने cross किया हो C को, in that case, C द्वारा दिया हुए यह वाला statement, subsequent proceeding में use कर सकते हैं, कब party same हो और cross examination का मौका मिला हो, so that the adverse party in the first proceeding, had the right and opportunity to cross examine, that the question and issue are substantially the same in the first, as in the second proceeding, और question जो है, वो substantially भी same होना चाहिए, that's 33, तो कब एक पिछली proceeding का statement, subsequent proceeding में use हो सकता है, ऐसे वक्ति का, जो अब मर चुका है, आप जिसे quote लाना, संभव नहीं है, इसके बारे में 33 बात करता है, and I hope that is clear, तो यह हो गया आपका specific, कुछ चीजों से related, related, relevancy की बात, अब जो अगला portion है, उसके उपर एक अलग subheading आप देख रहे हैं, statements made under special circumstances, कुछ special circumstances की बात है, इसमें काफी सारी चीज़ें आएंगी, उसके बात judgment है, लेकिन अब जो चीज़ें start हो रही है, जैसे यहाँ फिर भी confession, admission, dying declaration, थोड़े conceptual चीज़ें हैं, अब आग उसके illustration थोड़े ज्यादा important थे, थोड़े ज्यादा concept थे, आज जो हमने portion पड़ा, उसमें थोड़ी कम ऐसी चीज़ें थी, जहाँ जाने की जरूरा थे, for the purpose of free, थे तो इसमें ज्यादा major important topic, जिसे 27, 32, यह बहुत important है, लेकिन free के हिसाब से उतना नहीं है, तो अब आगे ज इसलिए उतना समय में उन में भी दूँगा, किसी ऐसी जल्दी में अपन बिलकुल नहीं है, अब हम कुछ ऐसी चीज़ें पढ़ने जा रहे हैं, कुछ ऐसे facts के बारे में हम पढ़ने जा रहे हैं, जो court relevant मानता है किसी भी proceeding में, अगर आप उसको proof करना चाहेंगे evidence के through, तो आप विलकुल proof कर सकते हैं, court उन्हें relevant मानेगा एक proceeding में, इसका current क्या है, क्यों इन facts को relevant मानता है, वो आप समझ लीजे, क्योंकि ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं, जिसमें authenticity पर doubt नहीं है जादा, अब जो हम कुछ चीज़ें, कुछ ऐसे facts पढ़ने जा रहे हैं, वो ऐसे चीज हैं, जिनने जब बनाया जाता है, जिनने जब record किया जाता है, उस समय ही उसकी authenticity already assure करी जाती है, क्योंकि वो process ही ऐसा है, कि उसमें already जो चीज़ें बनी हैं, वो काफी हद तक authentic हैं, इसलिए court उनको relevant मानता है, किसी भी proceeding में, और आप उन्हें proof कर सकते हैं, evidence देखें, ऐसी कु जा रहे हैं, from section 34, तो section 34 देखिए, entries in books of accounts, including those maintained in an electronic form, when relevant, आपने किसी books of accounts में entries करी हैं, तो वो कब relevant होंगी, तो generally देखिए, books of accounts में कोई भी entries आपने करी हैं, या उस तरीके की, दूसरे documents में, अगर आपने कोई entries करी हैं, तो वो report relevant मानता है, बहले वो आपके favor के entry हो, जिस party ने suit file किया, उसके favor की, खुद की किताब हो, उसकी books of account हो, वो भी relevant माना जाएगा, क्यों? क्योंकि books of account maintain करना is a matter of course of business, वो course of business में करे जाती है, इसलिए कोई भी वक्ति उसमें गलत entries generally नहीं करता, ऐसा नहीं कि 100% सच है, ऐसा नहीं है, लेकिन क्योंकि एक हद तक वो accurate ह है, या उसकी authenticity already होती है, इसलिए उसे relevant माना जाता है, देखिये, entries in books of accounts including those maintained in electronic form, regularly kept in the course of business are relevant, कैसी books, entries, कौन सी entries books of accounts के, जो regularly करी जाती है, course of business में, वो relevant है, so regularly kept in the course of business are relevant, whenever they refer to a matter into which the court has to inquire, but such statement shall not, ये भी important है, but such statement shall not alone be sufficient evidence to charge any person with liability, लेकिन वो अपने आप में evidence नहीं होगा, किसी व्यक्ति को liability के लिए charge करने का, लेकिन वो जो entries है books of account में, वो relevant होंगी case में, अगर अगर वो course of business में करी गई है, relevant test का मतलब उसको court consider करेगा, उसके अलावा similar अगर दूसरे evidences भी court को मिलते हैं, दूसरे fact भी अगर proof होते हैं, तो अगर वो chain बनती है, तो court को उस proceeding में accordingly judgment दे सकता है, ये कोई conclusive proof नहीं है किसी बात का, या इसी के basis पे आप किसी को charge नहीं कर देंगे, इसका illustration भी important है, section को B for, A's use B for rupees thousand and shows entries in his accounts books, showing B to be indebted to him to this amount, the entries are relevant but are not sufficient without other evidence to prove the debt, A ने अपनी हे books of accounts में ये entry करी है, कि हजार रुपे उसे लेने हैं B से, जब वो suit file करता है B के against, क्या A की खुद की books of account relevant होगा, yes, 34 में वो relevant होगा, क्योंकि वो जो books of accounts बनी है, वो जो account की book बनी है, वो जो record रखा गया है, वो course of business में रखा गया है, इसलिए course of business में normally भाई, हर business में अपना account maintain करता है, इसलिए वहाँ पे थोड़ी सी authenticity की संभावना already होती है, इसलिए इस entry को relevant, सिर्फ इसके basis पे decide नहीं होगा कि हाँ, आपका 35 देखिए, relevancy of entry in public record और electron record made in performance of duty, 35 केता है, किसी public servant ने, अगर अपने discharge of duty में कोई entries करी है, कोई record बनाया है, तो वो entries भी relevant होंगी, 35 में public servant द्वारा बनाई गई, entries या statements जो लिखे हैं उसने, in the discharges of official duty, वो relevant होते हैं, क्यों, क्योंकि वो भी एक हद तक, काफी हद तक वो अपने आप में authentic माने जाते हैं, अगर वो case से related है, तो बिलकुल वो relevant होगा, that is 35, अब 35 एक general बात करता है, कि किसी भी public servant ने, कोई भी इस तरीके का, अपने official duty के discharge में कोई entries करी हैं, या कोई statements लिखे हैं, वो relevant होंगे, 36 उसी का एक specific variant बताता है, 36 बात करता है, maps की या charts की, जो या तो सरकार की authority में बने है, या फिर generally sale के लिए available होते हैं, जो भी maps या charts आप देखते हैं, market में available, they may also भी relevant हो, कि वो भी बहुत हद तक authentic होते हैं, तो 36 is, relevancy of statements in maps, charts and plans, कौन से map, chart या plan, जो या तो सरकार की authority से बने हो central government या state government की, या generally जो available होते हैं for sale, जो normally market में मिलते हैं, क्योंकि वो एक हद तक authentic होते हैं, से लिए वो भी relevant मने जाएंगे, इसके बात 37 है, relevancy of statements as to fact of public nature contained in certain acts or notification, कोई अगर सरकारी acts हैं, या सरकारी notifications हैं, उसमें अगर कोई statement है about fact of public nature, public nature का कोई fact किसी act में या किसी notification में लिखा है, तो वो भी relevant मान लिया जाएगा, उसे भी आप use कर सकते हैं to prove a fact, when the code has to form an opinion as to the existence of any fact of a public nature, any statement of it made in a recital contained in any act of parliament, और उसके आगे दूसरे authorities बताई गई है, act of parliament में अगर कोई चीज लिखी है, अगर उन्होंने कोई चीज खनवे कर दी है, तो आप जानते हैं, वो अपने आप में बहुत authentic piece of document हो जाता है, इसे लिए वो भी relevant माना जाता है, उसको भी आप proof कर सकने हैं, अब यहां तो हम सिर government official में अपने official discharge of duty में कोई records बनाए है, तो वो public document, उनको proof कैसे किया जाएगा, क्या चीज evidence में दी जाएगी, यह आगे आएगा, यह chapter हमें सिर्फ यह बता रहा है, कि यह भी relevant होते हैं proceeding में, इसलिए इनने proof किया जा सकता है, इस बात को आपको समझना है यहां, बाकि इनको proof कैसे किया जाएगा, उसके लिए भी आगे हम दूसरा chapter पढ़ेंगे, इसके बाद 38 देखिए, relevancy of statements as to any law contained in any law books, अब मान लिजे, court को अगर किसी law पे opinion चाहिए, उसे किसी particular law पे अपना opinion frame करना है, तो जो law books available है, वो उनको as an evidence ले सकते हैं, वो उनको relevant मान सकते हैं, एक particular proceeding में, यहां लिखाए, when the court has to form an opinion as to a law of any country, any statement of such law contained in a book, purporting to be printed or published, underline कर लीजे, printed or published under the authority of the government of such country, and to contain any such law and any report of a ruling of the courts of such country contained in a book, purported to be a report of such ruling is relevant, तो किसी भी country के, किसी law के बारे में कोई opinion अगर frame करना है court को, तो वहां की जो government है, जो authorized किताबें, government से मिलती हैं, जिसमें वो law लिखा हुआ है, उसके बारे में चीजें लिखी हैं, that is relevant, वो एक proceeding में relevant माना जा सकता है, यहां से section के question आते हैं सीधे सीधे, कि section 34 में किस चीज की relevance बताई गई है, या maps और charts की relevance किस section में बताई गई है, इस तरीके से question आएंगे, इसलिए 34 ध्यान रखिएगा, books of account, 35, कोई भी official, कोई भी government official है, जिसने अपने discharge of official duty में कोई entries करी हैं, वो 35 में है, 36 map charts की बात करता है, 37 public nature के fact, जो किसी act या notification में है, उनकी बात करता है, और 38 law पे opinion frame करने की बात करता है, यह specific statements हैं, जो specific जगाहों पे दिये गए हैं, यह सब के सब relevant होते हैं, proceeding में, इसके बाद next part जो है, उसके उपर एक subheading लिखे हुई है, how much of a statement is to be proved, अब देखिए, एक सवाल यह आता है, अभी हमने यह देखा, कि यह relevant है, बहुत सारी चीज़े हमने देखी जो कि relevant है, अब जो हम पढ़ने जा रहे है, बेरेक्ट में जो section 39 लिखा है, 39 यह बता रहा है कि कोई भी चीज़ अगर आपको proof करनी है, तो उसका कितना portion आप as an evidence लाएंगे, तो सिर्फ उतना portion आप as an evidence लाएंगे, जो उस particular proceeding के context में relevant है, देखिए, what evidence is to be given when statement forms part of a conversation, document, electronic record, book, और series of letters of paper, मान लेजे आपको कोई particular fact proof करना है, और वो fact एक series of letter में आया है, कई सारे letters हुएं, या फिर एक bulky सी किताब है, जो कि कई volume में है, उसमें से एक particular portion आपके लिए relevant है, तो आप कितना लेके आईए, सिर्फ उतना particular portion, आपको court में पेश करना है, यह कहता है, 39 बिलकुल common sense की बात है यह, so यहां लिखा है, when any statement of which evidence is given forms part of a longer statement, और of a conversation or part of an isolated document, और is contained in a document which forms part of a book, और is contained in part of electronic record, और of a connected series of letters or papers, underline कर लीजिये, evidence shall be given of so much and no more of the statement, conversation, document or electronic record, book or series of letter or papers, as the court, as the court considers necessary in that particular case, to the full understanding of the nature and effect of the statement and of the circumstances under which it was made, तो एक बड़ा conversation है, बड़े statements हैं, कही सारी, या फिर किसी किताब में वो बात आ रही है, तो आपको कितना portion as an evidence लाना पड़ेगा, जितना court के लिए जरूरी है, उस matter को समझने के लिए, आपको उतना portion लाना है as an evidence, जितना court के लिए sufficient हो, कि वो उस matter पे बात understanding अपनी बना पाए, उतना portion relevant है, ये प्री में पूछा जाता है सवाल, section number नहीं पूछा जाता है, बट ये पूछा जाता है, कि अगर जो case में relevant चीज है, वो एक long conversation का part है, तो कितना portion आप लेके आएंगे, तो ध्यान रखिएगा, जितना court की understanding के लिए, जरूरी हो in the opinion of the court, उतना आपको लाना है, इसके बाद next subheading जो है, that is judgments of courts of justice when relevant, अब ये एक separate portion of section है, जो कि आपका है 40 से 44, ये judgment की बात करता है, देखिए, कब एक judgment, court द्वारा दिया हुआ judgment, decree और order, कब एक subsequent proceeding में relevant होगा, एक दिया हुआ judgment, order और decree, किसी court द्वारा दिया हुआ judgment, decree, order, subsequent proceeding में कब relevant होगा, ये बताया गया है, 44 से 44, एक एक section इधर important है, और यहां से questions आते ही आते हैं, बहुत important portion है ये, for the purpose of prelims, सबसे पहले समझेए section 40, किसमें deal करता है, तो section 40 कहता है, previous judgments relevant to bar a second suit or trial, इस section 40 को res judicator भी कहा जाता है, इसके सामने लिख लिजे, res judicator, pre में सीधा ये सवाल आता है, कि res judicator के principle को reflect करने वाला provision Indian evidence act में कौन सा है, the answer is 40, क्यूं है ये, समझ ये जरा, यहां लिखा है, the existence of any judgment order or decree, which by law prevents any courts from taking cognizance of a suit or holding a trial, is a relevant fact, when the question is whether such court ought to take cognizance of such suit or to hold such trial, 40 basically ये कह रहा है, कि जब ऐसी situation है, कि एक court है, जिसे proceeding करना है, या trial करना है, लेकिन वो trial या proceeding तभी कर सकता है, जब वो matter already adjudicated नहीं है, अगर मान लेजिए, ये सवाल है किसी court के सामने, कि जिस matter की proceeding या trial आप करने जा रहे हैं, ये trial या proceeding already हो चुकी है, by another court, so in that case, जिस court ने वो proceeding already कर ली है, या वो trial already कर ली है, उसका दिया हुआ judgment relevant होगा, इस subsequent proceeding में, क्यों relevant होगा, क्योंकि वो same matter पर अगर proceeding हो चुकी है, तो ये जो subsequent court है, ये जो दूसरा वाला court है, वो proceeding नहीं कर पाएगा, इसलिए 41 को कहते हैं, res judicata, क्योंकि res judicata यही कहता है, कि एक matter अगर एक बार decide हो गया है by competent court, तो subsequent court उसको try नहीं करेगा, तो भाई, जब ये question, कोई party अगर ये objection raise कर रहे हैं, कि साब ये matter तो already हो चुका है, वो कैसे proof करेंगे ये बात कि ये matter already हो चुका है, उसके लिए क्या relevant होगा, तो उसके लिए relevant होगा previous court द्वारा दिया हुआ judgment, वो judgment आप ले आईए as an evidence, वो relevant माना जाएगा, दूसरे court में क्या दिखाएगा लाके, क्या चीज़ relevant होगी, previous court का judgment relevant होगा, तो previous court का judgment, subsequent court में या proceeding में कब relevant, किस section के साब से relevant होता है, then the answer is section 40, इसे लिए इसको क्या कहते हैं, res judicator कहते हैं, ठीक, तो ये पहला आपने provision पढ़ा, कि एक judgment कब relevant होता है, इसके बाद बहुत important है, section 41 भी, this is very important, this is one of the provisions, जहां conclusive proof की बात है, मैं आपको already पछली classes में, बहुत अच्छे से ये समझा चुका हूँ, कि conclusive proof होता क्या है, और मैंने आपको बताया था, बहुत ही limited जगे, इस conclusive proof की बात करी गई है, section 41 is one of the thing, तो यहां देखिए 41, relevancy of certain judgments in probate, etc. jurisdiction, 41 बेसिकली बात करता है, judgment in rem की, judgment in rem का मतलब आप समझते हैं, आपने taught contract, बहुत पहले जब आप entrance, entrance की तयारी करते होंगे, पड़ा होगा, कि जो law of contract है, वो deal करता है, right in personim में, और जो taught है, वो deal करता है, right in rem, right in rem का मतलब होता है, against public at large, right in rem का मतलब, public against, तो ऐसे judgments, जो in rem हैं, वो conclusive proof होंगे, उस particular बात का, जो उस judgment में decide करा गया है, पड़िये, फिर मैं आपको इसका relevance, बताता हूँ, relevancy of certain judgment in probity, etc, a final judgment, order or decree of a competent court, in the exercise of, किन किन matters में, इधर से देखो, 3-4 question problems के बनते हैं, सबसे पहला, judgment in rem की बात किस section में है, 41 में, conclusive proof की बात किस section में है, 41 में, किस तरीके के judgments में deal करता है, तो underline करिए probate, फिर है matrimonial, admirality और insolvency, in matters में deal करता है, probate का मतलब होता है, will से related, जब will को certify करता है court, उस प्रोसेडिंग को कहते हैं, probate, matrimonial, आप समझते हैं, husband wife के बीच का matter, admirality मतलब होता है, maritime disputes, जो पानी से related disputes होते हैं, वो admirality और insolvency, आप समझते हैं, bankruptcy, अगर मान लीजे, किसी व्यक्ति को, एक court ने declare कर दिया है, insolvent, तो ये जो judgment है court का, ये इस बात का conclusive proof होगा, कि उस particular point of time पे, ये व्यक्ति insolvent था, सबके against applicable होगा, और ये, ये against होगा, सबके, वोपर applicable, क्योंकि ये judgment in REM की बात कर रहे है, so probate, matrimonial, admirality, और insolvency, jurisdiction, which confers upon, कैसे judgments हैं ये, which confers upon, or takes away from any person, any legal character, or which declares any person, to be entitled, to any such character, or to be entitled, to any specific thing, not as against any specified person, but absolutely, is relevant, when the existence of any such legal character, or the title of any such person, to any such thing, is relevant, ये judgment कैसे हैं, probate से related है, matrimony, mater से related है, admirality से related है, या फिर insolvency से related है, और इसमें जो judgment दिया गया है, वो कैसा है, in REM है, सबके against है, वो, सब पे applicable है, अगर एक व्यक्ति को, एक insolvency court ने, particular point of time पे, insolven डेक्लेर कर दिया है, तो ये उस बात का, conclusive proof होगा, कि उस particular point of time पे, ये व्यक्ति insolven था, कोई legal character assign कर रहा है, वो judgment कैसा है, कोई, वो judgment, कोई legal character assign कर रहा हो, ये legal character ही है, टेक, matrimonial में कोई legal character assign किया हो, और लेकिन importance क्या है, इधर पे important बात क्या है, ये सब के स्तरीके के judgment है, ये सब है judgment in REM, आगे देखिए, ये जो second paragraph इसमें लिखा है, जिस समय वो order, judgment ये decree दी गई थी, उस समय वो legal character उस बंदे का था, इस बात का conclusive proof होगा, उस court का वो judgment, तो court ने जो इन में से किसी court ने, अगर एक judgment दिया है, जिसमें उन्होंने कोई right established किया है, या कोई legal character assign किया है, establish किया है, recognize किया है किसी गटी का, तो ये वो judgment जो है, वो इस बात का conclusive proof होगा, कि उस particular point of time पे, इस वक्ति के उपर, ये legal character था, I hope that is clear, ये है आपका judgment in REM, और यहां से important 3-4 question बनते हैं, काफी important provision ये, है क्योंकि एक तो conclusive proof की बात करता है, judgment in REM की बात करता है, और specific matters पे applicable है, probate, matrimonial, admirality और insolvency, बस इनी पे applicable है, और ये सब judgment in REM के तहत, आते हैं, देखिए judgment in personem जब होता है न, एक बात और यहीं समझ लीजिए, तो 43 आपको समझने में ज़्यादा problem नहीं होगी, क्या होता है, जब judgment in REM होता है, जो सिर्फ दो parties के बीच में है, अगर माल लीजिए, A और B के बीच, एक proceeding हुई, एक land की possession को लेके, जरा इस बात को यहाँ समझ लीजिए, ताकि आप 43 को बहुत अच्छे से comprehend कर पाएं, क्योंकि 43 के आप illustration देखेंगे, तो आपको ऐसा लगेगा, जब आप अपना prudence उसमें लगाएंगे, आपको लगेगा यह तो relevant होना चाहिए, लेकिन वहाँ लिखा रहेगा कि वो relevant नहीं है, सक्क्यूं है, इसका principle यहाँ समझ लीजिए, इसी judgment in rem के साथ, तो आपको clarity रहेगी, देखिए यहाँ जो judgments के अपन बात कर रहे हैं, वो probate है, will से related है, insolvency से related है, matrimonial है या फिर, admirality है, तो यह होते हैं किस तरीके के judgment, judgment in rem, जो सब के against होते हैं, इसलिए यह, अगर मान लिजिए, किनी भी दो parties के बीच में दिया गया है, किनी भी दो parties के बीच में यह declare, मान लिजिए, किसी एक court ने अगर यह declare किया है, कि यह particular वेक्ती insolven है, तो उस point of time पे वेक्ती insolven है, किसी के भी against, इसलिए, यह conclusive proof उस बात के हो जाते हैं, और यह relevant होते हैं, आगे भी, लेकिन, अगर कोई judgment in personem है, दो parties के बीच का, जैसे मान लिजिए, बी ने इस land पे कबजा कर लिया है, बी ने इस piece of land पे कबजा कर लिया है, और ए का कहना है, कि साभ, इसका owner मैं हूँ, या मुझे इसका possession का अधिकार मिलना चाहिए, ए जाता है court के पास, और ए court में जाके, एक suit file करता है, बी के against, for claiming the possession, अब मान लिजिए court कोई भी judgment दे, मान लिजिए court B के favor में judgment दे देता है, मान लिजिए court किसके favor में दे देता है, B के favor में judgment दे देता है, तो क्या ये इस बात का proof भी होगा, क्या आगे, अगर मान लिजिए आगे एक dispute होता है, C और B के बीच, C suit file करता है, B से possession claim करने का, क्योंकि वो एक better title claim कर रहा है, उस piece of land पे, C कह रहा है कि साभ ये land मेरा है, B को हटाइए, अब क्या ये जो पिछला judgment है, जिसमें court ने, ये पिछला judgment, जिसमें court ने, B को दे दी थी possession, क्या ये relevant होगा, इस subsequent judgment में, the answer is no, इस subsequent proceeding में, पिछला वाला नहीं होगा, because it is judgment in person, पर्सनल था, उन दो parties के बीच की बात थी, कि तुमारा दीकार है कि तुमारा है, ये अब यहाँ आगे matter नहीं करेगा, यहाँ relevant नहीं होगा, क्यों, क्योंकि, अब भले आपको logically लग सकता है, क्यार यहाँ आपने assign किया, बट वो सही नहीं है, क्यों, क्योंकि यहाँ क्या decide हुआ है, कि B का title A से better है, इसलिए उसको आपने दिला दी position, लेकिन भाईया C का उससे बहतर हो सकता है, बाद में, चिक, इसलिए यह जो previous judgment है, वो relevant नहीं होता, ऐसे कई सारे example आपको section 43 में देखने को मिलेंगे, अभी हम उन पे आएंगे, ताकि वो आप बड़े आराम से comprehend कर पाएं, इसलिए मैं उसको यहीं बता रहा हूँ, इसके बाद अब देखिए 42, 42 भी थोड़ा इसी तरीके का है, और यहां पे भी public right की बात कर रहे हैं, क्योंकि public right की जहां बात आजाएगी, वो भी in rem के nature की ही बात हो जाती है, 42 यह है, इसके बाद section 43 अपन पढ़ेंगे, और उसके बाद हमें देखना है section 44, इसके सारे section important हैं बाई, prelims में यहां से question आते हैं, important case laws भी बता दीजे, important case laws जहां बहुत ज़्यादा जरूरी है, pre के purpose से, वहां मेंने बताएं हैं, जैसे section 27 में बताएं हैं, confession से related भी बताएं हैं, कुछ और dying declaration में बताएं, जहां बहुत important है, बस वहीं बताएं हैं, बाकी यार हर उसमें अपन नहीं जा पाएंगे, otherwise it will be a very lengthy lecture, फिर तो वो पूरा discussion है, और यह जो अभी provision अपन पढ़ रहे हैं, यहां cases as such बहुत ज़्यादा significant नहीं है, as such बहुत ज़्यादा significant नहीं है, यहां provision से सीधे सीधे problems में question ज़्यादा बनते हैं, अब बात कर रहे हैं, 42 किनकी बात कर रहा है, कि 42 में तो कुछ judgments हमने relevant मान लिये, लेकिन 41 के जो judgments है, वो किस nature के judgment है, जो in-rem nature के judgment है, वो relevant है 41 में, उसके अलावा जो judgment है, previous quote ने दिया हुआ है, किसी दूसरे quote ने दिया हुआ है, वो कब relevant होगा, इसके अलावा कब relevant होगा, वो 42 में दिया है, तो एक specific condition दिया है, इसको देखिए, कि कब judgment 41 के अलावा भी relevant हो सकता है, judgments orders or decrees other than those mentioned in section 41, are relevant, underline कर लीजिए, are relevant if they relate to matters of a public nature, वो किस तरीके के हैं, अगर वो public nature के हैं, judgment जो पहले दिया गया, अगर वो public nature का है, तो वो relevant होगा, क्योंकि public nature वाला भी कैसा है, वो in rem के nature का है, तो कि public right की बात हो रही है, तो वो specifically 2 parties के बीच का नहीं है, क्योंकि अगर वो specifically 2 parties के बीच का judgment है, तो वो subsequent proceeding में कभी relevant नहीं होगा, इसके बहुत सारे illustration 43 में दिये हैं, और इस 43 को जैसा मैंने कहा, comprehend करने में problem बस इसलिए होती है, क्योंकि आपने ये funda नहीं समझा, कि ये वाले 41 में क्यों relevant है, 42 में पुराना वाला judgment क्यों relevant है, वो इसलिए relevant है बेटा, क्योंकि 41 clearly बात कर रहा है, judgment in REM की ही, जिनका impact पूरी जनता जनारदन के लिए होता है, और 42 में आपने देख लिया, किस तरीकी के matter की बात है, public nature की बात है, इसलिए ये relevant है, 42 वाले क्यों relevant है, क्योंकि वो judgment कैसे हैं, public nature के हैं, इसलिए वो relevant हो सकते हैं, subsequent proceeding में, जैसे यहां लिखा है, एक, यह, जो, टेक्स है पहले में वो पढ़ रहा हूं, उसके बाद अपने इस्ट्रेशन पर आएंगे, judgments, orders or decrees other than those mentioned in section 41 are relevant if they relate to a matter of a public nature, relevant to the inquiry, यह भी important है, but such judgments, orders or decrees are not conclusive proof of what which they state, लेकिन यह conclusive proof नहीं होंगे, conclusive proof सिर्फ कौन से होंगे, जो 41 में mention है, और इसमें limited तरीके के judgments की बात है, insolvency, matrimony, admirality, या फिर probate, सिर्फ इनकी बात है, इन specific तरीके की बात है, वो conclusive proof माने जाते हैं, इसके अलावा अगर public nature का कोई question decide हुआ है, किसी suit में, तो वो एक subsequent suit में relevant तो हो सकता है, लेकिन वो conclusive proof नहीं है उस बात का, illustration इसका दिया हुआ है, यहां से prelims में question बनता है, A is used B for trespass in his land, A ने B के against suit file किया है, कि B जो है वो trespass कर रहा है, इस illustration को, जब आप please समझ लीजिए, तो आपको वो context थोड़ा सा समझ में आ जाएगा, कि क्या यह बात चल रही है, this is a piece of land, A claims this piece of land, और B जो है, इसने B के against, A ने B के against एक suit file करा है, और A का कहना है, कि B trespass करता है, trespass कर रहा है इसके land पे, B, यह कहना है A का, So A is used B for trespass on his land, B alleges the existence of a public right of way, over the land which A denies, और B का उसमें क्या contention है, जब A ने B के उपर यह allegation लगा है है, कि तुम trespass कर रहे हो मेरे land में, तो B का यह कहना है, कि साथ जहां से हम जा रहे हैं, this is a public way, this is a public way, इसका कहना है, कि यह public way है, जैसे आपने land के बाहर, आपने कई जगा के देखा होगा ना, plot lot के बाहर, या कई जगाओं पे लिख देते हैं, यह आम रास्ता नहीं है, क्या मतलब है उसका, आम रास्ता मतलब, जैसे कोई particular society है, अब आप उसमें से अधिकार नहीं रखते हैं, पास होके जाने का, अपने shortcut के लिए, तो कि भाया वो, उस society के जो resident है, वो उनका private place है, यू केन नॉट क्लेम अपब, हाँ, अगर वो public way है, किया है, यह तो public way है, और public way है, अगर तो सब के पास जाने का अधिकार है, तो यह जो रास्ता है, यह public way है या नहीं, यह किस तरीके का question है, यह public nature का question है, यह किस तरीके का question है, यह public nature का है, और अगर इस से related कोई previous judgment है, तो वो previous judgment, इस proceeding में relevant हो सकता है, conclusive proof नहीं होगा क्योंकि clearly लिखा है 41 में, लेकिन वो relevant इदर जरूर हो सकता है, illustration exactly आगे वही बात कर रहा है, the existence of a decree in favor of the defendant in a suit by A against C for a trespass, इसके पहले इस A ने already suit file किया था C के against B, same, कि उसके land पे C जो है, ये trespass कर रहा है, और ये जो proceeding 1 थी, ये है proceeding 2, second, subsequent, तो proceeding 1 में अगर defendant के favor में आया है judgment, इसके favor में, इसके favor में मतलब public right claim हो गया, इसके favor में आया मतलब इसको trespass के लिए guilty नहीं पाया गया, क्यों नहीं पाया गया, क्योंकि इसने claim किया था कि public way है वो, तो ये जो previous judgment है, ये relevant तो हो सकता है, बट conclusive proof नहीं है, conclusive proof क्यों नहीं है, क्योंकि conclusive proof से उनको बताया है, जो 41 में दिया है, 42 में उसके अलावा public nature के question जहां deciding उनकी बात है, इसलिए लिखा है, the existence of a decree in favor of the defendant in a suit by A against C for a trespass on the same land in which C elish the existence of the same right of way is relevant, but it is not conclusive proof that the right of way exists, अब C के favor में जो judgment आया था, वो relevant तो है, बट वो इस बात का conclusive proof नहीं होगा इस proceeding में, कि ये जो रास्ता है, ये public way है, conclusive proof नहीं होगा, क्योंकि conclusive proof Indian Evidence Act ने किन-किन को बताया है, सिर्फ और सिर्फ वो specific matters को section 41 में बताया गया है as conclusive proof, I hope 41 और 42 का difference समझ में आया, और यहीं मैंने आपको एक brief about 43 भी बता दिया है, तो अब आईए ज़रा 43 पे, अब 43 कहता है, judgments, etc. other than those mentioned in section 42, 42, अब अभी हमने जो पढ़े, 40 से लेके 42 तक, यहां तक जो judgments हमने पढ़े, यहां हमने पढ़ा कि कब एक previous judgment subsequent proceeding में relevant होगा, यहां हमने हर जगे पढ़ा कि कब एक judgment relevant होगा, कब एक judgment relevant होगा subsequent proceeding में, यह देखा हमने इन तीन provision में, 43 हमें बता रहा है कि previous judgment सिर्फ और सिर्फ relevant होगा, अगर वो इन तीन category में fall कर रहा है तो, या फिर इसके अलावा, 43 क्या बताता है, इसके अलावा, कब relevant हो सकता है, अगर वो judgment अपने आप में fact in issue हो, या फिर कोई relevant fact हो, जरा एक बाद language पढ़िए तो यह अंडरस्टांड इस, judgments, orders or decrees, other than those mentioned in section 40, 41 and 42, are irrelevant, जनरल बाद क्या बोल दी, कि भाईया जो भी previous judgment है, वो आप एक subsequent proceeding में नहीं लाएंगे, प्रूफ करने के लिए, अगर वो 40, 41 और 42 में relevant नहीं है, तो अगर इसके अंदर fall नहीं कर रहा है, तो वो judgment irrelevant है, भले आप यह comprehend कर रहे हो, आपको यह लग रहा हो कि logically तो होना चाहिए, वो नहीं होगा, clearly यह बात कह दी गई है यहां, क्योंकि दो parties, भाई, rule क्या है, इसके बीचे क्यों नहीं होगा, क्योंकि भाई यह दो parties के बीच में जो matter decide हुआ, वो किसी तीसरी party के बीच जब dispute होगा, इन में से एक party का, जब किसी तीसरी party के साथ dispute होगा, तो वो previous judgment relevant नहीं होगा, क्योंकि वो इन personim है, उसका example भी मैंने आपको बता दिया, चिक, तो यही बात 43 केता है, कि कब relevant, जनरल बात तो यह कि previous judgment irrelevant होगा, अगर वो इन तीन category में fall नहीं कर रहा है, तो उसके आगे लिखा है, unless, unless the existence of such judgment order or decree, is a fact in issue, or is relevant under some other provision of act, तो कब relevant होगा, या तो इन में fall करे, या फिर वो judgment अपने आप में fact in issue हो, या फिर कोई relevant fact हो, वो previous judgment अपने आप में fact in issue होना चाहिए, या relevant fact होना चाहिए, तभी relevant होगा, otherwise relevant नहीं होगा, तो 43 ने क्या conclude कर दिया, previous judgment कब relevant होगा, या तो इन तीन category में आजाए, तो relevant होगा, या फिर वो previous judgment खुद अपने आप में, वो judgment अपने आप में fact in issue होगा, relevant fact होना चाहिए, प्रोसीडिंग में, otherwise कोई भी previous judgment हो, वो relevant बिलकुल नहीं होगा, अब देखिए ज़रा, illustrations यहाँ पे जो दिये हुए हैं, मैं बस एकादी पढ़ूँगा, जो दूसरी अलग बातें बता रहे हैं, बस वो, क्योंकि मैंने आपको वो main बात बता दी, कि क्यों relevant नहीं है judgment, क्योंकि वो दो parties के बीच का है, तीसरी party के बीच में वो relevant नहीं होगा, जैसे एक particular judgment, एक particular illustration, आप इसका उठा लेजिए, illustration C, देखिए ज़रा, A prosecutes B for stealing a cow from him, B is convicted, A ने allegation लगाया, किसके against, इसको थोड़ा से समझ लीजे, तो you'll get it, A ने allegation लगाया, B के against, कि B ने इसकी cow चुराई है, और B का क्या हो जाता है, conviction हो जाता है, B is convicted in a proceeding, अब इस proceeding, ये proceeding तो हो गई, A ने allegation लगाया था, कि B ने उसकी गाय चुराई है, और B convicted भी हो गया, ये एक judgment है, conviction का एक judgment है, अब एक subsequent proceeding होती है, इसके बाद, A afterwards, use C for the cow, अब A जो है, ये किसके against suit file कर रहा है, अब A suit file कर रहा है, एक तीसरे विक्ती के against, C के against, और क्या allegation कर रहा है, A afterwards, use C for the cow, which B had sold to him, before his conviction, as between A and C, the judgment against B is irrelevant, देखिए, A ने जो suit file करा है, वो किस चीज़ के लिए किया है, ये मांग रहा है, cow, cow की recovery के लिए, और ये cow कौनसी है, जो B ने इसे sale करी थी, उसके conviction के पहले, B ने एक गाए बेची थी, C को, उसके conviction के पहले, A, C के against suit file कर रहा है, for recovery of that cow, and he is claiming की, वो cow इसकी है, अब आप अगर logically देखेंगे, तो आपको थोड़ा बहुत ऐसा लगेगा ये, कि भाई, B convict हुआ है, cow stealing के लिए, तो हो सकता है, ये वही cow हो, जो उसने C को बेची है, और A सही तो, A जब claim कर रहा है C से, तो ये तो relevant होना चाहिए, कि इसने गाए चुराई थी, बट भाई, आप मुझे एक बात ये बताईए, कि ये जो हमने पढ़ा, और इन में से कोई भी चीज, इस पर्टिकुलर इलस्ट्रेशन पर applicable नहीं है, तो कि ज़रूरी नहीं है, कि ये वही cow हो, ये इस बात के कहीं authenticity बतानी रहा, और इस पर्टिकुलर प्रोविजन में कहीं fall नहीं कर रहा, इसलिए ये judgment relevant नहीं है, ऐसे A, B, C, तीनों में इसी तरीके के illustration दिये है, ये relevant नहीं होते, क्योंकि 43 clearly कहता है, इधर fall करना चाहिए, या fact and issue, या relevant fact होना चाहिए, ठीक, तबी, otherwise नहीं, इसलिए ये relevant नहीं है, इसके बाद देखिए, आगे, जो illustration दिया है D, D को थोड़ा समझ लीजे, क्योंकि D में relevancy की बात है, इसको समझ जीए जरा, A has obtained a decree for the possession of land against B, A ने एक decree obtained करी है B के against, ठीक, possession of land की, C, B's son murders A, जब A के favor में decree आ गई, देखिए dispute था A और B के बीच में एक land का, इसको समझ लीजे जरा, A और B के बीच में एक dispute था, एक land को लेके, decree किसके favor में आ गई, इसके favor में court की एक decree आ गई, इस suit में, अब decree आने के बाद, B का जो लड़का है, B का लड़का है C, ये क्या करता है, C murder कर देता है A का, जान से मार देता है A को, अब C के against जो proceeding चल रही है, C के against जो trial चल रही है, क्या इस trial में, ये जो decree आई थी previous suit में, A के favor में, क्या ये relevant होगी, जब C पे murder की trial चलेगी, तो बताईए ज़रा क्या relevant होगी, बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि 43 में लिखा है, या तो वो आपने, आपमे fact and issue हो, या relevant fact हो, तो क्या ये किसी दूसरे, अभी तक इतनी सारे provisions में, अपनने relevancy पड़ा है, क्या कहीं ये relevant है, ये decree, so the answer is yes, क्योंकि ये decree, C का motive बता रही है, C का motive, क्योंकि उसके पापस है, केस जितलिया था ना, A ने, तो ये जो decree है, ये क्या बता रही है, C का motive, और motive section 8 में relevant होता है, ये आप जानते हैं, कि वो section 8 में relevant होता है, इसलिए यहाँ पे वो relevant हो रहा है, इसके बाद E illustration देखिए, E कह रहा है, A is charged with theft, and with having been previously convicted of theft, A पे कौन सा charge लगा है, theft का, और सिर्फ theft का charge नहीं लगा, जरा समझना, A के उपर, charge लगा है theft, plus previous conviction of theft, क्योंकि जब आप, पहले भी convicted हुए हैं, तो अब आप subsequent trial में, किस लिए liable होंगे, enhanced punishment के लिए होंगे, yes or no, अगर आपने IPC थोड़ा भी, ढंग से पड़ा है, तो you may be knowing this, कि अगर आपने दुबारा वही offense किया है, theft का, और इसके पहले भी आपका previous conviction है, तो दूसरी बार आपके उपर चार्ज कौन सा बनेगा, ये, theft plus previous conviction, अब जब ये चार्ज बन रहा है, theft plus previous conviction, तो ये अपने आप में fact in issue है, fact in issue क्या होता है, जो आपकी liability decide करेगा, तो ये previous conviction, पिछले trial में आपका conviction हुआ, ये अपने आप में fact in issue है, भाई साब, इस अगली trial में, subsequent trial में, ये अपने आप में एक fact in issue है, तो इसी के लिए आपको चार्ज किया गया है, तो इसका जो judgment है, इसका जो judgment है, पुराना, जिसमें ये convict हुआ था, वो यहां relevant होगा, और यही बात यहां लेखी हुई है, कि वो पुराना वाला judgment यहां, relevant होगा, ठीक, I hope you got this, और बागी जो है न, A, B, C, वो बिलकुल उसी बात को convey कर रहे हैं, इसलिए उनको मैं repeat नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आप देखिए, वहाँ simple सी एक बात यह समझने की कोशिश करिए, कि जिस previous judgment की, रेलेवेंसी की, एक जो decided case है, उसकी रेलेवेंसी की, जब यह बात कर रहे हैं, जो ए इलस्ट्रेशन आप पूछना चाह रहे हैं, अखन, बेटा, यह बात समझो प्लीज आप, कि जिस previous judgment की, defamation का suit है, एक वेक्ती ने दो लोगों के, regarding एक statement दिया है, और उसमें संभावना ऐसा लिखा है, कि ऐसी probability है, कि या तो वो दोनों के against false है, दोनों के against true है, तो एक case में अगर यह decide हो गया है, कि वो statement defamatory है, ना तो यह 40 में relevant है, ना 41 में, ना 42 में, public nature की तो बात नहीं है, वो उनका दोनों का private matter था, A और C के बीच में अगर proceeding होई है, वो judgment in personim था, वो in rem नहीं था, उन दोनों के बीच की बात है, और संभावना है, कि दोनों true हो सकते हैं, otherwise, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि 43 clearly क्या कह रहा है, या तो इन तीन में आना चाहिए, या फिर वो fact and issue, या relevant fact होना चाहिए, और वो previous defamation वाला judgment, ना तो fact and issue है, ना relevant fact है, वो कैसे होता है, मैंने दोनों के example बता दिए, कब relevant fact होता है, उसका illustration भी यहाँ दिया है, कब fact and issue होगा, उसका illustration भी यहाँ दिया है, और इन ही से questions आते हैं आपके, इसके बाद देखिए, 44, it is also important, 44 is also important, 44 is also important, so 44 says, fraud or collusion in obtaining judgment or incompetency of court, may be proved, बहुत important है, बहुत common सी बात कह रहा है, थोड़ा समझने की कोशिश करियेगा, any party to a suit or other proceeding, may show that, any judgment order or decree, which is relevant in the section 40, 41, 42, and which has been proved by the adverse party, was delivered by a court, not competent to deliver it, or was obtained by fraud or collusion, अब दानली जहाँ हमने यहाँ पड़ा, कि पिछला judgment, इन तीनों section के हिसाब से, relevant होता है, subsequent proceeding में, माल लेजिए, मेरे against आपके पास कोई judgment है, और वो judgment इन तीनों में से, किसी एक provision में relevant है, और आपने subsequent proceeding, जो मेरे against करी है, उसमें आप इस judgment को, लाना चाहते हैं, तोकि relevant है, 40, 41, 42, तीनों के हिसाब से, relevant हो सकता है, किसी भी एक provision में, अगर वो relevant हो रहा है, और आप अगर वो मेरे against ला रहे हैं, court में proof कर रहे हैं, तो मेरे पास ये chance है, defend करने का, कि अगर मैं court में, subsequent court में, अगर मैं ये proof कर दूँ, कि साब ये judgment ला तो रहे हैं, relevant बता रहे हैं, वो incompetent court ने दिया है, ये मैं proof कर सकता हूँ, अपने defense में, या फिर मैं ये proof कर सकता हूँ, कि ये judgment fraud से, या collision से, obtain किया गया, इमानदारी से judgment ने लिए गया, fraud से ये judgment obtain किया गया है, ये बात में evidence देके, proof कर सकता हूँ, अपने defense में, ये बताया गया है, इस illustration में, ठीक, तो ये एक चीज 44 भी काफी important है, इसको भी आप ध्यान रखियेगा, ठीक, बेटा निकी का doubt है, कि वो matrimonial matter नहीं है, बेटा, adultery का case है, adultery का अगर आप जानते हों, अब तो unconstitutional हो गया है, पहले था, तो it was a matter of the husband, जिस woman ने adultery commit करी है, with another man, वो उसके husband के बीच का, और उस accused के बीच का matter हुआ करता था, कौन उसके लिए prosecution करता था, husband करता था, किस के against करता था, उस man के against, जिसने adultery commit करी है, इसलिए वो उस category का नहीं है, please understand that, तो ये है आपका, previous judgment की relevancy के, regarding, चार provision जो बहुत important है, prelims में direct question भी आते हैं, और क्योंकि इन चीजों को थोड़ा समझना भी जरूरी है, इसलिए हमने उस निगा से इन provisions को देखा है, अब आगे आईए, इसके बाद एक और important concept है, दो, इसमें बहुत detail required नहीं है, कोई ऐसी conceptual चीज नहीं है, जैसे judgment में थोड़ा भूँत था, इधर वैसा नहीं है, simple सी चीज है, expert opinion की बात है, लेकिन, expert opinion तो एक part है उसका, इसकी, actually Indian evidence act, अगर आप follow कर रहे हैं, पिछली तीन class से मेरे साथ, तो एक बात समझेंगा, यह किसी भी act पे applicable होता है, उस chapter का क्या नाम दिया गया है, जिसके अंदर एक particular provisions को club किया है, उस particular subheading को समझना बहुत जरूरी है, जिसके अंदर particular provisions को club किया गया है, अगर आपने वो subheadings बहुत अच्छे से समझ ली, अगर आपने उन chapters के नाम बहुत अच्छे से, उसका context समझ ली आना, तो provision समझने में आपको उतनी समस्या नहीं होंगी, यही best तरीका है लौक बढ़ने का, इसलिए आप 45 के उपर जो subheading ये उसको जरा समझिए, opinions of third persons when relevant, एक तीसरे व्यक्ति का opinion कब relevant होगा एक case में, जैसे माल लीजिया आपके और मेरे बीच की proceeding है, प्रोसीडिंग किसके बीच की है, आपके और मेरे बीच की, इसमें एक तीसरा व्यक्ति, जिसका कोई लेना देना नहीं, वो party नहीं है, वो agent नहीं है, उसने interest जराईने क्या, कोई मतलब नहीं हो उसका, एक तीसरा stranger व्यक्ति, उसका opinion कब matter कर जाएगा, कब relevant होगा, ये अब हम पढ़ने जा रहे हैं, कि एक third person का opinion कब relevant होता है, और ये जो third person है, जिनका opinion relevant होता है, उसमें सबसे important व्यक्ति है expert, एक्सपर्ट का opinion relevant होता है, ये expert कौन है, और क्या होते हैं, इन से related सारी बाते, 44 onwards बताई गई है, तो यहाँ देखिए, provision सारे पढ़ने हैं भाई, बहुत important है, तो सबसे पहले section 44 देखना है आपको, बहुत important है, sorry, 45, section 45, opinions of experts, when the court has to form an opinion upon a point of, किन चीज़ों पर opinion बनाना है, court को ये underline कर लीजे, सीधा सीधा सवाल आता है, कि expert opinion के section में relevant है, तो याद रखिएगा 45, expert कौन होता है, तो उसके लिए देखिए, upon a point of foreign law, or science, or art, or as to identity of handwriting, or finger impression, the opinions upon that point of persons, specifically skilled, in such foreign law, science, or art, or in question as to identity of handwriting, or finger impression, are relevant fact, such persons are called experts, तो expert कौन होते हैं, as per 44, ये एक, sorry, as per 45, ये एक important सवाल है, तो कौन-कौन से expert की बात करी गई है, भाईया, foreign law, science की बात, art की बात, finger prints की बात, या फिर handwriting की बात, ये सारी बातों का जो जानकार है, किस-किस चीज़ का, ये ध्यान रखिएगा, सीधा question आता है, foreign law, science, art, या फिर handwriting, या finger impression, इनका जो expert है, वो expert माना जाता है, इनका expert से क्या मतलब, ये भी सवाल कुछ अच्छे exams में पूछ लिया जाता है, technicality वाला, कि expert मतलब, कोई degree विग्री लेकर रखी हो, वो expert, so the answer is no, skilled होना चाहिए वेक्टी, ये है expert, देखिए, यहां लिखा है clearly, as to identity of handwriting, or finger impression, the opinions upon that point of persons, क्या लिखा है, especially skilled in such foreign law, जो वेक्टी especially skilled है, इन field में वो expert माना जाएगा, especially skilled, जैसे मानली जी एक goldsmith है, जो काफी समय से, उसका काम कर रहा है, एक सुनार है, जो काफी समय से सुने का काम कर रहा है, अगर gold की purity चेक करने के लिए, उसे court में बुलाया जाता है, तो वो expert माना जाएगा, कोई profession से कुछ भी हो, क्या है इदर, कोई qualification की बात नहीं है, person should be skilled in that particular thing, अगर वो skilled है in the opinion of court, उसे expert माना जाएगा, उसका opinion court लेगा, क्योंकि ये कुछ ऐसी specific चीज़े हैं, जिस पर जस्ता आप तो skilled नहीं है, वो उनकी उतनी proficiency नहीं है, इसलिए उस field के किसी expert आदमी को बुला के opinion ले लेते हैं, handwriting या fingerprint आपने movies में, web series में देखा होगा, forensic expert आते हैं, क्योंकि वो science के expert हैं, ballistic experts, bomb-omb के बारे में जो जानकारी रखते हैं, handwriting के बारे में, finger impression के बारे में, ऐसे लोग आके opinion देते हैं, इसलिए उन्हें यहां consider किया जाता है, अखंड का doubt is a skill in profession, और normally भी considered in this provision, मैं सवाल नहीं समझ पा रहा हूँ, skill in profession और normally, इससे मतलब नहीं है, आपका occupation क्या है, आपका profession क्या है, आप इस पर पढ़ेंगे, आपको cases मिल जाएंगे, एक attorney थे वकील साहब, उन्हें handwriting पे काफी काम कर रखा था, काफी पुराने expert थे, तो उनका opinion भी relevant मान लिया गया है, इस पर cases मिल जाएंगे आपको, experience की बात है इदर, कितना आपको सीज का experience है, skill है, इसके बाद 45A, simple है, सिर्फ section number याद रखिएगा, इससे ज़्यादा importance नहीं है, आगे के जो provision है, 45A या 46, इनमें सिर्फ section number ध्यान रखिएगा, 45A है, opinion of examiner of electronic evidence, तो electronic evidence का, जो expert होता है, उसका opinion कहा relevant है, examiner जो होता है, electronic evidence का, उसका opinion relevant है, 45A में, expert opinion 45 में, और examiner of electronic evidence का, opinion 45A में, section number याद रखिएगा, यहाँ से सीधे-सीधे, question आता है, section का, 46 बात करता है, facts bearing upon opinions of expert, अब भाई, expert ने अपना opinion तो दिया, वो opinion तो relevant है, वो facts भले वो fact, otherwise relevant ना हो, लेकिन अगर, किसी expert का, opinion उस एक particular fact को, support कर दे, या उस particular opinion से, जो inconsistent fact है, वो भी relevant होंगे, expert ने अपना opinion तो दे दिया, उस opinion से, अगर कोई inconsistent fact है, या कोई ऐसा fact है, जो उस opinion को support करे, वो भी relevant होगा, और वो relevant होता है, 46 में, इसके बाद 47 पे आईए, this is very important, section 47 is important, 47 बाद करता है, opinion as to handwriting when relevant, handwriting पे किसी third person, देखिए, अब ये सारे section पढ़ते समय, आपको ये जरूर ध्यान रखना है, कि किस subhead के अंदर अपन ये पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं कि एक third party, एक third person का opinion कब relevant होगा, तो handwriting से related भी एक third person का opinion, एक तो हमने expert पढ़ लिया, या तो कोई ऐसा बंदा हो, उस व्यक्ति की handwriting से वाकिफ हो, उसका opinion भी relevant होगा, so 47 क्या कहता है, when the code has to form an opinion as to the person by whom any document was written or signed, underline कर लेजिए, the opinion of any person acquainted with the handwriting of the person by whom it is supposed to be written or signed, that it was or was not written or signed by that person is a relevant fact, किस व्यक्ति का opinion भी, देखिए, अगर माल लेजिए, court में document पेश किया जाता है, और वहाँ सवाल ये है, कि क्या ये मेरे द्वारा, क्या ये नितेश चौबे द्वारा लिखा गया document है, ये सवाल है court के सामने, अब किस-किस का opinion यहां relevant होगा, कोई handwriting expert है, तो उसका opinion relevant हो जाएगा 45 में, या फिर उस हर वेक्ती का opinion relevant हो सकता है section 47 में, जो मेरी handwriting से acquaintance रखता हो, familiar हो, जानता हो, तो आप सब जो इतने दिनों से इस crash course को देख रहे हैं, और देख तो रहे हैं, मज़ा ले रहे हैं, पड़ रहे हैं, number भी आ रहे हैं, concept भी समझ में आ रहा है, लेकिन ना तो वीडियो को like कर रहे हैं, ना कोई comment करके कुछ बताता है, और शायद channel subscribe भी नहीं किया, यह बहुत ही मतलवी सोच है भाई साब, अगर आप ऐसा कर रहे हैं, तो अगर आप इस क्राश कोर्स में observe कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं काफी time से, तो आप मेरी handwriting से acquaintance रखते हैं, आपको पता है कि मेरी handwriting कितनी खुब्सूरा थे, कितना बढ़िया मैं लिखता हूँ इस board पे, तो आपको बुलाया जा सकता कोर्ट में, कभी अगर यह सवाल है कि यह particular document नितेश चौब ने लिखा है या नहीं, तो आपको भी बुलाया जा सकता, आपका opinion वहां relevant होगा, कहां होगा लेकिन आप expert नहीं है handwriting के, आपका opinion relevant होगा 47 में, because you have an acquaintance with my handwriting, आप familiar हैं मेरी handwriting से, ठीक, चलिए, इसके बाद आजाईए 47A, that's again important, 47A भी important है, 47A कहता है, opinion as to electronic signature when relevant, electronic signature से related opinion किसका relevant होगा, तो underline कर लीजिए, third line में लेकिया है, opinion of the certifying authority, तो electronic signature की जो certifying authority होती है, उसका opinion relevant होता है, दोनों चीज़े important है, section number से भी सवाल पूछा जाता है, कि electronic signature से related opinion किस section में दिया है, प्लस किस व्यक्ति का opinion, तो ध्यान रखियेगा certifying authority, that's another important question, इसके बाद 48 है, opinion as to existence of right or custom when relevant, बहुत ज़्यादा important तो नहीं है, ये 48 और 49 दोनों, बट थोड़ा सब ब्रीफ में मैं आपको बता देता हूँ, बस ध्यान रखियेगा, 48 हो चाहे 49 हो, बहुत ज़्यादा important ये दोनों provision नहीं है, 48, opinion as to existence of right or custom when relevant, किसी right या custom की existence को लेके सवाल है, तो कोई भी ऐसा व्यक्ति, जो उस custom के बारे में जानता हो, उसका opinion relevant, बड़े बुजबर नहीं होते हैं, महले के एक दादा, गाओं में ऐसा हुआ करता था, या पुराने थोड़े 90's के दौर में ये हुआ करता था, कि जो सबसे बुड़े दादा होते हैं महले के, वो होते हैं, वो जरूर एक चौराय पे बैठके कहानी सुनाते हैं, कि हमने एक बार भूत देखा था, तो उनका opinion relevant होगा, अब हमने section 30 भी पढ़ा है इसके regarding, कि वहां क्या relevant है, तो that is another thing, क्योंकि ये particular एक head के अंदर आपन पढ़ रहे हैं, कि एक third party, जिसका कोई लिना देना नहीं है suit से, party का उस proceeding से, लेकिन वो क्योंकि उस बात का जानकार है, इसलिए उसका opinion यहां relevant होगा, under 48, चीक, आप एक्जाट्ली अखंडवाई मैं कह रहा था, कि हर गाओं में जादा बुज़ूर्व होते हैं, और कुछ तो इसका दर होते हैं, कि वो ये भी बोल देते हैं, कि हमारी तो लड़ाई हुई थी, कि हम यह बहुत मारा था बुट को, ऐसा भी बोल देते हैं, कम नहीं है भारत की जनता भाई साब, 49, इसके बाद 49 देखी है, opinions are to usage, tenets, etc. when relevant, अब यह किस चीज से related है, usage है, tenets, किसी family के, किसी परिवार, या किसी organization में, क्या custom follow होता है, उससे related अगर, opinion आपको लेना है, when the code has to form an opinion, as to the usage and tenets of any body, of men or family, कि इनके यहां क्या प्रथा है, तो कोई उस family के बारे में, जो जानता हो, उस व्यक्ती का opinion relevant होगा, 49 में, last line में लिखा है, the opinions of persons having special means of knowledge, thereon are relevant facts, तो कोई उस family, उस organization, किसी organization के tenets या usage के बारे में question है, तो जो व्यक्ती उस organization से काफी समय से जोड़ा है, वो जानता होगा कि यहां क्या किस तरीके से होता है, तो ऐसे व्यक्ती का opinion जो है वो relevant होता है section 49 में, इसके बाद है 50 और 50 काफी important है, जैसा मैंने कहा 49 से और 48 से आने की संभावना कम है सवाल, लेकिन भाईया 50 is important, section 50 is really important, 50 भी important है और 51 से भी सवाल पूछा जाता है, यह section number दोनों के important है 50, 51, 50 talks about opinion on relationship when relevant, relationship की बात, जो व्यक्ती को बीच में क्या relation है, है या नहीं है, इस पे किस व्यक्ती, एक थर्ड परसन का opinion कब relevant होगा, तो थर्ड परसन का opinion तब relevant होगा, जब उसके पास कोई means हो इस बात को जानने के, when the court has to form an opinion as to the relationship of one person to another, the opinion expressed by conduct as to the existence of such relationship, और उनके conduct, और W है, और सवाल यह है कि whether they are husband और wife, क्या वो दोनों husband wife हैं, तो कैसे determine करेगा court, एक तो उनके conduct से, कि भाई वो आपने आपको carry करते थे as husband wife, एक तो यह हो सकता है, इसके अलावा लिखा है, by conduct as to the existence of such relationship, or any person who as a member of the family or otherwise, has special means of knowledge on the subject is a relevant fact, या कोई ऐसा व्यक्ति जो उस परिवार से जुड़ा हो, उस उन दोनों व्यक्तियों का family member हो, या कोई special, ऐसा व्यक्ति हो जो उनसे काफी जुड़ा हो, और उसके पास special means on to know, whether they are husband और wife और not, ऐसे किसी भी व्यक्ति का opinion relevant हो सकता है, जो उनसे जुड़ा हो, जो पूरी चीज़ें अपन पढ़ते आएं हैं, इस particular subheading में हम क्या पढ़ रहे हैं, कि कब एक तीसरे व्यक्ति का opinion relevant होता है, कब एक तीसरे व्यक्ति का opinion relevant होता है, जिसका proceeding से खुद कोई लेना देना नहीं है, फिर भी उसका opinion relevant होता है, 51 आपको ये बता रहा है, कि जब भी किसी ऐसे व्यक्ति का opinion अगर relevant है, तो वो grounds जिस पे based है उसका opinion, वो grounds भी relevant होंगे किसमें, कि वो उस opinion तक कैसे पहुँचा, वो भी relevant होगा, whenever the opinion of any living person is relevant, the grounds on which such opinion is based are also relevant, जिसे illustration में बताया है, किसी expert ने अगर अपनी राय दी है, expert का कहना है कि साब ये जो bomb blast हुआ है, और उसके जो मलबा मिला है, इसको देखके समझ में आता है, कि RDX के थूरू किया गया है, अब उसने ये opinion तो दे दिया, कि ये RDX है, इसके ground क्या है इस opinion को hold करने के, तो वो बताएगा कि साब मैंने पहले भी इस तरीके की चीज़ें करी और experiment करा है, मैंने उससे मिर को समझ मैं, तो जिस भी ground पे based उस वेक्टी का opinion है, वो ground भी relevant होंगे, section 51 में, and that is important, section number पूछा जाता है, इसके बाद आईए अगले part पे, अगला part भी बहुत important है, character when relevant, एक व्यक्ती का character कब relevant होगा, चरित्र कब relevant होगा, proceeding में, civil में होगा या नहीं, criminal में होगा या नहीं, अगर होगा तो कब होगा, इससे related provision आपके दिये हुए हैं, 52 से लेके 55 तक, और सारे के सारे section बहुत important है, यहाँ से question पूछे ही जाते हैं, so 52, इसके बाद है आपका section 53 and onwards, एक एक करके अपन देखेंगे यह सारे, बीच में section 53 A भी आएगा, उसके बाद है आपका section 54, फिर है आपका section 55, और यह सब के सब important है, ठीक सबसे पहले देखिए, in civil cases, character to prove conduct imputed irrelevant, 52 clearly कहता है कि civil cases में, जो character है वो relevant नहीं होगा, in civil cases, the fact that the character of any person concerned, is such as to render probable or improbable, any conduct imputed to him, जहां उस व्यक्ती का conduct important है, suit में क्या important है, उस व्यक्ती का conduct, तो conduct को बताने के लिए, आप उसका character proof नहीं करेंगे, character relevant नहीं है, जैसे माल लिजे एक civil proceeding में यह सवाल है, कि साब यह बंदा तो negligent है, यह तो लापरवा व्यक्ती है, इसको proof करने के लिए, आप उसका character proof नहीं करेंगे, character relevant नहीं होगा यहां, is irrelevant except in so far, as such character appears from facts, otherwise relevant, किसी और तरीके से अगर वो relevant है, तो हो सकता है, लेकिन as character, अगर आप उस बात को ला रहे हैं, तो वो relevant नहीं होगा, तो character, अगर conduct से related है, civil proceeding में, अगर conduct का सवाल है, तो वहां character relevant नहीं होगा, यह 52 है, तो generally ध्यान रखियेगा, कि civil proceeding में, जो character के relevancy की बात है, तो वो relevant नहीं होता, under section 52, लेकिन similar, character से ही related, civil proceeding से ही related, एक और provision है, that is section 55, इसलिए इन दोनों को साब देखिए, section 55 देखिए, character as affecting damages, in civil cases, the fact that the character of any person, is such as to affect the amount of damage, which he ought to receive, is relevant, अगर मान लेजिये, character से, जो damage का amount है, वो connected है, वो determine करने के लिए, अगर character important है, तो character relevant होगा, generally civil proceeding में, character important नहीं होगा, अगर conduct की बात है तो, लेकिन अगर damages calculate करने के लिए, character की जरूरत है, तो character relevant हो जाएगा, जैसे मान लेजिये, defamation का suit है, अब defamation, आप कह रहा हैं कि, हमारी विजजती करी है, नितेश सर ने live class में, कि आप video देखते हैं, कि कैसे करें, civil judge का paper clear, कितनी होती है, judge की salary, आप ये video देखते हैं, मैं आपकी विजजती करता हूँ, आप कहते हैं, जाके court में, कि इन्होंने हमारी विजजती करी, ये defamation किया है, तो भाईया, court defamation का suit, आपके favor में, तभी तो decide करेगा, जब आपकी कोई reputation होगी, क्योंकि defamation किसके against हो सकता है, जिस विक्ती की reputation हो, अगर आप मुझसे compensation मागना चाहेंगे, defamation के suit में, तो कितना compensation आपको मिलना चाहिए, ये इस बात विने भर करेगा, कि आपकी कितनी इजजत है, और क्योंकि आप वेरोजगार हैं, तो आप तो negative में चल रहा हैं already, तो अगर quantum decide करने में character relevant है, character की जरूरत है in that case character relevant होगा, अगर damage decide करना है civil proceeding में, तो character important होता है, damage decide करने में अगर तो relevant होगा, ऐसे ही अपनने section 12 भी पढ़ा है अगर आपको यादो, कोई भी ऐसा fact, जो civil court को help करे, damage का quantum decide करने में relevant है, और अगर वो fact character है, तो वो भी relevant है, 55 इस बात को बता रहा है, कि अगर character relevant है कहीं, amount of damage calculate करने में, या amount of damage को अगर affect कर रहा है आपका character, तो वो character suit में relevant हो जाएगा, इसलिए दो civil proceeding की बात करना है, important है, इसके बाद देखिए 53, ये बात करता है, criminal proceeding की, in criminal cases, previous good character relevant, criminal cases में, previous good character relevant होता है, यहां लिखा है, in criminal proceedings, the fact that the person accused, is of a good character, is relevant, अगर आपके against कोई criminal proceeding चल रही है, और defense lawyer आपका जो वकील है, आप accused है, और आपका जो वकील है, अगर वो ये प्रूफ करना चाह रहा है, कि साव, ये तो बढ़िया व्यक्ती है, और इसका आप पुराना conduct देखिए, इसका character देखिए, ये तो पढ़ने लिखने वाला च्छात्र है, ये तो जुडिसरिक तैयारी कर रहा है, ये तो aspirant है, ये रोज भेट के YouTube पे strategy यां देखता है, कि कैसे exam करा जाए, तो ये character relevant होगा, कब होगा, अगर good character बताया जा रहा है, कि ये बढ़िया व्यक्ती है, good character relevant होता है, criminal proceeding में, जहाँ person accused हो, उसका, चीक, इसके बाद देखिए, 54 देख लिजिए इसके connection में, 53 भी उसी criminal से related है, लेकिन 54 connected है, इसलिए उसको पहले देख लिजिए, 53 criminal good character, और फिर 54, criminal की ही बात करता है, 54 कहता है, previous bad character not relevant except in reply, 53 ने कहा, कि previous good character relevant है, कैसा character, good character, अगर accused हैं, और उसका good character proof किया जा रहा है, तो वो relevant है, वो कर सकते हो आप, चीक, लेकिन 54 कहता है, कि साब bad character आपको proof नहीं करना है, bad character, ये नहीं आप, कि मान लिजिए, आपको accused बना के ले जाया गया, किसी criminal case में, वहाँ prosecution ये proof नहीं करेगा, bad character कहां relevant हो जाएगा, तो bad character relevant हो जाएगा, अगर उसी proceeding में, defense lawyer ने good character के evidence दिये है, in that case, bad character proof किया जा सकता है, देखिए, 54 में लिखा है, in criminal proceedings, the fact that the accused person has a bad character is irrelevant, generally ये irrelevant है, कि accused bad character का अदमी है, लेकिन आगे लिखा है, unless evidence has been given, that he has a good character, in which case, it becomes relevant, सीधे, अगर मान लेजिए, prosecution सीधे इस बात के evidence देना चाता है, court में, कि सहाब ये जो accused है, ये चोर उचक का व्यक्ति है, और इसका character ही खराब है, prosecution अपने से नहीं दे सकता, हाँ, लेकिन अगर, by the virtue of section 53, अगर defense ने इस बात के evidence दिये है, कि नई साब ये accused बहुत नेक शरीफ गक्ति है, in that case, prosecution के पास भी अधिकार आ जाएगा, कि वो आपके bad character के भी evidence दे सकता, in that case, bad character, जो है वो, relevant हो जाएगा, and not otherwise, चीक, इसके बाद explanation भी important है, one and two, explanation one कहता है, this section does not apply to cases, in which the bad character of any person, is itself in a fact and issue, अगर वो bad character, अपने आप में fact and issue है, तब तो भाईया, वो relevant हो गई होगा, अब previous conviction is relevant, is evidence of bad character, और bad character के evidence, अगर आपको देना है, तो previous conviction दे सकते हैं, जैसे मानली जीए, defense lawyer कह रहा है, कि साब, या accused तो नेक शरीब व्यक्ती है, अच्छे character का आदमी है, ऐसे में prosecution, अगर ये proof करना चाता है, कि नहीं साब, ये bad character का आदमी है, तो evidence में क्या दे सकता है, उसके against को, अगर previous judgment है, बहुत ज़ादा important provision है, अपने आप में, evidence of character, और previous sexual experience, not relevant in certain cases, जितने भी sexual offenses है, जहां consent का question है, victim के consent का जहां question है, वहाँ उस victim का previous sexual experience, कभी भी relevant नहीं होगा, in a prosecution for an offense, under section 354, 54 है, और सारे sexual offenses यहां दिया है, रेप and all, आगे लेखा है, where the question of consent is an issue, question क्या है, consent का, क्योंकि rape में, अगर consent है, वो मेन का, तो वो offense नहीं है, अगर without consent है, तो offense है, तो जहां भी consent का issue है, evidence of the character of the victim, victim के character के evidence नहीं दिया सकते, evidence of the character of the victim, or of such persons, previous sexual experience with any person, shall not be relevant, on the issue of such consent, of the quality of consent, वो relevant नहीं होंगे, तो sexual offenses में, victim का character, या previous sexual experience, relevant नहीं होगा, जहां consent का question है, अगर आपने pink movie देखी है, तो आपने ये चीज़ देखी होगी, कि इस बात से, वहाँ पे जो, अमिताब बच्चन जी वकील वने है, वो यही proof करना चाहते हैं, कि भया previous experience, कुछ भी हो इससे मतलब नहीं है, prosecution के पास यादिकार, sorry, defense lawyer के पास यादिकार बिल्कुल नहीं होगा, कि जहां rape का accused है कोई, तो वो victim के उपर ही allegations लगाएं, कि ये तो इसी तरीके की है, ये woman या इसके तो पहले भी sexual experiences रहें, ये सब relevant नहीं होगा, इसके आप evidences नहीं देंगे, ठीक तो ये relevant नहीं होगा, और code बिल्कुल मना कर सकता है, कि भाई साब ये चीज relevant नहीं है, इसे लिए आप इसको proof नहीं करेंगे, ये हो गया आपका relevancy का chapter समा, and I hope you got the idea, कि इस पूरे part में basically, not only the chapter second, बट इस पूरे part में हम क्या पढ़ रहे थे, हम पढ़ रहे थे relevancy, कि कब एक fact relevant होगा, क्योंकि fact अगर relevant है, तभी उसको proof किया जा सकता है, code में तभी उसे proof करने के evidences, code entertain करेगा, otherwise, code entertain नहीं करेगा, तो ये हमने पढ़ा इस part में, अब part 2 हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, तो part 2 के बारे में, मैंने आपको पहली जो introductory class थी, उसी में बताया था, कि जैसे हमने part 1 में पढ़ा है, कि क्या relevant है, क्या नहीं, क्योंकि जो relevant है, उसी के evidence दिये जाएंगे, ऐसे ही part 2 आपको ये बताता है, कि कोई भी चीज, आपने ये तो देख लिया, कि हाँ ये fact relevant है, relevant है या नहीं, उसको proof कैसे किया जाएगा, क्योंकि proved की definition भी हमने पढ़ ली, कब कहा जाता है कि ये fact proof हो गया, जब आप court को उसकी existence का belief करा दे, अब वो belief कराने के लिए, आप किस तरीके के evidences लाएंगे, कोई particular fact कैसे proof होगा, ये सारी बातें अब हम पढ़ेंगे अगले पार्ट में, that is part 2 on proof, और ये start होता है chapter 3 से, और chapter 3 की heading अगर आप देख पा रहे हैं, बेरिक में लिखी होई है, तो लिखा है facts which need not be proved, सबसे पहले इस part में ये बताया है, उन facts के बारे में बताया है, जिनने proof करने की जरुत ही नहीं है, देखिए, fact relevant है या नहीं, ये कहां से पता चलेगा, part 1 से पता चलेगा, और fact को proof कैसे करना है, ये कहां से पता चलेगा, part 2 से, तो part 2 का पहला chapter तो ये बता रहा है, कि वो कौन से facts हैं, जो अगर relevant है एक proceeding में, उन्हें आपको proof करने की जरुरत नहीं है, court already उन्हें presume कर लेगा, जो party वो fact, जिसकी responsibility है proof करने की, उसे evidence देने की जरुरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि court already उन्हें proved मानता है, court उसमें already believe करता है, वो कौन से facts हैं, जिन्हें आपको proof करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, उसके बारे में यहां दिया हुआ है, section 56 देखिए, facts judicially noticeable need not be proved, no fact of which the court will take judicial notice need to be proved, वो सारे facts जिनका judicial notice court लेता है, वो सारे facts जिनका court judicial notice लेगा, उन्हें आपको proof करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, उसके लिए आपको evidences देने की जरुरत नहीं पड़ेगी, court क्योंकि already notice लेता है, court उन्हें already proved मानता है, इसलिए उनकों आपको proof करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, आप 56 नहीं यह तो बोल दिया, कि court उन facts को आपको court में प्रुर्व करने की जरुरत नहीं पड़ेगी, जिनका court judicial notice लेता है, कौन से हैं वो facts जिनका court judicial notice लेगा, यह बताया गया है अगले provision में, जो की है 57, तो इस चीज़ से related देखिये, तीन provision अपन पड़ने जा रहे हैं, तो 56 ने यह बता दिया, कि वो facts जिनका court judicial notice लेगा, उन्हें आपको प्रूफ करने की जरुरत नहीं है, 57 बता रहा है, वो कौन से facts हैं, जिनका court को judicial notice लेना है, उसकी list दी है, यह provision, यह section number बहुत important है, 56 भी बहुत important है और 57 भी, वो facts जिनका court को judicial notice लेना है, कि सेक्शन में दिये हैं, सीधे-सीधे यह सवाल पूछा जाता है, the court shall take judicial notice of the following facts, एक बस सरसारी निगा से इन्हें देख लेजे, याद करने की जरुरत नहीं है, यह common sense की चीज़े है, एक बार बस read-out आप इसको कर लेंगे, एक दो को आप समझ जाएंगे, यह कौन सी चीज़े है, जैसे आप देखिए, first में लिखा है, all laws in force in the territory of India, भारत में जितने भी law force में है, आप भाई साब, Indian Contract Act के section 27 में लिखा है, कि जो agreements in restraint of trade profession business हैं, वो void होंगे, यह बात आपको proof करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि court इसका already judicial notice लेगा, because it is a law in India, ऐसे बहुत सारे common sense की चीज़ें यहाँ पर लिखे हुई है, एक बार बस एक बार superficially reading कर लीजे, that is sufficient, question किस का आता है, section का number का आता है इदर से, इसके बाद 58 देखिए, यह बहुत important है, facts admitted need not be proved, हमने कल admission पढ़ा था, admission कौन सा पढ़ा था हमने, 17 से 20 वाला, 17 से 20 वाला admission कैसा है, extra judicial admission है कली बताया था, judicial admission की बात किदर करी गई है, तो 58 में करी गई है judicial admission, judicial admission मतलब, जो court के सामने हुआ हूँ, जो जस्ताप के सामने हुआ हूँ, वो admission है judicial, 58 उसकी बात करता है, और अगर party ने कोई fact admit कर लिया है, तो उसे आपको proof करने की जरूरत नहीं है, CPC पढ़ा है आपने, CPC में भी हमने आपको, हमने यह चीज़ने discuss करी है, कि जब एक party ने कोई fact alleged किया है, दूसरी party ने अगर उससे admit कर लिया, खुदी मान लिया, तो फिर उससे proof करने की जरूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी court के पास option है, वो चाहे तो बोल सकता है proof करने के लिए, 58, facts admitted need not be proved, no fact need to be proved in any proceeding, which the parties there to or their agents agree to admit at the hearing, of which before the hearing they agree to admit by any writing under their hands, or which by any rule of pleading, in force at the time they are deemed to have admitted by the pleadings, यह सब CPC में पढ़ा है अपनने भाज साहब, order, rule, number भी मैंने आपको का था, याद रखना है, कि facts को admit करने वाला rule कौन सा है, और documents को admit करने के लिए, जो notice दिया जाता है, वो भी important है, तो यह सारी कहानी CPC में अपना अल्रेटी पढ़ चुके हैं, तो वो facts जो pleading के through या otherwise, admit कर लेती है party, उसको proof करने की जरूरत नहीं है, लेकिन इसका provise जो important है, जो कहता है, provided that the court may in its discretion, require the facts admitted to be proved otherwise than by such admission, court चाहे, तो उन्हें भी proof करा सकता है, जनरल बात लिए कि proof करने की जरूरत नहीं है, लेकिन court अगर चाहे, तो वो बोल सकता है, proof करने के लिए, court का discretion है ये, कि वो admit करता है या नहीं करता, court चाहे, तो वो तबारा बोल भी सकता है, कि आप इन्हें proof करिये, भले ही दूसरी party इन्हें admit कर लिया हो, उसके बाद भी court बोल सकता है, कि आप इन्हें proof करिये, इसके बाद आईए next chapter, अब ये होगया आपका एक particular chapter, जिसमें तीन बातें, वो उन facts की बात कर रहे थे अपन, जिन्हें proof करने की ही ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम अभी कौन सा part पढ़ रहे हैं, हम अब पढ़ रहे हैं, कि किसी भी fact को कैसे proof करा जाएगा, तो उसके पहले chapter में अपन ने पढ़ लिया, कि वो कौन से factor जिन्हें proof करने की ज़रूरत ही नहीं है, तो 56 ने बोला कि वो facts जो जिनका court judicial notice लेगा, उन्हें approve करने की ज़रूरत नहीं है, और 57 ने बता दिया कौन से वो facts हैं जिनका court judicial notice लेता है, और 58 ने बता दिया वो facts जो party ने admit कर लिये हैं, उन्हें approve करने की ज़रूरत नहीं है, अब आईए अगले chapter की तरफ, that is chapter 4 of oral evidence. Sorry, जैसा आप चांदे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं इस पार्ट में कि कोई भी चीज, कोई भी fact कैसे proof किया जाएगा, प्रूफ करने के लिए आप क्या देते हैं, evidence देते हैं, yes or no, ये सारी कहानी मैं पहली क्लास में समझा चुका हूँ, आपको Indian Evidence Act के, पहली क्लास में ये सब हमने समझ लिया था, evidence क्या है, proof क्या होता है, fact क्या होता है, fact and issue क्या होता है, relevant fact क्या होता है, तो भाई आप evidences किस बात के देते हैं, facts को proof करने के, किसी fake fact को proof करना है, अगर आपको, तो उसके लिए किस तरीके का evidence आपको लेके आना है, ये अब हम पढ़ने जा रहे हैं, क्योंकि evidence की definition में भी हमने देखा था, evidence दो तरीके के होते हैं, oral और documentary, oral evidence क्या होता है, जब भी कोई व्यक्ती, court में आके testimony, statement देता है, कोई witness अपना, उसको कहते हैं oral evidence, और जब court के inspection के लिए, कोई document court में submit किया जाता है, उसको कहा जाता है, documentary evidence, तो oral evidence अगर किसी चीज़ का देना है, तो वो कैसा, कौन सा evidence होना चाहिए, तो evidence का एक categorization और है, direct और indirect, primary और secondary, तो यहाँ पे कहा गया है, section 60 बताता है, कि oral evidence अगर आप दे रहे हैं, तो वो हमेशा कैसा होना चाहिए, direct होना चाहिए, और direct का उल्टा इधर होता है, year से, उसके बारे माँ बात करते हैं, देखिए ज़रा 59 provision देखिए, proof of facts by oral evidence, अगर किसी fact को आपको proof करना है, oral evidence है, तो वो कौन से facts हैं, जिनको oral evidence से proof किया जा सकता है, तो section 59 कहता है, all facts, except the contents of document, this is very important, इसके बारे में मैंने, पहले भी बताया था, admissions जब पढ़ रहे थे, वहाँ भी इसकी अपनने बात करी थी, कि अगर किसी document का content proof करना है, तो एक document का, जैसे आपके और मेरे बीच में अगर मान लीजी एक contract है, तो उसका content अगर proof करना है, तो आपको documentary evidence ही देना पड़ेगा, उसका आप oral evidence नहीं लाएंगे, general rule ये कहता है, दो there may be exceptions as well, तो जब भी आपको document का content proof करना है, उसका आप oral evidence नहीं देंगे, इसके अलावा किसी भी fact को proof करने के लिए, आप oral evidence court में ला सकते हैं, जीक, किसी भी fact को proof करने के लिए, आप oral evidence ला सकते हैं, except content of document, ये ध्यान रखिएगा 59, 60 बताता है, oral evidence must be direct, 60 कह रहा है कि भाई साब, अगर हम oral evidence की बात कर रहे हैं, oral evidence की बात कर रहे हैं, oral evidence की मतलब वो व्यक्ति आ रहा है, जिसने किसी fact को खुद देखा या सुना है, उसको कहते हैं direct, देखिए oral evidence कितने तरीके से दिया जा सकता, या तो वो direct हो सकता है, या फिर जो direct नहीं होता है, उसको कहा जाता है, here से, और here से admissible नहीं है, direct evidence ही admissible है, oral evidence का, direct कब होता है, देखिए, oral evidence must in all cases, whatever, be direct, that is to say, कब होगा direct, if it refers to a fact which could be seen, it must be the evidence of a witness who says he saw it, अगर कोई ऐसा evidence है, oral evidence, भाई, fact क्या होता है, which can be perceived by sense, evidence आप किसका देते हैं, fact का देते हैं, कोई ऐसा fact है, जिसे देखा जा सकता है, उसका oral evidence देने के लिए, code में किसको बलाया जाएगा, उसी व्यक्ति को बलाया जाएगा, जिसने खुद वो देखा हो, अगर हम code में ये प्रूफ करना चाह रहे हैं, कि मैंने Friday को 9 बजे evidence की class live ली थी, इसका oral evidence देने के लिए किसे बुलाया जा सकता है, जिसने खुद वो live class देखी हो, खुद जिसने परसीव किया हो census से, वो ही evidence दे सकता oral और इसको कहते हैं direct, आगर किसी ऐसी चीज़ का, किसी ऐसे fact का evidence देखा है, जैसे सुना जा सकता है, तो उसी व्यक्ति को बुलाया जाएगा evidence देने के लिए, जिसने खुद सुना है, उसी को बुलाया जाएगा, तो ऐसा हर व्यक्ति, जिसने खुद अपने census से उस fact को परसीव किया है, वही आके oral testimony देगा court में, इसको कहते हैं direct, इसका opposite होता है here से, here से क्या होता है, आपने खुद नहीं देखा, आपने किसी से सुना, जैसे माल लीजे, आपने खुद लाइव नहीं देखा, आपके दोस्त ने बताया, कि यार आज class हुई थी evidence की, यह लेके YouTube channel पे, और 9 बज़े से live class हुई थी, मैंने देखी थी, यह आपने अपने एक दोस्त को बताया, क्या आपका वो दोस्त कोर्ट में आके testimony दे सकता है, इस बात की, कि हाँ 9 बज़े live class हुई थी, क्योंकि मुझे मेरे दोस्त ने बताया था, यह direct evidence नहीं है, उसने खुद नहीं देखी, उसने किसी से सुना, उसने अपने दोस्त, उसने आप से सुना है, यहां से बहुत important है section 60, इससे सवाल आते हैं, यह पूछा जाता है कि oral evidence हमेशा direct होगा, यह किस section में लिखा है, और direct का मतलब क्या होता है, दोनों सवाल पूछे जाते हैं, इसलिए बहुत important है, ठीक, बहुत important है, यह provision, प्रोवाईजोस भी इसके जरूर पढ़ियेगा, यहां से भी सवाल बनते हैं, तो कोई बहुत technicality नहीं हो उनमें, बट फिर भी पढ़ियेगा, इसके बाद आईए chapter 5 of documentary evidence, तो यह बात थी oral evidence की, कि oral evidence हमेशा कैसा होगा, direct होगा, ऐसे ही जब हम बात करते हैं, documentary evidence की, जब हम बात करते हैं, documentary evidence की, तो यह भी दो तरीके का हो सकता है, documentary evidence भी दो तरीके का होता है, एक होता है आपका primary, और दूसरा होता है, secondary, documentary evidence कैसा हो सकता है, primary हो सकता है, या फिर secondary हो सकता है, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, so 61 कहता है, proof of contents of documents, the contents of documents may be proved, देखिए, क्योंकि 59 में clearly लिखा है, कि आप oral evidence से कुछ भी proof कर सकते हैं, except content of a document, तो content of document अगर आपको proof करना है, तो कैसे करना है, documentary evidence, और वो documentary कैसा होना चाहिए, या तो primary या secondary, यहां लिखा है, the contents of documents may be proved, either by primary और by secondary, या तो primary से proof कर सकते हुआ, content of document, या फिर आप secondary से proof कर सकते हुआ, लेकिन secondary कुछी जगे allowed है, expressly एक provision यहाँ पर है, जो बताएगा कि कब secondary evidence admissible होगा, सिर्फ उन circumstances में secondary allowed होगा, otherwise तो primary से ही करना है, तो general rule is this की primary से ही करना है, जहाँ allowed है, बस वहाँ secondary कर सकते हैं आप, अब provision देखिए इस से related, तो 62 और 63 बताते हैं, primary evidence और secondary evidence के बारे में, 62 बताता है primary evidence और 63 बताता है secondary evidence, क्या होते हैं primary evidence का वे एक document के किस evidence को आप primary कहेंगे, किसको secondary, ये section भी important है, section number के भी सवाल आते हैं, प्लस ये भी सवाल आता है, कि, इसी दे illustration दे दिया जाता है, कि ये बताईए primary evidence है, secondary, उसको ज़रा समझिएगा, ध्यान से सुनिएगा, बेरेक्ट में साथ-साथ follow करते जाईए, सो primary evidence की जहां बात करी जाए, तो primary evidence means the document itself produced for the inspection of the court, सबसे बढ़िया primary evidence तो क्या है, primary evidence मतलब वो document itself, अगर आप कह रहें कि आपके और मेरे बीच एक return contract हुआ है, तो वो contract ले आईए court में, वो original contract ले आईए आप तो, इसके अलाबा explanation में भी कुछ बताई गए है, primary evidence, ध्यान से सुनियागा इन्हें, वेर अ document is executed in several parts, इच पार्ट is primary evidence of the document, अगर एक document अलग-अलग parts में बनाया गया, part 1, part 2, part 3, जैसे मान लिजे हमारे बीच में एक deed है, उसमें कई सारे parts बने, पहले part 1 बना, उसमें कुछ चीज़ों के बारे में लिखा गया, फिर उसका एक part 2 भी आया, part 3 भी आया, original contract है, लेकिन वो तीन parts में बना है, तो वो तीनो primary evidence होंगे, तो जहां several parts में execute किया गया है, वो original part primary evidence है, फिर देखिए, where a document is executed in counterpart, each counterpart being executed by one or some of the parties only, each counterpart is primary evidence as against the parties executing it, इसको जरा समझ लीजेगा, कई बार aspirants को समस्या होती, इस बात को समझने में, देखिए counterpart होता क्या है, पहले ये समझ ये, जैसे माल लीजे, दो parties हैं, A और B, counterpart में कब बनाया जाता है, जब उस document की, दो copies होती है, और अलग-अलग व्यक्ति उस पे sign कर रहा है, जैसे एक copy है, ये, ये green वाली एक copy है, इस पे sign किसने करे, A ने sign करे, और एक दूसरी copy है, जो की ये है, और इस पे sign किसने करे, इस पे sign करे, B ने, B ने इदर अपना signature कर दिया, और ये जो एक copy है, इस पे A ने अपना signature कर दिया, counterpart ये होता है, कि एक copy पे इसने sign कर दिया, एक copy पे ये, उसके बाद होता क्या है, ये वाली जो copy है, ये किसको दे दी जाती है, इसको दे दी जाती है, और जिसको execute A ने किया, ये दे दी जाएगी B को, ये होता है counterpart, जो A ने execute करी, वो कौन रखेगा B, जो B ने execute करी, वो कौन रखेगा A, दोनोंने एक एक part, क्योंकि counterpart मतलब एक एक part, दोनोंने execute किया है, अब कौनसा part, किसके against primary evidence होगा, तो जिस party ने, जो part execute किया है, वो उसके against primary evidence होगा, जिस party ने, जो part execute किया है, वो उसके against primary evidence होगा, अगर B को, अगर B को, ये document proof करना है, court में, तो B primary evidence के तहत, कौनसी वाली copy लाएगा, जो A ने sign करी थी, हरी वाली, B को अगर A के against, इस document को proof करना है, तो B primary evidence में, कौनसी copy लाएगा, ये वाली copy लाएगा, और अगर A को proof करना है, तो वो, वो copy लाएगा, जो B ने sign करी, वो B के against primary होगी, जिस व्यक्ति ने, जिस copy को sign किया है, वो उसके against primary document है, यही यहाँ explanation में लिखा है, एक बार दोबारा पढ़िये, जिस ने जो पार्ट एग्जिक्यूट किया, वो वाला पार्ट उसके against primary evidence माना जाएगा, I hope you got this, बता दिया बटा, बन को बता दिया example देके बता दिया, मैंने primary counterpart, मुझे खतम तो करने दिया करी अपना, मुझे पता है कहां आपको example देना है, कहां नहीं देना है, यह generally confused होते हैं बच्चे, इस पैसे की लिए यह मैं आपको, इलॉस्ट्रेशन से बता रहा हूं, I hope that is clear, अब आईए इसके बाद देखिए explanation 2, यहां से भी सवाल पूछे जाते हैं, वेर अनमबर अफ डॉक्युमेंट्स आर ओल मेड बाई वन यूनिफॉर्म प्रोसेस, बहुत अगर मान लिजिए, नमबर अफ डॉक्युमेंट्स कई सारे डॉक्युमेंट्स बनाए गये हैं, बाई वन यूनिफॉर्म प्रोसेस, अगर डॉक्युमेंट्स से बनाया गया है, जैसे एक डॉक्युमेंट्स बना और पहली बार में ही उसके पाँच कॉपी अलग अलग निकाल ले गई, सेम बार में ही अलग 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 पाँच डॉक्युमेंट्स वो निकाले गए, तो जो भी यूनिफॉर्म प्रोसेस से निकाला गया है, वो प्राइमरी है, लेकिन अब जो ये यूनिफॉर्म प्रोसेस से डॉक्युमेंट्स निकला, अगर आप इसकी फोटो कॉपी कराते हैं, तो वो फोटो कॉपी सेकेंडरी एविडेंस होगा, यूनिफॉर्म प्रोसेस से जो निकला है, चाहे वो छितोग्राफी के थRU हो, फोटोग्राफी के थRU हो, या फिर केसी और प्रिंटिंग फॉर्म में हो, जहां यूनिफॉर्म प्रोसेस से मल्टिपल डॉक्युमेंट दिये गए हैं, प्रोडूस किये गए हैं, वो सब प्राइमरी एविडेंस होते हैं, एक तूसरे के अगेंस्ट इसके बाद अब secondary पे आईए तो भया primary बहुत simple है या तो वो document खुद primary है या फिर counter signed है तो जिसने execute किया उसके against वो primary document है या फिर अगर uniform process से निकाले गए है फोटोग्राफी लिथोग्राफी या प्रिंटिंग में तो वो सब के सब primary है इसके बाद अब secondary की अगर अपन बात करें तो यहाँ देखिए secondary evidence means and include secondary evidence में क्या include होता है certified copies given under the provisions here and after content अब यह आपको बताया है कि जितने भी public documents होते हैं उनकी certified copy ली जाती है मान लेजे कोई public document है नगर निगम का कोई document है उसका आपको copy चाहिए तो आप वहाँ जाएंगे वहाँ जो required fees है वो देंगे और वो जो officer है concerned वो उसकी copy करके certified करेगा कि यह उस original document की authentic copy है ऐसा certified करके आपको वह copy देता उसको कहते है certified copy तो किसी भी document की जो certified copy होती है वो कैसा evidence होती है वो secondary evidence होती है इसके बात second देखिए copies made from the original by mechanical process which in themselves ensure the accuracy of the copy किसे भी mechanical process से original से आपने mechanical process से निकाली है जो उसकी authenticity ensure करे photocopy basically original document की आपने चार photocopy निकाली तो वो जो photocopy है वो secondary evidence है उस document के content का क्योंकि वो photocopy है uniform process से पहली बार में जो copies निकली थी वो सब primary है लेकिन एक original document की अगर आपने फिर photocopy कराई है तो वो उसका secondary evidence है and copies compared with such copies या फिर आपने वो mechanical process से निकाली हुई एक copy है photocopy है आपने उसकी एक copy और बनाई है और उसको compare कर लिया है तो वो भी secondary copy का काम करेगी भले वो mechanical process से नहीं है वो कैसे भी बनाई गई हो अगर उसको आपने compare कर लिया है with a photocopy of the original document that will also be a secondary evidence इसके बाद third देखिए copies made from or compared with the original अगर original document से किसी copy को आपने compare कर लिया है तो वो भी secondary evidence हो गया वो copy भी secondary evidence हो गई या फिर original से ही आपने बनाई है भले mechanical process से नहीं हो handwritten हो लेकिन original से अगर आपने बनाई है या फिर उसके साथ compare किया है दोनों cases में वो secondary evidence माना जाएगा fourth देखिए counterparts of document as against the parties who did not execute them counterpart वाली बात अपनने अभी करी थी भाई यहाँ पे primary कौन सा है अब B के against primary कौन सा है जो उसने execute किया तो B के against secondary कौन सा होगा जो उसने खुद execute नहीं किया है जो A ने execute किया यह वाला यह हरा वाला B के against secondary होगा B के against primary कौन सा होगा जो उसने खुद execute किया सफेद वाला इसके against secondary कौन सा होगा जो इसने execute नहीं किया इसने कौन सा part execute नहीं किया था यह वाला तो यह इसके against secondary होगा यह यहाँ पर लिखा है counterfeit of document as against the parties who did not execute them इसके बाद फिफ्ट देखिए oral accounts of the contents of a document given by some person who has himself seen it अगर कोई हमने कहा था generally sorry हमने कहा था generally document के content का oral evidence नहीं लिया जाएगा लेकिन अगर वो oral evidence अपने आप में secondary evidence है तो दे सकते है यह क्या है oral कब होगा oral account कब होगा secondary evidence जब कोई ऐसा वेक्ती दे oral account जिसने वो document खुद देखा है कोई ऐसा वेक्ती जिसने मेरे और आपके बीच का contract खुद देखा था पढ़ा था वो जाकि अगर oral account दे रहा है उस document का तो that is considered as a secondary evidence of that original document चीक I hope that is clear समझ में आ रहा है ना भाई आप समझते जाईए एक्जामपल में दे तो रहा हूँ आपको mechanical certified copy मैंने पूरा आपको समझा दिया second point में मैंने आपको ये बता दिया कि mechanical process से जो बनी है ऐसी process से जो अपने आप में authenticity ensure करता है आप अपनी original mark sheet ले गए उसकी आपने 5 photocopy निकाली वो 5 copy ये हो गया real example ये भी real नहीं है इसके अलावा अगर आपने mechanical process से नहीं बनाई है लेकिन जो original document था उसको देख के prepare करी गई है भले ही वो manually बनाई गई हो लेकिन original document को देख के बनाई गई है तो वो भी secondary है अगर वो देख के नहीं बनी है आपने बना ली original की एक copy और फिर उसको compare कर लिया तो वो copy भी secondary हो गई आपकी ये सब secondary है या फिर उसका oral account हो जाए और counterpart तो मैंने आपको यहां बता ही दिया चीक इसके बात देखिए इसकी illustrations भी पढ़िएगा exactly वो बात आपको communicate हो जाएगी जो मैं बता रहा हूँ यहां पर भी illustrations दिये हुए है वो जो compare करने वाली बात है उससे related C है जो की बहुत important है जरा C पर आईए a copy transcript from a copy but afterwards compared with the original is secondary evidence आपने एक copy से ही एक copy बनाई transcript मतलब हाथ से original document की एक copy थी उस copy को देख के आपने manually एक copy बनाई अब जब तक आप उसको original से compare नहीं करते वो secondary evidence नहीं होगा अगर आप उसको copy से ही compare कर रहे हैं handwritten बनी हुई तो वो नहीं होगा उसको जब आप original से copy करेंगे तब वो secondary evidence होगा यह आगे लिखा है but the copy not so compared is not secondary evidence of the original although the copy from which it was transcript was compared with the original अगर transcript है manually बनाई गई copy है copy से बनाई अगर आपने original से बनाई manually तब तो वो secondary है अगर original से बनी है लेकिन आपने एक already photocopy थी आपके पास उससे आपने transcript करी तो फिर उसको original से compare करना ज़रूरी है otherwise वो relevant या वो secondary evidence नहीं माना जाएगा बहुत simple सी बात है बस थोड़ा अंगलेजी में लिखा और आप थोड़ा common sense इस्तिमाल नहीं करते हैं बस अगर simple सी बात है transcript अगर original से है तब तो वो secondary हो गई evidence उसमें कोई doubt ही नहीं है या आपने transcript करके original के साथ compare कर लिया तो भी वो secondary हो गई लेकिन आपने original document से देखके नहीं बनाई आपने copy देखके बनाई copy देखके अगर आपने transcript copy बनाई है तो फिर उसको original से compare करना जरूरी है तब ही वो secondary evidence माना जाएगा otherwise नहीं माना जाएगा बस इतना है चीक इसके बाद आई यह 64 proof of documents by primary evidence अब देखिए हमने भले ही 61 में यह लेखा था कि content of document primary secondary से हो सकता है लेकिन 64 आपका कहता है proof of documents by primary evidence documents must be proved by primary evidence except in the cases here and after mentioned तो document को अगर आपको proof करना है तो document generally किस से proof होगा primary evidence से ही proof होगा secondary से सिर्फ तब proof कर सकते है जब वो section 65 में mention हो अगर section 65 में mention हो तभी आप तभी आप secondary evidence दे सकते हैं otherwise आपको primary ही लाना पड़ेगा secondary सिर्फ exceptional cases में allowed है जो बताये गए 65 में section number भी बहुत important है इसी के साथ साथ ये सारे जो clauses दिये हैं ये भी बहुत important है कि कब-कब secondary लाया जा सकता है और secondary evidence में आपको क्या-क्या लाना है तो सबसे पहले देखिए जब वो किसी ऐसे वक्ती की possession में हो जिसके against हमें वो document प्रूफ करना है in that case you are allowed to bring the secondary evidence इसके बाद देखिए when the existence condition or content of the original have been proved to be admitted in writing this is very important अगर दूसरी पार्टी ने already उस document को admit कर लिया है और admission कैसे किया राइटिंग में अगर admit कर लिया है तो फिर अगर आपको प्रूफ करने के लिए बुलाया जारा तो आप secondary evidence ला सकते है क्योंकि हमने 58 में पड़ा कि भले ही एक party ने उसे admit कर लिया हो उसके बाद भी court आपको बोल सकता है प्रूफ करने के लिए court का discretion है तो जहां एक document अल्रेडी admit कर लिया है opposite party ने फिर भी court आपसे कर रहा है कि नहीं आप तो evidence लेके आईए तो वहां पर आप कौनसा evidence दे सकते है secondary evidence दे सकते है यह लिखा है B में इसके बाद देखिए C तो C बात करता है when the original has been destroyed or lost or when the party offering evidence of its content cannot for any other reason not arising from his own default or neglect produce it reasonable time अगर मान लीजे original जो है वो destroy हो गया है या lost हो गया है original जो था वो अगर खो गया है तो उस case में भी आप secondary evidence ला सकते हैं और B में हमने क्या पढ़ा तो B में हमने पढ़ा जहां party ने writing में admit कर लिया है वहाँ आप secondary ला सकते हैं इसके बाद देखिए C when the original has sorry इसके बाद D देखिए when the original is of such a nature as not to be easily movable अगर बड़ा बलकी सा document है जो easily movable नहीं है in that case also in that case also आप secondary evidence ला सकते हैं ऐसा जो easily movable नहीं है उसका भी आप secondary evidence ला सकते हैं फिर देखिए E when the original is a public document original जो है वो अगर public document है तो आप उसका secondary evidence ला सकते हैं अभी नीचे ये भी बताया है कि secondary evidence में आपको क्या लाना है इसलिए में इनको अलग-अलग groups में लिखता जा रहा हूं जैसा कि beric में दिया है क्योंकि हम आभी ये भी देखेंगे कि in cases में कौन सा secondary evidence लाना है इसके बाद F देखिए अगर वो ऐसा document है जिसकी बात आपको दी गई है G में अब ज़रा देखिए कि इनके cases में कौन सा secondary evidence लाना है तो A क्या था जहां document ऐसे विक्ती की possession में हो जिसके against proof करना है C है जहां हो गया हो या फिर destroy हो गया हो और D है जहां easily movable ना हो इन cases में आप कौन सा secondary evidence ला सकते हैं तो कोई भी ला सकते हैं देखिए आगे लिखा है in cases A, C and D any secondary evidence of the content of the document is admissible इनके case में कोई भी secondary evidence आप दे सकते हैं कोई भी secondary evidence अच्छा is it buffering just a second just a second just a second कर दिए अगर दोबारा रिस्टोर हो गया है प्रॉपर ली कनेक्शन तो कि इफ इस नॉट भाफरिंग नाउ इस अभी खतम हुआ भाई फुछ नेटवर्क इश्व था थोड़ा एक बार आप कन्फर्म कर देंगे फिट तो मैं रिपीट कर दूँगा यह वाली चीज़ ठीक है चलिए ओल्राइट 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 तो देखिए यहां जो हमने देखा कि इमेल लिखा है कोई ऐसा पॉब्लिक डॉक्यूमेंट जो सेक्शन 74 में बताया है in that case भी आप secondary evidence दे सकते हैं उसके बाद हमने F में देखा जिनकी certified copy allowed हैं ऐसे documents जिनकी secondary certified copies allowed है उनका भी आप secondary evidence दे सकते हैं और आखरी में था original consist of numerous account जैसे मान लीजिए कोई चीज बहुत सारे document में contained है उसका conclusion हमें निकालना है ऐसी कोई चीज है जो कई सारे उसमें दी हुई है in that case आप secondary evidence ला सकते हैं आगे ये दिया है कि कौन सा secondary evidence आप लेके आएंगे किस case में कौन सा secondary evidence तो A, C और D ये चीज आगे दी है in case A, C, D ये क्या था जहां किसी एसे वेक्ति की possession में document है जिसके against proof करना है C है जहां destroy हो गया है या हो गया है document और D बात करता है जहां move करना possible नहीं है तीनों case में आप कोई भी secondary evidence ला सकते हैं उसका कोई भी secondary evidence आप ला सकते हैं इन तीनों के case में इसके बाद आगे लिखा है in case B, the return admission is admissible B क्या था जहां party ने खुद admit कर लिया है in writing किसी document को एक party ने खुद in writing admit कर लिया है तो उस case में क्या आ जाएगा secondary evidence की तरह वो written admission आ जाएगा secondary evidence की तरह वो written admission वहाँ पे ले आया जा सकता है इसके बाद आगे लिखा है in cases E or F जहां या तो वो public document हो या certified copy allowed हो वहाँ आप क्या line की ला सकते है secondary evidence में तो वहाँ पे certified copy आप ला सकते है as secondary evidence छीक सिर्फ certified copy ही लेके आना है कोई दूसरा secondary evidence नहीं चलेगा इन cases में सिर्फ और सिर्फ certified copy आईगी और जहां numerous account वाली बात है कई सारे उसमें contain है उसमें जिस भी चीज में वो result दिया हो इसमें क्या ला सकते हो जहां numerous account है जिससे result draw हो पाए वो वाला part आप ले आईए ये है जी के regarding तो कहां कहां आप secondary evidence ला सकते हैं और कौन सा secondary evidence लाना है हर तरीके का सवाल यहां से पूछा जा सकता है section number भी important है और बाकी सारी चीज़ें भी तो इसको आप जरा ध्यान रखिएगा कुछ 10 से 15 मिनट में और extend करूँगा इस lecture को तो कि आज हमें 90 के पहले 89 तक करना है लेकिन उसमें अब बहुत कम section सी important है तो इसको हम complete करेंगे कल हम start करेंगे section 90 से तो चलिए इसके बाद देखिए आप 65A special यहां से सिर्फ प्री में section number पूछे जाएंगे अब आगे देखिए यहां सिर्फ section number पूछे जाएंगे 65A special provisions as to evidence relating to electronic record electronic recording electronic records से related special provision कहां दिये गया है उसकी admissibility को लेके so the answer is 65B the contents of electronic records may be proved in accordance with the provision of section 65B electronic record के content को कैसे proof किया जाएगा यह कहां दिया है 65B में admissibility of electronic record बहुत important है या तो यह question पूछा जाता है कि electronic record से related provision कहां है उनको proof करने के तो 65A और B बताते है 65A सिरफ यह बताता है कि कैसे proof करोगे आप जैसे 65B में दिया है तो admissibility of electronic record से related अगर सवाल पूछा जाए दिन दा answer will be 65B क्योंकि admissibility तो सिरफ 65B बताता है लंबा चोड़ा उसमें पूरी कथा कहां नहीं है टेक्निकल जो means में तो question आता है बट प्री में इसके अलावा कुछ और पूछा नहीं जाता so that is sufficient ठीक इसके बाद देखिए 66 rule as to notice to produce बिलकुल important नहीं है छोड़ दीजिए 67 देखिए proof of signature and handwriting of person alleged to have signed or written document produced this is very important यह बहुत important है section 67 जैसे हमने 47 पढ़ा था handwriting के regarding 67 is also important signature या handwriting को कैसे proof किया जाएगा तो देखिए वहाँ हम पढ़ रहे थे कि क्या relevant होगा handwriting के लिए क्या relevant होगा वो हमने पढ़ा proof कैसे किया जाएगा that is 67 if a document अब कई बार क्या होता न यहीं confusion होता आपको कि handwriting से related तो हमने expert opinion भी पढ़ा handwriting से related तो हमने 47 भी पढ़ा यहां भी वही बात है यहां कंटेक्स चला गए इसलिए मैं कहता हूँ chapter देखो किस chapter के सहत आप provision पढ़ रहे हो वहां relevancy की बात चल रहे थी यहां proof करने की बात है होगी वह आपने 45 में पढ़ा कि handwriting expert यह बात बता सकता है या फिर 47 के हिसाब से कोई ऐसा वक्ती ऐसे वक्ती को आप ला सकते है testimony देने के लिए जो acquaintance रखता हो चीक इसके बाद देखिए 67A proof as to electronic signature सेम बात electronic signature के context में लिखे हुई है 67A में सिर्फ section number ध्यान रखिएगा that's it 68 important है proof of execution of document required by law to be attested this is important इदर से सवाल section number का तो generally नहीं आता है लेकिन यह सवाल आता है कि कितने witness को बुलाना जरूरी देखिए बात क्या चल रहे हैं यह context समझज़ेजे 68 68 उन documents की बात कर रहा है जिनको by law attested होना जरूरी है बहुत सारे ऐसे documents है जिनमें attestation जरूरी है independent witness द्वारा independent witness क्या करते हैं attest करते हैं कि हाँ यह सारी information और हमारे सामने इन दोनों parties ने execute किया है sign किया है यह बताने का काम किसका होता है attesting witness का तो law द्वारा जिन भी documents को mandatory किया गया है कि attesting witness होने चाहिए उस document को अगर आपको proof करना है court में तो उसके लिए कम से कम एक attesting witness आएगा यह pre का important सवाल है कम से कम एक attesting witness आना चाहिए तो देखिए if a document is required by law to be attested it shall not be used as evidence underline कर लीजे until one attesting witness at least has been called for the purpose of proving it at least एक attesting witness को बुलाया जाना जरूरी है लेकिन इसका जो provisor है वो उतना ही important है और वो कहता है कि भले है किसी document को attest होना जरूरी है और general provision में हमने पढ़ा कि जिन documents का attestation जरूरी है उसमें at least एक witness को बुलाना जरूरी है लेकिन अगर वो document registered है provisor कहता है अगर वो document registered है in that case witness बुलाने की जरूरत ही नहीं है अगर registration act के हिसाब से उस document को register कर लिया गया है तो आपको witness बुलाने की भी जरूरत नहीं है except will will पे ये applicable नहीं है यहां से सीधा सीधा सवाल will के context में भी पूछा जाता है तो conclusion यह है उस provisor का कि जहाँ will को proof करना है वहाँ attesting witness को बुलाना mandatory है भलाई वो registered हो तब भी attesting witness को बुलाना है क्योंकि यह जो provisor है registration वाला यह will पे applicable नहीं है तो देखिए जरा provisor provided that it shall not be necessary to call an attesting witness in proof of the execution of any document not being a will which has been registered in accordance with the provision of the Indian registration act अगर Indian registration act के साब से document register हो गया है तो attesting witness को बुलाने की जरूरती नहीं है लेकिन लिखा है not being a will कहने का मतलब will के case में तो बुलाना जरूरी है that's the conclusion will चाहे registered हो या non-registered attesting witness बुलाना पड़ेगा proof करने के लिए लेकिन will के अलावा अगर कोई दूसरा document है और वो registered है तो वहाँ आपको attesting witness को बुलाने की जरूरत नहीं है इसके बाद 69 देखिए proof where no attesting witness found 69 कहता है कि attesting witness मिली नहीं रहा है तब क्या करेंगे अगर attesting witness नहीं मिल रहा है in that case क्या करेंगे क्योंकि 68 में लिखा था कि अगर attesting witness बुला सकते हैं तो एक तो बुला नहीं है लेकिन 69 वो condition बता रहा है जहां attesting witness है नहीं हो सकता है मर गया हो भारत के बाहर चले गया हो बुलाना पॉसिबल नहीं हो any reason in that case आप कैसे proof करेंगे तो उसके लिए 69 कहता है if no such attesting witness can be found or if the document purports to have been executed in the United Kingdom underline कर लीजिए it must be proved that the attestation of one attesting witness at least is in his handwriting तो आप attesting witness को मत बुलाईए अगर उसको नहीं बुला सकते हैं आप ये proof कर दीजिए कि ये जो attestation हुआ है जितने भी attesting witnesses ने attest किया है किसी एक का ये proof कर दीजिए कि ये उसकी handwriting में है ये attestation उसी व्यक्ति का है जैसे मान लीजिए एक document है इस पे दो तो parties है A और B तो parties है इन्होंने sign किया है इन्होंने execute किया है इसके अलावा इसमें attesting witness थे C और D और ये अब 68 ने तो general rule बता दिया कि इन attesting witness में से किसी एक को बुला लो लेकिन दोनों को बुलाना संभव नहीं है तो 69 कहता है at least आप ये proof कर दीजिए कि ये जो attestation है by C ये उसी की handwriting में है आप handwriting proof कर दीजिए उसको proof करने के कई सारे हमने तरीके देखे वैसे आप proof कर दीजिए ठीक तो ये हो सकता या तो D का proof कर दीजिए कि ये उसकी handwriting में C का साथ में एक तो ये proof करना है किसी एक attesting witness की handwriting प्रूफ करनी है और साथ में आगे दिखिए कன प्रूफ करना है And that the signature of the person executing the document is in the handwriting of that person एक attesting witness की handwriting proof कर दिजे इस document पे और जो दोनों parties है जिनोंने execute किया है इनकी भी handwriting proof कर दिजे कि ये उनीकी handwriting में है और किसी एक attesting witness की execution proof कर दिजे चीक, दोनों में से, यह यह दोनों चीज़ें अगर आप प्रूफ कर देते हैं, तो बिना attesting witness को बुलाए भी आप बिल्कुल प्रूफ कर सकते हैं, इसके बाद देखिए 70, admission of execution by party to attested documents, अगर मान लेजे, document attested है, लेकिन party ने खुद admit कर लिया, अब आप सोचिए बहुत obvious सी ब बात है, अगर party ने खुद admit कर लिया है, कि हाँ साब हमने ही execute किया है, तो फिर बुलाने की जरूरत ही नहीं है, बस यही बात सत्तर में लिखिए, the admission of a party to an attested document of its execution by himself, shall be sufficient proof of its execution as against him, though it may be a document required by law to be attested, भले वो attestation जरूरी हो, लेकिन अगर party ने खुद admit कर लिया है, कि हाँ तब तो वो अपने आप में sufficiently approved मान लिया जाएगा, इसके बाद 71 देखिए, proof when attesting witness denies the execution, अगर मान लिजे, attesting witness था, C already attesting witness थे, और इन में से किसी एक को बुलाया गया प्रूफ करने के लिए, लेकिन उसने मना कर दिया, C ने आके बोला, कि साब हमने नहीं attest किया, हमको 71 ये कहता है कि किसी दूसरे तरीके से आप proof कर सकते हैं, ये तो नहीं है कि सिर्फ attesting witness से proof, otherwise भी आप document को इस दूसरे evidence से proof कर दीजे, दूसरे evidence से आप proof कर सकते हैं, ये 71 में लिखा है, 72, proof of document not required by law to be attested, ऐसे documents जिनको attest होना जरूरी नहीं है, law ने mandate नहीं कर रखा कि इनको attest कराना है, attest होने चाहिए, उन documents को किसी भी दूसरी method से proof किया जा सकता है, जो पूरे Indian Evidence Act में दी है, वहाँ पर attesting witness की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि law ने mandate नहीं कर रखा, यहां से important question कौन से है, 68 ध्यान रखिएगा, कम से कम एक attesting witness चाहिए, will के case में mandatory है, भले ही registered हो, बाकी कोई document registered है, तो फिर जरूरी नहीं है, 69 भी important है, क्या testing witness नहीं मिल रहा, तो कैसे proof करेंगे, बाकी 70, 71 और 72 जादा important नहीं है, 73 important है, कि कैसे आप proof करेंगे, वही signature या handwriting, हमने relevancy तो पढ़ लिया, 45 में पढ़ लिया कि expert का opinion relevant होगा, handwriting से related, 47 में पढ़ लिया कि कोई ऐसा व जैसे और हो सकता है, ये बात बताई है, 73 में, comparison of signature, writing or seal with others, admitted or proved, 73 ये कहता है, कि किसी वैक्ती की handwriting ये signature, proof करना है, तो आप compare करके भी कर सकते हैं, एक method और बताई है, जैसे मान लीजिए, ये document है, और ये proof हो गया है, that this document is written by A, this fact is proved before the court, कि ये document A ने लिखा है, अब एक दूसरा document है, जिस पे सवाल है, ये एक document है, it is in question, कि ये A की handwriting है या नहीं, तो एक ऐसा document जो already proved है, कि A की handwriting है, उससे इसको compare कर लीजिए, compare करके भी proof किया जा सकता है, that is also a method which is provided under 73, चाहिक एक तो ये दिया है, कि आप compare कर सकते हैं, इसके अलावा आप किसी वैक्ती से sign-vind भी करा सकते हैं, 73 देखिए, in order to ascertain whether a signature, writing or seal is that of the person by whom it purports to have been written or made any signature, writing or seal admitted or proved to the satisfaction of the court to have been written or made by that person may be compared with the one which is to be proved, although that signature, writing or seal has not been produced or proved for any other purpose, तो एक जो अल्रेटी प्रूवड है, उससे compare करके कर सकते हैं, उसके आगे लिखा है, the court may direct any person present in court to write any words or figures, for the purpose of enabling the court to compare the words or figures so written with any words or figures at least to have been written by such person, अगर a court में मौजूद है, और यह देखना है कि यह document a ने लिखाया है नी, तो एक method यह भी है, कि court a से कुछ लिखके देने को बोल सकता है, signature करवा सकता है, लिखके देने को, a को बोल सकता है, कि चलो लिखके दो, if a is present in court, that is also allowed, और इसके अलाबा, नीचे जो third line लिखिये, वो कहती है, कि जो जो rules इस handwriting पे या signature पे applicable है, यह सब thumb impression, finger impressions पे भी होंगे, fingerprint पे भी same rule applicable होंगे, इसके बाद देखिए, 73A, proof as to verification of digital signature, इच्छ, digital signature को आप कैसे proof करेंगे, बस section number ध्यान रखिएगा, बाकी चीज़े important नहीं है, certifying authority के द्वारा, normally यह किया जाता है, जिसके relevancy में पड़ा था, वो यहां लिखा है, कि उनके द्वारा ही proof किया जाएगा, सिर्फ section number याद रखिएगा, 73A में दिया है, 74 is very important, 74, 75 दो बहुत important है, section 74, section 75 यह बहुत important है, और section 76 भी equally important है, 74 डिफाइन करता है, public document को, सीरे सीरे प्री में सवाल पूछा जाता है, कि public document कहां defined है, अभी हमने already 65 में भी पड़ा, public document के बारे में, कि public document को आप, जो कि 74 में defined है, उसको आप कैसे, उसके लिए आप secondary evidence क्या ला सकते है, certified copy ला सकते है, तो एक question तो यह आता है, कि public document के section में defined है, दूसरा question आता है, कि public document होता क्या है, So, देखिए जरा, the following documents are public documents, पहला है, documents forming the acts or records of the act, of the sovereign authority, sovereign authority के जो records हैं, या acts, sovereign authority समझते हैं आप, कोई भी independent government, उसके जितने records हैं, वो सब public document है, Second, of official bodies and tribunals, जितने भी official organs हैं, सरकार के या tribunals हैं, उनके जितने भी records या document हैं, public document हैं, third है of public officers, legislative, judicial and executive, तीनों organ के जितने भी officers हैं, चाहे वो executive के officer हो, judiciary के officer हो है, legislature के officer हो, उनके जितने भी public officers हैं, उन्होंने जितने भी document बना हैं, या foreign country के हैं, उन officers के दौरा जो execute किये हुए documents है वो सब public document है और आखरी में लिखा है public records यह भी important है public records kept of private document अब भले document private हो लेकिन उसका जो public record है वो public document होता है इसको ज़रा समझ नहां जैसे आपका birth certificate आपका birth certificate आपका private document है लेकिन उसका record जो नगर पाले का या नगर निगम के पास है that is a public document आपके private document का सरकारी दफ्तर में जो record रखा हुआ है वो record public document है वो particular certificate भले आपका निजी हो सकता आपका आधार card आपका private document है लेकिन आपके आधार का जो सरकारी office में record रखा है that is public document है चीक इसके बाद देखिए 74 ने तो बता दिया public document क्या होगा 75 बताता है कि private document क्या होगा so 75 बताता है private document तो private document वो सारे document है जो public नहीं है यहां लेका है all other documents are private public बता दिये हमने इसके अलावा जितने भी document है वो सब private है दोनों से सवाल आता है section number से सवाल आता है क्या होते है public document इससे भी सवाल आता है ठीक दोनों इंपोई बेटा छोड़ दीजिए आप यह जो पूछ रहा है कि mentors की जरूरत पड़ती है आज कल नाया trend चला है मेंटर क्या कर रहा है पड़ा नहीं रहे हैं वो schedule बना रहा है सोबह उटके mood होना है कि नहीं होना है नाश्ता कितने वज़े ख़रना है तो अगर log graduation में आने बाद या log graduate होने बाद आपको किसी और से अपना daily routine बनवाना पड़ रहा है तो मेरी नजर में आपको जुड़ी स्रिक तयारी सबसे पहले छोड़ देना चाहिए बाकि आप कुछ भी करिए जी तो इसके बाद आई यह जरा 76 पे certified copies of public document this is also very important this is also very important certified copies certified copy of public document क्या होती है समझ लीजे section number ध्यान रखिएगा देखे public document क्या है जो सरकारी office में रखा है किसी public office में रखा है वहाँ एक particular officer होता है जिसका यह काम है कि अगर आप उस public document की copy चाहते हैं तो आप जाके application दीजे जो required fee से वो दीजे वो क्या करेगा उस public document में से जितना पार्ट आपके काम का है उसकी copy बनाएगा और उसमें एक certified करेगा नीचे footnote में वो certified करता है कि this is a genuine and authentic copy of that particular public document और वो copy आपको दे देता है इसी को कहते है certified copy यही चीज़ 76 में लिखी है इसके बाद देखिए 77 proof of documents by production of certified copies और 78 proof of other official document that is also important 77 proof of documents by production of certified copies तो भाई यह जो documents है इनको आप कैसे proof करेंगे certified copy से करेंगे जितने भी public document उनको कैसे proof करेंगे certified copy बस यह लिखा है 77 में section number से सवाल आता है that's it certified copies may be produced in proof of the content of the public document और part public document को proof करने के लिए certified copy लाना है section number याद रखिएगा यह बताया गया है 77 में 77 में यह बताया गया है और एक 78 भी है 78 है proof of other official document दूसरे official document के लिए हर document के लिए बताया गया है normally वही है जो उनके office में एक particular उस चीज़ के लिए रखा जाता है व्यक्ति उसको बता दिया गया है क्या क्या proof आप दे सकते हैं अंदर से question आता नहीं रीड करेंगे तो कुछ भी उसमें conceptual नहीं है उसमें कुछ भी conceptual नहीं है चीक वह बहुती simple सी चीज़े हैं एक बार रीड करेंगे समझ जाएंगे question नहीं आता है search इसके बाद अब सिर्फ एक या दो provision है अब आगे जो बताये गए हैं वो presumptions है थोड़ा सा brief में देख लीजिए बहुत ज्यादा important नहीं अखन का doubt है कि 76 और 77 लग रहें नहीं बड़ा अलग है 76 सिर्फ यह बता रहा है कि certified copy होता क्या है 76 बता रहा है कि certified copy होता क्या है और 77 यह बता रहा है कि जितने भी public documents हैं उनको आपको certified copy से ही proof करना है code में 77 यह बता रहा है कि जितने भी public document हैं उनको proof कैसे करोगे code में उनका proof क्या लाओगे certified copy लाओगे और certified copy होता क्या है यह 76 ने बताया है, that's the difference, I hope you got it, इसके बाद देखिए, अब जो मैं आपको बता रहा हूँ कि आगली जो subheading है, presumptions as to document, document से related presumption, हमने पहले भी इसके बारे में बात करी है, may presume, shall presume already पढ़ा दिया है, may presume मतलब जहां court को लिख दिया है, कि अगर यह चीज आई है court में, यह particular document आय है, तो आपको यह presume करना है, अब आप 76 से देखेंगे, तो यहाँ सारे, sorry, 79 से जो start हो रहा है, वो shall presume है, कि अगर यह document आया है आपके सामने, तो कुछ बातें आपको presume करना ही करना है, वो आप party को prove करने को नहीं बोलोगे, अगर आपने वो class attend करी है, may presume और shall presume, तो आपको परस्या नहीं होगी, shall presume मतलब, जहाँ अगर लिख दिया है, कि यह document आगया है, तो कुछ facts court को मानने ही पढ़ेंगे, उन्हें proof करने के लिए, वो उस party को compel नहीं करेंगे, कि नहीं है, यह document तो तुम लिया है, लेकिन फिर भी तुम इसे proof करो, यह court नहीं बोल सकता, जहाँ shall presume लिखा है, 79 से shall presume ही मिलेगा, आपको, आप देखते जाएए, तो यहाँ आपको shall presume मिलेगा, और यह आपको मिलेगा 85C तक, उसके बाद 86 से आप देखेंगे, तो may presume चालू हो जाएगा, वहाँ court का discretion है, document आ गया है, तो लिखा है कि कुछ चीज़ें आप presume कर सकते हैं, तो वो court का discretion है, या तो इस document के production पे वो presume कर लेगा, या फिर भी बोल सकता है आप से कि नहीं, आप इसको भी proof करिए, दोनों कर सकता है, क्योंकि may लिखा है, may मतलब discretion, आता वाता इधर से ज़्यादा नहीं है, कुछ एक दो section important है, जैसे 85A आप mark कर सकते हैं, section number पूछा जाता है, presumption as to electronic agreement कहां दिया हुआ है, तो एक 85A mark कर लीजिए, जो थोड़ा भात पूछा गया है कभी, 83 थोड़ा भात important है, presumption as to maps और plans made by authority, थोड़ा भात यह important है, 83, 85A, बस, इसके बाद सीधे आजाईए, section 90, 90 is very important, नहीं कुछन, शाल is not conclusive, शाल is not conclusive, शाल is rebutable, conclusive मतलब irrebutable, कि उस party को तो आपको नहीं ही बोलना है, जो वो document ले आया है, उसको तो आप नहीं बोल सकते हैं, प्रूफ करने के लिए, लेकिन adverse party को आप chance दे सकते हैं, उस document को disprove करने का, यह होता है शाल में, it is a rebutable presumption, लेकिन conclusive जब अपन कह रहा है ह तो conclusive का मतलब it is irrebutable, ना तो जो party document ले आई है, उससे court बोलेगा प्रूफ करने के लिए, और नहीं दूसरी party को adverse party को chance देगा, उसे disprove करने का, कुछ नहीं होगा, conclusive मतलब सर्वमान ने, 90 देखिए, 90 is very very important, section 90 is very very important, बहुत ज़्यादा important है, section number भी पूछा जाता है, यह है, अगर कोई document court में produce किया गया है, जो कितना पुराना है, 30 साल पुराना, 30 years old document अगर आया है, तो उसके content को सही ही मानेगा court, अगर 30 साल पुरान है, presume कर सकता है, यहां लिखा है, when any document purporting or proved to be 30 years old is produced from any custody, which the court in the particular case considers proper, अगर उसे proper custody से produce किया गया है, then the court may presume, may presume है, court का discretion है, चाहे तो बोल भी सकता है कि नहीं, आप इसके अंदर की चीज़ें प्रूफ करिए, बट presume कर भी सकता है, प्री में सीदे सीदे सवाल आता है, कि 30 years old documents के regarding presumption के section में है, या फिर document से regarding presumption करना है, कितना पुराना document है, तो court यह presume कर सकता है, कि उसमें जो चीज़ें लिखी हैं, वो सही है, तो answer is 30 years, 30 साल पुराना अगर वो document है, और proper custody से अगर आया है, तो court presume कर सकता है, कि जिन parties के नाम उसमें लिखे हैं, जो भी चीज़ें लिखी हैं, वो सही है, court यह presume कर सकता है, लिखा है, the court में presume, that the signature and every other part of such document which purports to be in the handwriting of any particular person, is in that person's handwriting, वो उसी की handwriting में सही हुसको मान सकता है, court, अगर document 30 साल पुराना है, similar है, 90A, that is also very important, बस वो किसकी बात करता है, electronic की, 90A किसकी बात करता है, electronic record की बात करता है, कोई भी electronic record अगर कितना पुराना है, 5 years old है, 5 साल पुराना अगर electronic record है, तो court यह presume कर सकता है, कि उस electronic record की में जो भी बातें लिखी हैं, जो भी चीज़ें हैं, वो सही है, court यह presume कर सकता है, अगर electronic record पांच साल पुराना है तो कि उसमें जो electronic signature है वो उसी वेक्तिक है इस आरे presumption court कर सकता है hope that is clear दोनों बहुत important है pre के लिए electronic record किता पुराना 5 साल document किता पुराना 30 साल अगर proper custody से आया है तो court presume कर सकता है कि उसमें जो लिखा सब सही है तो यह हो गया आपका specific portion of proof जिसके एक particular chapter को हमने अभी complete किया है अभी बचा है आगे है chapter 6 हम अभी यही पढ़ रहे हैं इस second part में कि कोई भी चीज कैसे proof करी जाएगी अगला chapter है chapter 6 अखंड का कहना है सर आपने दो पूरा crash course यूट्यूब पर डाल दिया पहला institute है अच्छा ओल्राइट थैंक्यू सो मच थैंक्यू सो मच और यूट्यूब पर डाल दिया है लेकिन मैं आपसे जैसा हमेशा कहता हूं कोई भी इंसान कोई भी चीज बिना मतलब के इस दुनिया में मेरा ऐसा मानना है नहीं ही करता है सबको कुछ ना कुछ तो रिटन चाहिए ही होता है और अगर आप वाकई ऐसा सोचते हैं कि यह course आपके लिए helpful था तो मेरा जो इंट्रेस्ट है इसमें वो आप फिल्फिल कर दीजिए है ला तो इन वीडियोज को जादा से जादा लोगों तक पहुचा दें अगर आपको ऐसा लगता है कि इस वीडियो के इस सीरीज के माद्यम से आपकी कुछ help होई है या सब्जेक को समझने में थोड़ी मदद आपकी हम कर पाए है तो थोड़ी मदद आप भी हमारी करें और लोगों तक पहुचने में ठीक है चलिए भाई अब स्टार्ट करते हैं evidence act कल हमने 98 तक complete किया है आज स्टार्ट करते हैं 91 से निकिता का doubt है कि merit कितनी जाएगी यूपी की बड़ा कुछ नहीं कहा जा सकता merit के बारे में at this point of time चार साल बात तो परिक्षा हो रही है यूपी की syllabus में changes है competition बदल चुका है number of seats change है number of aspirants बदले है मेरी माने तो इन सब बातों पर आप rely ना करें इन सब में ना पढ़ें आप कोशिश करें जादा से जादा number लाने की मैंने आपको पहले ही बताया यह जो crash course हम YouTube पे लेकर के आए हैं यह वो crash course है जिससे recent exams में 1500 में से 135 137 नंबर भी बच्चे लाए हैं यह पहले सरफ foundation के जो students होते थे लिखके उनके लिए available था और यह जो हमने YouTube पे कराया है यह वो crash course है जिससे बच्चों ने 1500 में 137 नंबर तक भी पाए हैं तो भाई साब मेरा कहना इस पर यह होता है इस cutoff की कहानी पर कि नंबर इतने लाओ कि जिस दिन paper देके आओ अगले दिन जब आप answer की check कर लें इतने नंबर आपके होने चाहिए कि आप इस दुविधा में ना हूँ कि हम mains दे पाएंगे की नहीं दे पाएंगे क्योंकि जब तक मेंस का सारी प्री का result आता है मेंस की date आती है काफी समय उसमें चला जाता है और बहुत ज़्यादा समय मेंस के लिए मिलता नहीं है इसलिए बटा नंबर आप cutoff के हिसाब से target मत बनाई है cutoff के हिसाब से अपनी तयारी मत करिए आप maximum marks के हिसाब से अपनी त चाहिक है और उसके लिए आप जानते है paper one GS भी पूरा पढ़ा दिया गया है law भी पूरा पढ़ा दिया गया है GS के जो नए subject add हुए वो भी पढ़ा पढ़ा दी है और उनके question भी available है अब इसके बाद भी अगर आप मुझसे कह रहे हैं कि cutoff तो भाई फिर यह हजम नहीं हु है कि हमें मेंस लिखना है की नहीं एक दिन रेस्ट करना है अगले दिन से मेंस की तैयारी करनी है यह होता है paper देने का मतलग बाकी तो नहीं तो YouTube पे तो जनता बैठी है कि कैसे बने civil judge एक लाग वच्चों ने देख लिया है वो वीडियो तो ऐसी जनता तो बहुत है आपको not at the stage of preparation preparation का भी cut off के साब से मत करिए चलिए next chapter पर आते हैं देखिए भाई एक बार दुबारा मैं आपको brief में ये recall करा दूँ कि हम पढ़ किया रहे हैं तो evidence act में सबसे पहले part में हमने पढ़ा कि कौन से facts relevant होंगे क्योंकि जो facts relevant होंगे वही court में proof किये जाएंगे fact proof क्यों कि किये जाते हैं ताकि court उन proofed fact के basis पे अपना judgment दे पाए इसलिए fact proof किये जाते हैं कौन से facts proof होंगे जो relevant होंगे ये part 1 ने बता दिया कि कौन से fact relevant है अब facts को proof कैसे करना है क्या evidence लेके आ सकते हैं आप proof करने के लिए ये हम पढ़ रहे हैं part 2 में जिसमें काफी कुछ हम already पढ़ चुके हैं oral evidence, documentary evidence होते क्या हैं ये सब पढ़ लिया है अब जो अगला chapter पढ़ने जा रहे हैं पहले इस chapter का नाम देखिए इस chapter की heading देखिए और उसके बाद मैं इसके अंदर के provision अगर आप अभी तक नहीं समझ पाए हैं तो इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि इस 90 से लेके 100 तक की जो कहानी है आपने उस context को नहीं समझाए कि ये चल क्या रहा है इसलिए शायद आप provision समझने में असफल रहे हैं इसलिए पहले ज़रा 5 मिनिट का मुझे समय दीजेगा ताकि मैं आपको इस पूरे chapter का context रढ़न से बता पाऊं उसके बाद जब हम इन provision को पढ़ेंग जैसा कि आप इस chapter का नाम देख पा रहे हैं of the exclusion of oral by documentary evidence oral evidence को exclude कर दिया जा रहा है by documentary evidence इसका मतलब ये है इस chapter में basically ये बताया गया है कि अगर किसी fact का documentary evidence available है तो उस fact को आप document के थ्रू ही proof करिए उसके लिए आप oral evidence लेके मत आईए ये basic essence है इस पूरे chapter का basic rule है इस पूरे chapter का ये कि अगर कोई चीज documented है already कोई चीज document के form में है तो ऐसी चीज़ों को proof करने के लिए आप oral evidence मतलाईए उसको आप किस से proof करिए document से और इसको कहते हैं हम exclusion of oral by documentary evidence documentary evidence से हमने oral evidence को exclude कर दिया हटा दिया ये basically पढ़ने जा रहे हैं सबसे पहले 91 देखते है 91 इसके basic rule को बताता है section 91 इस chapter के general rule को basically बताता है so देखिए 91 evidence of terms of contract grants and other dispositions of property reduced to form of documents ये specific चीज़ों की ही बात करता है जो documented है किन किन चीज़ों की बात करता है when the terms of a contract or of a grant or of any other disposition of property सबसे primarily किस-किस की बात है कोई contract है अगर या फिर कोई grant है grant मतलब जब आप property वो अपर्टी किसी को देते हैं या फिर कोई दूसरा disposition प्रोपर्टी का किसी और तरीके से property को grant के form में ना देके किसी और तरीके से property को आपने dispose of किया है या फिर कोई और matter इसके अलावा ये भी लिखा है कोई other matter जिसको document के form में होना mandatory है कोई ऐसा matter जिसका document के form में होना by law mandatory है कि ये particular transaction आप document के through ही कर सकते हैं कई जगा ऐसी requirement लिखी है कि ये particular document sorry ये particular transaction document के through ही होगा कई सारे laws में ये चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि अगर ये है तो ये लिखित में होना चाहिए ऐसी requirement by law दी हुई है तो 91 इन सबको deal करता है इतने तरीके के चीज़ों को 91 deal करता है और 91 कहता है अगर इन में से कोई भी चीज document के form में है documented है तो इसके text को इसके context को इसके terms को proof करने के लिए आप इसका documentary evidence ही देंगे प्राइमरी दीजिए चाहे secondary लेकिन evidence कौन सा देंगे documentary ही देंगे oral evidence नहीं देंगे आप इस बार का यह हमने कल भी देखा था कि content of document जो है वो oral evidence के through proof नहीं होगा when the terms of a contract or of a grant or of any other disposition of property have been reduced to the form of a document and in all cases in which any matter is required by law to be reduced to the form of a document no of evidence underline कर लेजे no evidence shall be given in proof of the terms of such contract grant or other disposition of property or of such matter except the document itself or secondary evidence इसको आप कैसे proof करेंगे यह matters अगर लिखित में है इन राइटिंग में है तो उसको आपको proof कैसे करना है उस document से original document से या फिर उसके secondary evidence से लेकिन oral नहीं देना है documentary ही देना है of its content in cases in which secondary evidence is admissible under the provision here and after contained चेक तो यह चीज़े अगर documented form में है तो 91 कहता है इसको आपको proof करना है उस document को लाना है अगर आपको यह ऐसा contract proof करना चाहते है जिसको हमने writing में reduce किया मैंने आपको कल भी बताया था आपके और मेरे बीच में written contract है writing में लिखा हुआ एक contract है उसको उसके terms उसके content को अगर हमें proof करना है उस contract के content को अगर हमें proof करना है तो court में as a proof आप क्या evidence लिखे जाएंगे वो original contract लिखे जाएंगे या उसकी secondary copy और secondary evidence आप कब दे सकते हैं यह कल हम already पढ़ चुके हैं वो conditions comply होनी चाहिए अगर आप by law allowed secondary evidence को देने के लिए तो आप secondary evidence ला सकते हैं यह कहता है 91 अब इसके कुछ exceptions हैं इसके दो exceptions लिखे हुए हैं उनको भी देखिए when a public officer is required by law to be appointed in writing and when it is shown that any particular person has acted as such officer the writing by which he is appointed need not be proved मान लिजए किसी सरकारी officer का किसी office में appointment होना है और वो appointment mandately writing में होना चाहिए कोई व्यक्ति उस office को already hold कर चुका है वो as that designation on that designation as that officer अगर कोई व्यक्ति already काम कर चुका है in that case यह बताने के लिए कि इस व्यक्ति का appointment उस particular post पे हुआ है यह बताने के लिए वो written appointment लाने की जरूरत नहीं है अगर कोई public office किसी बंदे ने held कर लिया है already in that case यह exception है भले उसका appointment writing में हुआ हो फिर भी जरूरी नहीं है उसके appointment को prove करने के लिए कि आप वो written document लाएं exception two है wills admitted to probate in India may be proved by the probate अब wills के case में will के case में क्या होता वसियत के case में क्या होता probate courts होते हैं वो will की authenticity already certified करके एक probate जारी कर देते हैं will original लाने की फिर आपको जरूरत नहीं है वो जो probate एक certification है court का कि भाई साब यह bill authentic है वो certificate भी काम कर जाएगा that is also an exception क्योंकि यहां लिखाए कि original document लाना है original document क्या है will लेकिन अगर will already court से certified है तो आप वो certification ला सकते हैं आपको will लाने की जरूरत नहीं है as an evidence इसके explanation भी दिये हुए है तीन जिनसे कुछ illustration based question बनते हैं तो इनको भी ज़रा एक बार पढ़ लीजे यह जो particular portion मैं आपको समझा रहा हूँ 91, 92 या इसके बाद के जो 100 तक के provision है इनसे ध्यान रखना illustration based question कई पूछे जाते हैं तो जो जो illustration आने की संभावनाए है या जो particular portion आने की ज़्यादा संभावनाए है problems में वो मैं एक एक करके जरूर यहाँ पे आपको समझाऊंगा बेट अपने की probate वो होता है जब एक court के सामने आप पहले क्या करते हैं कि will लेके जाते हैं और जब court will को authentic साबित कर देता है वो मान लेता कि है आज जिस व्यक्ति की कही जा रही है यह will उसी की है तो फिर उस original will को लेके घूमने की जरूरत नहीं होती probate उस बात का certification होता है probate क्या होता है probate उस बात का certification होता है कि यह जो will लेके बंदा घूम रहा है यह original और authentic है जिसको probate दे दिया गया है उसको फिर will produce करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो इस बात की authenticity को जाहिर करता है कि यहाँ आपके पास वो original will है और वो will जो है वो authentic है इस बात का proof है basically probate इसके बात देखिए explanation explanation 1 कहता है अब माल लीजे एक contract है जो अलग-अलग 2-3 document में है तो उस पे भी यह applicable होगा explanation 2 कहता है अगर माल लीजे किसी document के एक से ज़्यादा original ही है original ही 2 या 3 है कल हमने पढ़ा अचा primary evidence होते है एक दूसरे के अगर uniform process से original copy जो निकली है वो ही 3-4 निकली है तो वो सब एक दूसरे के against primary होते है तो उन में से कोई भी एक आप ला सकते है proof करने के लिए सारे learning की जरूरत नहीं होती explanation 3 बहुत important है the statement in any document whatever of a fact other than the facts referred to in this section यह बहुत important explanation है इसको जरा समझ लेना क्योंकि इस से related illustration पूछा जाता है exam में the statement in any document whatever of a fact other than the fact referred to in this section shall not preclude the admission of oral evidence as to the same fact अब हमने 91 में पढ़ा contract के example से इसको समझे है हमने 91 में पढ़ा कि अगर कोई contract है और उस contract अगर कोई contract कैसा है document के form में है तो अगर आपको इस contract का content अगर proof करना है उसके लिए आपको original document लाना पढ़ेगा या secondary evidence इसका आप oral evidence नहीं दे सकते court में आप इसका oral evidence नहीं दे सकते इसके लिए कोई witness नहीं ला सकते जिसने वो देखा समझा हो तो document लाना पढ़ेगा तो इसका अगर content आपको proof करना है तो document लाना पढ़ेगा अगर मान लीजिए इस document में उस particular contract जो question में है उस particular contract के अलावा जो main contract है जिसके regarding ये document बना है अगर इसके अलावा कोई और बात भी उस document में लिखी थी तो उस दूसरी बात को proof करने के आप oral evidence दे सकते हैं लेकिन उस particular contract को proof करने के आप oral evidence नहीं दे पाएंगे इस बात को ज़रा ऐसे समझिएगा कि जैसे मान लीजिए there is a contract between A and B A और B के बीच में contract है जिसको document already कर लिया गया है एक illustration भी इससे related है जिससे related सवाल आपको prelims में देखने को मिल सकता है एक बार जरा उसको भी देख लीजे तो you will get it more comprehensively D को देखिए illustration D देखिए जरा A contracts in writing with B for the delivery of indigo upon certain terms the contract mentions the fact that B had paid A the price of other indigo contracted for verbally on another occasion oral evidence is offered that no payment was made for the other indigo the evidence is admissible यहां कह रहे है evidence admissible हो जाएगा oral evidence admit हो जाएगा जबकि contract की बात है और contract लिखित में हुआ है उसके बात भी 91 ने तो हमें बताया कि अगर writing में है कोई contract तो उसको proof करने के लिए आपको document ही लाना पड़ेगा वो contract की copy ही लानी पड़ेगी proof करने के लिए oral evidence नहीं दे सकते लेकिन यहां कह रहे हैं कि oral दे सकते हैं तो यह किस बात के उसको जरा समझ लीजिए जैसे A और B के बीच में मान लीजिए एक contract हुआ है और इस contract से related मान लीजिए एक contract हुआ कि A जो है वो कुछ good supply करेगा B को आने वाले in future A जो है B को कुछ good supply करेगा let's say 10 kg wheat supply करेगा और 500 रुपे में करेगा यह contract दोनों के बीच में हुआ है 10 kg wheat supply करना है 500 रुपे में यह terms लिखे हुए है contract के सारे और इसी document में जिसमें उन्होंने इस contract को document किया है इसी document में इन्होंने यह भी लिख लिया है कि इसके पहले इस transaction के पहले A और B के बीच एक transaction हुआ था जिसमें A ने 5 kg rice दिया था B को और B ने उसके बदले में 1000 रुपे अल्रेडी पेग कर चुका है इसके पहले A ने जो rice supply किया था B को उसकी price B ने pay करी थी वो oral agreement था दोनों के बीच में कि A 5 kg rice B को देगा और B उसके बदले में 1000 रुपे देगा A ने rice supply कर दिये थे B ने 1000 रुपे दे दिये थे अब B ने 1000 रुपे दे दिये है इस बाग को acknowledge करने के लिए रुपे B has already paid पिछला जो हमारा transaction हुआ था उसके 1000 रुपे आप pay कर चुके हैं ये बात भी इनोंने इस document में लिखती अब 91 में हमने पढ़ा है कि जब contract documented है तो उससे related जितनी भी बाते हैं वो आपको document के थ्रूई प्रूफ करने है उसके oral evidence नहीं ला सकते तो ये बात किस पे applicable है तो भाईया ये बात किस contract वाले पार्ट पे applicable है जो अभी contract हुआ है अगर पिछले किसी transaction की receipt के बारे में इनोंने mention किया है उस document में जैसा इनोंने यहां किया कि जो पिछला transaction था उसकी payment भी already कर चुका है उसको सिरफ acknowledge किया गया है इस document में कि हाँ वो payment मैंने receive कर ली है ये लिखा गया है इदर तो ये जो portion है ये जो specific portion है इस document का इसके oral evidence दिये जा सकते हैं इसको अगर counter करना है कि नहीं आजार रुपर पे नहीं हुए है उसके oral evidence दिये जा सकते है because this portion of the document doesn't form the part of the contract contract का part नहीं है ये merely acknowledgement है it is not a contract I hope you are getting this because 91 किस पे applicable है जरा देखिये या तो contract पे या grant पे या किसी और तरीके के property के disposition पे या किसी ऐसे matter पे जो mandatorly in writing होना चाहिए law ने कहा है कि ये लिखे थी होगा सिर्फ इन पे applicable है 91 और ये इनों ने क्या किया है पैसे के बारे में लिखा है पहले जो receive हो गए थे I hope you got this this is not the term of a contract no this is not the term of the contract that's why इसके against आप oral evidence admit कर सकते हैं इसके आप oral evidence ले सकते हैं उसके लिए document दिखाने की जरूरत नहीं है I hope you got it ये exception हो गया इसका that's very correct चीक तो ये ही वो illustration convey करना चाह रहा था इसी के तरह E illustration भी है A gives B reset for money paid by B उसके oral evidence दिया जा रहा है तो admissible क्योंकि वो merely receipt है भले ही वो documented but receipt है इन में से किसी category में fall नहीं कर रहा इसलिए जो email लिखा है उसके oral evidence दिये जा सकते हैं ठीक I hope that's clear क्योंकि ये उस contract का part नहीं उस contract का term नहीं है ये जो particular portion है इसलिए इसका oral evidence दिया जा सकता है that's what 91 explanation 3 mint इसके बाद आई ये जरा 92 पे अब समझना जरा कि 92 है क्या भाई 91 ने आपको एक general बात बताई 91 ने एक general बात ये बताई कि अगर कोई contract grant या other disposition of property या फिर कोई ऐसे चीज़ जो mandatory document के form में होनी चाहिए अगर वो document के form में है अगर उसको document कर लिया गया है तो उसे proof करने के लिए आपको क्या लाना है वो document ही लाना है वो document ही लाना है जी oral evidence आप उसके लिए नहीं दे सकते इसके आगे की बात हमको बताता है section 92 अब देखिए section 92 शुरू कहां से होता है जरा इस बात को समझीएगा भाई अगर आपके और मेरे बीच में कोई contract था और वो writing में था तो 91 क्या कहता है उसको proof कैसे करना है अगर आपको उस contract को proof करना उसके term को proof करना है code में तो कैसे proof करेंगे वो document original लेके आईए या फिर आप उसकी secondary evidence लेके आईए उसकी कोई copy लाईए जो भी चीज secondary evidence में admissible है वो लेके आईए तो या तो document के थूँ प्रूफ होगा या तो secondary के थूँ अब 92 कह रहा है अगर मान लीजिए कोई ऐसा document already proof हो गया है code में अगर कोई ऐसा document already proof कर दिया गया है आपके और मेरे बीच में एक written contract तो उस written contract को already code में proof कर दिया गया है कैसे किया होगा proof तो 91 बताएगा हमें कि proof आपने किया होगा through that document और secondary evidence अब मान लीजिए वो proof हो गया है 92 कह रहा है कि अगर कोई ऐसी लिखित चीज through the document proof हो चुकी है तो अब आप इस contract में उस disposition में उस grant में कोई भी addition या subtraction करने के लिए oral agreement proof नहीं करेंगे आप अगर इस document के through आपके और मेरे बीच में contract था और उस contract का original document आपने code में ले आए और उस contract को आपने proof कर दिया है तो अब मैं अगर चाहूं ये proof करना कि साब वो document तो ठीक है लेकिन हमारे बीच में एक oral agreement भी हुआ था document में तो इनने ये सब लिखा था लेकिन एक oral agreement भी हुआ था जिसमें कुछ और बात कही गई थी जैसे मान लेजिए आप ये कहना चाह रहे हैं court में कि आपकी और मेरे बीच में एक return contract हुआ जिसमें हमने ये लिखा कि मैं आपको judiciary के लिए पढ़ाऊंगा और मैं आपसे 65,000 rupees fees लूँगा उसके बदले में ये वहाँ लिखा हुआ है अब आप document तो proof हो गया लेकिन वहाँ मैं ये proof करना चाह रहा हूँ कि sir मैंने इनको बोला था कि अगर मैं pre का crash course पढ़ाऊंगा तो उसके 5000 मैं अलग से लूँगा तो क्या इस oral evidence को document तो अलरेडी proof हो गया उसमें कुछ बातें लिखी हुई है जो proof हो गई है लेकिन अब मैं एक separate बात बता रहा हूँ साथ में कि साथ इस document के साथ ये भी हुआ था ये हमारी oral बात हुई थी तो क्या उस oral बात को मैं court में proof कर सकता हूँ when we already have a document for the same क्या मैं इसके अलावा कोई oral agreement proof कर सकता हूँ court में when we have that original document answer in general case is no कि generally आप ऐसा नहीं कर पाएंगे जब already भाईया documented है contract आपका उसमें जो लिखा है वही सर्वमानने है अब आप ये बात लाना चाहरे है कि नहीं साब oral भी कुछ हुआ था वहाँ पे कोई oral agreement भी हुआ था हमारे बीच में तो ये मैं proof नहीं कर सकता court में generally but इसके कुछ exceptions है जो यहाँ अलग-अलग provisio के form में दिये हुए I hope you are getting the general context के अपन बात क्या कर रहे है 91 में कोई document already proof हो चुका है 92 कह रहा है कि उस proved document के बदले आप उस कहना चाहरे है कि उसी के साथ साब oral agreement भी तो हुआ था हमारा ये भाई वो तो बताई नहीं रहा document तो ये ले आया बड़े अच्छे से क्योंकि वो written में है जो oral बात हुई थी वो ये बता नहीं रहा है आपको वो मैं बता रहा हूँ तो क्या court मेरे इस oral agreement को admit करेगा generally the answer is no but there are certain provisos पांच provisos इसके sorry हाँ छे छे provisos आपके अलग-अलग आपको यहां मिलते हैं जो ये बता दे हैं कि कब ये oral agreement आप proof कर पाएंगे कब आपको मौका मिलेगा इस oral agreement को भी proof करने का general rule तो ये होगा कि आप ऐसा नहीं कर सकते अब आईए जरा 92 की language पे when the terms of any such contract grant or other disposition or property of or any matter required by law to be reduced to the form of a document have been proved already proof हो चोका है वो according to the last section पिछले section के हिसाब से proof हो गया 91 के हिसाब से proof हो गया no evidence of underline कर लीजे no evidence of any oral agreement or statement shall be admitted as between the parties to any such instrument or their representative and interest for the purpose of contradicting किस purpose के लिए आप oral agreement proof नहीं करेंगे for the purpose of contradicting varying adding to or subtracting from its term अब already अगर document proof हो गया है तो इसको vary करने के लिए alter करने के लिए इसमें कुछ add करने के लिए इसमें कुछ कम करने के लिए यह सब करने के लिए oral agreement proof नहीं किया जा सकता कि fees की बात हुई थी कुछ add कर रहा हूँ vary कर रहा हूँ या उसमें कोई changes कर रहा हूँ by that oral agreement तो वो proof करने का अधिकार court मेर को नहीं देता बहुत simple सी बात है क्योंकि किसी बात का अगर document है तो वो ज्यादा बहतर proof है इसलिए oral को हम नहीं मानेंगे जो documented है लेकिन कुछ cases ऐसे हो सकते है जहां ये जरूरी हो कि oral भी proof करने दिया जाए वो circumstances कौन से हैं आगे देखिए इसके बात proviso ये तो हो गया general बात की इन चीजों के लिए vary करने के लिए contradict करने के लिए add करने के लिए subtract करने के लिए आप oral agreement proof नहीं करेंगे लेकिन इसके proviso दिये हुए है proviso 1 कहता है any fact इसमें illustration कई सारे है मैं जैसे जैसे इसके proviso करते जा रहा हूँ illustration जहां relevant है जिनसे सवाल आते है वो मैं आपको साथ साथ बताते जाऊंगा so proviso 1 की पूछे जाते है वो मैं आपको बताते जाऊंगा so proviso 1 कहता है any fact may be proved which would invalidate any document or which would entitle any person to any decree or order relating there to such as fraud intimidation, illegality want of due execution want of capacity in any contracting party अगर मान लिजे आप कोई ऐसे चीज़ proof करना चारे हमने कहा कि 91 में वो document already proof हो चुका है ये एक document था इसमें contract हमने किया था और ये already proof हो चुका है proof कैसे हुआ है पिछले section के हिसाब से तो पिछले section ने कहा था original document court में लाया जाएगा उसको proof करने के लिए उसमें जो terms लिखे थे वो इस document के थूँ already proof हो गए है अब अगर मैं ये proof करना चाता हूँ court में किसाथ ठीक है ये document थो ठीक है ये contract थो ठीक है लेकिन इस पे जो मुझसे sign करवाए गए है वो coercion से obtain किया गया है मेरा जो consent लिया गया था इस contract पे वो coercion से लिया गया है अगर मैं कोई ऐसा fact asset कर रहा हूँ जो इस document की validity को ही challenge कर रहा है ऐसी चीज़ का oral evidence में दे सकता हूँ अगर मैं इस document की validity को ही challenge करना चाहूँ तो मैं oral evidence दे सकता हूँ ये बात provisor 1 में लिखी है any fact may be proved which would invalidate any document or which would entitle any person to any decree or order relating there to such as fraud, intimidation, illegality की fraud से obtain किया है ठीक है इस तरीके की कोई भी चीज़ है जो इसको invalidate कर देगा अगर contract है मैं किरा हूँ उस आप coercion से obtain किया है तो फिर वो voidable हो जाता है मेरे part पे ऐसा कोई भी fact जो इसको invalidate कर दे वो मैं proof कर सकता हूँ oral evidence देखे अब अगर आप illustrations देखेंगे तो ABC जो illustration है वो main provision को reflect कर रहे है वहाँ ये बताया क्या है कि कोई चीज़ already documented है तो उसमें कोछ जोड़ घटाने के लिए आप oral evidence नहीं देगे जैसे यहाँ आप illustration में देखेंगे A है जहाँ ship का नाम clearly लिखा है कि भाई साब इस ship में जो समान जा रहा है उसका insurance हमने किया है अब आप oral evidence दे रहे हैं कि नहीं साब बहुत किसी दूसरे ship के लिए था ये acceptable नहीं होगा इसी तरीके का B और C illustration भी है जो उस main provision की general बात बता रहा है कि already कोई चीज documented है तो आप उसको add subtract करने के लिए oral evidence नहीं दे सकते इसके बाद अगर आप देखें तो जो de-illustration दिया है वो clearly इस proviso 1 को reflect कर रहा है कि एक contract दोनों के बीच में हुआ लेकिन जो एक party है वो ये proof करना चाहती है कि साब misrepresentation हुआ था इसमें हमारे साथ क्या हुआ था हमारे साथ misrepresentation ये document तो ठीक है लेकिन misrepresent करे गए थे facts मुझे और फिर मेरा consent obtain किया गया था तो मैं क्या कर रहा हूँ इस document की validity को ही challenge कर रहा हूँ वो मैं oral evidence के थुरू कर सकता हूँ ये proviso 1 कहता है और उसके illustration दिये हुए है इसके बाद proviso 2 देखिए the existence of any separate oral agreement as to any matter on which our document is silent अगर आप किसी ऐसे matter का evidence oral देना चाहते हैं जिस पर ये document silent है इसमें वो बात लिखी नहीं है जो मैं बताना चाहरा हूँ हाँ अगर इसमें कोई contrary बात उस बात से related अगर कुछ इस document में लिखा है जिस बात के मैं oral evidence देना चाहरा हूँ लेकिन मैं कोई ऐसा point raise कर रहा हूँ जिस पर ये document जो है वो silent है तो उस बात के oral evidence court मेरे मान सकता है बशरते court क्या देखेगा इस document की formality देखेगा ये भी बहुत important है प्रोवाइजों में जो illustration आप नहीं समझ पाते हैं वो इस current से नहीं समझ पाते हैं जरा देखिए आप the existence of any separate oral agreement as to any matter on which a document is silent and which is not inconsistent with its term मैं जिस बात के मैं जिस matter के oral evidence देना चाह रहा हूँ वो इस document में लिख्यों है किसी बात से inconsistent नहीं होना चाहिए contradict करने वाला नहीं होना चाहिए वो ऐसा fact होना चाहिए जिस पर ये document silent है आगे देखिए इसके बाद है may be proved in considering whether or not this proviso applies court को अगर ये देखना है कि proviso apply करना है या नहीं ये बहुत important point है the court shall have regard to the degree of formality of the document अगर court को देखना है कि हमें कोई ऐसी बात जिस पर ये document silent है उसके oral evidence accept करने है या नहीं तो court देखेगा कि ये document कितना formal है क्या देखेगा court कि ये document कितना formal है formal कब होता है मान लिजे आपने अब मैंने आपको गाड़ी बेची आपने एक normal कागच पे मुझे लिखके दे दिया कि वाई साब आपने अपनी गाड़ी मुझे 10,000 में बेची वो कागच पे लिखके देना उतना formal document नहीं है लेकिन हमने एक proper उसके लिए एक agreement बनवाया स्टाम पे ठीक है और proper उसमें attestation कराया attorney से तो फिर वो document क्या है वो बहुत formal nature का है अब अगर मैं कोई ऐसी बात के बाद में जाके court में oral evidence देना चाहूँगा जिस पे वो document silent है तो हो सकता court मना कर दे क्यों मना कर दे क्योंकि मेरे जो document हमने जो documentation कराया था वो बहुत formal nature का था in that case court deny कर सकता है लेकिन informal सा अगर document है और मैं कोई ऐसी बात के oral evidence देना चाहता हूँ जिस से related इस document में कुछ लिखा ही नहीं है तो court मुझे allow कर सकता है illustration देखिए तो आप बिलकुल इस बात को बड़े आराम से समझ चाहेंगे जो मैं आपको बताना चाहरा हूँ illustration H देखिए इसका illustration H A hires lodging of B and gives B a card on which is written rooms rupees 200 a month एक बंदे ने hotel में कमरा लिया उसने पैसे दिया उसको एक card दे दिया गया जिसमें लिख दिया 200 रुपे परमंथ पर आपको room दिया गया है अब आगे यहां लिखा है A में प्रूव a verbal agreement that these terms were to include partial board अब वो जो जिस विक्ती ने ये लिया है कमरा वो ये प्रूव करना चाहता है कोट में कि ये जो हमारे बीच में contract हुआ था या ये जो हमने लिया है room इसमें partial board था partial board का मतलब जनरल ही होता है कि जब आप कहीं stay करने जाते हैं तो आप breakfast, lunch, dinner सब नहीं ले रहे हैं या तो आप breakfast, lunch ले रहे हैं सरफ और breakfast ले रहे हैं इस तरीके की चीज़ें जब आप करते हैं तो that is called partial board कि पूरे time आप वहाँ नहीं रह रहे हैं और सारी services available नहीं कर रहे हैं तो अगर वो अब document कैसा है बढ़ा ही informal एक card पे लिखके दे दिया है उसने कि 200 रुपे में कमरा लिया है आपने महीने का ठीक है तो ये informal nature का है और इसमें partial है या fully board है इस पे वो card silent है इसलिए code admit कर लेगा partial board का अगर आप वहाँ पे देना चाह रहे है evidence, oral evidence कि साब इसमें तो partial board की बात हुई थी तो code admit कर लेगा क्यों क्योंकि उतना formal document नहीं है plus इस बात पे कि boarding partial है या complete वाली है इस बात पे वो document silent है इसलिए code admit कर रहा है लेकिन इसी का एक variant इसी illustration में आगे लेखा है उसको ज़रा देखिए A hires lodging of B for a year and a regularly stamped agreement drawn up by an attorney एक साल के लिए इसने hire किया है और attorney द्वारा proper stamp पे यह agreement हुआ है is made between them it is silent on the subject of board board के subject पे वो silent है a may not prove that board was included in the term verbally अब यहां पे मौका हो सकता है court ना दे आपको verbal evidence देने का क्यों क्योंकि अब जो आपका document है वो बहुत formal nature का हो गया attorney ने stamp पे लिखके किया है agreement तो वो nature उसका formal हो गया इसलिए हो सकता है आपको वो evidence oral evidence देने का मौका ना दिया जाए that is important यही बात मेरे खाल कई बार होता है समझने में समस्य होता है यह illustration important है इसी की तरह इसके पहले जो illustration दिये है जिसमें warranty की बात करी गई कि मान लीजे मैंने और अपने एक phone बेचने का contract किया मैंने आपको एक phone बेचा 10,000 रुपे में हमने उसके document में बस लिख लिया कि मैंने आपको phone दिया है 10,000 रुपे में बहुत formal nature का नहीं है और उसमें कोई guarantee warranty की बात नहीं हुई है अब आप इस बात के बाद में court में oral evidence देना चाहते हैं कि साब इन्होंने छे महीने की warranty भी दी थी हमें तो court आपको allow कर सकता है कि आप वो चीज़ प्रूफ करें through oral evidence कि हाँ warranty की भी बात हुई थी या आप कर सकते हैं क्योंकि बहुत formal nature का document नहीं है और warranty पर document silent है हाँ अगर मैंने आपको document में लिखके दिया है कि भाई ये mobile में आपको 10,000 में दे रहा हूं और इसकी कोई guarantee warranty नहीं है जिससे दुकान बाले लिखे रहे रहे हैं ना विका हुआ माल वापिस नहीं होगा हमारी कोई माल विकने के बाद हमारी कोई guarantee नहीं है अगर ऐसा मैंने उस document में लिख दिया है clearly तो फिर आप उस बात के oral evidence नहीं दे पाएंगे क्योंकि अब आज जिस matter के आप oral evidence देना चारहें वो inconsistent है with the fact which is written in the document उस case में आपको मौका नहीं मिलेगा I hope you got this so that is proviso 2 इसी तरीके से 3, 4, 5, 6 है बहुत important नहीं है जो ज़्यादा question पूछे जाने की संभावना होती है proviso 1 और 2 से related जितने illustration ए से लेके यह तक जो आप illustration देख रहे हैं बहुत important है यहाँ से प्रीमे सवाल पूछे जाते हैं इसके बाद third देखिए proviso 3 the existence of any separate oral agreement constituted condition precedent to the attaching of any obligation under any such contract under dispositional property may be proved अगर मालिजे किसी contract में दोनों party contract में क्या होता है एक obligation आप लेते हैं एक obligation मैं लेता हूँ मैं अपना obligation फुल्फिल करूँगा आप अपना अगर हमने वो सब तो contract में लिखा है लेकिन हमने एक condition precedent भी रखी थी कि obligation फुल्फिल इस particular condition में होगा contingent था वो तो वो condition भी थी और वो condition पहले फुल्फिल होनी थी condition precedent की obligation फुल्फिल करना है उसके पहले ये condition होना जरूरी था इस बात के oral evidence court accept कर लेगा condition precedent अगर मैं प्रूफ करना चाहरा हूँ कि साब बात तो ये हुई थी कि अगर ये condition फुल्फिल होगी तभी हमें अपना obligation पर्फॉर्म करना है जो हमने contract मिलिया तो उस condition precedent के oral evidence court admit कर लेगा ऐसा प्रोवाईज जो फूर है कि अगर कोई distinct oral agreement distinct का मतलब वो same transaction में ना हुआ हूँ जिस transaction में documentation हुआ है किसी contract का या किसी disposition का इसके अलावा कभी और अगर आपने कोई oral agreement करके variation कर ली है उस पिसले वाले contract में तो उस बात के oral evidence दे सकते हैं ये general provision से contradict करता हुआ आपको लगेगा but the difference is इसलिए लिखा है distinct and subsequent so distinct जो अलग से लिखा है distinct subsequent मतलब उस document के बाद हुआ है वो oral evidence उस same transaction में नहीं हुआ तो उस distinct जो oral agreement हुआ है उससे अगर आपने कोई variation कर ली है तो उसके आप oral evidence quote में ला सकते हैं ऐसा ही फिफ्थ है अगर आप किसी usage और custom को बताना चाहरे है जैसे माल लीजे आपके और मेरे बीच में contract हुआ है कि मैं आपको पढ़ाँगा और एक respective fees मैं आपसे charge करूँगा यह हमने contract में सब लिख लिया है कि यहाँ सब आप admission ले रहे हैं इतनी इतनी fees लेंगे अब आप एक custom या usage बताना चाहरे है जो industry में चलता है आप कह रहे हैं कि सर एक हपते का तो demo subject दिया जाता तो वो तो थाई उसका अगर आप oral evidence देना चाहरे हैं कि demo की बात हुईती अगर वो customer usage industry का in that case आपको allow कर दिया जाएगा उस बात के oral evidence देना प्रवाईजो 6 कहता है any fact may be proved which shows in what manner the language of a document is related to existing fact अब document में जो language लिखी है जो चीज़े हमने यहां लिखी है वो किस context में माल लीजे थोड़ी सी इस तरीके की language है जो उस को refer करना सब के लिए असान नहीं कुछ ऐसे term जो एक particular locality में या जगे यूज या एक industry में यूज किये जाते हैं तो इस पात के oral evidence दिये जा सकते हैं कि कोई particular term अगर उस contract में यूज किया गया है तो वो किस context में यूज किया गया है इसके आप oral evidence बिलकुल दे सकते हैं that is proviso 6 तो general rule 91 में हमने पढ़ा कि अगर कोई चीज़ document के form में proof अल्रेडी हो चुकी है तो उसके जो oral evidence आप देना चाह रहे है वो generally आप नहीं दे पाएंगे बट उसके 6 proviso हैं इन cases में आप दे सकते हैं illustration बहुत important है प्री के लिए इसके बाद आजाए 93 अब 93 से 98 तक जो बातें लिखी हैं वो इसी से connected थोड़ी सी है वो भी यही बता रहे हैं कि अगर एक document हमारे पास already है लिखेत में एक document already है जो की proof हो गया है तो अगर already written document आपके पास है तो आप oral evidence किन cases में दे सकते हैं किन cases में नहीं दे सकते वो 93 से अलग-अलग circumstances बताई गई हैं एक एक करके देखते हैं बहुत important है ये भी एक term आपने सुना होगा latent ambiguity and patent ambiguity ये उसी से related है चलिए 93 देखिए exclusion of evidence to explain और amid ambiguous document अगर मान लिजे कोई document है अब section 93 क्या कहता है कोई document अपने आप में ही ambiguous है vague है clarity नहीं है certainty नहीं है उस document में जो चीज लिखी तो क्या उसको clear करने के लिए आप oral evidence दे पाएंगे तो बहुत common sense की बात है कि ऐसा आप नहीं कर सकते क्योंकि वो जो document है वो अपने आप में ambiguous है जैसे आप इसको पढ़िये when the language used in document is on its face ambiguous or defective उसकी language on the face of it defective है या ambiguous है evidence may not be given इसके आप evidence फिर नहीं दे पाएंगे evidence may not be given of facts which would show its meaning और supply its defect अगर document अपने आप में ही ambiguity रखता है अगर उसमें certainty नहीं है तो उसको certain बनाने के लिए आप दूसरे evidences नहीं दे सकते illustration देख लिए जए clearly आपको सारी बात समझ आजाएगी illustration से भी सीधे-सीधे question आते है A agrees in writing to sell a horse to B for rupees thousand और fifteen hundred A ने B के साथ agreement की और लिखा क्या है कि horse बेचना है 1000 रुपे में या 1500 में बेच रहे है तो भया 1000 की 1500 that is ambiguous certainty नहीं है अब अगर आप इस बात के evidence देना चाहते है evidence cannot be given to show which price was to be given अब इस बात के court evidence नहीं लेगा कि 1000 रुपे की बात हुई थी या 15 सु क्योंकि आपका जो document है जिसके थूँ आप अपना main matter proof करना चाहरे है वो document अपने आप में ambiguous है उसको आप correct नहीं कर सकते evidence देके court में नहीं अपर कोई मतला भी नहीं है लेखे तोने का तो इसके बात देखिये 96 90 sorry 94 that was 93 I am really sorry and this is 94 94 देखिये exclusion of evidence against application of document to existing facts when language used in a document is plain in itself and when it applies accurately to existing fact evidence may not be given to show that it was mean to apply to such fact अगर आपने already एक चीज़ को document के form में लिख दिया है और उसकी language बड़ी ही plain है वो ambiguous नहीं है clearly सारी बातने लिखी है और वो as it is fact पे apply भी होती है एक चीज़ आपने document के form में लिखी हुई है और वो as it is fact पे applicable भी है जैसे clearly मैंने एक document में ये लिखा है कि मेरा वो घर जो भुपाल में है मेरा 2BH के घर जो भुपाल में है मैं आपको बेचता हूँ 20 लाथ रुपे में ये चीज़ clearly document में लिखी है अब fact भी है है कि मेरे पास एक भुपाल में घर है 2BH के ये ये fact भी है मेरे indoor वाले flat के लिए हमने किया था इस बात के evidence court allow नहीं करेगा अगर document की language अपने आप में plain है और वो as it is existing facts पे apply होती है तो फिर court तूसरे evidence नहीं लेगा उसको contradict करने के इसके बाद देखिए 95 इसी का illustration दिया है एक बार पढ़ेंगे समझ जाएंगे जैसा मैंने दिया बैसा ही इसके बाद 95 पे आईए evidence as to document unmeaning in reference to existing facts when language used in a document is plain in itself जो language use करी गई है वो plain है but is unmeaning in reference to existing facts evidence may be given to show that it was used in a peculiar sense अब जो document में जो language लिखी गई है वो तो plain है clear है उसमें कोई ambiguity नहीं है लेकिन वो existing facts पे apply नहीं होती ऐसे case में दूसरे evidence दिये जा सकते है किस चीज की evidence की वो किस particular fact पे apply होता है जैसे एक illustration दिया है उसी को मैं आपको बता देता हूँ same way कि मान लीजे मैं आपको आपने और मैंने एक contract को document के form में लिख लिया है कि मैं आपको अपना भुपाल में जो flat है मेरे 2BH के वो मैं आपको sale करना कर रहा हूँ 20 लाख रुपे में ये लिखा है लेकिन fact यह है कि मेरा भुपाल शेयर में कोई flat ही नहीं है हाँ लेकिन भुपाल के पास एक town है मंडीदीव वहाँ मेरा flat है तो इस बात के evidence दिये जा सकते हैं कि साब वो contract में मंडीदीव वाले flat की ही बात चल रही थी क्योंकि वो एक fact उसी से related है और जो original document का content है वो as it is existing fact पे applicable नहीं है तो यहाँ evidence allow कर देगा court कि आप यह proof कर सकते हैं दूसरे evidence देखे कि वो मंडीदीव वाले flat की बात चल रही थी इसके बाद 96 देखिए अब यह बताएगा कि कब आप ऐसे evidence नहीं दे सकते हैं जहाँ ambiguity create हो रही हो उस cases में court evidence allow नहीं करता है जहाँ चीज़े clear हो रही हो वहाँ court evidence allow करता है दूसरे कोई भी दूसरा evidence आप यहाँ दे सकते हैं proof करने के लिए 96 देखिए evidence as to application of language which can apply to one only of several persons अब मान लिजे अगर कोई ऐसा fact उस document में लिखा है जो अलग-अलग several persons पे applicable है in that case also आप evidence दे सकते हैं proof करने के लिए कि किस particular की बात चल रही है जैसे when the facts are such that the language used might have been meant to apply to anyone and could not have been meant to apply to more than one of several persons or thing evidence may be given of facts यह बहुत important है evidence may be given of facts which show which of those persons or things it was intended to apply to अगर मान लिजे जो बात आपने document में लिखी है अगर वो दो अलग-अलग चीजों पे applicable हो रही है in that case आप इस बात के evidence दूसरे दे सकते हैं कि वो किस particular की बात चल रही है जैसे illustration देखिए you will get it A agrees to sell to B for Rs.1,000 my white horse A ने agreement किया कि मैं आपको अपना white horse 1000 रुपए में बेच रहा हूँ A has two white horses अगर A के पास दो white horses है तो evidence may be given of facts which show which of them was meant कि किस वाले white horse की बात चल रही थी क्योंकि जो language document में लिखी है वो दो facts पे applicable है तो अलग-अलग facts पे वो apply होती है तो evidence बिलकुल इस बात का दिया जा सकता है कि किस particular की बात चल रही थी जैसे मैंने आपके साथ contract में ये लिखा है कि मुझे आपको अपना वो flat बेचना है जो भुपाल में है 2BH के अब मेरे पास अगर भुपाल में 2 2BH के flat है तो इस बात के दूसरे evidence दिये जा सकते है कि किस वाले flat की बात उस contract में चल रही थी अगला देखिए 97 evidence as to application of language to one of two sets of facts to neither of which the whole correctly applies अब अगर माल लीजे दो set of facts हैं और जो language document में लिखी है वो दोनों में से किसी भी एक पर completely applicable नहीं है completely किसी भी एक पर applicable नहीं है इस case में क्या होगा when the language used applies partly to one set existing facts and partly to another set of existing facts आधा एक पर applicable हो रहा है आधा दूसरे set of facts पर applicable हो रहा है but the whole of it does not apply correctly to either लेकिन दोनों set में से किसी भी पूरा applicable नहीं है evidence may be given to show to which of the two it was meant to apply कि दोनों में से किस पर applicable था जड़ा एक illustration यहां पर भी दिया है इसको समझ लेजिए कि जो document में जो लिखा हुआ है वो दो अलग-अलग sets पर आधा-धा applicable है जैसे माल लेजिए document में लिखा है कि मेरा जो भूपाल में flat है और जो कि टू भी एच के है यह flat मैं बेच रहा हूँ किसी वक्ती को 20,000 रुपे में ठीक मान लिजिए एक मेरा टू भी एच के flat है भूपाल में जो कि मैं 20,000 रुपे में किसी एक वक्ती को बेचने का agreement कर रहा हूँ document में मैंने यह लिख दिया है चिक अब fact यह है कि मेरे पास एक 2 भी एच के flat मेरे पास दो flat है एक flat मेरे पास भूपाल में है जो कि 3 भी एच के है और एक flat मेरे पास indoor में है जो कि 2 भी एच के है अब डॉक्यमेंट में लिखा है भोपाल वाला 2BH के फ्लैट, जबकि भोपाल में जो फ्लैट है वो तो 3BH के और जो 2BH के फ्लैट मेरे पास है वो तो इन दौर में है, तो डॉक्यमेंट में जो लांगवेज लिखिये वो इन दो सेट आफ फैक्ट में से किसी पे भी completely applicable नह इसके बाद 98, evidence as to meaning of eligible character, etc. evidence may be given to show the meaning of eligible or not commonly intelligible characters of foreign, absolute, technical, local and provincial expressions of abbreviations and of words used in peculiar sense. मान लेजे अगर document में कोई आपने ऐसी terminology use करी है, जो generally use नहीं होती है, कोई technical terminology जिसका को specific ही meaning होता है, particular meaning होता है, तो उस particular term का क्या meaning है, उसको proof करने के लिए आप दूसरे evidence दे सकते हैं, that's what 98 says, तो I hope 93 से लेके 98 तक आपको समझ में आ गया, यहां से illustration based question पूछे जाते हैं, which is important इसके बाद 99 simple सा बस section number इसलिए आता है, यह धान रखिएगा, कि यह जो सारी बाते अभी हमने पढ़ी, कि parties अगर document में कोई चीज लिखी है, तो parties उसके लिए दूसरे evidence नहीं लेके आएगी, लेकिन कोई third person है जो उस transaction में interested हो, जो party नहीं है proceeding में, कोई third person उस subject matter में अगर interested है तो वो evidence दे सकता है, दूसरे document में लेकी हुई बात को disprove करने के, कोई दूसरा वक्ति दे सकता है, third person दे सकता है, party नहीं दे सकती, hundred बात करता है, saving of provisions of Indian succession act relating to wills, तो hundred सीदे सीदे यह बताता है, कि wills पे applicable नहीं होगा, यह जो पूरे सारे जो provisions हमने पढ़े, यह wills पे applicable नहीं होंगे, तो यह था आपका part two, जहां हमने यह पढ़ा कि कोई भी fact हम कैसे proof करेंगे, कोई भी fact, हमने यह तो देख लिया कि कब एक fact relevant है, कब उसे आपको proof करने का मौका code देगा और कब नहीं देगा, part two में हमने पढ़ा कि अगर किसी fact को proof करना है, तो उसके लिए क्या evidence लान document will be the best evidence there, यह पूरा rule हम इस chapter में पढ़ रहे थे, इसके बाद है part three जो बात करता है production and effect of evidence की, part three किस चीज की बात करता है, production and effect of evidence की, कि जो evidences आप दे रहे हैं, वो कैसे produce करना है, और produce किये हुए evidences का effect क्या होगा, मैंने आपको पहले ही बताया था कि reliability के regarding directly कोई provision evidence act, मैं नहीं है, reliability क्या होती है कि judge कितना believe कर रहा है उस fact में, यह चीज कि आप जो evidence लाए है एक particular fact proof करने के लिए, जैसा आप मान रहे है कि नहीं कि इस evidence से वो fact proof हो गया है, यह उनका prudence है, यह उनका judicial prudence है, इसके regarding evidence act directly कोई बात नहीं कहता, लेकिन produce कैसे करना evidences को, उसके लि लाएंगे, जो evidence आप लाए है, उसका effect क्या होगा, उसका consequence क्या होगा, उसके regarding कुछ general principle इस part में दिये हुए है, और यह easiest part है evidence act का, इस बात को आप समझेगा, कि यह easiest part है, सबसे कम technical चीजें, सबसे कम technical चीजें जो दी हुई है, वो यहाँ पे आपको मिलेंगे, इसमें जो chapter start हो रहा है, chapter 7, of the burden of proof, this is very important, basic provisions के questions आते हैं, prelims के point of view से अपन पढ़ रहे हैं, इसलिए उतना ही importance और उतना ही समय हम इसको देंगे, जितना इसे दिया जाना चाहिए, तो पहला जो, इस part के तहत जो पहला chapter आ रहा है, दो वो evidence act का 7th chapter है, but इस part के अंदर जो पह burden of proof, burden of proof आप बहुत अच्छे से meaning general language में समझते हैं, I hope, burden of proof का मतलब कोई भी चीज़ प्रूफ करनी है, जो भी चीज़ आप प्रूफ करना चाह रहे हैं, इसका burden किस पे होगा, तो जैसे आप criminal proceeding में जानते हैं कि burden of proof होता है prosecution पे, prosecution को ये प्रूफ करना है beyond reasonable doubt कि जिस person को वो accused बना के लाएं हैं, उसने offense किया, ये liability किस की है, कोई चीज़ प्रूफ करने की liability किस के उपर है, किसका obligation है प्रूफ करना, दो parties हैं, किस party का obligation है किसी चीज़ को प्रूफ करना, ये इस chapter में बताया गया है, सबसे पहले देखिए section 101, section 101, burden of proof, whoever desires any court to give judgment as to any legal right or liability, dependent on the existence of fact which he asserts, must prove that those facts exist, तो भाई, simple सा rule 101 में लिखा है, कि अगर आप court के पास जाके ये assert कर रहे हैं, कि court is fact में belief करे, अगर आप जाके court के पास कह रहे हैं, कि आप इस fact में belief करे, तो उसको प्रूफ करने का burden आपके उपर होगा, इसलिए criminal proceeding में burden prosecution के उपर होता है, क्यों? क्योंकि prosecution के start करता है वहाँ, और vote जाके court को ये belief करने के लिए कहता है, कि साब ये जो accused है, जिसको हम पकड़के लाएं हैं, जिसके against हमने charge sheet file करी है, ये दोशी है, आप ये बात मानें, कि जिसको हम पकड़के लाएं हैं, इसने offense commit किया है, तो ये fact, assert कौन कर रहा है, court के सामने prosecution, इसी लिए burden of proof prosecution के उपर होता है, तो जो व्यक्ति, एक existence of fact, belief कराना चाता है, court से, उसके उपर burden होता है, illustration देखेंगे, बिल्कुल समझ जाएंगे, illustration A, A desires a court to give judgment that we shall be punished for a crime, which A says we has committed, A must prove that we has committed the crime, चीक, तो अगर आप ये assert कर रहे हैं, कि आप believe करिए कि इसी वक्ति ने crime किया है, तो आपको proof करना है, उस चीज़ को proof करने के evidence आपको देने हैं, इसके बाद 102 पर आईए, on whom burden of proof lies, ये actually बात करता है, ये जो आपको headnote देख रहे हैं, on whom burden of proof lies, ये actually onus of proof है, 102 किस चीज़ में deal करता है, section 102, onus of proof में, इसको क्या कहा जाता है, onus of proof, इसका मतलब ये, ये continuously shift होता है, यहाँ लिखा है, the burden of proof in a suit or proceeding lies on that person, ये बहुत important है, lies on that person who would fail if no evidence at all were given on either side, burden उस पे lie करता है, जो party fail हो जाएगी, अगर दोनों में से किसी भी तरफ से कोई evidences नहीं दिये गए हैं, तो illustration D देखिए, so you will get this onus of proof की कहानी, कि भाई देखिए, अगर proceeding में एक fact already court के सामने proof कर दिया गया है, अब क्योंकि एक fact court के सामने proof कर दिया गया है, अब अगर liability shift हो गई है, दूसरी party के उपर तो burden उस पे आ गया है, illustration D देखिए, A is used B for money due on a bond, A ने B के अगे in suit file किया है कि मुझे पैसे वापस लेने हैं, एक bond के तहट उन्होंने ये transaction किया था, और A ने कुछ उधार दिया था B को जो उसे वापस लेना है, the execution of the bond is admitted, bond execute हुआ था A और B के बीच में इस बात को admit कर लिया गया है, दोनों party ने ये मान लिया कि यहाँ bond तो execute हुआ था, अब अगर मान लीजिये proceeding यहाँ तक पहुँच गई है कि ये बात admit हो गई है court में कि there was a bond between you and me और आपने मुझसे पैसे उधार लिये थे, अब अगर further कोई evidence court में produce ना किये जाएं, तो कौन हारेगा इस case में, किस के against जाएगा judgment, आपके against, अगर ये बात court में proof हो गई है कि आपकी और मेरे बीच में एक bond sign हुआ था, जिसमें आपने ये undertake किया था कि आपने मुझसे 1000 रुपे उधार लिये हैं, उस bond को admit कर लिया गय तो किस के against judgment जाएगा आपके, so the burden lies on you, now the burden lies on you, इसलिए आगे लिखा है, if no evidence were given on either side, A would succeed as the bond is not disputed and the fraud is not proved, sorry the execution of the bond is admitted but B says that it was obtained by fraud which A denies, if no evidence were given on either side, A would succeed as the bond is not disputed and the fraud is not proved, therefore the burden of proof is on B, check, तो ये जो proceeding के दौरान जो shift होता है, उसको अपन कहते हैं, onus of proof, इसके बाद 103 है, burden of proof as to particular fact, अब ये अभी तक जो अपन बात कर रहे थे, जो 101 में हमने देखा burden of proof, वो broad बात कर रहा है, कि आपने किसी वक्ती के against allegation लगाए हैं, और आप court से ये expect करते हैं, कि court ये माने, कि साब इस वक्ती ने ही ऐसा किया है, वो एक broad चीज है, कोई particular fact आप court से अगर कहना चाह रहे हैं, अगर आप ये चाहते हैं कि court किसी particular fact में belief करें, तो वो particular fact में belief करने के लिए अगर आप कह रहे हैं, तो उसको proof करने का burden आप पे है, जैसे मैं अगर court के, एक तो ये हो गया कि भाई मैं prosecution हूँ मान लीजिये, और मैं court से चाहता हूँ कि जिसको हम accused बना के लाएं, आप ये माने की यही guilty है, उसकी बात तो 101 ने कर दी, लेकिन आप उस पूरी बात को proof करने के लिए मुझे particular facts proof करने पढ़ेंगे court में, मुझे ये proof करना है मान लीजिये court में, कि साथ जिस चाकू से कतल हुआ है, उस पे इस बन्दे के fingerprints है, अगर मैं court को ये belief कराना चाहता हूँ कि जिस चाकू से कतल हुआ है, उस पे इस बन्दे के fingerprints है, ये fact अगर मैं court को बिलीब कराना चाहता हूँ तो इसका burden मेरे उपर होगा, the burden of proof as to any particular fact lies on that person who wishes the court to believe in its existence unless it is provided by any law that the proof of that fact shall lie on particular person तो जहां law में कुछ नहीं लिखा है वहाँ उस वक्ति पे burden होगा जो उस fact में believe करने को कह रहा है court से illustration देखिए समझ जाएंगे A prosecutors B for theft and wishes the court to believe that the admitted theft to see A must prove the admission अब मैं एक accused को मान लिजए prosecution एक वक्ति को accused बना के तो ले आया है और चाता है कि court ये believe करे कि साहब इसने चोरी करी है तो वो तो burden of proof 101 में बात हो गई लेकिन मैं अगर court के सामने ये proof करना चाता हूँ कि साहब इस वक्ति ने admission किया था अपने theft का इसने admit किया है एक वक्ति के सामने already कि इसने चोरी करी है अगर मैं court को इस fact में believe कराना चाता हूँ कि इसने admit किया है तो वो admission प्रूफ करने की जिम्मेदारी किसकी है मेरी है ये कहता है आपका 103, 104 बहुत important है pre के लिए जो important है 101, 102 उसके बाद 104 काफी important है इधर ये आप ध्यान रखियेगा section 104 burden of proving fact to be proved to make evidence admissible अगर किसी evidence को admissible कराने के लिए कुछ proof करना है तो उसका burden उसी वक्ती पे होगा जो उस evidence को court में proof करना चाता है जैसे अगर माल लीजिए prosecution को एक dying declaration court में proof करना है तो dying declaration कब admissible होता है इसके लिए अपन already 32 clause 1 पढ़ चुके है भाई dying declaration के essentials है dying declaration के लिए ये जरूरी है कि जिस वक्ती के statement को आप dying declaration बता रहे है उस वक्ती की मृत्यू होनी चाहिए कि essential है कि जिस statement को आप dying declaration बता रहे है उस वक्ती की मृत्यू होनी चाहिए ये जरूरी है तभी वो statement as dying declaration admit होगा कोट में otherwise नहीं तो अगर prosecution चाहता है कि court dying declaration में believe करे या court में prosecution dying declaration proof करना चाहता है तो इस बात को proof करने का burden भी उसी पे होगा prosecution पे ही होगा कि जिस वक्ती का statement हम court में पेश कर रहे हैं वो मर चुका है क्योंकि जब तक आप ये नहीं proof करेंगे कि वो वक्ती मर चुका है वो statement as dying declaration court में admissible नहीं होगा that's what 104 says इसके बाद 105 देखिए burden of proving that case of accused comes with an exception अब अगर मान लिजे 105 भी बहुत important है prelims के लिए 105 बहुत important है 105 कहता है कि अगर आप चाहते हैं किसी exception को claim करना accused अगर कोई exception देखिए general rule तो ये होगा criminal proceeding में that the burden lies on the prosecution लेकिन अगर आप कोई general defense कोई भी defense लेना चाहरे है चाहे वो general defense हो चाहे जैसे special कोई defense हो जैसे section 300 IPC के section 300 में exceptions दिये हैं कि किन cases में जो act है वो murder amount नहीं करेगा वो exception अगर आप लेना चाहते हैं माली जी एक वक्ती है जिसको accused बनाया गया है for a murder और वो कह रहा है कि साब मारा तो है मैंने जान से एक वक्ती को लेकिन वो grave and sudden provocation में मारा है तो grave and sudden provocation में मारा है ये proof करने का burden किस पे होगा हमेशा accused पे अगर किसी वक्ती पर ये allegation लगे है कि उसने एक वक्ती का murder किया है अब अगर वो ये plea लेना चाहता है court के सामने कि साब murder तो किया है लेकिन necessity थी necessity में मारा है मैंने एक वक्ती को तो necessity का difference proof करने का burden किस पे होगा accused पे तो कोई भी exception अगर proof होना है तो उसका burden हमेशा accused पे होगा ये बात 105 आपको बताता है illustration same दिये है और important provision है ये इसके बाद देखिए 106 so 106 is also important burden of proving facts especially within knowledge ऐसे facts जो किसी एक particular व्यक्ती के knowledge में ही हो सकते है क्योंकि on the face of it जो दिख रहा है वो contrary दिख रहा है on the face of it कुछ contrary बात दिख रहे है और आप on the face of it transaction को देखके जो लग रहा है आप उससे contrary बात proof करना चाहरे हैं तो वह ये वो contrary बात की जानकारी सिरफ आपको हो सकती है तो उसका button आप पे होगा इसके illustration से भी प्रीमे question पूछा जाता है और 106 पे एक doctrine है similar अगर आपने सुन रखा है dot what में आपने पढ़ा होगा जब आप ऐसी स्थिती में है कि जो circumstances है वो कुछ और कह रही हैं लेकिन आप उससे अलग बात अगर proof करना चाहते हैं तो उसका burden आप पे होगा जैसे आप एक train में illustration यही दिया और इससे question आता है problems में अगर मान लेजिए आप train में travel कर रहे हैं और आपके पास treaty आया उसने आपको पख़़ा और आपके पास ticket नहीं पाई जाती है आप बिना ticket के train में चल रहे हैं अब आप ये आपको court में ले जाया या कि without ticket आप travel कर रहे थे अगर आप court में ये प्रूफ करना चाहते हैं कि साब ticket खरीदो तो थी लेकिन गिर गई तो भाई आप ये गिर गई का जो fact क्योंकि on the face of it तो ये लग रहा है कि आप बेना ticket के travel कर रहे थे कि आपको पस ticket नहीं है अब अगर आप court को ये believe करना चाहते हैं कि साब हमने खरीदी थी लेकिन फिर गर गई तो इसका burden आप पे होगा that's what 106 says इसके बाद 107, 108 काफी जादा important है section 107 और 108 काफी जादा important है इनको जरूर ध्यान से थोड़ा आप पढ़िये burden of proving death of person known to have been alive within 30 years इसको कहते हैं 107 के सामने लिख लिजिए presumption of life और 108 के सामने लिख लिजिए presumption of death और ये दोनों provision काफी important है इनके relation को भी समझिएगा ये एक दूसरे से related हैं इसको जरा समझिएगा 107 और 108 ये बात करते हैं कि अगर मान लिजिए court के सामने ये सवाल है कि एक particular विक्ती जिन्दा है या वो मर गया है मान लिजिए एक proceeding में दो parties है A है और B है और जो question है इसमें वो ये है कि whether C is alive or not whether C is alive or dead और जो proceeding है वो किस के बीच में है मान लिजिए A और B के बीच में अब 107 कहता है जो कि presumption of life की बात करता है वो कहता है when the question is whether a man is alive or dead and it is shown that he was alive within 30 years the burden of proving that he is dead is on the person who affirms it अकर मान लिजिए एक party ने court में ये show कर दिया है कि मान लिजिए A ने court में ये show कर दिया है कि पिछले 30 साल में 30 years में साब D को ना तो देखा गया है और ना सुना गया है अगर मान लिजिए court में A ने ये proof कर दिया जहां सवाल है किसी जिन्दा है या मर गया है अगर A ने ये show कर दिया है कि साब पिछले 30 साल में last 30 years में इसको किसी ने देखा सुना नहीं है sorry just a second and it is shown that he was alive I'm really sorry 107 बात करता है कि पिछले 30 साल में कभी भी किसी भी point of time पे वो alive था that's why it is presumption of life I'm really sorry so 107 says when the question is whether a man is alive or dead and it is shown that he was alive within 30 years अगर ये show कर दिया A ने ये show कर दिया किसा आप पिछले 30 साल में किसी भी point पे कि 20 साल पहले इसको देखा गया था या 15 साल पहले ये court में appear हुआ था या 18 साल पहले ये वेक्ति उससे मिला था ऐसा कोई भी चीज अगर show कर दिया कि पिछले 30 साल में वो जिन्दा था तो court ये presume कर लेगा court क्या करेगा court ये presume कर लेगा कि ये वेक्ति जिन्दा है court इसके favor में court presumption किस चीज का ले लेगा court presumption ले लेगा life का किसका presumption ले लेगा court life का इसलिए 107 को कहते हैं presumption of life इसलिए 107 को क्या कहते हैं presumption of life क्योंकि अगर एक party show कर दे कि पिछले 30 साल में इस वेक्ति को देखा गया है then the court will presume कि ठीक है वो जिन्दा है लेकिन अब 108 पढ़िए 108 कहता है burden of proving that person is alive who has not been heard of for 7 years provided that अब देखिया ये शुरू कैसे हो रहा 108 की language start हो रही है with the word provided that क्योंकि ऊपर के continuation में 107 ने clearly ये लिख दिया है कि अगर ये show कर दिया एक party ने कि पिछले 30 साल में इसको कहीं देखा गया है ये जिन्दा था तो court presume कर लेगा कि हाँ साब ये जिन्दा है लेकिन फिर लिखा है provided that provided that when the question is whether a man is alive or dead and it is proved that he has not been heard of ये बहुत important underline कर लिजे he has not been heard of for seven years by those who would naturally have heard of him if he had been alive अगर कोई ये proof कर दे कि साब पिछले 7 साल में तो इसको किसी ने देखा सुना ही नहीं है मान लिजे एक party ने ये proof कर दिया कि साब पिछले 30 साल में ये जिन्दा था तो कोट तो ये presume कर लेगा कि हाँ he is alive लेकिन फिर लिखा है provided that अगर दूसरा व्यक्ति ये proof कर दे कि साब पिछले 7 साल में ठीक है ये भाई साब कह रहे है कि उसको 20 साल पिले देखा सुना वो सब ठीक है लेकिन पिछले immediate preceding 7 years की अगर अपन बात करें तो पिछले 7 साल में ऐसे किसी भी व्यक्ति ने जो इसके contact में आ सकता था या इसके contact में हो सकता था ऐसे किसी भी व्यक्ति ने C को ना तो देखा है ना तो सुना है अगर ये बात शो कर देता है B in that case the presumption will be drawn by the court in favor of his death तो court मान लेगा ये presumption court draw कर सकता है कि ये व्यक्ति मर चुका है इसलिए 108 में लिखा है provided that when the question is whether a man is alive or dead and it is proved that he has not been heard of for 7 years by those who would naturally have heard of him if he had been alive the burden of proving that he is alive is shifted to the person who affirms it यहाँ पे court presumption ले लेगा death का अब इस बंदे ने अगर ये प्रूफ कर दिया कि आप पिछले 7 साल में तो इसको कहीं देखा सुना नहीं गया now the burden again shifts on A अब आप प्रूफ क्योंकि court अब क्या presume कर लेगा अब court उसकी death presume कर लेगा इतने साल का होता है तीस साल का किस section में दिया है ये सब यहाँ पे important है चीक I hope you got this 107-108 बहुत important provisions है इसके बाद आजाईए 109 burden of proof as to relationship in the cases of partners landlord and tenant principal and agent बहुत basic सी बाते हैं 109 बहुत ज़्यादा important नहीं है अगर मान लीजिए कोई व्यक्ती ये proof करना चाता है proceeding ये है कि when the question is whether persons are partners landlord and tenant और principal agent अगर मान लीजिए दो लोगों के relation को लेके question है कि ये दोनो मकान मालेक और किराइदार हैं या नहीं या ये दोनो तीनो partners है या नहीं इस चीज़ को लेके अगर question है and it has been shown that they have been acting as such और ये show कर दिया गया है court में कि भाया वो तो partners की तरह ही रहते हैं partners की तरह ही act करते हैं landlord and tenant की तरह ही रहते हैं in that case the burden of proving that they do not stand or have ceased to stand to each other in those relationships respectively is on the person who affirms it अगर माल लेजे वो act कर रहे हैं as partners अगर माल लेजे दो लोग act कर रहे हैं as principal agent अब कोई वक्ति यहां के ये कहना चाहता है कि ये कोई वक्ति court को ये मनवाना चाहता है कि नहीं साब ये partners नहीं है तो burden उस वक्ति पे होगा इस बात को proof करने का burden उस वक्ति पे होगा जो court से ये मनवाना चाहता है इसके बाद 110 भाई साब prelims में पूछा जाने वाला one of the most important question 110 कई बार पूछा जाता है ownership के presumption सीधे सीधे प्री में सवाल पूछ लिया जाता है कि ownership का presumption में होता है ownership का presumption जो वक्ति possession में है किसी चीज़ की एक वक्ति के पास अगर किसी चीज़ की possession है तो court यही presume करेगा कि वो owner है अगर कोई इस बात को challenge करना चाहता है कि साब ये possession में तो है but he is not the owner then the burden of proving it is it will be on the other person इस बात को proof करने का जो burden होगा वो दूसरे वक्ति पे होगा जो इस बात को court के सामने कहना चाहता है कि नहीं साब ये owner नहीं है भले possession तो इसके पास है लेकिन ये owner नहीं है अगर कोई ये proof करना चाहता है तो इसका burden उस वक्ति पे होगा इसके बाद 101 देखिए that is also very important ये contract act से related है आपने contract act में ये पढ़ा होगा free consent के तहद कि consent कब free नहीं होता है उसमें आपने एक चीज पढ़ी होगी undue influence कि अगर undue influence से caused है consent consent अगर undue influence से caused है तो in that case वो consent valid नहीं माना जाता और contract voidable होता है जिसका भी consent ऐसे obtain किया उसके part पे उसी से related 111 है अब undue influence किन के बीच में होता है जहाँ एक party dominating position में हो एक party dominating position में हो in comparison to the other person और इस तरीके का कोई agreement दो लोगों के बीच में हुआ है जहाँ एक party dominating position में है तो ये proof करने का burden कि साब उस dominating position का कोई advantage नहीं लिया गया है उस dominating position का misuse नहीं किया गया है क्योंकि undue influence कहाँ होता है जहाँ उस dominating position का misuse किया हो किया गया हो by the party who is in dominating position तो 111 उसके regarding presumption की बात कर रहा है कि अगर दो लोगों के बीच में contract हुआ है and one party is in dominating position और बाद में एक बंदा आके तो court ये presume करेगा कि हाँ भईया undue influence exercise हुआ है अब ये बात की वो जो agreement है वो good faith में किया गया है there was no undue influence exercise इस बात का burden किस के उपर होगा इस बात का burden हमेशा उस party पे होगा जो dominating position में हो इस बात का burden किस पे होगा उस party पे होगा जो dominating position में है चीक इसके बाद सीधे आजाईए 111 ये बात करता है presumption as to certain offenses बहुत ज़्यादा important नहीं है इसके बाद आईए 112 पे this is one of the most important provisions 112 काफी ज़्यादा important है इसको ज़्यादा देखिए birth during marriage conclusive proof of legitimacy इसके बारे में हमने conclusive proof जब हम पढ़ रहे थे may presume, shall presume और conclusive proof की जब हमने बात करे थी वहाँ हमने इसको discuss किया था उतना ही important है इसकी provision के बारे में एक तो बात है additional में बताऊंगा कुछ cases इसके related important है वो मैं आपको लिखवा देता हूँ नाम उनके वही चीज़ बस important है 112 देखिए किस बारे में बात करता है birth during marriage conclusive proof of legitimacy माल लिजे the fact that any person was born during the continence of a valid marriage अगर एक person born हुआ है during the continence of a valid marriage between his mother and any man एक woman है इसने एक child को birth दी है child is C इसको birth दी है अब इसकी birth के समय जो भी विक्ति इस woman का husband था अगर मान लिजे H इस woman का husband था at the time of birth of this child at the time of birth of this child या फिर 280 days after the dissolution of their marriage अगर ये child born हुआ है इस बच्चे का जन अगर इन दोनों की शादी continue रहते हुए हुआ है या फिर इन दोनों की शादी तूटने के बाद 280 दिन के अंदर इस बच्चे का जन हुआ है तो कोट को ये प्रिज्यूम करना है that he is the legitimate he is the legitimate child of this person इस husband का legitimate child है और ये प्रिजम्शन कैसा होगा तो भाई 112 कहता है ये होगा conclusive presumption conclusive proof होगा इस बात का ये कैसा presumption है conclusive है और conclusive का मतलब आप बहुत अच्छे से समझते हैं conclusive का मतलब ना तो उस व्यक्ती से evidences मांगे जाएंगे अब कि आप proof करिये ना दूसरी party को rebuttal का chance मिलेगा irrebuttable presumption होता है conclusive proof ये आप ध्यान रखिए बहुत important है लेकिन इस provision को आप पूरा पढ़ेंगे तो इसी में एक already exception भी mention करा गया है उसको भी देखिए the fact that any person was born during the continuous of a valid marriage between his mother and any man or within 280 days after its dissolution the mother remaining unmarried dissolution के बाद 280 दिनों तर mother unmarried it just a second so 112 क्या बात करता है 112 कहता है कि अगर मान लीजिए किसी बच्चे का जन एक wedlock के duration में हुए हुआ है या उसके dissolve होने के 280 दिन के अंदर हुआ है तो कोट ये presume करेगा he is the legitimate father of the child आगे लिखा है unless ये important है unless it can be shown that the parties to the marriage had no access to each other at any time when he could have been begotten ये एक मात्र ऐसी चीज है जिससे आप इस presumption का rebuttal basically कर सकते है या basically ये होता है कि अगर ये show कर दिया गया है कोट में कि जब ये child begotten हो सकता था उस समय इन दोनों का access ही नहीं था इन दोनों का एक दूसरे से case ये presumption draw नहीं होगा ये conclusive proof नहीं होगा ये जो presumption है conclusive proof का ये draw नहीं किया जाएगा कब नहीं किया जाएगा जब ये show कर दिया जाए कि they did not have access to each other इसके अलावा अब 112 में एक जो दूसरा सवाल आता है वो ये है कि DNA test आगया ये provision जब लिखा गया था तब तो science इतना advanced नहीं था और DNA test वागयरा की बात नहीं थी वो चीज़ बाद में आई है तो क्या DNA test से ये presumption का rebuttal हो सकता है अगर मान लिजे DNA test वो तो जादा scientific method है तो इसके regarding case का नाम लिख लेजिए नंदलाल वासुदेव बडवैक case का नाम लिख लेजिए नंदलाल वासुदेव बडवैक नंदलाल वासुदेव बडवैक नंदलाल वासुदेव बडवेक वर्सेज लता नंदलाल बडवेक 2004 सॉरी 2014 2014 नंदलाल वासुदेव बडवेक वर्सेज लता नंदलाल बडवेक 2014 इस वेरी इंपोर्टन और कोट ने इसमें यह हेल्ड किया था कि वाई DNA test scientific method है जिसमें accuracy के साथ legitimate accuracy का पता चल सकता है इसी लिए अगर DNA test में यह proof हो जाता है कि मान लेजिए यह उसका father नहीं है तो that shall prevail over the presumption of 112 इसके regarding एक case और है जहाँ DNA test को सही गलत है यानि उस पे बताया गया था तो उसके regarding case का नाम है नारायन दत्तिवारी उसके इसका नाम भी लिख लेजिए नारायन द दत्तिवारी versus रोहित शेखर नारायन दत्तिवारी versus रोहित शेखर दो हजार बारा का case है नारायन दत्तिवारी versus रोहित शेखर हाँ बिलकुल अखन्ड यह conclusive proof नहीं होगा in case of TNA यह presumption draw नहीं होगा in that case इसके बाद देखिए 113, so that's about 112, 113 important नहीं है, उसको पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इतनी बात ध्यान रखिएगा, एक ही चीज के लिए importance है 113 का वो ये, कि पूरे evidence act में कहां कहां conclusive proof की बात हुई है, पूरे evidence act में कहां कहां conclusive proof की बात हुई है, ये अगर आपको जानना है, तो इसके लिए सिर्फ तीन ही provision है, एक था हमारा, इसके पहले हम पढ़ चुके हैं, जरा बताईए कौन सा था conclusive proof का provision, इसके पहले किस particular provision में मैंने बताईए है बात आपको conclusive proof की, कहां बताया गया है भाई, conclusive proof, क्लास में बताया कली मैंने, कल की क्लास में मेरे ख्याल से discuss किया था पर ने conclusive proof की बात, कहां दिया हुआ है conclusive proof, इसके अलावा 112 के अलावा 141, judgment वाला याद है, आपको 41 में बात करी गई है, judgment in RAM, उस चीज में जो legal character या जो right determined किया गया है, उस right या legal character का conclusive proof होता है, so 41 में conclusive proof की बात है, 112 और 113 बस इधर ही है conclusive proof, बस इस नजर से 113 important है, बाकि इसके अलावा उसका कोई importance नहीं है, इसके अलावा 113 A और 113 B ये बहुत ही जादा provision है, जादा important provision है, 113 A और 113 B ये दोनों बहुत important है, सबसे पहले 113 A देखिए, presumption as to abitment of suicide by a married woman, अगर किसी married woman ने suicide करी है, तो उसके regarding presumption की बात है, तो जब मैंने आपको may presume, shall presume और conclusive proof पड़ाया था, वहाँ मैंने इन दोनों का reference भी लिया था, और मैंने आपको already वो बात समझा दी थी, एक बार brief में repeat कर रहा हूँ, कि जब भी ये सवाल है, कि अगर एक married woman ने suicide करी है, और सवाल ये है कि उसकी suicide क्या husband या husband के किसी relative ने abit की है, क्या उसका abitment हुआ था suicide का, अगर ये सवाल है, तो कुछ particular fact अगर प्रूफ कर दिये गए है, तो court ये presumption draw कर सकता है, कि ये abitment of suicide ही है, यहां लिका है, अगर ये शो कर दिया जाए, क्या शो कर दिया जाए, अगर ये शो कर दिया जाए, 7 साल के अंदर suicide हुई है, और husband ने या relative ने cruelty करी है उसके साथ, the court may presume, किस तरीके का presumption है, may presume, may presume का मतलब, court presume कर भी सकता है, नई भी कर सकता, discretion है, evidence भी मंगा सकता है, ये मैं आपको detail में पहले समझा चुका हूँ, तो बस ये ध्यान रखिएगा, कि 113 में किस तीज के regarding presumption है, abitment of suicide के regarding, abitment of suicide of married woman, क्या proof कर दिया गया है, कि 7 साल के अंदर, marriage की 7 साल के अंदर, suicide commit करी गई है, और suicide के पहले, the woman was subjected to cruelty, ये अगर proof कर दिया गया है, दिन्दकोट में presume की, यहाँ पे abitment हुआ है, suicide का, इसके अलावा 113 भी, बहुत important है, presumption as to dowry death, dowry death से related presumption की बात करता है, when the question is, whether a person has committed the dowry death of a woman, and it is shown that, सवाल यह है कि, क्या dowry death करी है एक व्यक्ती ने, और अगर ये शो कर दिया गया, क्या शो कर दिया गया, underline कर लीजे, अगर ये शो कर दिया जाए, कि सून बिफोर हर डिथ, she was subjected to harassment or cruelty, in connection to demand of dowry, dowry के demand को लेके, उस woman को harass किया गया था, उसकी मृत्यू को पेक्के पहले, in that case, the court shall presume, कैसा presumption है भईया, ये shall presume का presumption है, तो यहां लिखा है, the court shall presume, that such person had caused, the dowry death, so in that court, ये presume करेगा, कि ये dowry death ही है, ठीक, shall presume का मतलब, now the burden lies on the accused, court को, यहां पे prosecution से, फिर और evidence नहीं मांगने है, कि आप proof करिये, इसी ने किया है, अगर ये show कर दिया गया है, court के सामने, कि before her death, she was subjected to cruelty, by the husband, in connection to demand of dowry, and now the burden shifts on the accused, क्योंकि शाल प्रिज्यूम है, so this is 113b, इसके बाद आईए 114, that is also important, 114, बहुत जादा important नहीं है, बढ़ हां, थोड़ा बहुत important, प्रिलिम्स के लिए इसका है, court may presume, existence of certain facts, इसके बहुत सारे illustration हैं, उनको जरूर पढ़ियेगा, basic बात में आपको बता देता हूं, court may presume, existence of certain facts, the court may presume, the existence of any fact, which it thinks, likely to have happened, regard being had, to the common course of, natural events, human conduct, and public and private business, इसके जितनी common चीज़ हैं, human conduct, या फिर, common course of, natural events, natural course जो है, उसमें जो चीज होती है, उसके presumption, court draw कर सकता है, क्योंकि 114 की पहली राइन में क्या लिखा है, the court may presume, वो चाहे तो presume, कर सकता है, normal सी बातें, जो daily, naturally occur करती है, human conduct का, पार्ट है, उनको court presume कर सकता है, एक तो illustration, दिठील जे, यहां लिखा है, the court may presume, illustration में A, that a man who is in possession of stolen goods, soon after the theft is either the thief, or has received the goods, knowing them to be stolen, unless he cannot account for his possession, अगर मान लिजे, कोई व्यक्ती, चुराई हुई property की possession में, पाया गया है, immediately after theft, theft के तुरंद बाद, किसी वक्ती के पास से, वो चूरी करी हुई property रेकवर हुई है, तो court यह presume कर सकता है, कि जिस वक्ती के पास से, यह प्रोपर्टी रेकवर की गई है, या तो उसने चूरी करी है, या उसने जानते हुए, यह property उप्टीन करी है, कि वो चोरी की property है वो यह presume कर सकता है जब तक सामने वाली party यह न अप्रूफ कर दे कि अपना जो possession कैसे मिली उसका justification ना देते तो court यह presume कर सकता है क्योंकि normal common natural course की बात है भाई यह चोरी की property immediately आपके पास पाई गई थी तो court यह presume कर सकता है कि चोरी आपने ही करी इसी तरीके के और presumption से जैसे C is important negotiable instrument act में भी आपने देखा है अगर मान लीजिए मैंने एक check draw किया है 50,000 रुपे का आपके नाम का आपको एक check दिया है 50,000 रुपे का आपके पास check पाया गया जो कि मैंने लिखके दिया है आपको 50,000 रुपे का तो court ये presume कर सकता है कि वो मैंने किसी चीज के consideration में दिया है ऐसे ही खरजी नहीं दिया आपको proof करने की ज़रूरत नहीं है कि ये consideration में दिया गया है court ये presume करेगा कि ये किसी चीज के बदले में दिया गया है किसी obligation के बदले में दिया गया है court may presume that तो इस तरीके के जो common parlance की चीज़े है court वो presume कर सकता है ये 114 में लिखा है इसके बाद 114 a is also important 114 a is also very important presumption asked to absence of consent in certain prosecution for rape जैसे हमने already ये चीज़ पढ़ी character evidence भी हमने पढ़ा था तो वहाँ हमने पढ़ा था कि जहां consent question में हो वहाँ victim का previous sexual experience या उसके character पर सवाल नहीं उठाया जाएगा उसी की तरह एक provision इदर दिया है 114 a ये उन rape cases की बात करता है जो authority में किये जाते हैं ये किस provision की basically बात कर रहा है 376 के subsection 2 की IPC के 376 के subsection 2 subsection 2 में क्या दिया था जहां कोई person in authority rape commit करता है उसके लिए थोड़ा enhanced punishment है उन cases के लिए कहता है last line पढ़िए the court shall presume that she did not consent वहाँ भी consent का question है अगर victim का consent था उस sexual act को लेके तो वो rape नहीं है in that case वो rape है तो जितने भी ऐसे rape है जो 376 IPC के 376 subsection 2 के तहत कवर हो रहे है court ये presume करेगा कि उस victim का consent नहीं था consent proof करने का burden किस पे होगा basically यहां तो भाई साब consent proof करने का burden in rape cases में होगा हमेशा accused के उपर accused को ये proof करना पढ़ेगा कि woman का consent था that's 114A इसके बाद एक important topic अपन पढ़ने जा रहे हैं ये specific चीजें थी इसके बाद chapter 8 है it is about stopple stopple start होता है 115 से 117 तक stopple है stopple define कहा है तो भाईया 115 में define किया है और दो specific तरीके के दो special तरीके के stopple की बात करी गई है 16 और 17 में stopple होता क्या है generally आप बड़े मेरे खाल से common balance में आपने पढ़ रखा है सुन रखा है आप जानते हैं stopple क्या होता है किसी वेक्ति ने अगर कोई चीज represent कर दी है और मेरे उस representation के basis पे आपने अगर कुछ act कर दिया है अब मैं आपने उस representation से back out नहीं कर सकता ये है rule of stopple stopple का मतलब होता है to stop मैंने अगर कोई representation किया है उसके बदले में आपने कोई act कर लिया है तो now I am bound by that I am bound by that representation देखिए 115 सीज को define करता है या लिखा है when one person has by his declaration, act or omission intentionally caused or permitted another person to believe अगर अपने declaration से, act से या omission से अपने declaration से, act से या omission से intentionally caused or permitted another person to believe a thing to be true and to act upon such belief neither he nor his representative shall be allowed in any suit or proceeding between himself and such person or his representative to deny the truth of that thing अगर आपने अपने declaration से, act से या फिर omission से अगर आपने कोई representation किया और उस representation के बदले में किसी वक्ती से कुछ act कराया है तो बाद में उस representation से आप back out नहीं कर सकते प्री में काफी detailed सबार इदर से पूछे जाते हैं कई बार ये भी पूछ लिया जाता है कि इन में से किस तरीके का representation 115 में नहीं लिखा है और option में आपको word मिल जाएगा conduct क्योंकि यहां कैसे representation की बात हो रही representation किस किस तरीके का declaration, act और omission conduct word as such यूज नहीं किया गया तो इस तरीके के भी tricky questions कई बार पूछे जा सकते हैं illustration आप पढ़ेंगे you'll get it, same illustration दिया है जो चीज मैंने आपको बताई इसके बाद 116 और 17 इसी के specific variant है 116 कहता है stopple of tenant and of licensee of person in possession अगर मान लिजे किसी वेक्ती ने किसी दूसरे person से possession प्रॉप्त करी है as a tenant किराय पर कोई property ली है किसी दूसरे वेक्ती से तो जिस वेक्ती ने किराय से property ली है वो उस person के title को challenge नहीं कर सकता उसकी उस authority को challenge नहीं कर सकता किसाब इसके पास तो authority ही नहीं थी ये भी stopple है क्योंकि आपने being a किरायदार being a tenant जिस वेक्ती से property अप्टेन करी आपने अगर उससे वो property की possession अप्टेन करी है इसका मतलब आपने ये माना है कि उसके पास authority है ये property किराय पे देने की अब later on आप उस चीज़ को deny नहीं कर सकते आपके उपर stopple applicable है tenant के उपर stopple applicable होता है ये बात 116 में दी हुई है similar चीज़ 117 में दी हुई है in context of bill of exchange तो जिस वेक्ती ने bill of exchange को draw किया है अब जो receiver है उसका वो ये नहीं बोल सकता कि जिस वेक्ती ने ये bill draw किया है उसके पास authority नहीं थी उसकी ही authority को जिससे basically बात ये है जिससे आपने कोई चीज़ receive करी है आप आगे चलके उसी वेक्ती की authority को challenge नहीं कर सकते आपके उपर stopple applicable होगा ठीक तो this is 116 and 17 specific variant की बात करता है हिमानशी का कहना है kind of stopple में conduct भी दिया है act का मतलब conduct ही होता है लेकिन question की framing इस तरीके की होती है कि which of the term is not mentioned इंडर 115 इस तरीके से सवाल पूचा जाएगा तो उसके लिए आपको terminology भी याद होनी चाहिए कि किस तरीके के term दिये होगे है particular provision में तो इसके बाद ये होगे आपका stopple इस से related इसके इर्दगिर्द सवाल पूचे जाते हैं which is important, important topic है प्री में पूचा जाने वाला ये topic है इसके बाद आईए अगले chapter पे now we are starting with chapter 9 that is of witnesses witnesses के बारे में हैं कि कौन witness होंगे क्या सवाल witness से पूचे जा सकते हैं किस तरीके से witness का examination होता है इसके बारे में आप चीजें दी हुई है 118 से और एक trend आप देखेंगे पिछले कुछ years का तो evidence act में इस particular portion 118 onwards कई सवाल पूचे जाते हैं तो मैं आपको एक चीज दोबारा remind करा दूँ कि अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं यहां complex provisions नहीं है 118 onwards जितनी चीजें है उसमें as such कोई complex provisions नहीं है concept की बहुत ज़्यादा जरूरत नहीं है कोई बहुत वैसे concept नहीं है जो आप समझ ना पाएं लेकिन direct question इदर से काफी बनते हैं simple सी चीजे हैं हाँ लेकिन context समझना जरूरी है इदर पे भी कई बार sections में यह problem होती है कि आप overall context नहीं समझ पाते हैं कि चल क्या रहा है so there I will be helping you in this तो सबसे पहले 118 देखिए who may testify 118 section number का सवाल आता है problems में कि कौन विक्ति testify कर सकता है testify कर सकता मतलब कौन as a witness court में पेश हो सकता है कौन अपनी testimony दे सकता है तो 118 कहता है कोई भी ऐसा विक्ति जो सवालों को समझने और उस पे एक rational answer देने की हालत में है वो विक्ति testify कर सकता चाहिए वो बच्चा हो old age का हो बिमारों कुछ भी चलेगा क्या जरूरी है necessary condition क्या है तो necessary condition यह है कि भाई वो विक्ति ऐसा होना चाहिए जो समझने की हालत में हो सवालों को और उस पे एक opinion frame करके answer देने की हालत में है जैसे आप 118 की language पढ़ेंगे all persons shall be competent to testify all persons shall be competent to testify unless the court considers that this is very important unless the court considers that they are prevented from understanding the questions put to them or from giving rational answer अगर court को लगता है कि कोई ऐसा विक्ति है जो question ही नहीं समझ पा रहा है या उसके rational answer नहीं दे सकता है वो विक्ति competent नहीं है testify करने के लिए इसके अलावा बाकी हर person testify करने के लिए competent है यह बात 118 में दी है इसके बाद 119 बात करता है witness unable to communicate verbally कोई ऐसा witness जो verbally बता नहीं सकता बोलने की हालत में नहीं बोल नहीं पा रहा है तो ऐसा witness लिखके भी अपने ही testimony दे सकता है किसी दूसरे तरीके से science के through इस तरीके से भी वो testimony दे सकता है और उसे oral evidence ही consider किया जाएगा इसको कहते है dumb witness प्रीम सीदे सीदे सवाल पूछा जाता है कि dumb witness कि section में दिया है तो ध्यान रखिएगा 119 यहां लिखा है witness who is unable to speak may give his evidence in any other manner in which he can he can make it intelligible as by writing or by science लिखके या science के through जो बता सकता है या करा सकता है वो मान लिया जाएगा लेकिन यह testimony कैसी मानी जाएगी यह oral ही मानी जाएगी लिखा है in open court evidence so given shall be deemed to be oral evidence इसको oral evidence ही माना जाएगा क्योंकि witness पेश होके अपनी testimony दे रहा है बले क्योंकि because he is unable to speak इसलिए वो written में दे रहा है मगर इससे वो documentary evidence नहीं माना जाएगा और माना जाएगा कि वो oral evidence ही है इसके बाद 120 parties to civil suit and their wives or husband husband और wife of person under criminal trial देखिए अब जो अपन पढ़ने जा रहे हैं यह basically बात कर रहा है कि husband wife कब competent witness होंगे proceeding में husband और wife क्या मान लेजे husband के against proceeding चल रही है तो क्या wife competent witness है wife के against proceeding चल रही है तो क्या husband competent witness है क्या वो आके testimony दे सकता है उसके regarding provision इदर पे लिखे हुए है सबसे पहले 120 देखिए in all civil proceedings the parties to the suit and the husband और wife of any party to the suit shall be competent witness तो भाईया civil proceeding में parties भी competent witness होती है section number याद रखिएगा section number आप ध्यान रखिएगा कि civil proceeding में competent witness होती है parties भी और parties के husband और wife भी in criminal proceedings against any person the husband और wife of such person respectively shall be a competent witness criminal proceeding में भी husband या wife competent witness होंगे ये 120 बताता है तो 120 बाद जनरल बात करता है कि husband wife competent witness हैं इससे ज्यादा कुछ नहीं बताता सिर्फ इस context में आपको 120 ध्यान रखना है इसके बाद 121 देखिए this is important so section 121 section 121 बात करता है judges और magistrate की judge और magistrate कब competent witness consider किये जा सकते हैं so देखिए judges and magistrates no judge और magistrate shall accept upon the special order of some court to which he is subordinate ये essential पूछे जाते हैं यहां से section number भी पूछा जाएगा कि judge और magistrate को कि section के तहत as a witness बुलाया जा सकता है किन cases में बुलाया जा सकता है कौन बुला सकता है तो ध्यान रखिएगा judge और magistrate को superior court ही बुला सकता है उनके same level का court या उनका subordinate court किसी judge magistrate को as a witness नहीं बुला सकता हमेशा higher court बुलाएगा इसलिए लखा है except upon the special order उस higher court के special order पे ही बुलाया जा सकता है अगर किसी judge या magistrate को as a witness बुलाना है तो वो जिस court का subordinate है वो judge या magistrate उसके special order पे ही आप बुला सकते हैं otherwise आप नहीं बुला सकते किन matters में बुला सकते हैं तो उसके लिए लिखा है be compelled to answer any question as to his own conduct in court as a judge or magistrate or as to anything which came to his knowledge in court as such judge or magistrate but he may be examined as to other matters which occurred in his presence whilst he was so acting तो भाया अगर आपको बुलाना है उससे कि उसने जो चीज़ें observe करी है as a judge या magistrate अगर आपको उसे इस context में as a witness बुलाना है जो उसने court में observe करी है as a judge या magistrate in that case आपको superior court की permission लेनी है लेकिन अगर आपको एक normal विक्ती की तरह उससे बुलाना है अगर उसने court में कोई चीज़ ऐसे observe करी है in that case permission required नहीं है basics are इस provision का ये है illustration इससे related दिये हुए है एक बार वो देख लीजे a on his trial before the court of sessions says that a deposition was improperly taken by b the magistrate b cannot be compelled to answer questions as to this except upon the special order of us जैसे माल लीजे किसी magistrate ने investigation के तौरान confession record किया है और उससे related बात पूछने के लिए क्योंकि हमने CRPC में मैंने आपको बहुत अच्छे से ये पूरा portion investigation वाला पढ़ाया है अगर आपने वो class attend करिये तो आप जानते हैं कि जो magistrate confession record करता है वो generally उस case की trial नहीं करता तो मान लीजे confession जो record हुआ है उसमें कुछ irregularities है या कोई दूसरी चीज है जिसके regarding trial court को कुछ clarification चाहिए अब जो trial कर रहा है court उसने magistrate को बुलाया इस case में magistrate को trial court ने किस capacity में बुलाया है magistrate किस capacity में as a witness appear हो रहा है in the capacity of judge हो रहा है in the capacity of magistrate हो रहा है क्योंकि उसने जो confession record किया वो किस capacity में किया as a magistrate कोई normal आदमी confession record नहीं कर सकता 164 का वो magistrate ही कर सकता है तो उस context में अगर बुलाया है तो आपको उसके superior court की permission लेनी है लेकिन अगर मान लीजे किसी court में उसे as a normal person बुलाया जाए जैसे मान लीजे एक judge court में बैटा था उसके सामने किसी ने एक वक्ती का murder कर दिया उस courtroom में एक वक्ती ने दूसरे वक्ती का अगर murder कर दिया है अब उस murder की जहाँ trial चल रही है वहाँ अगर इस judge को बुलाया जाएगा तो उसके लिए permission की जरूरत नहीं है क्योंकि ये जो observation उसका था उसने ये जो देखा murder होते हुए ये as a judge या magistrate नहीं है ये as an ordinary person है in that case permission की जरूरत नहीं पड़ेगी that is 121 important है section number भी किस context में permission चाहिए किस में नहीं चाहिए ये बातें भी ध्यान रखियेगा इसके बाद 122 बात करता है communication during marriage की and this is very important हमने ये तो देख लिया 120 में हमने ये तो देख लिया कि husband और wife जो है वो competent witness होते हैं civil or criminal trial में लेकिन कौनसी वो बाते हैं जो वो court में disclose कर सकते हैं उनको कंबल किया जा सकता है disclose करने के लिए या वो खुद से disclose कर सकते हैं वो कौनसी बाते हैं ये जानना बहुत ज़रूरी 122 का basic purpose क्या है husband और wife का जो relationship होता है वो trust का relationship है एक husband अपनी wife को कोई बात बताता है तो वो ये भरोसा करके बताता है कि wife वो किसी को नहीं बताएगी या एक wife अपने husband को कोई बात बताती है तो इस भरोसे के सांथ बताती है कि ये बात वो किसी दूसरे को या कहीं जाके उसके against use नहीं होगी इस भरोसे के सांथ trust का relationship है provision देखते हैं no person who is or has been married shall be compelled to disclose any communication made to him during marriage by any person to whom he is or has been married nor shall he be permitted to disclose any such communication ये general बात है यहां तक unless के बाद अभी मैं पढ़ता हूँ यहां तक आप जो पढ़ा अपने बेरेट में ये एक general बात है कि ना तो किसी spouse को compel किया जा सकता है और ना वो खुद के discretion पर एक court के सामने disclose कर सकता है कोई भी ऐसा communication जो उसके husband ने या उसकी wife ने उसको during wedlock बताया है अब आगे इसमें लिखा है यह तो general rule है लेकिन आगे इसका exception लिखा है unless the person who made it or his representative in interest consents except in the source between married persons or proceedings in which one married person is prosecuted for any crime committed against the other जब तक वो व्यक्ति consent ना कर दे या तो जिस व्यक्ति ने वो communication किया है during marriage जिस व्यक्ति ने वो communication किया है या तो वो खोद इस बात का consent दे दे कि ठीक है आप disclose कर दो in that case disclose कर सकता है दूसरा spouse या फिर उन दोनों के बीच ही proceeding चल रही है कोई civil उन दोनों के बीच ही कोई proceeding चल रही है civil या फिर एक spouse ने दूसरे spouse के against कोई offense commit किया है उसकी trial चल रही है दोनों के बीच का matter है, in that case party disclose कर सकती है, किसी तीसरे विक्ति के matter में husband या wife आके wedlock में हुए communication को ना तो खुद disclose कर सकते हैं ना उन्हें compel किया जा सकता है, ये लिखा है 122 में and this is one of the most important provisions here, इसके बाद 123 और 24 बहुत ज्यादा important नहीं है बट प्री में कई बार section number पूछ लिया policies, नीटी, जो भी चीज बनाई जा रही है, उसको कोई official disclose नहीं करेगा before its official publication, ये लिखा है 123 में, no one shall be permitted to give any evidence derived from unpublished official records relating to any affairs of state, state के किसी affair को जो की published नहीं हुआ है, कोई भी विक्ति disclose नहीं करेगा, court में, देखिए, ये अपन पढ़ क्या रहे हैं, कि क्या क्या सवाल, क्या क्या चीजें, witness को compel किया जा सकता है, क्या पूछा जा सकता है, क्या नहीं पूछा जाना, इनको हम कहते हैं privileged communication, ये हम क्या पढ़ रहे हैं, privileged communication, privileged communication मतलब, इन communications को ये privilege दिया गया है, कि इनने court में disclose न their wedlock या फिर अगर स्टेट का कोई affair है जो अभी published नहीं हुआ है उसके बारे में जनकारी नहीं दी जाएगी फिर 124 कहता है official communication no public officer shall be compelled to disclose communications made to him in official confidence when he considers that the public interest would suffer by this disclosure किसी public officer सरकारी करमचारी को कोई चीज पता है उसे communicate करी गई है in his official capacity और अगर उस सरकारी करमचारी को ये लगता है कि ये public interest में इस बात का disclose होना public interest में नहीं है in that case he will not be compelled to disclose that even in the court ये भी privileged communication की category में आता है इसके बाद 125 ये बहुत important है कई बार पूछा जाता है कि जो police है या जो magistrates है उनके जो sources होते हैं जहां से उनने किसी offense के बारे में पता चलता है उनकी जानकारी उनसे disclose नहीं कराई जाएगी उनको भी immune रखा गया है no magistrate or police officer shall be compelled to say when he got any information asked to the commission of any offense and no revenue officer shall be compelled to say when he got any information asked to the commission of any offense against the public revenue तो जित्ते ऐसे officer हैं जो public revenue पर चेक रखते हैं या magistrate या police magistrate या police से यह नहीं पूछा जाएगा कि कब आपको information मिली या कहां से आपको offense के commission की information मिली क्योंकि उनके वो sources हैं अगर उनको ही disclose करा दिया जाएगा या इस बात को basically disclose करा दिया जाएगा तो that is against their duty उनका फिर काम ही hinder हो जाएगा इसलिए कहां से उन्हें cognizable offense होने की information मिली है इस बात को disclose नहीं करा जाएगा इसके बाद 126 बात करता है professional communications की this is one of the most important provisions इसमें 2-3 बाते हैं उनको भी जरा आपको समझना चाहिए 126 में illustration based question भी इदर पूछे जाते है general बात तो यह है कि किसी भी वेक्ती ने अपने attorney या वकील से कोई चीज को कोई चीज disclose करी है अगर आपने अपना case रड़ने के लिए एक वकील hire करा है उससे आपने जो भी चीजें कहीं उसको आपने जो भी चीजें बताई है वो सब confidential है वो वकील जाके ना तो खुद disclose कर सकता है ना उसे compel किया जा सकता है कोट में सारी बातें बताने के लिए यह तो general rule है लेकिन इसके exception भी है इन exception से सवाल पूछा जाता है कि 126 में exceptions क्या है तो ज़रा 126 देखिए नू बैरिस्टर, attorney, pleader और वकील शालेट एनी टाइम भी permitted unless with his client's express consent अगर आपको disclose करना है तो client का express consent आपके पास होना चाहिए बिना client के express consent के आप बात disclose नहीं कर पाएंगे so no barrister, attorney, pleader और वकील शालेट एनी टाइम भी permitted unless with his client's express consent to disclose any communication made to him in the course and for the purpose of his employment as such barrister, pleader, attorney और वकील by or on behalf of his client or to state the contents or condition of any document with which he has become acquainted in the course कोई document दिखाया है उसको कोई जानकारी दी है वो disclose नहीं कर सकता लेकिन इसका proviso बहुत important है provided that में दो चीज़ें बताएं गई है जहां वो disclose कर सकता है इस सवाल आता है इसको देखिये provided that nothing in this section shall protect from disclosure any such communication made in furtherance of any illegal purpose अगर कोई communication किया गया है in furtherance of any illegal purpose देखिये एक accused ने पहले जो भी जुर्म वर्म करा है उसके बाद वो वकील के पास गया है और वकील के पास जाके वो सब बाते हैं वो बताता है कि हाँ यार ऐसा ऐसा मैंने किया है तो ये सब communication तो protected है लेकिन आपने उस वकील को employ कर लिया और उसके बाद आपने कोई चीज करने का communication उसको दिया employment के बाद आप commission कर रहे हैं किसी act का वो communication अगर आप करते हैं उस commission का communication अगर आप ऐसे वकील से करते हैं तो वहाँ आप liable हो जाएंगे जैसे illustration A में देखिए A, a client says to be an attorney I have committed forgery and I wish you to defend इस case में वकील disclose नहीं कर सकता लेकिन यहाँ जो B illustration ने इसको देखिए यह proviso 1 को बताता है यहाँ लिखा है A, a client says to be an attorney I wish to obtain possession of property by the use of force deed on which I request you to sue अब वो कह रहा है कि साब मैं एक फरजी deed से एक property की possession हासिल करना चाता हूँ और उसके बाद मैं चाता हूँ कि आप मेरा case लड़े है, अभी उसने किया नहीं है वो करने की बात कर रहा है, यह communication disclose कर सकता है वकील आगे लिखा है, this communication being made in furtherance of a criminal purpose is not protected from disclosure यह protected नहीं है कि अभी आप करने वाले हैं कोई offense वो अगर आप इसको बता रहे है तो protected नहीं है दूसरी जो इस protected नहीं है वो यह कि इसका employment चालू होने के बाद वकील आपने कर लिया है अपने लिए उसके बाद अगर आपने कोई ऐसा offense या wrongful चीज़ करी है और इसकी जानकारी वकील को लग जाती है तो वो भी protected नहीं है उसकी भी information वो court में reveal कर सकता है second point यह कहता है any fact observed by any barrister, pleader, attorney और वकील in the course of his employment as such underline कर लिजिए showing that any crime or fraud has been committed since the commencement of his employment commencement होने के बाद कोई fraud यह offense commit कि हुआ है और यह बात अगर उस वकील को पता चल जाती है तो वो protected नहीं है वो बता सकता है इस वकील को hire करने के पहले आपने जो भी चीज़ करी वो अगर आपने वकील को disclose करी है तो वो तो protected है लेकिन इसके बाद या तो आप करने वाले है या उसके employment के बाद आपने करी है और ये बाद वकील को पता चल जाती है तो वो protected नहीं है इस पे questions पूछा जाता है सीधा सीधा prelims में तो इसको ध्यान रखियेगा इसके बाद 127 बताता है कि जो सारे provision वकील पे apply होते हैं वही उनके office के बाकी लोगों पे भी जैसे वहाँ पे जो interpreters वगेरा है जो दूसरे लोग काम कर रहे है उन्हें भी जानकारी है मान लिजिए कोई type कर रहा है information उस वकील की उसको भी जानकारी है तो उस staff पे भी ये rules applicable होते हैं बस ये बताया गया है 127 में इसके बाद 128 देखिए privilege not waived by volunteering evidence इसका मतलब ये है इसको brief में आप इसका meaning समझ लेजिए 128 में लिखा है कि हमने general rule तो ये पड़ा 126 में कि किसी वकील attorney को किसी वक्ती ने किसी commission की information दी है जो उसने पहले किया है कोई offense उसकी information दी है तो वो privileged communication होगा उसे वो वकील या attorney अबनी disclose नहीं कर सकता court of law में लेकिन अगर मान लीजिए उसका client खुद client खुद उस वकील को as a witness बुलाता है court में और वहाँ उससे कोई सवाल उस matter के regarding पूछता है तो क्या उस वकील के पास अधिकार आ जाएगा उस communication को disclose करने का so the answer is no अगर मान लीजिए सिर्फ उस client ने as a witness उसको बुला लिया merely इस बात से उस वकील के पास या अधिकार नहीं आ जाएगा कि वो सब कुछ reveal करते हाँ लेकिन जब client ने उस वकील को बुलाया है as a witness और expressly उसने वही सवाल किया जो information उसने दीती अगर expressly वो उसी बात फिस अवाल कर रहा है in that case the वकील और attorney may reveal अगर वो वही चीज पूछ रहा है वकील से तब वो reveal कर सकता है otherwise नहीं merely इतनी सी बात से नहीं कि उस party ने उस client ने उस वकील को as a witness बुला लिया है mayor इतनी सी बात से उस वकील के पास ये अधिकार नहीं आ जाता कि वो सब कुछ disclose कर दे या merely सिर्फ इस बात से कि उस वकील को as a witness बुला लिया गया है by the party or the client उस client का या उस party का ये privilege वेव नहीं होगा सिर्फ इस बात से ये पूरा लिखा हुआ है meaning 128 में इसके बाद 139-133 पढ़ने की जरूरत नहीं है बहुत जादा important ये नहीं है इसके बाद सीधे आ जाईए आप 132 पे 132 important है 132 132 में लिखा है witness not excused from answering on ground that answer will criminate witness से अगर कोई ऐसा सवाल पूछा जाए जिससे वो खुद criminate हो सकता है या उसके against proceeding चल सकती है तो क्या वो जवाब देने से मना कर सकता है the answer is no जवाब तो उसको देना है लेकिन हाँ ये protection जरूर 132 में दी है कि उस जवाब के basis पे उसके against proceeding नहीं करी जाएगी 132 को समझ लीजिए basically 132 ये बता रहा है कि किसी witness से कोई ऐसा सवाल पूछ लिया गया जो उसको criminate कर सकता है जैसे मान लीजिए एक दंगा हुआ है वहाँ बहुत सारी दुकाने जलाई गई है अब court में proceeding चल रही है उस दंगे की वहाँ एक witness था उसको बुलाया गया आई witness था उसको court ने बुलाया और उससे पूछा कि तुमने देखा था कि इस वक्ती ने दुकान जलाई है तो वो बुलता है हाँ मैंने देखा था अगर मान लीजिए ऐसी circumstances हैं कि वहाँ उससे ये भी उसकी authenticity चेक करने के लिए क्योंकि ये भी सवाल पूछा गया कि जिस दूकान में आग लगाई गयी थी उस में से एक mobile phone तुम भी लेके भागे थे अगर ये सवाल उससे पूछा गया है कि उस दूकान में से एक mobile phone तो बटब लेके भागे थे अब अगर इसका वो सही जवाब देता है कि हाँ मैं मुबाइल फोन लेके गया था तो इस पे तो वो कर्मिनेट हो सकता है उसके अगिंस भी कर्मिनल पोसेडिंग हो सकती है तो क्या यहाँ वो आंसर देने से मना कर सकता है तो 132 कहता है कि आपको एक्सक्यूज नहीं किया जा पुलीस को कोई दूसरे एविडेंस लाने पड़ेंगे आपके अगेंस तब जाके वो प्रसेडिंग होगी आपका यह जो स्टेटमेंट है यह यूज नहीं होगा उस ट्राइल में बेसिकली यह प्रोटेक्शन इदर पर दी होई है जरा 132 की लैंगवेज पढ़िए इस बात से आपको यह एक्स्क्यूज नहीं मिलेगा आंसर करने से लेकिन प्रोवाईजो कहता है उस आंसर के बेसिस पे आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा या आपके अगेंस प्रोसीडिंग नहीं होगी और विप्रूफट अगेंस तो इसका भी आपको सही जवाब देना है क्योंकि अगर आपने जूट बोला तो आप false evidence देने के लिए तो prosecute हो सकते हैं लेकिन अगर आपने सही बोला और उसमें आपके उपर भी criminal liability आ रही है तो उस जवाब के basis पे ना तो आपका arrest होगा ना prosecution और ना ही उस जवाब को कहीं भी criminal proceeding में आपके against use किया जाएगा उसको use आ accomplice बहुत important है भाई accomplice होता कौन है तो accomplice वो वेक्ति है जिसने main offender को assist किया है crime commit हुआ है उस crime को जिस main offender ने किया है उसके साथ एक वेक्ति और था जो से assist कर रहा था अब वो assist जो कर रहा था वो व्यक्ति as a witness आ रहा है वो व्यक्ति as a witness आ रहा है तो जैसे हमने हाँ बिलकुल correct अखंड ये co-accused ही है अगर मान लीजिए हमने क्योंकि ये CRPC में भी देखा कि pardon grant किया जा सकता है accomplice को तो उसका testimony ली जाएगी तो उसके testimony की क्या reliability है कितना क्या उसकी evidentiary value है basically ये बताया गया है 133 में तो देखिए an accomplice shall be competent witness ये competent witness तो होता है against an accused person accused person की against accomplice एक competent witness होता है लेकिन आगे लिखा है and a conviction is not illegal merely because it proceeds upon the uncorroborated testimony of an accomplice अगर मान लीजे accomplice की testimony है वो कह रहा है कि हाँ हाँ इसने किया है उसकी testimony पे rely किया जा सकता है उसकी testimony uncorroborated हो uncorroborated मतलब भले ही उसके support में कोई दूसरे evidence ना दिये हो ये sole basis of conviction भी बन सकता है basically बात कितनी सी है accomplice की जो testimony है वो sole basis बन सकती है for the conviction of the accused लेकिन 133 कहीं भी ये नहीं कहता कि जो testimony of accomplice है वो हमेशा sole basis होगा conviction का ऐसा नहीं अगर court को authentic trustworthy लगती है तो court rely करके convict कर सकता है जरूरी नहीं है क्योंकि 133 को हमेशा पढ़ा जाता है 114 के illustration 2 के साथ जो presumptions की बात थी 114 उसका जो illustration B है वो कहता है 114 का illustration B ज़रा देख लिजे bear it में तो you will be able to connect with it B कहता है that an accomplice is unworthy of credit unless he is corroborated in material particulars 114 का B कहता है कि जो accomplice है वो unworthy of credit है उस पे विश्वास करने लायक नहीं है उसकी testimony पे तब ही rely किया जाए उसकी testimony पे तब ही rely किया जाए जब वो corroborated हो लेकिन 133 contrary बात on the face of it देखेंगे तो लग रहा है कि contrary बात कर रहा है basically 133 यह नहीं कह रहा कि अगर corroborated नहीं है तो आप नहीं भी corroborated है तो आपको रिलायक करना ही है यह कह रहा है कि अगर uncorroborated testimony पे रिलायक करके court ने conviction कर दिया है तो वो conviction merely इस ground पे set aside नहीं होगा कि वो corroborated नहीं था उसके support में कोई दूसरा evidence नहीं था merely इस ground पे वो testimony set aside नहीं होगी इसका मतलब आप यह नहीं draw कर सकते कि हर uncorroborated testimony जो की accomplice ने दी है उसके basis पे conviction ही होना है basically it is still the discretion of the court दूनों को पढ़ने के बाद भी it is still the discretion of the court so doubt आया है कि 30 और 133 में क्या difference है बेटा इसके लिए आपको यह समझना पड़ेगा मैंने आपको बार बार एक चीज रिमाइंड कराई है किसी भी provision को जब आप यह सवाल आपके जहन में आता है कि इसमें और उसमें क्या अंतर है तो यह समझिए कि किस chapter के अंदर वो section पड़ा है इस बिमारी का समाधान ही करने के लिए तो मैं आपको chapter का पूरा outline बताता हूँ जैसे मैंने पहले भी कहा कि handwriting के बारे में कई जगे हमने provision पड़े customs के बारे में हमने कई जगे provision पड़े जिस section 30 को आप quote कर रहे हैं जरा मुझे यह बताईए वो किस chapter के अंदर पड़े आपने क्या बात चल रहे कौन से part में पड़ा आपने कौन से part में पड़ा रेलेवेंसी में पड़ा वहां सिर्फ इत्ता बताया गया था कि को अक्यूस की testimony जो है वो relevant होगी relevant होगी proof करी जा सकती यहां बात चल रही है भाईया proof की उस अगर testimony दी गई है chapter का नाम क्या था effect of evidence production and effect अगर testimony दी गई है complex की तो उसका impact क्या होगा अपन वो पड़ रहे हैं उसकी evidentiary value पड़ रहे हैं इस context को मैं बता रहा हूँ अगर आपने ध्यान रखा तो आपको इस तरीके की समस्याए इस act में कता ही नी आने वाली है इसलिए पहली class में मैंने सर्फ आपको ये समझाया था कि relevancy क्या होता है वो chapter क्यों दिख दिया हुआ है proof वाला chapter अलग से क्यों दिया हुआ है उस पहली class को आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है otherwise ये confusion तो आपको होंगे ठीक है नहीं नहीं कोई दिक्कत नहीं अच्छा हुआ तुमने वो पूछ लिया इसलिए मैंने एक बार दोबारा उस context को repeat कर दिया कि ये बात आप जरूर जहन में रखिए अपने कि आप अगर कोई section evidence का interpret कर रहे है तो पहले ये देखिए कि वो किस part के तहित दिया है तो interpretation आपके लिए बहुत easy हो जाता है ये बहुत important है चलिए भाई तो ये है accomplice की testimony case के नाम लिख ले जिए वैसे तो कई सारे हैं एक ही लिख ले जिए भाबोधी सहा वर्सेज किंग भाबोधी सहा वर्सेज किंग 1949 basically evidentiary value की ही बात है और evidentiary value जब decide करनी है accomplice की testimony की तो सार यही है भाईया की court का discretion है court को लगेगा तो वो rely करेगा otherwise नहीं करेगा that's 133 इसके बाद 134 important provision है previously this अवाल पूछा जाता है section number भी पूछ लिया जाएगा कि किसी भी fact को proof करने के लिए कितने witness की जरूरत है यह कहां दिया है 134 में दिया है किसी भी fact को proof करने के लिए कितने witnesses की जरूरत है कोई specific number defined नहीं है answer क्या है कोई specific number defined नहीं है जितना court को सही लगे इसलिए मैंने का था कि reliability की जहां बात आती है कि court का भी a fact को proof मान ले इसके लिए court का discretion है, court को discretion दिया गया है, इसे लिए 134 में लिखा है, no particular number of witness shall in any case be required for the proof of any fact, कोई specific number नहीं है, वो court का satisfaction है कि कब court satisfy हो जाए आपके evidences से, ठीक, ये हो गया आपका chapter complete of witnesses, अब of witnesses के बाद अपन chapter 10 पे आते हैं, chapter 10 है of the examination of witnesses, अब जो examination की बात है कि witnesses को examine किया जाना है, तो आपको पता है तीन तरीके का examination होता है, सबसे पहले होता है examination in chief, फिर होता है cross examination और उसके बाद होता है re-examination, examination in chief basically वो होता है, जहां जिस party ने call किया है, वो खुद examine करती है, ठीक चलिए, provision के साथ ही करते जाते हैं, तो easy रहेगा आपके लिए, पहले 135 देखिए, 135 में लिखा है order of production and examination of witnesses, किस order में produce करे जाएंगे witnesses, किस order में उनका examination होगा, तो 135 क्लियरली कहता है कि भाईया, जो भी procedural laws है, अगर civil proceeding चल रही है, तो CPC में जैसा दिया है, criminal proceeding चल रही है, तो CRPC में जो order दिया है, उस order में produce किया जाएगा, तो हमने CRPC में पढ़ा है कि पहले किसके witnesses examine किये जाते हैं, जरा बता दीजिए, CRPC के हिसाब से पहले किसके witness examine किये जाते हैं, prosecution के कि defense के, क्या भाई, CRPC में पहले किसके witnesses का examination होता है, prosecution, तो 135 उसके लिए order नहीं बता रहा है, किस order में करना है, जो procedural law ने बताया, वो applicable होगा, ये बात 135 कहता है, इसके बाद 136 काफी important provision है, prelims में पूछा जाता है, 136 बात करता है, judge to decide as to admissibility of evidence, किसी evidence को admit करना है या नहीं, इसका final decision किसका रहेगा, court का रहेगा, judge का रहेगा, क्योंकि evidence कौन से admit होंगे, जो relevant fact क्यों होंगे, अगर आप जो evidence produce करना चाह रहे हैं, वो relevant fact का नहीं है, तो court मना कर देगा कि नहीं evidence हम नहीं लेंगे, क्योंकि वो relevant fact का नहीं है, court के पास फाल्तू समय नहीं, so admissibility का question finally, कौन decide करता है, court करता है, ये इसके first part में लिखा है, इसके तीन अलग-अलग paragraphs है, बाकी के दो paragraph ये कहते हैं, कि अगर कोई particular fact proof किया जा admit हो जाए, जैसे for example, dying declaration, अगर कोई prosecution कहता है, किसी statement को वो court में proof करना चाहते हैं, किसी dying declaration को, तो court उनसे ये बोल सकता है, कि पहले आप ये proof करिये, कि जिस वक्ति का statement आप as dying declaration ला रहे हैं, वो वक्ति मर चुका है, क्योंकि dying declaration तभी admissible है, जब उसके पहले एक fact proof हो, कि ये जि पहले proof होना चाहिए, तब उस statement को as dying declaration court admit करेगा, ये बात भी इसी section में दी हुई है, प्लस एक बात और इस section में दी हुई है, कि जहां दो अलग-अलग facts है, जो एक दूसरे से correlated हैं, जैसे मान लीजिए, एक ये fact है, कि साब इस वक्ति के पास से stolen property पाई गई है, अब इसमें court का discretion है, वो चाहे तो बोल सकता है कि पहले ये proof करो कि जो property पाई गई है, वो stolen है, और फिर आप ये proof करो कि वो properties की possession में पाई गई है, दोनों में से किसी को भी पहले proof करा सकता है, ये discretion court के पास है, so admit कैसे कराना है evidence को, ये basically discretion किसका है, court का है, ये बात 136 में लिखी है, और य ये बहुत important है for the purpose of prelims, illustration भी similar बातें करते हैं इसके, इसके बाद 137 important है भाई साब, order बता रहा है, वही तीनों चीज़ों के बारे में, examination in chief, cross examination और re-examination, पहले होता है examination in chief, देखे यहां लिखा है, the examination of a witness by the party who calls him shall be called as examination in chief, examination in chief क्या है, जिस party ने witness को बुलाया, वो party खुद जब अपने witness को examine करती है, उसको कहते हैं examination in chief, जब opposite party उस witness को examine करती है, उसको कहते हैं cross examination, और cross examination में अगर कोई नया मुद्दा उठाया गया है, तो जिस party का वो witness है, उसको एक बार और मौका दिया जा सकता है for re-examination, ये बात यहां लिखी होई है, तो देखिए, the examination of a witness by the party who calls him shall be called as examination in chief, cross examination में लिखा है, the examination of a witness by the adverse party shall be called as cross examination, तीसरा लिखा है, re-examination, the examination of a witness subsequent to the cross examination by the party who called him shall be called as re-examination, क्या होती हैं ये तीनों चीज़ें, वो बताई गई हैं, इसके बाद 138 में उनका order बताया गया है, तो order में simply पहले तो ये लिखा है कि सबसे पहले examination in chief हो उसके बाद cross होगा और उसके बाद re-examination होगा, ठीक, ये order follow किया जाएगा, लेकिन इसमें आगे एक चीज़ और लिखी है, second paragraph में, the examination and cross examination must relate to relevant fact, जो examination और cross examination है, वो किस पे होना चाहिए, relevant fact पे होना चाहिए, but the cross examination, ये important है, but the cross examination need not be confined to the facts to which the witness testified on his examination in chief, देखिए examination in chief और cross examination दोनों relevant fact पे होंगे, लेकिन ये जरूरी नहीं है, कि जो cross examination है, adverse party जब examine करेगी, opposite party जब witness को examine करेगी, तो ये जरूरी नहीं है, वो bound नहीं है, कि वो भी सिरफ उनी मुद्दों पे बात करे, जिस पे examination in chief में बात करी गई है, तो कि examination in chief कौन करता है, जिस party ने witness को बुलाया, तो जिस party ने witness को बुलाया, वो तो अपने काम की बातें निकल वाएगा उस से, लेकिन भया, adverse party को तो सारी बातें करनी है ना, उस से, तो इसे लिए cross examination confined नहीं होगा, towards the thing as in examination in chief, लेकिन हा, cross examination भी relevant बातों पे होना चाहिए, irrelevant पे नहीं होगा, आपने film में, और movies में और web series में देखा होगा, cross examination के दोरान भी कोई ऐसी बात पूछी जाती है, जो relevant नहीं है, तो object करता है दूसरी party, objection milord बोलते हैं, वकील साब और फिर just साब बोलते हैं, objection sustained या फिर objection overruled, sustained मतलब कि वो सही objection उठा रहे हैं, वकील साब आप क्या बोल रहे हैं, जरा ध्य rejection rejected हो जाता है, इसका मतलब आप फलतू का objection उठा रहे हैं, वकील साब सही बात कर रहे हैं, चलने दीजी examination, ठीक, direction for re-examination भी important है, re-examination में सिर्फ वही बाते उठाई जाएंगी, उनको ही explain किया जाएगा, जो cross examination में हुआ, क्योंकि देखिए, examination in chief में जो हुआ है, वो तो party ने खुद किया, उसके बाद जो cross examination हुआ, ये adverse party ने किया, तो हो सकता है, adverse party ने कुछ ऐसी बातें करी हो, जो examination in chief में नहीं हुई है, और उस बातों को witness जंग से explain ना कर पाया हो, तो फिर इसी party को, जिसने examination in chief किया है, जिसने witness को बुलाया है, इसको दोबारा मौका दिया जा नहीं कर पाया है, उन पे आप सवाल re-examination में कर सकते हैं, ये होता है आपका direction for re-examination, ठीक, इसके बाद 139 बात करता है, cross examination of person called to produce a document, this is very important, हमने CRPC में पढ़ा था कि किसी person की attendance आप कैसे compel करते हैं, और इसी के साथ हमने पढ़ा था कि document अगर बुलवाना है court में, तो वो कैसे किया जाएगा, तो 139 बेसिकली बताता है कि अगर किसी वेक्ति को समन गया है, only to produce a thing or document, अगर वो वेक्ति produce करने आया है उस thing या document को, तो इस बात से वो witness नहीं हो जाएगा, आप उसको cross examine नहीं करेंगे, अगर आपको उसको as a witness cross examine कर करना है, तो फिर आप उसको उस बात की समन भेजिए, अगर वेक्ति को समन सिरफ चीज प्रोड्यूस करने की या document प्रोड्यूस करने के लिए भेजा गया था, तो आप as a witness उसका cross examination नहीं कर पाएंगे, 139 देखिए, a person summoned to produce a document does not become a witness by the mere fact that he produced it and cannot be cross examined unless and until he is called as a witness, आप इस बात से, क्योंकि उसको court में बुलाए गया कोई document या thing प्रोड्यूस करने के लिए, इस बात से वो आपका witness नहीं हो गया, आप उसको cross examine नहीं कर सकते, अगर cross examine करना है तो उसको as a witness आप, बुलाए अलग से, चीक, इसके ब 140 देखिए witnesses to character section number पूछा जाता है, कि character बताने के लिए अगर किसी witness को बुलाया गया है, character proof करने के लिए witness बुलाया गया है, कब character relevant होता ही या अपन पढ़ चुके हैं, तो character proof करने के लिए अगर किसी witness को बुलाया गया है, तो उसका cross examination हो सकता है या नहीं, तो 40 कहता है कि character proof क करने के लिए जब witness बुलाया गया है उसका cross examination or re-examination किया जा सकता है witness to character में भी cross examined and re-examined section number ध्यान रखिएगा 141 बहुत important है leading question any question suggesting the answer which the person putting it wishes or expects to receive is called a leading question leading question क्या होता है जिसमें आप answer भी suggest करते हैं और आप यह desire करते हैं आप यह wish करते हैं सवाल तो पूछ रहे हैं लेकिन उसके पीछे आपकी desire आपकी wish यह कि आप जो चाते हैं वोई जवाब आपको मिले जैसे मान लीजे मैं आप से सवाल करता हूँ कि यार ऐसा करते हैं आज थोड़ा लंबा session कर ले क्या क्योंकि complete करना है थोड़े से प्रोविजन बचे हैं complete कर लेते हैं कर ले क्या this is leading question because I'm suggesting the answer as well मैं चाता हूँ आप बोले हाँ sir कर लो इस तरीके से I'm asking a question जहां आप चाते हैं जहां मैं चाता हूँ कि आप answer क्या दें जो मैं सोच रहा हूँ वही चीक तो यह यह आपके leading question होते हैं बिल्कुल यह और शीन ने भी बिल्कुल सही example दिया है कि क्या आपका नाम question और सवाल यह आता है कि leading question के section में define है plus कब leading question पूछा जा सकता और कब नहीं पूछा जा सकता यह बहुत important question है आगे देखिए यह दिया है so देखिए section 142 when they must not be asked कब आप नहीं पूछ सकते बहुत important है leading questions must not if objected by the adverse party be asked in an underline कर लेजिए examination in chief अगर adverse party object कर रही है तो examination in chief में या फिर re-examination में नहीं पूछ सकते except with the permission of the court with the permission of court पूछ सकते हैं लेकिन बिना court की permission के आप नहीं पूछ सकते leading question कहा examination in chief और re-examination को आप नहीं बुलाया है अब आप उससे leading question कर रहे हैं already answer suggest कर रहे हैं तो that is not allowed in the court 143 बताता है when they may be asked तो भया cross examination में ऐसे leading question पूछे जा सकते हैं और ये बहुत important है about leading question definition का section number भी पूछा जाता है और ये भी पूछा जाता है कि leading question कहां पूछे जा सकते हैं कहां नहीं तो ध्यान रखियेगा 42 बताता है कि examination in chief और re-examination में without the permission of the court नहीं पूछे जा सकते हैं और cross examination में तो पूछे जा सकते हैं इसके बाद 144 बात करता है evidence as to matters in writing ये भी important provision है 144 कहता है कि कोई matter already writing में है एक व्यक्ति है जिसने एक matter already writing में दे रखा है अब उसको as a witness आपने court में बुलाया है तो अब आप उसको court में बुलाके क्या contradict कर सकते हैं उस writing के basis पे क्या हो सकता है इस सब के बारे में provision है जरह 144 पढ़िये any witness may be asked whilst under examination whether any contract grant or other disposition of property as to which he is giving evidence was not contained in a document and if he says that it was or if he is about to make any statement as to the content of any document which in the opinion of the court ought to be produced underline कर लीजे यह बहुत important है the adverse party may object to such evidence being given until such document is produced or until facts have been proved which entitle the party who called the witness to give secondary evidence of it basically 144 तो सिर्फ इस बात का वही declaration है कि अगर कोई matter in writing है already D जो कि 91 में अपन ने देखा 91 ने clearly बताया कि कौन से वो matter है जहां document ही produce होना है oral ने लिए जाएंगे तो अगर उसको proof करने के लिए किसी witness को बुलाया जा रहा है तो इस बात पे adverse party object कर सकती है और यह objection raise कर सकती है कि साब उस writing को ही बुला लिजे ना as an evidence वो writing ही produce कराईए ना witness testimony क्यों ले रहा है हाँ अगर वो party secondary evidence देने के लिए entitled है क्योंकि secondary evidence में अपन ने यह भी देखा था कोई ऐसा व्यक्ति जिसने उस document को देखा हो वो उसका oral account देता है तो that is also considered as secondary evidence तो जब तक secondary evidence देने के लिए entitled नहीं है party तब तक यह document ही produce होना है party compel कर सकती है adverse party adverse party यह compel कर सकती है कि साब वो writing बुलाईए इसकी testimony नहीं चले इसके बाद 145 अब वो बात बताता है कि जब कोई writing में कोई matter था एक वक्ति है जिसने कोई चीज already पहले दे दी है कोई statement दे दिया है एक वक्ति ने कोई statement already दे दिया है जो writing में है और अब उसको testimony देने के लिए court में बुलाया गया है तो उसके basis पे उसका cross examination भी हो सकता है previous writing के basis पे और इसके basis पे उसे contradict भी किया जा सकता है इसके बारे में मैंने आपको CRPC में भी detail में पढ़ाया था कोई बताएगा CRPC के section में हमने 144 बहुत detail में refer किया है पुलिस डाइरी अगर आपने पढ़ा है तो वहाँ भी इसकी बात है statement to police जो हमने पढ़ा था evidentiary value of statement given to police during investigation investigation के दौरान पुलिस को जो statement दिये जाते है correct 154 में भी FIR में भी यह चीज़ आती है लेकिन क्योंकि 162 में generally यह कहा गया है कि police को दियो statement की कोई evidentiary value नहीं है लेकिन उसके exception में clearly लिखाता अलग से कि भाया 145 के हिसाब से contradict किया जा सकता है लेकिन यह बात आपने पढ़ी थी ठीक तो 145 वही है cross examination as to previous statement in writing देखिए witness may be cross examined as to previous statements made by him in writing or reduced into writing and relevant to matters in question without such writing being shown to him or being proved उस writing को बिना show करे बिना proof करे आप cross examine कर सकते हैं अगर party को पता है adverse party को मान लिजे भाई FIR आपने लिखवाई एक वेक्ति ने FIR लिखवाई उसमें सारे facts बताए अब adverse party उस वेक्ति उस informant को बुलाती है तो adverse party cross examination कर सकती है बिना उस FIR को दिखाए ये पूछ सकते हैं कि अच्छा बताना जरा कितने बजे हुआ था offense कहां हुआ था अब अगर वो कोई ऐसी चीज वहाँ testimony में बोलता है जो contradict करती है उसकी writing को कि FIR में लिखवाया था बारा बजे आभी बोल रहा है दो बजे तो इस ground पे contradict भी किया जा सकता है ये later part में लिखा है or being proved but but if it is intended to contradict him अगर आप contradict कर रहे हैं उसके लिए rule है if it is intended to contradict him by the writing his attention must before the writing can be proved be called to those parts of it which are to be used for the purpose of contradicting him अगर आप उसको contradict कर रहे हैं तो थोड़ा specifically करिए उस part पे उसका attention draw करिए जिस particular part पे आप उसे contradict कर रहे हैं जैसे आप particularly इस बात पे contradict कर रहे हैं कि उसने समय F.I.R. में 12 बजे लिखवाया या भी बतारा 2 बजे तो आपको specifically वो portion बताना पड़ेगा जिस पे आप contradict कर रहे हैं लेकिन contradict आप कर सकते हैं previous writing के basis पे किसा आप पहले कुछ और लिखवाया कुछ और है पुलिस को statement दिया था उसमें कुछ और लिखा है अभी कुछ और बोल रहा है इस ground पे आप contradict कर सकते हैं और इसकी detail जानकारी मैंने आपको 162 में भी दी है CRPC के lecture में ठीक तो यह है आपका 145 एक witness का cross examination किया जाता है या उसे contradict किया जाता है on the basis of previous statement पहले जो उसने statement में दिया है या तो writing में statement दिया हो या उसको उसके दिये हुए statement को reduce कर लिया हो in writing दोनों cases में 145 applicable है अब इसके आगे के जो provisions है उनका brief मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि यह बहुत important prelims के point से नहीं है कुछ basic बातें पूछी जाती है section number generally 146, 7, 8, 9 से नहीं पूछे जाते section number जो पूछे जाएंगे वो 50 onwards generally पूछे जाते हैं 49 फिर भी थोड़ा important है बट 50 से section number आपके ज़्यादा important होते है तो 146 देखिए questions lawful in cross examination अब हमने पढ़ा कि adverse party cross examination करेगी और हमने ये भी देखा कि cross examination भी relevant चीज़ों पर होना चाहिए लेकिन cross examination will not be confined to the things which were referred in examination in chief तो 146 basically आपको बताता है कि cross examination में क्या-क्या सवाल एक witness से आप पूछ सकते हैं किन चीज़ों से related सवाल पूछे जा सकते हैं 146 में बताया है तो देखिए जरह क्या-क्या सवाल पूछे जा सकते हैं सबसे पहले first लिखा है to test his veracity veracity test करने के लिए मतलब उसकी authenticity correctness सच्चाई कितना credible है veracity मतलब उसकी credibility check करने के लिए सवाल किये जा सकते हैं cross examination में second day to discover who is and what is his position in life कि वो जीवन में क्या करता है क्या कर रहा है जैसे मान लिजिया आपको ऐसे witness बुलाया गया तो cross examination में आपसे पूछा जा सकता है कि आप क्या करते हैं जीवन में क्योंकि इससे क्या करना चाह रहा है देखिए जिस party के against एक witness अपियर हुआ है उस party का क्या काम है उसको जूटा साबित कर दे कि साब ये तो जूट बोलना है यही करना है न आपको उसकी testimony को जूटा ही तो साबित करना है तो आप उससे ये जरूर पूछ सकते हैं वो जीवन में क्या कर रहा है लाइफ में वो क्या करता है जैसे आपको as a witness बुलाया गया आप से पूछा जाएगा आप क्या करते हैं आप कहेंगे विरोजगार हैं जुड़ी सरीक तयारी करते हैं वो सकता आप से पूछ ले कि आप किस तरीके के तयार रखें आप वेरेक्ट उठा के प्रोविजन पड़ते हैं कि आप सिरफ श्ट्रेटजी के वीडियो देखते हैं ये भी आप से पूछा जा सकता है क्रॉस एग्जामिनेशन में छीक? इसके बात थर्ड देखिए तो शेक हिस क्रेडिट बाई इंजरेंग हिस कारेक्टर although the answer to such questions might tend directly और indirectly to criminate him और might expose और tend directly और indirectly to expose him to a penalty or for feature चीक? तो उसके क्रेडिट को शेक करने के लिए उसके क्रेक्टर को इंजर करने के लिए सवाल आप पूछ सकते हैं क्या पहले क्रमनेट हुए हो यह सब सवाल पूछे जा सकते हैं बेसिकली उसकी टेस्टिमनी को खारेज करना है लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा अभी आगे ऐसे भी प्रोविजन आएंगे जो इसको लिमिट करेंगे अगर मान लिजी आप किसी विटनेस की विरासिटी चैलेंज करने के लिए उसके कारेक्टर से रिलेटेड विटनेस ला रहे हैं या उसके कारेक्टर को चैलेंज करने तो उसी बात पर फिर पूरा केस नहीं चला जाएगा कि मान लीजे आपने किसी को लाए और उसने बोला उसने वरासिटी को चैलेंज किया या चारेक्टर से बात करें आप उसके контрari evidence ला रहिए दूसरी party फिर उसके contrary evidence तो भाईया case का main issue यह नहीं है कि यह witness का character क्या यह जोड़ बोल रहा साइब तो यह नहीं है, सिर्फ इतना जानना है कि यह trustworthy है या नहीं, proceeding उसके बारे में तो है नहीं, जो आप उसके अब बात के बाद evidence लाते जाओगे, तो इस पे भी जो Indian Evidence Act है एक limit लगाता है, ठीक तो वो अभी आगे आपको देखने को मिलेगा, लेकिन 146 का proviso भी important है, यह वही sexual offenses की बात कर रहा है, रेप के cases में जो victim है, उससे आप इस तरीके के सवाल नहीं पूछ सकते, उसके previous sexual experience को लेके वही same बात इस proviso में भी लिखी है, इसके बात देखिए 147, 148 उतने important नहीं है, लेकिन आगे जो अपन 149 पढ़ने वाले हैं, उसका context समझने के लिए important है, अब देखिए बात यह चल रही है कि हमने 146 में पढ़ा कि cross examination में एक witness से, आप क्या क्या किस किस तरीके के, किन purposes के लिए सवाल पूछ सकते हैं, So 147 केता है, when witness to be compelled to answer, कब witness को compelled किया जाएगा answer करने के लिए, जब character से related सवाल पूछे गए हैं, तो 147 केता है, if any such question relates to a matter relevant to the suit proceeding, the provision of 132 apply, वही जो 132 में पढ़ा कि कब वो bound है, कब नहीं वो apply होगा, एक्जाम के लिए 147 important नहीं है, ध्यान रखना, मैं आपको सिर्फ context समझाने के लिए ये बात बता रहा हूँ, इसके बाद 148 देखिए, code to decide when question shall be asked and when witness compelled to answer, अब कोच भी ऐसे सवाल पूछे जा रहे हैं, जो उसकी credibility shake करने के लिए है, उसका character check करने के लिए है, या character injure करने के लिए है, तो जब इन चीजों के लिए सवाल पूछे जाएंगे cross examination में, तो it is up to the court, 148 में court को power दिया है, कि court इन सवालों को limit कर सकता है, अगर court को लगता है, क्यार ये तो फालतु भी पूछ रहे हैं, तो court limit कर सकता है, कि आप उसकी credibility shake करने के लिए, उसका character injure करने के लिए सवाल तो कर सकते हैं, लेकिन इसकी एक limit होगी, इसके बाद 149 इसके consequence बताता है, कि अगर आप court ने restrict किया है, या जो मना कि उस तरीके के सवाल करेंगे, तो क्या होगा, आगे वो बातें बताएं गई हैं, examination में भी बिना reasonable ground के आप सवाल नहीं करेंगे, अगर आप कोई सवाल कर रहे हैं, तो उसका reasonable ground आपके पास होना चाहिए, illustration से question पूछे जाते हैं, देखिए 149 केता है, no such question as is referred to in section 148 ought to be asked, unless the person asking it has reasonable ground, तो 148 में अगर आपको मना किया गया है, कि इस तरीके के सवाल नहीं पूछना है, तो आप बिना reasonable ground के वो सवाल नहीं करेंगे, अगर आपके पास reasonable ground है, तो आप पूछ सकते हैं, कब reasonable ground होंगे, कब नहीं, इसको बताने के लिए illustration दिये हुए हैं, एक illustration इसका काफी important है, यह dacat वाला प्री में पूछा गया है, illustration A, देखिए, a barrister is instructed by an attorney और वकील, that an important witness is a dacat, this is reasonable ground for asking the witness, whether he is a dacat, क्योंकि एक barrister नहीं, एक attorney और वकील को बताया है, कि यार यह जो witness है यह dacat है, उसके पास reasonable ground है, कि साब उसे किसी authentic बंदे नहीं यह बात बताई थी, कि यह dacat है, तो वो पूछ सकता है, कि क्या आप dacat है, in that case, reasonable ground है, लेकिन आगे भी देखिए, a pleader is informed by a person in court, that an important witness is a dacat, किसी वेक्ती ने बताया है, किसी वेक्ती ने बताया, रेंडम बेक्ती ने क्या रिये डacat है, the information on being questioned by the pleader, gives satisfactory reasons for his statement, और pleader उस बात के satisfactory reason भी दे देता है, कि साब इन्फर्मेशन authentic है, this is reasonable ground for asking the witness, whether he is dacat, किसी stranger, किसी third person के कहने पे, कि information पे, अगर वाकिल साब ने witness से पूछ लिया है, कि क्या आप dacat है, तो भी यह reasonable ground हो सकता है, अगर वो court को satisfy कर दे, कि वो information क्यों reliable की, in that case reasonable हो सकता है, लेकिन C कहता है, a witness of whom nothing whatever is known, कोई जानकारी नहीं है उस witness के बारे में, फिर भी वकील साब उससे पूछ रहे हैं, is asked at random whether he is dacat, there are here no reasonable ground for the question, in this case कोई reasonable ground नहीं है, अगर आपको किसी authentic source से information मिली है, तब तो आप पूछ सकते हैं whether he is a dacat, बिना किसी reasonable ground के, आप यह सवाल नहीं पूछ सकते, whether he is a dacat or not, ठीक, तो यह illustration से सवाल पूछा गया है, prelims में पहले कई state में, इसको ध्यान रखियेगा, इसके बाद आईए 150 onwards, they are very important, कि बिना reasonable ground के, 150 बहुत important है, बिना reasonable, अब आगे उपर हमने पढ़ा कि बिना reasonable ground के वकील साब को सवाल नहीं पूछना है, अगर बिना reasonable ground के आपने सवाल पूछा, तो क्या consequences होंगे, तो देखिये ज़रा 150 कहता है, बिना reasonable ground के अगर question पूछ लिया गया, तो कोट क्या करेगा, तो यहां लिखा है, if the court is of opinion that any such question was asked without reasonable grounds, it may, if it was asked by any barrister, pleader, वकील और attorney, अंडराइन कर लीजिये, रिपोर्ट दी सर्कम्स्टांसेंस दॉप दी केस तू दी हाई कोट, तो हाई कोट को रिपोर्ट कर सकता है, court आपके बारे में, या फिर to the high court और other authority, other authority मतलब जो regulating authority है, वकीलों की जैसे बार काउंसेल, इनको रिपोर्ट कर सकता है, कि यह वकील साब खरजी question पूछते हैं, पूछते हैं कोट में, इनको, इनके against section हो सकता है, ऐसा ही जब आप मेरी live chat में, मुझसे बिना मतलब के सवाल पूछते हैं, तो मैं यह कहां report करता हूँ, अपनी admin team को, कल से यह बंदा block चाहिए मुझे live में, समझ रहें, इसलिए कहीं भी आप सवाल करें, तो पहले सोचें, समझें कि आप क्या पूछ रहें हैं, उसके बाद पूछें, नहीं तो उसकी report हो सकती है, तो यहां court किसको बताएगा, कि यह वकील साब फलतू के सवाल करते हैं, यहां court बताएगा high court को, यहां फिर बताएगा other authority को, ठीक, 151 बहुत important है, section number से भी सवाल आता है, यह provision important है भाई साब 151, 151 says indecent and scandalous question आपको नहीं पूछना है, अभी हमने देखा हम क्या पढ़ने हैं, कि कौन से question पूछें जा सकते हैं, तो भाईया witness से scandalous question आपको नहीं पूछना है, indecent question नहीं पूछना है, तो लिखा है the court में, forbid any question or inquiries which it regards as indecent or scandalous, although such questions or inquiries may have some bearing on the question before the court, unless यह important है, unless they relate to fact and issue or to matters necessary to be known in order to determine whether or not the fact and issue exists, अगर fact and issue से related बहुत important चीज है, तभी आप scandalous या indecent question पूछ सकते हैं, otherwise generally आपको indecent या scandalous questions नहीं पूछने हैं, 152 केता है, questions intended to insult or annoy, सताने के लिए, या किसी की insult करने के लिए सवाल नहीं करना है, the court shall forbid any question which appears to it to be intended to insult or annoy, or which though proper in itself, appears to the court needlessly offensing in form, जब अर्जस्ती offensive question आप पूछ रहे हैं, unless unnecessarily annoy करने के लिए, इसके example मेरे को नहीं लगता आपको देने की जरूरत है, अगर आप लाइफ चाट में ये, अगर आप ये live session देख रहे हैं, तो आप बहुत सारे ऐसे questions से encounter आपका खुद हो जाता है, जो की scandalous हो सकते हैं, जो की annoying हो सकते हैं, बिना बाद के सवाल हैं इसमें, लेकिन वहाँ पे court आपको forbid कर सकता है, इस तरीके के सवाल उठने से, इसके बाद देखिए, मतलब मेरा मतलब इसमें ये नहीं है, कि अगर आप किसी भी point पे सवाल कर रहे हैं, जो की academic questions हैं, तो I welcome that, अगर आपने class के कुछ videos भी YouTube पे हैं, वो अगर आप देखेंगे, तो you will realize कि कभी ये नहीं होता है, कि कोई academic question पुझा, YouTube में जरूर मैं अपने को abstain कर लेता हूँ, यहां live में, because यहां बाकी सब का समय बहुत important है, इसलिए मैं कुछ ऐसी चीज़ों को ignore कर देता हूँ, जो मैं शायद explain नहीं करता हूँ, repeat basically मैं नहीं करता हूँ, क्योंकि बाकी लोगों का समय उससे waste होता है, आप recording जाके देख लिए, जिए दुबारा आपको सुनना है वो चीज़ तो, हाँ, बट जब classes चलती है, उस point of time पे तो, we welcome all the questions, बस हाँ, एकदम हर्जी, मतलब out of academic context, अगर उसमें नहीं है, in that case, we generally do not allow that, ठीक है, इसके बाद, 153 is also important, exclusion of evidence to contradict answers to question testing veracity, this is important, मैंने भी क्या कथा, किसी witness की, विरसिटी चेक करने के लिए, आप सवाल को कर सकते हैं, लेकिन फिर आप उसी पे evidence देने नहीं वैट जाएंगे भाई साब, इसलिए यहां लिखा है, when a witness has been asked and has answered any question, which is relevant to the inquiry, only in so far as it tends to shake his credit, सिर्फ credit shake करने के लिए, कोई सवाल पूचा गया है, witness उसका जवाब भी दे दिया है, अब आपके रहने नहीं हम प्रूफ करेंगे, कि आप जूड बोल रहे हैं, तो भाई साब यह नहीं करना है, otherwise main जो प्रोसीडिंग का issue है, वो छोड़के आप यहीं चालू हो गए, यह नहीं करना है, ठीक? इस क्रेड़िट बाई इन्जरिंग इस कारेक्टर, नो एविडेंस, बहुत इंपोर्टन है, नो एविडेंस शाल बी गिवन तो कॉंट्रडिक्ट हिम, उसको कॉंट्रडिक्ट करने के लिए वाप एविडेंस, आपने सवाल पूचा, उसकी credibility शेक करने के लिए, veracity चेक करने के लिए, सामने वाले ने जवाब दे दिया, आप आगे बढ़िए, उसके बाद आप उसी पर contradict नहीं करेंगे, यह नहीं है, यह नहीं होगा, नहीं तो proceeding का direction ही बदल जाएगा, अगर आपने जूट बोला है, तो बाद में आपके उपर एक separate proceeding चला की जा सकती है, उस proceeding का direction चेंज नहीं किया जाएगा, लेकिन अगर लगता है कि आपने जूट बोला था, तो आपके उपर separate prosecution किया जा सकता है, forgiving false evidence IPC में offense है, एक्सेप्शन भी important हैं, दो exceptions हैं, कि कहां आप contradict कर सकते हैं, तो आप contradict कर सकते हैं, अगर previous conviction का सवाल आपने किया है, किसी witness के credit को shake करने के लिए, अगर आपने उससे पूछा है, कि अच्छा पहले तुम्हारा conviction हुआ है, क्या किसी matter में, वो कहता है, नहीं नहीं, conviction नहीं हुआ, यहां आप contradict कर सकते हैं, कि भई यह judgment है तुम्हारे against, या फिर अगर मान लिए यह exception 2 कहता है, कि उसकी impartiality को impeach करने के लिए, अगर आपने कोई सवाल पूछा, क्योंकि वो biased है एक party की तरफ, तो impartiality के regarding आपने सवाल पूछा, और वो answer करता है, तो उसके आप contradict कर सकते हैं, यह दो exception यहां दिये हुए है, इसके बाद आईए section 154, one of the most important provisions, hostile witness इसको कहते हैं, hostile witness क्या होता है, कि जिस party ने witness बुलाया, वो उसके against ही statement देने लग जाए, या वो ऐसे statement देने लग जाए, जो party assert कर रही है, जिस party ने उसे as a witness बुलाया है, और वो party जो assert कर रही है, उससे अलग बात वो कहने लग जाए, तो वो hostile, basically contradictory बाते हैं, अगर वो करने लग जाए, भाई party उसको क्यों बुला रही है, ताकि उसके फाइदे की बात करे, वो उसके ही opposite बात करने लगी, उसके against देने लगा, तो कहा जाता है, the witness has turned hostile, और जहां hostile हुआ witness, वहाँ court की permission से, वो party जिसने उसे बुलाया है, वो ऐसे सवाल पूछ सकती है, जो generally cross examination में पूछे जाते हैं, इस बात को ज़रा समझ लीजिए, कि देखिए, मान लीजिए, A और B के बीच proceeding चल रही है, और A ने अपना एक witness बुलाया, C, evidence देने के लिए court में, लेकिन ये भाई बात किसके favor की करने लगे, B के, तो जब ऐसा होता है कि ये इसके favor की बात करने लगे, अब इसके साथ तो खेल हो गया इदर, तो A क्या करेगा, अब जब ये witness, hostile witness, जब B के favor की बात करने लगेगा, तो अब A क्या करेगा, A इसका credit shake करेगा, वो A पूरी कोशिश करेगा न, कि इसको जूटा साबित कर दे, और वो कर सकता है, अब A, C से वो सवाल पूच सकता है, जो cross examination में पूचे जाते हैं, जो अपन ने 146 में पढ़ा, जैसे इसका credit shake करने के लिए, इसके character के बारे में सवाल कर सकता है, अब ये खुद भी कर सकता है, जिस party ने बोला, क्योंकि witness hostile हो गया है, with the permission of court, ये काम किया जा सकता है, ये 154 में लिखा है, rely नहीं कर सकते, ये party इसका use नहीं कर सकती, ऐसा नहीं है, तो 154 के हिसाब से, ये party भी completely discard नहीं करना है, इसको ये चाहें, तो इनके favor की जैसे माल लीजिए, इस विक्ती ने, चार बातें बताई, इन में से दो बातें तो इनके favor की हैं, बट दो बातें इसने बता दी, बी के favor की, तो जो बातें इसने इस party के favor की करी हैं, जो उसने, जिस party ने उसको बुलाया था, उस पे ये party rely कर सकती है, वो अपने favor में use कर सकती है, ये completely discard नहीं किया जाता, ये ध्यान रखियेगा, देखिए 154, इसको भी अलाओ कर सकती है, कि वो कोई ऐसा सवाल पूछले, जो cross examination में पूछा जाना है, ये वाली बात, कि आप क्योंकि वो cross examination कर रहा है इसका, इसका मतलब ये नहीं कि, इसकी किसी भी बात पर ये rely नहीं कर सकता, use नहीं कर सकता, वो portion ये use कर सकता है, जो उसके favor का है, इसमें दो cases वगेरा भी काफी important है, कि इसका नाम आप चाहें तो लिख सकते हैं, रमेश हरिजन वर्से स्टेट आफ उत्तर प्रदेश दो हजार बारा, सेम बात कही गई थी, कि भाईया जो party cross examine कर रही है, जिसका वो witness है, जिसके against वो hostile हो गया है, वो भी statement use कर सकती है, बाकी तो बहुत कुछ मिलेगा इस पे आपको, बट generally pre में ज़्यादा नहीं पूछा जाता, यह basic बात में पूछी जाती है, इसके बाद देखिए 155, impeaching credit of witness, 155 बात करता है, witness के credit को impeach करने की, कैसे आप credit impeach करेंगे, तो impeaching credit of witness कैसे आपको करना है, उसके methods बताएं है, बहुत important नहीं है, section number ध्यान रखिएगा, general सी बात है, कैसे आप करेंगे, आप किसी ऐसे व्यक्ति को बुलाएंगे, जो उसको जानता हो, और जो उसके बारे में यह बताएं, कि साब यह तो भरोसे लायट व्यक्ति नहीं है, ऐसे आप impeach कर सकते हैं, किसी witness को बुला के कर सकते हैं, कि कोई ऐसा व्यक्ति, जो आके यह testimony दे, कि साब यह witness तो जूटा, यह आप कर सकते हैं, फिर second कहता है, कि आप यह प्रूफ कर सकते हैं, कि यह रिश्वत लेके, ब्राइव लेके आया है, इसलिए यहाँ ऐसी बात कर रहा है, यह आप प्रूफ कर सकते हैं, या फिर आप उसके दौरा, प्रीवियसली दिया हुआ statement, compare करके यह प्रूफ कर सकते हैं, कि साब देखिए, पहले इसने कुछ और बोला था, अब यह कुछ और बोल रहा है, यह करके आप उसके credit को impeach कर सकते हैं, तीनो method से यह यहाँ पे दिया हुआ है, इसके बाद 156 देखिए, 156 बात करता है, questions tending to corroborate evidence of relevant fact admissible, अब corroboration की बात चालू होती है, जरा एक बात यह समझ लीजिए, कि corroboration होता क्या है, corroboration का मतलब to support, कोई एक चीज औरेडी किसी fact को प्रूफ करने के लिए, एक evidence औरेडी दे दिया गया है, अब उस evidence को support करने के लिए, एक evidence दिया जा रहा है, इसको कहते हैं corroboration, support करने के लिए, किसी बात को support करने के लिए, जब evidence दिया जाता है, उसको कहते हैं corroboration, और किसी बात को support करने के लिए जब evidence दिया जाता है corroboration में तो वो admissible होता है जैसे यहां देखिये 156 में लिखा है when a witness whom it is intended to corroborate gives evidence of any relevant fact he may be questioned as to any other circumstance which he observed at or near to the time or place at which such relevant fact occurred if the court is of opinion that such circumstances if proved would corroborate the testimony of the witness as to the relevant fact which he testifies जैसे मानली जीए एक witness बुलाया गया वो पूरी story सुना रहा है offense की जो इधर पर illustration दिया है robbery से related कि एक वेक्ती story बता रहा है robbery की as a witness कि साब ऐसा ऐसा हुआ था एक accomplice story बता रहा है robbery की accomplice भी competent witness है वो बता रहा है कि साब हम लोग सोबह उठे फिर हम गाली में बैठे फिर इस रास्ते से हम गए और उस दिन ये रास्ता बन था इसलिए हमने दूसरा क्योंकि उस दिन इधर से rally निकल रही थी एक political इसलिए हम दूसरे रास्ता change करके गए उस bank तक ये उसने बताया तो उसने पूरा incidence अब explain किया है अब ये चेक करने के लिए कि ये वेक्ती सही बात बोल रहा है और इसको support करने के लिए दूसरे fact proof किये जा सकते हैं कैसा proof जैसे इसने बोला कि साब हमने रास्ता change किया किया था क्योंकि उस दिन rally निकल रही थी इस particular चीज़ की तो अब जिस party ने उसको as a witness बुलाया वो ये भी बोल सकती है ये भी proof कर सकती है कि साब उस दिन actually ये rally निकली थी इससे क्या पता चलेगा कि वो जो बोल रहा है वो सही बोल रहा है support करने के लिए है तो ऐसे facts को भी proof किया सकता है court allow कर देगा ये है 156 में इसके बाद 157 देखिये former statements of witness may be proved to corroborate later testimony as to the same 157 बहुत important है previous statement बताया जा सकता है आपकी testimony को corroborate करने के लिए एक witness को prosecution ने बुलाया prosecution ने अपने favor का एक witness बुलाया और उससे सारी बातें बुलवाई अब prosecution चाहे तो उसके द्वारा दी हुई FIR भी ला सकता है during investigation statement दिया था उसको अगर लिखाया तो वो ला सकता है in support of his testimony की देखिये साब या भी भी यही बात बोल रहा है और सेम बात इसने FIR में लिखाई थी या सेम बात इसने police को statement दिया था महा लिखाया था इसका मतलब यह विश्वसनिये वेक्ती है सही बात बता रहा है या आप क्या कर रहा है previous statement क्यों दे रहा है to support his testimony और to support मतलब to corroborate 145 was contradiction अब वो opposite party करेगी जिस party ने witness को बुलाया है वो उसकी testimony को corroborate कराएगी corroborate कराने के लिए आप क्या कर सकते है previous statement यूज कर सकते हैं यह 157 कहता है इसके बाद 158 भी important है 158 बात करता है what matters may be proved in connection with proved statement relevant under section 32, 33 अब जरा recall करिए हमने पढ़ा था section 32 and 33 यह कैसे witnesses की बात करता है जो मर गए हैं जो की dead है या फिर unable to सीधे मैं यह लिख देता हूँ unable to be called जिनको बुलाया नहीं जा सकता court में यह उनकी बात करता है 32, 33 में किसकी relevance की बात करी थी हमने किन लोगों के statement की जिने court में as a witness नहीं बुला सकते उनकी तो उनके द्वारा जो दियेगा statement है वो relevant होते है 32 और 33 में ऐसे वक्ति जिनको आप court नहीं बुलाया जा सकता उनके द्वारा दिये हुए statement relevant तो होते है ठीक तो उसकी evidentiary value क्या होगी क्या उसको उसको disprove करने के लिए evidence दे सकते हो मालनी जी एक dying declaration है अब dying declaration है भईया तो जिस वक्ति ने वो dying declaration दिया है वो तो अब आएगा नी court में टेस्टिमनी देने वो admissible ही तब है as dying declaration जब वो वक्ति मर गया हो तो क्या ये adverse party के पास अधिकार होगा कि वो evidence दे इस बात के जिससे वो dying declaration disprove हो जाए so the answer is yes तो 158 allow करता है ऐसे सारे evidences जो 32 या 33 में जो statement relevant है उनको disprove करें so देखिए यहां लिखा है whenever any statement relevant under section 32 और 33 is approved all matters may be proved either in order to contradict or to corroborate उसको contradict करने के लिए भी आप evidence ला सकते हैं या corroborate करने के लिए भी ला सकते हैं prosecution ने statement dying declaration की तरह पेश किया है तो वो दूसरे supporting evidence भी दे सकते हैं वो corroborating हो जाएंगे क्योंकि support करने है adverse party दे रही है तो contradict करने के लिए दोनों allowed है दोनों दे सकते हैं यह दिया है 158 में इसके बाद 159 is also one of the important provisions refreshing memory माल लीजे कोई एक witness court में आके testimony दे रहा है और वो testimony क्या दे रहा है जैसे हमने ये चीज़ पढ़ी है police diary में investigating officer अपने convenience के लिए day to day जो वो काम करता है investigation से related उसको एक diary में लिख लेता है और जब investigation officer को as a witness बुलाया गया हो court में तो फिर वो use कर सकता है उस police diary को to refresh his memory यह basically 159 में बताया है कि आपने कोई previous statement दिया इन writing तो उसको recall करने के लिए आप वो writing refer कर सकने लेकिन अगर आपने अपनी memory refresh करने के लिए उस writing को refer किया है तो इससे adverse party के पास भी अधिकार आ जाएगा उस writing को refer करने का यह ध्यान रखिएगा 159 देखिए a witness may while under examination refresh his memory by refreshing to any writing made by himself खुद उसने कुछ लिखा है तो उससे अपनी memory refresh कर सकता है चीक बस इसके बारे में और ज्यादा कुछ जानने की ज़रूत नहीं एक बार आप read करेंगे समझ जाएगे कोई concept नहीं है इससे लिए जो main बात है वो 160 और 61 में है 160 देखिए testimony to facts stated in document mentioned in section 159 a witness may also testify to facts mentioned in any such document as is mentioned in section 159 although he has no specific recollection of the facts themselves if he is sure that the facts were correctly recorded in the document अब मान लीजे 160 में उसने अपनी memory refresh करने के लिए अपनी previous writing को refer तो किया है लेकिन वो recollect नहीं कर पा रहा वो recall नहीं कर पा रहा कि यार ये चीज़ हुई थी या नहीं लेकिन उसका कहना ये है कि साब अगर मैंने इसमें लिखा है तो ये पक्का हुआ होगा जैसे मान लेजे एक कोई society का guard है जो society में हर वेक्ति आता जाता है उसका record रखता है जब trial चल रही है उस वेक्ति को बुलाया जाता है उस guard को as a witness बुलाया जाता है उससे पूछा जाता है कि भाईया इस दिन ये वेक्ति आपकी society में आया था क्या तो वो guard कहता है साब मेरे को register देखना पड़ेगा अब वो register में देखता है कि उसका नाम लिखा है लेकिन आप guard उस society में रोज इतने लोग आते हैं और उसका नहीं कितनी पुरानी बात पूछ रहे हैं तो वो सकता है उसे exactly याद ना हूँ तो वो ये भी बोल सकता है कि साब मेरे को exactly तो recall में नहीं कर पा रहा हूँ कि ये वेक्ति आया था या नहीं लेकिन अगर मैंने इस diary में लिखा है तो पक्का आया होगा क्योंकि इसमें मैं as a course of business चीज़ें लिखता हूँ तो वो भी यहाँ पे आएगा ठीक देखिए यहाँ लिखा है witness में also testify वो भी testify कर सकता है जो exactly याद नहीं है वो भी वो testify कर सकता है यह बोलके कि साब इसमें लिखा है इसका मतलब वो सही है ठीक यह है 160 इसके बाद 161 right of adverse party as to writing used to refresh memory अब भाई देखिए जिस व्यक्ति की वो writing है अगर उसने अपनी memory refresh करने के लिए उस piece of writing को use किया है तो इससे adverse party के पास भी अधिकार आ जाएगा उस writing को use करने का इसलिए हम जब 172 में police diary पढ़ते हैं हमने वहाँ पढ़ा है कि generally accused के पास अधिकार नहीं होता police diary को देखने का लेकिन अगर investigating officer ने उसको use किया है for refreshing his memory तो उस पे यह provision applicable होते है evidence के और इस provision के हिसाब adverse party के पास अधिकार आ जाएगा उस diary को refer करने का अब अगर आपको वह बात याद है CRPC वाली तो आप connect कर लेंगे नहीं है तो दोबारा उस lecture को एक बार देख लिजेगा any writing referred to under the provision of the two last visiting section must be produced and shown to the adverse party if he requires it अगर adverse party को चाहिए तो वो writing आपको से दिखानी पड़ेगी such party may if he pleases cross examine the witness और वो party चाहे तो उस writing के basis पे cross examine भी कर सकती है 162 important नहीं है 164 देखिए इसके बाद सीधे 164 देखिए using as evidence of document production of which was refused on notice अगर किसी party को notice दिया गया था कि ये document आपको court में पेश करना है और जब notice दिया गया था उस समय उन्होंने पेश नहीं किया तो बाद में वो उस document को refer नहीं कर सकते use नहीं कर सकते अपने benefit के लिए बिना party की consent के या court के हाँ अगर दूसरी adverse party देखिए जैसे मान लीज़े मैं एक party हूँ मुझे notice दिया गया था कि ये document या चीज मुझे produce करनी है उस समय मैंने नहीं करी अब subsequently मैं अपने usage के लिए उस document को produce नहीं कर सकता हाँ लेकिन अगर adverse party इस बात को allow कर दे consent दे दे तो कर सकता हूँ या court की permission से सीधे सीधे प्री में ये सवाल पूछा जाता है कि एक party जिसको notice दिया गया था तब उसने कोई document पेश नहीं किया था तो वो किन circumstances में पेश कर सकता है तो ध्यान रखिएगा अगर adverse party consent दे दे तो कर सकता है या फिर court की permission ले ले तो कर सकता है यहां लिखा है बिना party refuses to produce a document which he has had notice to produce he cannot afterwards use the document as evidence without the consent of the other party or the order of the court बिना court के order के adverse party के वो से use नहीं कर पाएगा बाद में इसके बाद 165 देखिए judges power to put questions और order production बहुत important है इसको court question के नाम से भी जाना जाता है एक यह भी चीज़ है कि जो proceedings है Indian Evidence Act में वो adversarial है या inquisitorial है adversarial proceeding होती है और एक होती है inquisitorial adversarial में यह होता है कि ज़साब चुपचाब बैठते हैं और सिरफ parties पे ही दायत होता है अपनी बातों को proof करने का whereas inquisitorial proceeding यह होती है जहाँ ज़साब का active role होता है court का witness इससे बात करने हैं तो यह जो 165 है यह inquisitorial nature reflect करता है inquisitorial मतलब 165 में ज़साब को अधिकार दिया गया है किसी भी witness से कुछ भी बोच सकते हैं ऐसे power आपने CRPC में भी पड़े है CPC में भी पड़े है कि court जिसको चाहे उसको दुबारा बुला सकता है as a witness जिसको चाहे examine कर सकता है नहीं भी बुलाया है as a witness तो किसी और को बुला सकता है court में मौझूद किसी भी वेक्ति को examine कर सकता है यह सब हमने CRPC, CPC में भी पढ़ा है, 165 एक्सप्रेस लिए पावर जज़ को देता है, देखिए ज़रा, judges power to put question और order production, बहुत important है, किस तरीके के सवाल नहीं पूछ सकते ज़साब, और किन चीहों से ज़साब सवाल पूछ सकते हैं, दोनों important है, तो ध्यान रखिएगा, 165 में लिखा है, कि ज़साब relevant और irrelevant दोनों तरीके के सवाल पूछ सकते हैं, बस scandalous वगेरा नहीं होने चाहिए, या privileged communication नहीं होना चाहिए, बाकी relevant, irrelevant दोनों पूछ सकते हैं, देखिए, the judge may in order to discover or to obtain proper proof of relevant facts, ask any question he pleases, in any form at any time, कभी भी, किसी भी form में कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, of any witness or of the parties, about any, underline कर लीजए, about any fact, relevant or irrelevant, वो relevant facts से related भी सवाल पूछ सकते हैं, irrelevant facts से related सवाल भी पूछ सकते हैं, and may order the production of any document or thing, किसी भी चीज़ को मंगवा सकते हैं, किसी भी document को मंगवा सकते हैं, और क्यूंकि court ने कोई document म लिया है या witness से सवाल कर लिया है इससे किसी party को अधिकार नहीं मिलेगा उस witness को cross examine करने का या उस document को देखने का ये court का अपना power है इससे party को कोई अधिकार derived नहीं होगा ये बात आगे लिखी है neither the parties nor their agent shall be entitled to make any objection to any such question or order nor without the leave of the court to cross examine any witness upon any answer given in reply to any such question court ने अगर अपना 165 का power exercise करके कोई सवाल witness से पूछा है तो इससे अपने आप cross examination का अधिकार किसी party के पास नहीं आएगा अगर आपको court ने question किया witness उसका जवाब दिया अब दूसरी party कोई भी party उसको cross examine नहीं करेगी उस जवाब के basis पे अगर आपको करना है court की permission मांगिए अगर court permit करेगा तो कर सकते हैं otherwise नहीं court का discretion है कि cross examination होगा या नहीं आपके पास अपने से कोई अधिकार नहीं आएगा just because कि court ने कोई सवाल पूछ लिया है just because of that आपके पास cross examination का कोई अधिकार नहीं आएगा यह ध्यान रखिए इसके बाद के provisor के बारे में मैं पहली क्लास में इसको मैंने refer किया था provided that the judgment must be based upon facts declared by this act to be relevant and duly proved सवाल आप relevant fact या irrelevant fact किसी के भी बारे में पूछ सकते हैं लेकिन आपका जो judgment होगा वो किस पे based होगा हमेशा relevant fact जो proof हो गए हैं judgment किस पे based होगा उन relevant facts पे जो proof कर दिये गए हैं उन पे based ही judgment आपका होगा इसके बाद अगला provisor भी equally important है provided also that this section shall not authorize any judge to compel any witness to answer any question or to produce any document which such witness would be entitled to refuse to answer or produce under section 121 to 131 privileged communication उस्ते related सवाल आप नहीं पूछेंगे यह limitation तो judge साब के उपर भी आगे लिखा है both inclusive if the questions were asked or the documents were called for by the adverse party nor shall the judge ask यह भी important है nor shall the judge ask any question which it would be improper for any other person to ask under section 148 और 149 148 और 149 वही बिना reasonable ground के सवाल आपको भी नहीं करना है nor shall he dispense with primary evidence of any document तो यह limitation है privileged communication और बिना reasonable doubt के आपको भी question नहीं करने है यह limitation है आपके power पे इसके बाद आखरी section जो important है 166 बहुत important नहीं है सिर्फ याद रखिएगा head note power of jury और assessors to put question अब यह relevant नहीं रहा क्योंकि अब jury system खतम हो चुका है 167 important है no new trial for improper admission or rejection of evidence 167 कहता है कि अगर मान लीजिये एक proceeding खतम हो गई है अब appeal में जाके कोई party ये कोई भी party ये नहीं कहेगी कि साथ हमको ये particular admission court ने court ने particular evidence allow नहीं किया था या ये particular evidence reject कर दिया था या ये particular evidence admit कर लिया था जो कि admit होना नहीं चाहिए क्योंकि relevant नहीं था इस ground पे कोई भी proceeding set aside नहीं होगी जब तक उसकी वजह से failure of justice ना हुआ हो impact की बात कर रहे है 167 में कि अगर court ने कोई ऐसा evidence allow कर दिया हो जो नहीं करना चाहिए या कोई ऐसा evidence जो allow करना चाहिए था वो reject कर दिया तो उसका impact क्या होगा जो जारा language देखिये the improper admission or rejection of evidence shall not be ground of itself for a new trial सिर्फ इस ground पे new trial नहीं होगी या जो trial हुई हो reverse नहीं होगी if it shall appear to the court before which such objection is raised that independently of the evidence objected to and admitted there was sufficient evidence to justify the decision on that if the rejected evidence had been received it ought not to have buried basically सिर्फ इस बात से कि कोई particular evidence court ने reject कर दिया या admit कर लिया इसका generally impact नहीं होगा अगर दूसरे sufficient evidence थे या उसको admit कर भी लेते तो भी कोई judgment में change नहीं आता ऐसे case में ऐसे non admission का या wrong admission का impact नहीं होगा अगर वो इतना impactful है कि उसको admit कर लेते तो decision ही बदल जाता तो जरूर आप appeal में जाके ये बात कर सकते हैं otherwise इसका कोई impact नहीं होगा that is 167 और भाई साब इस तरीके से एक और giant act जिसे आप कहते हैं evidence act तो ये उतना lengthy तो नहीं है बट हाँ technicalities है और technicalities part 1, part 2 में जादा है मैंने आपको इसलिए पहले ही काता है कि part 3 में उतनी technicalities नहीं है और आपने देखा नहीं है actually अगर वो context आपके पहली class अगर आपको evidence की clear है कि कहां क्या पढ़ रहे हैं तो यकीन मानिये 50% समस्य हैं आपकी वहीं समाप्त हो जाती है चीक यश का कहने रहे हैं आपको 50% भी dedication आज़े है तो exam clear all right thank you yes for this compliment लेकिन बटा मेरे हिसाब से कहीं पे भी अपने आपको accomplish करने के लिए ना किसी भी चीज में 100% शितत जरूरी है वह चाहिए आपको क्योंकि result में हमेशा कहता हूँ it is not just about your knowledge it is not just about your talent it is a complete package to get selected in life or to get success in life चाहिए वो exam की बात हो या कुछ और आप करें बहुत कुछ matter करते हैं आपके intentions बहुत matter करते हैं आपके sacrifices बहुत matter करते हैं हर चीज मैटर करते हैं सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा सिर्फ इससे काम नहीं चलेगा कि हमने पढ़तो लिया पढ़ने वाले तो 50 है न अब सिर्फ मैंने ये provision पढ़ लिये हैं या मुझे आतने इससे काम नहीं चलेगा बहुत सारी चीजों से result बनता है यह मैं हमेशा कहता हूँ aspirant से सिर्फ आपके पढ़ाई कर लेने से result नहीं बनता, overall package होना पड़ता है आपके intentions सही होने चाहिए हर चीज के पीछे, तभी result मिलेगा otherwise नहीं मिलेगा इसलिए मैं कहता हूँ न कि वो जो result रुपता है वो सिर्फ इसलिए नहीं रुपता कि पढ़ाई में कहीं कमी रह गई, जीवन में इस तरीके से हमारे इस crash course के बहुत important subject खतम हुए है